नमस्कार नमस्कार नमस्कार। I hope आप सभी बहुत शानदार जबरदस्त होंगे। मेरा नाम रोहित अग्रवाल। इंट्रो मैं आपको देता हूं। आज का हमारा जो टॉपिक है वो है हाइड्रोकार्बन। पहली बार हम PhysicsWallah के जो टॉपर्स बैच है उससे बाहर हम मैं आपको पढ़ाने जा रहा हूँ टॉपिक हाइड्रोकार्बन, क्योंकि आज तक जो हमने बैचेस लिए हैं वो आ, हमारे कुछ टॉपर्स बच्चे हैं PhysicsWallah के, उनको पढ़ाते हैं। और अभी मेरे को एक मौका मिला मंजिल में आने का, बोला गया मंजिल ले लेंगे, कोई दिक्कत नहीं। मंजिल हाइड्रोकार्बन वन शॉट, आज हम one shot hydrocarbon one one shot कोशिश करूंगा कि हाइड्रोकार्बन को बहुत हद तक कवर कर सकूं, केवल JEE Mains के लिए नहीं, Advanced तक के लेवल की, क्योंकि mains is not like that कि अब हमें केवल वो नहीं करना, इससे ये उससे वो, हम प्रॉपर तरीके से क्वेश्चंस करेंगे। मैं आपको सारे पीवाईक्यू कराऊंगा, मैं आपको सारे के सारे Advanced के कॉन्सेप्ट समझाऊंगा और जितने भी मेंस के लायक चीजें हो सकती थी टॉपिक के अंदर अंदर वो सब समझाऊंगा। मैं कोशिश करूंगा कि मैं आपको हर किसी का मैकेनिज्म प्रॉपरली समझा सकूं, जुगाड़ भी समझा सकूं और मैकेनिज्म भी समझा सकूं। तो ये वन शॉट का फायदा क्या होता है सर? देखो ये पांच से छह घंटे का लेक्चर होगा, सर इतने छोटे में हो जाएगा क्या? Concise and the best. अभी आपको उसकी जरूरत नहीं है, रीड्स में ये होता है उसमें वो होता है, इतना ज्यादा करेंगे तो ना तो मेंस लायक रहेंगे ना Advanced लायक रहेंगे। अभी हम कोशिश करें कि हम मेंस तक तो कर ही लें, प्लस Advanced का कुछ तड़का दूंगा मैं आपको, क्रिस्पी जो बोलते हैं, थोड़ा सा तड़का डाल के, क्योंकि ना आपके लिए बहुत ज़रूरी है अभी आप मेंस के लेवल पे इसको क्लियर करें। और this is the basic of organic chemistry. इससे पहले जीओसी आता है, आइसोमेरिज्म आता है। अब एक्चुअली में Advanced के लिए जो इंपॉर्टेंट पार्ट है, रिएक्शन मैकेनिज्म शुरू होनी है इसके अंदर। अब तक आपने इलेक्ट्रोफाइल, न्यूक्लियोफाइल, ये सब चीजें सीख ली जीओसी में। अब हम यहां बात करेंगे उनके एप्लीकेशंस, उनके एप्लीकेशंस। अब यहां पे आपको देखो जो जो चीजें कवर होनी है मैं आपको बता दूं, जैसे कि अल्केन, अल्कीन, अल्काइंस की रिएक्शन में कहीं ना कहीं कोटा टच देने की कोशिश करूंगा, क्योंकि कोटा में इतने सालों से ऑफलाइन पढ़ाते हुए मुझे इतना पता है कि जो कंटेंट अब मैं देने वाला हूं वो आपके ऑफलाइन वाला जो कंटेंट है, जिसमें जो आईआईटी का जो हमारा सीक्वेंस है, उन दोनों को मिक्स करके दूंगा। हाइड्रोकार्बन में मैं आपको अल्केन, अल्कीन, अल्काइंस तो पढ़ाऊंगा, लेकिन अल्कीन्स की रिएक्शन केवल अल्कीन अलग नहीं है, अल्काइन अलग नहीं, Hydrogenation पढ़ाऊंगा मान लो, तो वो अल्कीन्स और अल्काइंस दोनों के लिए होंगी। ऐसा नहीं कि उसका अलग, इसका अलग, उसका अलग, इससे कोई फायदा नहीं। लेकिन हाँ, आप लोगों को एक एक चीज एनसीईआरटी की कवर हो जाएगी, ये मेरी गारंटी है। तो इसी के साथ अपना इंट्रो दे देता हूँ। माई सेल्फ रोहित अग्रवाल, देख पा रहे हैं Rohit Agarwal, R S sir, joint director and HOD in the renowned institute Kota. Kota में मैं डायरेक्टर हूँ, organic chemistry HOD, head of department. तो काफ़ी सारे अच्छे देखो बुक्स आती हैं, ये सब तो ठीक है, पता है आप लोगों को, कई लोगों को, क्योंकि हमने इस साल जो पढ़ाया है बच्चों को वो पढ़ाया है हमने जो प्रहार Batch है हमारा, जो रैंकर्स Batch है, टॉपर्स, अभी गौरव Batch है, तो रैंकर्स Batch है हमारा, जिनमें टॉपर्स बच्चे पढ़ते हैं, उनको पढ़ाया। फिर ड्रॉपर की बात करूँ तो मैंने प्रयास 2.0 पढ़ाया, तो हमने कुछ बैचेस को हमने लिया इस तरीके से। तो आ, जानी गए हैं, बुक्स आती हैं, रैंक ए आर तो कोटा है, तो कोटा में तो आप जानते ही हैं, कोटा में तो चीज़ें होती ही इस लेवल, लार्ज लेवल पे हैं। तो अपन ऐसा नहीं है कि और बच्चों की क्वेरी आती है, सर आप मेंस का पढ़ाओगे, एडवांस का पढ़ाओगे, हाई फाई पढ़ाओगे, अरे भाई बेसिक से चलेंगे, बिल्कुल छोटी छोटी चीज़ों को समझेंगे। आपको मैं इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन पढ़ाऊंगा तो उसमें यह भी सिखाऊंगा कि बेसिक क्या होता है, कैसे रिएक्शन को सोचा जाता है। रटना नहीं है, इसमें एस टू फोर आया तो ऐसा कर देना, एच बी आया तो ऐसा कर देना, वो आया तो वैसा कर देना, बी are to आया तो ऐसा कर देना, कुछ कर नहीं देना, सब कुछ इंस्टेंटेनियस बेसिक्स के साथ सिखाऊंगा कि इसको सोचना कैसे है। आपको पता नहीं है, ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में रटने से कुछ नहीं होता है, कुछ नहीं होता है। अब तो मेंस के पेपर भी इस लेवल पे आते हैं कि मजा मतलब एडवांस के सिंगल चॉइस क्वेश्चंस आते हैं, तो अगर उस लेवल को चीजें छू रही हैं तो कहीं ना कहीं हमें भी उस लेवल पे पहुंचना चाहिए। सो आई, मेरा ऐसा मानना है कि हम यहाँ बिल्कुल बेसिक से जीरो से स्टार्ट करेंगे, जीरो से लेकर हीरो तक, जीरो से लेकर बेस्ट तक, अर्श से लेकर फर्श तक, फर्श से लेकर अर्श तक, दोनों एडवांस भी लूंगा, मेंस भी लूंगा, उल्टा सीधा सब चलेगा। बस आपको बहुत प्रॉपरली सुनना है और ध्यान देना है और समझना है। अगर आप तमीज से नहीं कर पाते हैं, आप बिंदास तरीके से डाउट पूछिए किसी भी तरह। आप मानिए कि इस टॉपिक को जितना हो सके उतना अच्छा होल्ड कीजिए, क्योंकि ये टॉपिक आपको आगे की नींव के लिए बहुत काम आएगा, आगे की चीज़ों के लिए बहुत काम आएगा। हेलो अल्किन, हेलो अरीन्स, बाकी जो चीज़ें आएंगी उनमें भी बहुत काम आएगा ये, क्योंकि जैसे एरोमेटिक वाला पार्ट पढ़ेंगे आगे आप, अमाइंस में जब जाएंगे आप, तो इन सब चीज़ों का यूज़ होगा। जैसे कि इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग, डोनेटिंग, अब जैसे जीओसी है उसका यूज़ अभी बहुत होने वाला है आज। तो इस तरीके से चीज़ें बहुत सारी कनेक्टेड हैं आपस में। तो this was my intro, ठीक है, बाकी आप देख लीजिएगा। अब, अब हम स्टार्ट करेंगे आज का टॉपिक, आज का मेन uh, क्या है क्या नहीं है एंड ऑल, वो सब चीज़ें हम स्टार्ट करने जा रहे हैं। अपने अपने दिमाग को स्थिर कर लीजिए, because we are going to start the hydrocarbon. NCERT eleventh class में ये चैप्टर दिया हुआ है और आपको मैं एनसीईआरटी के साथ साथ टफेस्ट लेवल पे लेके जाऊंगा। जल्दी से अपने नोट्स निकाल लीजिए, जल्दी से अपने नोट्स निकाल लीजिए। चलिए स्टार्ट करते हैं Intoduction पार्ट। देखो अब मैं आपको क्या क्या पढ़ाने वाला हूं, मैं आपको ब्रीफ कर देता हूं ताकि जब आपके कट्स होंगे आपको समझ में आ जाएगा कि पहले हम पढ़ेंगे Intoduction, हाइड्रोकार्बन क्या है, बहुत बेसिक जो आपको जानते हैं, जो चीज़ें आप जानते हैं उनके बारे में बता दूंगा हल्का हल्का। बाकी mainly we are going to introduce first free radical introduction, that is very important part, because हम जो रिएक्शंस पढ़ने वाले हैं, क्योंकि हम पहले पढ़ने जा रहे हैं MOPs, method of preparation of alkene, alkane के हम कैसे कैसे हम बना सकते हैं, तो वो हम पहले सीखेंगे। एमओपीज, वो सारी रिएक्शन एक्चुअली रेडिकल की इंट्रोड्यूस हो जाएगी, बिकॉज उनसे हम कहीं ना कहीं हम कोशिश करते हैं कि रेडिकल से हम अल्केन्स को, अल्कीन्स को, अल्काइंस को हम बना सकें। So we are going to first MOP of hydrocarbon, alkane, alkene, alkynes तीनों को बनाना हम सीखेंगे। तो ये हम पहले सीखेंगे, उससे पहले लेकिन आपको फ्री रेडिकल की रिएक्शन समझ में आनी ही चाहिए। अच्छा, तो फर्स्ट हम क्या पढ़ने जा रहे हैं, MOP, method of method of preparation. Heading डाल लीजिए। अच्छा, केवल हम सर यहाँ पढ़ने बैठे, केवल समझने बैठे नहीं, आपको अगर कोशिश करनी है जब हम पढ़ाएं तो साथ साथ में छोटी छोटी चीजें आप लिखते रहें जो आपको समझ में आ जाए, हाँ यार ये चीजें काम की है। तो इसीलिए चलिए स्टार्ट करते हैं। हाइड्रोकार्बन, बहुत बेसिक से चलता हूं। Hydrocarbon compounds containing carbon and hydrogen are known as hydrocarbon. तो हम जो पढ़ने जा रहे हैं ऐसे कंपाउंड्स के बारे में पढ़ने जा रहे हैं, क्योंकि ऑर्गेनिक केमिस्ट्री क्या है यार, आज आप देखो हर जगह ऑर्गेनिक ऑर्गेनिक ऑर्गेनिक, अपने घर ऑर्गेनिक, किसी को सब्जियां ऑर्गेनिक चाहिए। What is organic? जैविक जीव, बेसिक, मतलब आप समझ रहे हो ना, बिल्कुल रियलिटी। तो ये सत्य है, ये आपके डेली लाइफ में आज की तारीख में मैक्सिमम जितने भी इन्वेंशंस हो रहे हैं, बहुत कहीं ना कहीं ऑर्गेनिक का बहुत बड़ा यूज़ है। बायोमोलिक्यूल्स, पॉलीमर, इनका इतना यूज़ आ चुका है कि इसकी वजह से चीज़ें चीज़ें बहुत ज़्यादा अपडेट होती जा रही हैं। तो हाइड्रोकार्बन इज लाइक ना, जो जैविक मतलब कार्बन और हाइड्रोजन वाले, ऑर्गेनिक केमिस्ट्री टिकी ही उसके ऊपर है। और उसमें अगर हमने H को हटा के या इस तरीके से हमने कुछ और हेटेरोएटम लगा दिया तो वो बन गया हाइड्रोकार्बन डेरिवेटिव। उसमें भी हमारे तीन टाइप के हो गए। कितने टाइप के हो गए? अल्केन, अल्कीन्स एंड एल्काइंस। हम जो तीन पढ़ते हैं, एक पढ़ते हैं आपका अल्केन्स, एक हम पढ़ेंगे अल्कीन्स और एक हम पढ़ेंगे अल्काइन और लास्ट में पढ़ेंगे बेंजीन। तो ये चार चीजें हमारे उस चैप्टर में कवर होती है। लेकिन मैं आपको केवल एनसीईआरटी नहीं पढ़ाऊंगा, मैं आपको उस लेवल तक लेके जाऊंगा। अल्केन्स तो अल्केन्स की जितनी रिएक्शन सब पढ़ सकते हैं विद मैकेनिज्म, जहां पे हम डेप्थ में जा सकते हैं, ये चीज बड़ी पिंच हो सकती है उनके रीजंस के साथ, लॉजिकल रीजन के साथ। अल्कीन्स, अल्काइंस और बेंजीन, बेंजीन की कुछ रिएक्शन जैसे कि वो specific reaction electrophilic aromatic substitution, बहुत इंपॉर्टेंट रिएक्शन है, बहुत ही इंपॉर्टेंट रिएक्शन है। तो उन सब चीजों को हम कवर करने की कोशिश करेंगे। और मैं कोशिश करूंगा कि आपको मैं अल्केन, अल्कीन, अल्काइन की बजाय मैं कोशिश करूंगा कि आपको मैं एक कॉमन तरीके से सिखा सकूं कि भाई अलग अलग नहीं पढ़ना, अल्केन के अलग याद करना, अल्कीन अलग याद करना, अल्काइन अलग याद करना, नहीं, आप एक कॉमन सीखिए कि हम करने क्या वाले हैं। अभी आज जो मैं शुरू करने जा रहा हूँ ना उसका फ्री रेडिकल, क्योंकि हम स्टार्ट करेंगे कि हम फ्री रेडिकल रिएक्शंस के द्वारा हम अल्केन, अल्कीन, अल्काइंस को बनाएंगे। We are trying to make alkene, alkynes, alkane by free radical.
intermediate. तो अब ये सर ये तो पढ़ने वाले हैं। अब देखो, अब मैं वो सब चीज़ें आपको अभी यहाँ इंट्रोड्यूस नहीं करूंगा कि सर सी एच बॉन्ड जो होती है, सी सी बॉन्ड जो होती है, सी सी बॉन्ड की बॉन्ड लेंथ 1.54 एंगस्ट्रॉम होती है और सी सी एच बॉन्ड क्या होती है आपकी 1.12 एंगस्ट्रॉम होती है। ये सब चीज़ें एनसीईआरटी में लिखी है, आप चाहे तो पढ़ सकते हैं। इसमें ऐसा कोई बहुत बड़ा टास्क है नहीं। हमें जो ध्यान रखना है रिएक्शंस वाले पार्ट पे जाना है, समझ रहे? आप जितना अच्छे से, जितना डीपली उसके ऊपर काम करेंगे उतना आपके लिए मजा आएगा, उतना आप लोगों को मजा आएगा। तो चलिए हम स्टार्ट करने जा रहे हैं MOPs, method of preparation of alkane, method of preparation of alkane. So उसके बारे में बात करेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं, ठीक है। चलो अभी स्टार्ट करते हैं। पहले मैं आपको सिखा रहा हूं बेसिक्स, बिल्कुल प्योर बेसिक फ्री रेडिकल। ध्यान से सुनिए और समझिए, सभी लोग बहुत ध्यान से सुनेंगे और समझेंगे। हम बात करेंगे फ्री रेडिकल की। देखो पता है इसमें बहुत लोग मिस कॉन्सेप्शन के शिकार हो चुके हैं कि यार फ्री रेडिकल में क्या होता है, क्योंकि कई लोग इसको इग्नोर कर देते हैं। मैंने भी देखा है अपने यहाँ पे भी बहुत लोग इसको, क्योंकि क्या है ना, ये थोड़ा सा अच्छा पार्ट है, ये थोड़ा सा अच्छा पार्ट है। कैसे सर दिखाता हूँ मैं आपको, आपको समझ में आया? अच्छा, ये तो हमने देखा भी नहीं था। आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले एग्जाम्पल लेते हैं फ्री रेडिकल का। हमने लिया सी एच थ्री डॉट, हमने लिया सी एच थ्री डॉट। पीछे से आवाज तो हम जानते हैं, पीछे वाला एक गधा बोल रहा है, हम तो जानते हैं ये तो। अरे ग-, नहीं, आपको समझना है सी एच थ्री डॉट क्या है, what is the free radical. इसको बेसिक समझिए, अपने आप चीजें लिंक्ड हो जाएंगी। आप देखिए डॉट, मैंने कहा डॉट कैसे हो, डॉट ने चिल्लाकर कहा सर मैं बहुत अनस्टेबल हूं, मेरे चरणों में गिर गया। बोला कि सर मैं बहुत अनस्टेबल इंसान हूं, मैं इतना अनस्टेबल हूं कि लोग मुझे मोहल्ले में पैरामैग्नेटिक कहा करते हैं। सर ये पैरामैग्नेटिक क्या है? पैरामैग्नेटिक का मतलब होता है unpaired electrons, unpaired electrons. So compound या species containing unpaired electrons are paramagnetic. तो ये मैंने कहा तो तुम तो पैरामैग्नेटिक हो। बोला हाँ सर, मुझे लोग पैरामैग्नेटिक कहा करते हैं। तो इस अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स की वजह से ये कैसा हुआ, पैरामैग्नेटिक। तो मैंने कहा तुम तो बहुत अनस्टेबल हो गए। बोला हाँ सर, पैरामैग्नेटिक नेचर के कारण I am highly unstable intermediate. मेरा ऑक्टेट ही कंप्लीट नहीं है, वो तो अच्छी बात है, तो समझ में भी आ गया, चलो ठीक है, पर इसको कैसे संभालें? पैरामैग्नेटिक अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन के चलते it's highly highly unstable species. और आपको पता हूं एक मजेदार बात, कभी ना सुनी होगी, कभी ना सुनी होगी, पता है आपको कि फ्री रेडिकल की एक्टिवेशन एनर्जी कितनी होती है? कि फ्री रेडिकल को, what is sir ये, ये, ये क्या था, मतलब फ्री रेडिकल को रिएक्शन करने के लिए कितनी एनर्जी की जरूरत होती है? सर हमें क्या होता है, तो डाटा होगा नहीं, पता है कितनी होती है? जीरो। मतलब free radicals are so unstable, कि उनको किसी एनर्जी की जरूरत नहीं है, बनते ही फटाफट रिएक्ट कर जाते हैं, इसलिए इनकी एक्टिवेशन एनर्जी जीरो होती है। इनको रिएक्ट करने के लिए किसी एनर्जी की रिक्वायरमेंट नहीं है, फट बना रिएक्ट। क्यों? क्योंकि ये अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन लेके बैठा हुआ है, ये पैरामैग्नेटिक है, उसी के चलते हाईली अनस्टेबल है। अगर मैं आपको कार्बन का और डायग्राम समझाऊं तो ये होता है one S two, two S two, two P two. ये आपने पढ़ा है बचपन में? बचपन में कहाँ सर, हमने तो अभी पढ़ा था। हाँ ये लो, ये एक्साइटेड, ये ग्राउंड स्टेट नहीं है, मैंने एक इलेक्ट्रॉन को एक्साइट कर दिया, ये है आपकी excited state, this is your excited state, है ना, that is your excited state, ठीक है। अब मुझे यहाँ पे तीन बॉन्ड बनानी है, तीन एच है, एक दो तीन। That one electron, that one electron is your unpaired electron, यही है आपका सी एस थ्री डॉट। अब पता है कई सारे लोग क्या करते हैं, इसको न्यूट्रल कर देते हैं, कुछ नहीं, एक इलेक्ट्रॉन न्यूट्रल, न्यूट्रल नहीं भाई, यही है आपका अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन, यही है आपका Free Radicles, यही है आपका Free Radicles. अब सर इसके क्या क्या मतलब है, तो देखिए कुछ कुछ पॉइंट्स आप ऐसे लिख सकते हो या समझ सकते हो, बड़ा इजी पढ़ा रहा हूँ ना आपको अभी, है ना, इसकी फिर इसकी रिएक्शन वाले पार्ट पे आऊंगा, फिर हम हाइड्रोकार्बन पे आएंगे। जैसे कि सर आ, इसमें हम बात करें ऑक्टेट इनकम्प्लीट, ऑक्टेट इनकम्प्लीट, ठीक है, ऑक्टेट इनकम्प्लीट है इसका, एक ही इलेक्ट्रॉन है, एक ही इलेक्ट्रॉन के चलते ऑक्टेट क्या है इसका, इनकम्प्लीट है, और पैरामैग्नेटिक है, और लोन पेयर जीरो है, ऐसी कुछ कुछ बातें हैं, हाईली अनस्टेबल, ये सब बातें आप समझ सकते हैं। Highly unstable, highly unstable, zero activation energy, भाई एनर्जी की जरूरत ही नहीं है, भन्नाट रिएक्ट करेगा, बिल्कुल भन्नाट तरीके से बना और रिएक्ट। पीछे से आवाज आ रही है सर भन्नाट बोला है, बहुत तेज वे, बहुत तेज रिएक्ट करेगा, एनर्जी की जरूरत ही नहीं है, बहुत फास्ट रिएक्शन करता है। और अब इसकी रिएक्शंस, अब बात करें इसकी रिएक्शंस की, हाइब्रिडाइजेशन तो आप जानते ही हैं। हाइब्रिडाइजेशन क्या होगा बेटा, एक एस दो P, that is your S P two, S P two trigonal planar. So ये कैसा दिखता होगा, आओ फील कराऊं, ये कार्बन अज्यूम करो, ये कार्बन है, सो कैसे अज्यूम करें, अबे कहते हो तो बचपन से ही मान के चल रहे हो। अरे भाई लोग बचपन से ही मान के चल रहे हो, माना कि मैथमेटिक्स में क्या करते हो, माना कि एक्स ये है, माना कि मान ही रहे हो ना, यहां भी मान लो ये कार्बन है, कार्बन, फिर क्या है इस पे तीन एच है, कार्बन एच एच एच, 120 डिग्री पे तीनों, ठीक है ना, ऐसे कार्बन एच एच एच, ये हो गया, ठीक है, ये हो गया कार्बन एच एच एच। अब सर ये है आपका पी ऑर्बिटल, ये रहा कार्बन एच एच एच, ये पी ऑर्बिटल, ये पी ऑर्बिटल, ये प्लेन में था आपका कार्बन एच एच एच, ये प्लेन में हो गया, उससे ये पी ऑर्बिटल, उसमें एक इलेक्ट्रॉन है, सिंगल इलेक्ट्रॉन उस ऑर्बिटल में मौजूद है। So that is your trigonal planar. बोले तो इसको ऐसे मान लूं तो कुछ इस प्रकार ये एक इलेक्ट्रॉन ऐसे हो सकता है, उल्टी स्पिन हो सकती है, वो तो half minus half both are possible. ये लिया, that is your sp2 trigonal planar. अब बात करें इसके रिएक्शन की। सर ये रिएक्शन कौन कौन सी करेगा? सर ये रिएक्शन कौन कौन सी करेगा? ध्यान से, बहुत ध्यान से सुन लेना, इसको समझ गए तो मजा आ जाएगा, क्योंकि इसी को हम पढ़ने वाले हैं। पहले मैं आपको इसकी रिएक्शन सिखाऊंगा, फिर हम एमओपीस पे स्टार्ट करेंगे। हम किसी के रिएक्शन से हम हाइड्रोकार्बन को बनाएंगे। पहली रिएक्शन जो उसके द्वारा की जाती है या, या वो है आपका कॉम्बिनेशन, वो है आपका कॉम्बिनेशन। मतलब फ्री रेडिकल पहली कोशिश करता है कॉम्बिनेशन की। किसकी? कॉम्बिने-, कंबाइन होना, जुड़ना। What is the combination? जुड़ जाना, जुड़ जाना, दो चीजों का जुड़ जाना। तो रेडिकल का रेडिकल से जुड़ जाना, एक रेडिकल दूसरा रेडिकल, दोनों का जुड़ जाना is combination, is a combination. And the second is your disproportionation. Sir ये कौन सी है? अरे भाई पढ़ी होगी आईओसी के अंदर, इसका मतलब अबे एक से दो पढ़ा है, अरे ओ मोहल्ले वालों सुना है, कॉम्बिनेशन जुड़ जाना, डिस्प्रपोर्शनेशन, एक मॉलिक्यूल से एक स्पीसीज से एक का, उसी का ऑक्सीडाइज होना, उसी का रिड्यूस होना। मतलब सर एक इसका आपने दो मॉलिक्यूल लिए तो एक मॉलिक्यूल तो हो रहा है ऑक्सीडाइज, एक मॉलिक्यूल हो रहा है रिड्यूस, एक हो रहा है ऑक्सीडाइज, एक हो रहा है रिड्यूस। समझ गए मेरी बात को? समझ गए? अच्छा आधे लोग तो सर ये भाई की शादी थी। तो, अ, कॉम्बिनेशंस एंड डिस्प्रपोर्शनेशन, डिस्प्रपोर्शन क्या होगा सीखेंगे, सीखेंगे, इस पर बात करेंगे अभी। एंड तीसरा है रीअरेंजमेंट। अच्छा जैसे कि आपने पढ़ा है, अ, Rearrangement of Carbocation, नहीं तो अभी मैं पढ़ा दूंगा, ये Rearrangement of Carbocation पढ़ा था, वैसे ही Rearrangement of Free Radical। और बता दूं मैं आपको, ये रीअरेंजमेंट वाला पार्ट, रीअरेंजमेंट वाला पार्ट आपके जेई और नीट सिलेबस में नहीं है। मतलब हमारे सामने कोई रेडिकल आ जाए हमें रीअरेंजमेंट नहीं करना। हमसे पूछे रीअरेंजमेंट रेडिकल करना, Rearrangement of Radical करना है, नहीं करना। हमारे रेडिकल जहां है वहीं रहेगा, कहीं रीअरेंज मतलब यहां से उठा के वहां। जैसे कि क्या होता था, मैं आपको एग्जांपल देता हूं, शायद समझ में आ जाए। याद होगा आपको C S three, C S two, C S two plus, ये प्लस उठ के यहां आ जाता है, एस शिफ्ट हो गया, सिखाऊंगा कैसे, लेकिन यहां आ गया, यहां आ गया। लेकिन अगर यहां पर रेडिकल होता, अभी अगर यहां रेडिकल होता ये, तो ये कभी भी रीअरेंज नहीं करता। डॉट जहां बन गया वो बन गया, समझ में आया आपको? जो बन गया वो बन गया, हमें इसको जबरदस्ती में परेशान नहीं करना है, हमें डॉट को ज्यादा परेशान नहीं करना है, ध्यान रखें इस बात का हमें। तो that is not in our JEE syllabus. आप इसको चाहो तो लिख सकते हैं not in JEE and NEET. NEET और JEE में ये नहीं है हमारे लिए रीअरेंजमेंट। तो फिर, फिर बहुत आसान हो गया हमारे लिए, तो केवल ये दो चीजें हैं। अब ये सर ये कब करना, ये कब करना, आइए सीखते हैं। पता है आपको मैं क्यों सिखा रहा हूँ पहले ये, ताकि आपको हाइड्रोकार्बन बनाना बहुत आसान हो जाए। आपके लिए हाइड्रोकार्बन को फॉर्म करना इज ईजीएस्ट प्रोसेस। कैसे सर सिखाता हूं, आओ मैं आपको अब लेके चलता हूं अगले पड़ाव की तरफ। इसका नाम है कॉम्बिनेशन रिएक्शन। सर ये क्या अलग से रिएक्शन पढ़नी है? अरे कुछ भी नहीं है, देखो तो सही। अरे देखो इधर, मजा ना आए तो नाम बदल देना। क्या रखेंगे सर नाम? कॉम्बिनेशन। कॉम्बिनेशन, कॉम्बिनेशन क्या बोलता है? मतलब दो चीजों का जुड़ जाना। एग्जाम्पल, मैंने पहला एग्जाम्पल लिया सी एस थ्री डॉट का, मैंने पहला एग्जाम्पल लिया सी एस थ्री डॉट का, ठीक है। मतलब sir C S three dot के दो मॉलिक्यूल, एक ऐसे लिख के दिया, मतलब आपको अंडरस्टूड है। खुद से तो क्या जोड़ोगे भाई, खुद ही भाई हो, खुद ही अकेले जुड़ जाओ, किससे जोड़ूं, कुछ है ही नहीं। तो दो मॉलिक्यूल आपने अंडरस्टूड इसके ले लिए हैं, आपने दो मॉलिक्यूल इसके लिए, ठीक है। तो आपने क्या किया, दो मॉलिक्यूल इसके लिए, तो बना क्या, सी एस थ्री अपने ही डॉट से जुड़ा है। देखो ऐसे सी एस थ्री डॉट, देखो बिल्कुल बेसिक सिखा रहा हूं, सुन लेना इस बात को। ये इन दोनों को जोड़ दो, इसका एक इलेक्ट्रॉन, इसका एक इलेक्ट्रॉन, दोनों बन गए, बॉन्ड बन जाएगी। एक बॉन्ड में कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं, दो इलेक्ट्रॉन होते हैं। So that will form C S three with C S three. हाँ, मोल्स की बात करूं तो आपको यहां दो मॉलिक्यूल इसके, दो मोल्स इसके चाहिए होंगे, उसके एक मोल आपका C S three C S three ethane gas बनेगी, इथेन गैस प्रोड्यूस होगी आपके दो मॉलिक्यूल से। I hope आपको मेरी बात समझ में आई हो कि हम कर क्या रहे हैं। हमने सी एस थ्री ऐसे कंबाइन करना है। सर तो बहुत आसान हो गया सर ये तो, कैसे सर? अरे एक डॉट लिया, एक डॉट लिया, जोड़ दिया। अरे वो पीछे वालों समझ में आ रहा है सबको, पीछे से सबको समझ में आ रहा है सबको? सर पीछे का हाँ, मतलब जो बैठ के सुन रहे हैं उन सभी को मेरे को लगता है प्रॉपर तरीके से समझ में आ रहा होगा। तो इस तरीके से आपको जोड़ना है। सो तो हम भी कर लेंगे, तो आओ अगर आप कर सकते हैं तो मैं आप लोगों से पूछ रहा हूं, जोड़ो इसको C S three C S two dot, अरे जोड़ के दिखाओ। तीसरा, अब आपको मैं बस ये दे रहा हूं ना, ये करते जाएं। तीसरा, ये डॉट आपको जोड़ना है, आपको जोड़ के बनाना है। आंसर बना, आंसर बनाइए, आंसर बनाइए मेरे साथ साथ, मेरे साथ साथ आंसर बनाइए।
मेरे साथ साथ आंसर को बनाने की कोशिश कीजिए। आपको सातों क्वेश्चन के आंसर बनाने हैं, आपको सातों क्वेश्चन के आंसर बनाने हैं। बनाइए, जल्दी जल्दी आंसर बना दीजिए, जल्दी से आंसर बना दीजिए, जल्दी। I am going to discuss it, जल्दी। I hope आपने कर लिया होंगे क्वेश्चंस। आइए डिस्कशन शुरू करते हैं। अच्छा, बड़ा इजी सा है, देखो ये आपको लग रहा है यही सेम क्वेश्चंस आप देखो, आपने किया क्या, आपने किया क्या, आपने ये रिएक्शन करके आपने अल्केन बनाया। अब आप सोचो, अब मैं आपसे केवल, अब आपको केवल एक चीज सिखाऊंगा, ये डॉट बनाना। मैं आपको फ्री रेडिकल बनाना सिखाऊंगा और आप इसको अल्केन में आप कन्वर्ट करेंगे, मेरे लिए आप कन्वर्ट करेंगे इसमें, यहां पे भी अल्केन। तो अल्टीमेटली अब आप सोचो आप कर क्या रहे हैं, आप अल्केन में कन्वर्ट कर रहे हैं, आप अल्केन बना रहे हैं। मैं आपको एक बेसिक सिखा रहा हूं रेडिकल की रिएक्शन कॉम्बिनेशन। आइए, दो कार्बन है तो दो, दो जोड़ दीजिए, चार हो गए ये, ऐसे दो ये, दो ये जुड़ गए, डॉट डॉट चार, ब्यूटेन बन गया, एन ब्यूटेन। यहां बात करें तो डॉट यहां है, तो अब ये वाला जुड़ के ऐसे रखा, एक ऐसे रखो उल्टा, दोनों को जोड़ दो, दोनों को जोड़ दो ऐसे, बड़ा आसान सा है। ऐसे इसको है तो कुछ मत करो, बस छोड़ते जाइए आराम से मस्त होके, अरे बिंदास बिना कुछ सोचे। देखो यहाँ बच्चा गलती करता है कार्बन के अंदर, तो अपने को ये सेगमेंट कांस्टेंट रखना है, ये सेगमेंट है ना, तीन कार्बन आपके, तीन कार्बन रखने, तीन यहाँ पे ये, तो ये डॉट आपका बीच में जुड़ जाएगा और ये कार्बन भी है आपका। तो इस प्रकार आप इसको जोड़ सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, बिंदास तरीके से जोड़िए। बात करें इसकी, ये अच्छा पार्ट है। अब आधे बच्चे क्या करते हैं, कोई बात नहीं, गलत नहीं है, ये किया डॉट, ये किया डॉट, डॉट डॉट थे, दोनों को जोड़ दिया ऐसे, कोई गलत नहीं है। पर यहां ध्यान क्या रखना है, बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट। अब आप देखो, देखो ये बात सीखेंगे तो सीखेंगे, मैं आपको फिर बोल रहा हूं, ये देखो स्टार कैसे सर, क्या करना है इसके अंदर, इसके अंदर आपको क्या ध्यान रखना है, मान लो यहां कार्बन 14 होता या कुछ और होता, तो आपको एक चीज ध्यान रखनी है इसके अंदर कि ये जो डॉट है ये रेजोनेंस भी कर रहा है, मतलब ये डॉट अकेला नहीं है, ये इसके साथ भी है। फिर तो सर ये तो दो रेडिकल हो गए। जी हाँ, अब ध्यान से सुनिए, ऐसे क्वेश्चन आपको आगे भी आएंगे। मान लेता हूं, अगर मान लो आपके पास कभी ऐसा हुआ, प्लीज ध्यान से सुनिएगा, मान लो, मान लेता चलो आपके पास ये हुआ, कभी ए रेडिकल हुआ और बी रेडिकल, दोनों एक साथ बन रहे हैं आपके, आपके पास दो रेडिकल, ऐसे सवाल आ चुके हैं, एक रेडिकल दो रेडिकल, दोनों रेडिकल है। मैंने कहा क्या पॉसिबल नहीं है, तो क्या करेंगे? तो सर इसमें क्या क्या कंबाइन करने के, इसके बहुत सारे मॉलिक्यूल सिस्टम में पड़े हुए हैं, इसके बहुत सारे मोल्स पड़े हुए हैं सिस्टम में। अब आप सोचो सर क्या करें फिर, तो फिर आपको ध्यान रखना होगा ए डॉट के पास दो चॉइस है, या तो वो ए डॉट के साथ कंबाइन कर ले या फिर वो बी डॉट के साथ कंबाइन कर ले। मेरी बात को बहुत ध्यान से सुनिएगा और समझिएगा। ए डॉट के पास अब कंबाइन होने के दो तरीके हैं, अपने ही मॉलिक्यूल से, क्योंकि डॉट मोल्स तो बहुत सारे हैं, और बी डॉट अपने ही बी डॉट से कंबाइन हो जाए। बी डॉट के पास भी दो चॉइस है, क्या क्या सर? या तो ए डॉट से कंबाइन हो जाए या अपने ही मॉलिक्यूल में बी डॉट से कंबाइन हो जाए। तो इसीलिए यहाँ आपको ध्यान रखना है कौन सा प्रोडक्ट नहीं बनेगा। तो कौन से बन जाएंगे वो देख लो, ए और ए जुड़ जाएंगे तो क्या बन जाएगा बेटा, ए ए, ए और बी जुड़ जाएंगे तो क्या बनेगा, ए बी, बी और बी, बी बी, बी और ए, बी और बी, बी एक हो गया। तो ये तीन प्रोडक्ट आपके पॉसिबल हैं, ये तीनों प्रोडक्ट आपके पॉसिबल हैं। और हम ऐसा सवाल करेंगे, अभी करेंगे, आपको सीखना होगा, तो ये हम करेंगे अभी ट्राई। तो ये तीनों पॉसिबल हैं। आपसे पूछेगा कौन सा प्रोडक्ट नहीं बनेगा, तो ये तीन देगा, चौथा एक कुछ अलग सा दे देगा, आपको लगेगा अच्छा इसमें आपको आंसर टिक करना होगा। ऐसे सवाल JEE Main के लिए अप्लाइड है, Advanced सब चीज़ें नहीं पूछता, लेकिन हाँ मेंस के लिए आपको ज़रूरी चीज़ है कौन सा नहीं बनेगा कौन सा बनेगा। अब यहाँ पे दो पॉसिबिलिटी है, ये दोनों जुड़ जाएं, ये अपने इत्तेफाक देखो कि दोनों सेम है, this two R S are equal. अगर ये दोनों आर एस इक्वल नहीं होते तो फिर हमारे पास बहुत सारे प्रोडक्ट्स मिल सकते थे, लेकिन हाँ अभी आपको समझाने के लिए मैंने आपको ये बता दिया। अब हम बात करें बेंजीन वाली बात करें, अब हम बात करें बेंजीन वाली, हम बात करें बेंजीन। सर ये, ये कैसे बन गया सर, तो अनस्टेबल है। अरे भाई बन सकता है, अनस्टेबल होना एक डिफरेंट थिंग है, बनना अलग चीज है। I agree, unstable है तो और ज्यादा रिएक्टिव हो गया, पहले ही डॉट अनस्टेबल है तो और रिएक्ट, पहले डॉट अनस्टेबल है तो वैसे ही जीरो एक्टिवेशन एनर्जी है, अब बेंजीन पे आ गया तो और अनस्टेबल हो गया, तो इसका सीधा आंसर आ गया PH PH, benzene benzene. I hope आपको ये बात समझ में आ गई। पीएच क्या है सर? अरे भाई इसको बोलते हैं फिनाइल, मतलब हमारा ये बना आंसर बाइफिनाइल, बेंजीन दूसरे बेंजीन के साथ जुड़ गया, ये आपका हो गया फिनाइल, ये हो गया फिनाइल, तो पीएच पीएच लिख दिया मैंने। ये है दो बेंजीन। हाँ जी समझ में आ रहा है कितनी डीयू है इसकी, डिग्री ऑफ अनसैचुरेशन कितनी है सर? फॉर्मूला लगाओ, अरे गिन लो ना भाई, तीन पाई बॉन्ड, तीन पाई बॉन्ड, छह पाई बॉन्ड और दो रिंग, आठ डीयू हो गई। सर डीयू क्यों निकलवा रहे हो? अरे भाई जेई दो, JEE Advanced 2020 में सवाल आया, रिएक्शन करवाई, ये नहीं ऐसी एक रिएक्शन करवाई उसकी, और उसमें बहुत सारी बेंजीन थी, चार बेंजीन थी उसके अंदर। बोला लास्ट में पूछता है कि डीयू कितनी होगी, तो उसमें चार बेंजीन प्लस दो रिंग, ऐसे इस, इस तरीके से चीजें करनी थी, तो वहाँ डीयू पूछते। अब अपने को ध्यान रखना है क्वेश्चंस कैसे कैसे आ सकते हैं। सोचो हमने यहाँ अल्केन बनाया, यहाँ हम अल्कीन बना चुके हैं, यहाँ भी हम बेंजीन बना चुके हैं, हम हर तरीके की चीज बना चुके हैं, हम हर चीज सीख रहे हैं कैसे कैसे फॉर्म करनी है। ये लिया, आय हाय बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भाई लोग, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, क्योंकि यही आपकी नींव रखेगा Free Radical के अगली रिएक्शन का डिस्प्रपोर्शनेशन। ये थ्री डिग्री है, थ्री डिग्री फील करते हैं, आओ C S three, C S three, C S three, तीन एच, तीन एच, तीन एच। अब नो एच के कारण ये अपने दूसरे मॉलिक्यूल से कंबाइन नहीं कर सकता, अपने इतनी अनस्टेबिलिटी के कारण ये अपने दूसरे मॉलिक्यूल से कंबाइन नहीं कर सकता। मतलब सर ये बनाना है या नहीं बनाना है, ऐसे तीन डॉट डॉट जोड़ दिए, बिल्कुल नहीं बनाना है, ये हाईली अनस्टेबल है, बनता ही नहीं है, मतलब सर जुड़ते ही नहीं है। बनेगा तो तब ना जब जुड़ेंगे, तो जुड़ने ही पसंद नहीं, क्योंकि देखो तीन एच, तीन सी एच थ्री ऐसे और तीन सी एच थ्री ऊपर वाले के दो मॉलिक्यूल है, तो जुड़ेंगे तो दोनों हाईली अनस्टेबल, हाईली रिपल्शन के कारण ये कंबाइन होना पसंद नहीं करते। और आपके जेई सिलेबस में this is example जहां आपको ध्यान रखना है, जहां आपको बहुत ज्यादा, अ, मतलब फ्रिक्वेंटली यार ये चीज़ ऐसे करनी है, ये आपको ध्यान रखने वाली चीज़ है। अगर मैं बात तो सर इसमें क्या होगा, इसमें क्या होगा, इसमें वही होगा जो हम करेंगे। यहाँ देखिए डॉट, मैंने कहा डॉट कैसे हो, बोला सर मैं बाकी लोगों से फिर भी स्टेबल हूँ। क्यों? बोला सर देखो मेरे को सब लोग इलेक्ट्रॉन दे रहे हैं, मैं स्टेबल हो चुका हूँ, लेकिन मैं बाकियों से स्टेबल हूँ, पर मैं हूँ तो हाईली अनस्टेबल ही, क्योंकि मैं पैरामैग्नेटिक हूँ। इसने वही अपना गाना चालू कर दिया था ना welcome movie में, मैं लंगड़ा हूँ, मेरे, मैं हॉकी प्लेयर हूँ, वो सब चीज़ें इसने स्टार्ट कर दी कि मैं हूँ अनस्टेबल हूँ, मेरा पैरामैग्नेटिक हूँ, मैं हाईली अनस्टेबल हूँ, मेरा ऑक्टेट इनकम्प्लीट, सब कहानियाँ इसने वापस वही शुरू कर दी जो डॉट की थी। लेकिन अब करें क्या सर? तो अब ये क्या करता है, ये अपने दूसरे मॉलिक्यूल से कंबाइन नहीं होता, ये दोनों आपस में तो नहीं जुड़ेंगे, पॉसिबल ही नहीं है। अब इस केस में क्या करें सर? अब यहां पे एंट्री होती है दूसरी रिएक्शन की, डिस्प्रपोर्शनल रिएक्शन। मतलब होता क्या है, मैंने कहा डॉट, अब क्या करोगे, तुम तो अटैक ही नहीं कर पा रहे इस घर पे। तो डॉट ने चिल्ला के बोला अटैक तो मैं करूंगा क्योंकि मैं हाईली अनस्टेबल हूं। मैं कैसे करोगे, वो तो रिएक्ट ही करने नहीं दे रहा। तो बोले एक काम करो, तुम ना सही तुम्हारा पड़ोसी ही सही। मतलब सर ये पड़ोस के एच पे अटैक करेगा। सर वहां क्यों किया अटैक इसने, मैं आपको सिखाता हूं, मैं आपको सिखाता हूं ये चीज ध्यान से सुनना। ये आपने यहां से तोड़ा, जैसे ही आपने यहां से ये तोड़ा, what you are going to get, dot and dot, H dot और डॉट। तो ये डॉट क्योंकि ये वन डिग्री का हो गया, थोड़ा हिंड्रेंस कम हो गया, साइड वाला हो गया, फील करो ना, कार्बन कार्बन कार्बन, तो उस कार्बन पे डॉट, उससे रिएक्ट करना तो काफी आसान है, सीधा अटैक हो जाएगा। लेकिन इस पे अटैक करना बीच वाले पे बहुत मुश्किल है, इसीलिए कॉम्बिनेशन नहीं हो पा रहा था। तो मैं आपको लिखवाऊंगा अभी, तो डॉट बना, तो ये एच, ये डॉट क्या करता है, ये यहां से इस वाले डॉट के साथ कंबाइन कर लेता है, और जैसे ही ये कंबाइन करेगा यहां डॉट बनेगा, और ये डॉट और ये डॉट आपस में जुड़ जाएंगे। अच्छा मतलब सर हमें खुद पे अटैक नहीं कराना, जी नहीं, खुद पे नहीं, उसके पड़ोसी पे अटैक कराना है। ये था, आपने यहां एच लगा दिया। सर एच डॉट तो बहुत अनस्टेबल होता है, एच डॉट बन नहीं रहा है, एच डॉट तो रिएक्शन के दौरान फटाफट से कंबाइन हो जा रहा है। एच डॉट ये बना प्लस ये बना, ये तो ये है आपका। अब हुआ क्या, एक ही मॉलिक्यूल आपका, एक ही मॉलिक्यूल आपका, ये मॉलिक्यूल आपका रिड्यूस हुआ और ये यही मॉलिक्यूल आपका, एक ही मॉलिक्यूल आपका ऑक्सीडाइज हुआ। तो एक ही मॉलिक्यूल का रिड्यूस होना और एक ही मॉलिक्यूल का ऑक्सीडाइज होना, इसको क्या बोलते हैं? Disproportionation reaction. So this reaction is known as disproportionation reaction. Disproportionation reaction. उम्मीद है आपको मेरी बात समझ में आई होगी। डिस्प्रपोर्शनेशन हैंडल disproportionation reaction, this is your disproportionation reaction. उम्मीद है आपको मेरी बात, एक एक बात समझ में आ गई होगी, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। देखो आपको समझना होगा ये सब चीज़ों को, this is a very very important part, disproportionate, क्योंकि इस पर सवाल आने की संभावना बहुत ज़्यादा है। कि which of the following reaction क्या, मतलब आप समझना, जैसे मैं आपको डॉट बनाना सिखाऊंगा आपको ये समझ में आना शुरू हो जाएगा। आइए, ये है आपका reduce oxidise, that is your disproportion. तो सर इसका समरी बताओ। अब बात करें समरी, समरी तो समरी में हम दो चीज़ पढ़ते हैं। सो दो चीज़ कैसे, पहली चीज़ वन डिग्री और टू डिग्री रेडिकल, ठीक है, वन डिग्री और टू डिग्री पे, और एक आएगा आपका थ्री डिग्री पे। ध्यान से सुनिएगा और समझने की कोशिश कीजिएगा। वन और टू पे हमारा इजीली क्या हो जाएगा, कॉम्बिनेशन। अब मैं आप लोगों से पूछना चाहता हूं, मैं जनता से पूछना चाहता हूं, आप बताओ वन डिग्री और टू डिग्री में कौन कंबाइन फास्ट कर जाएगा, क्या वन डिग्री वाला या टू डिग्री वाला? सर ऑब्वियसली वन डिग्री वाला। क्यों? क्योंकि वन डिग्री में हिंड्रेंस है ही नहीं, इजीली जुड़ जाएंगे। टू डिग्री फिर भी तो सर वहां भी डिस्प्रोपोर्शन होगा, बहुत कम होगा। कहाँ ज़्यादा होगा? थ्री डिग्री में। तो थ्री डिग्री में हमें क्या करना है, डिस्प्रपोर्शनेशन। सो ये आपको बस इतना ही पता होना चाहिए और आपका काम हो जाएगा, डिस्प्रपोर्शनेशन। तो एक हो गया कॉम्बिनेशन, एक हो गया आपका डिस्प्रपोर्शनेशन। थ्री डिग्री वाला कंबाइन नहीं कर पाएगा तो डिस्प्रपोर्शन करेगा, वन डिग्री वाला कॉम्बिनेशन करेगा, तो टू डिग्री वाला दोनों करेगा, और मेजर क्या आएगा, कॉम्बिनेशन। क्योंकि हमें कंबाइन ही, क्योंकि इजी होता है कंबाइन करना। मेरी बात को ध्यान समझना, अभी मैं आपको चीज़ें सिखाऊंगा। तो ये होता है इजी सा पार्ट। तो हमारा दो रिएक्शन में पढ़ ली। सर ये अभी क्यों पढ़ा दी? क्योंकि अब मेरे को बताना आगे की रिएक्शन बहुत आसान हो गया। अब हम बात करने जा रहे हैं फ्री रेडिकल के जनरेशन पे बात, मतलब अब हम पढ़ेंगे MOP, method of preparation of alkane, alkene and alkynes. कैसे हम इस रेडिकल से अल्केन्स, अल्कीन, अल्कीन बना, अल्कीन अल्काइंस बना सकते हैं। आओ बात करें, जल्दी से इसको लिख लो, जल्दी से इसको लिख लो, क्योंकि इसके बाद हम शुरू करने जा रहे हैं MO, method of preparation of alkane, alkene. अब, अब हमारे, अब हमारे, हम अब वुड्स के खानदान की रिएक्शंस को पढ़ेंगे। वुड्स के खानदान ने क्या कारनामे किए उसकी बात करेंगे कि वुड्स ने कैसे वुड्स के खानदान में कैसे कैसे रिएक्शंस हुई, क्या क्या होता गया, एक बार में कोई अलग अलग नहीं कि वुड्स अलग, फिटिग अलग, उलमान अलग, वो अलग, ये अलग, वो अलग। एक चीज सिखाऊंगा, सीख गए तो ऐसे रिएक्शंस को खत्म कर जाओगे। जल्दी से इसको छाप लो, जल्दी से इसको छाप लो। चलो स्टार्ट करें अगला हमारा। आहा, अब आएगा हमारा असली कारनामा रिएक्शन। अब हम सीख रहे हैं एमओपी। अब तो आपने बेसिक पढ़ा केवल, मैंने आपको इतनी देर केवल आपको बेसिक पढ़ाया है, मैंने आपको केवल बेसिक पढ़ाया है। और देखो वाटी रिएक्शन देख रहे हो भाई की स्वैग है भैया, बोर्ड का भी स्वैग है कि बोले हमें समझ में नहीं आती आपका वुड्स। देखो अभी आएगा नहीं आएगा, चलो मैं ऐसे देता हूँ। That is your Wurtz family. Sir Wurtz family, Wurtz reaction नहीं, अरे भाई वुड्स ने जो काम किया लोगों ने कॉपी किया, कैसे किया आओ मैं सिखाता हूँ। आप में से जो बच्चे पढ़ चुके हैं वो जानते होंगे। एक सर वुड्स में ऐसा क्या किया, तो अल्टीमेटली इस बात को समझना, इस बंदे ने जो काम किया वो था मेटल। इसने क्या लिया, मेटल। और मेटल सुनते ही तुम्हारे दिमाग में आता है इलेक्ट्रॉन। मेटल का काम क्या है, इलेक्ट्रॉन देना। मेटल का काम क्या है, इलेक्ट्रॉन देना। और जैसे ही मोहल्ले में मेटल के बारे में लोगों ने सीखा, मोहल्ले वालों ने अपने अपने नामकरण कर दिए। पुरानी बातें। वुड्स भाई साहब ने क्या किया, सोडियम ले लिया। फ्रैंकलिन भाई साहब ने क्या किया, जिंक ले लिया। कैसे सर बताऊं, बताऊंगा अभी आगे। ग्रिग्नार्ड भैया ने क्या किया, ग्रिग्नार्ड भैया ने एमजी ले लिया। और Corey House भैया ने आ, क्या किया, उन्होंने कॉपर ले लिया, लिथियम कॉपर बना के कॉपर ले लिया। अब आप सोचो इन सब लोगों ने काम एक ही किया है, मेटल लिया है, नामकरण अपने अपने कर दिए हैं, नाम अपने अपने छाप दिए हैं। सर मतलब सर नहीं समझ में आया, इन सब लोगों ने मेटल लेके इलेक्ट्रॉन दिलवाए हैं। I hope आपको मेरी बात समझ में आ रही होगी कि मैं बोलना क्या चाहता हूं। आहा, आइए बात उन दिनों की है जब वुड्स भाई साहब बहुत फेमस हुआ करते थे। वुड्स अपने लेबोरेटरी में रिएक्शन कर रहे थे, वुड्स रिएक्शन कर रहे थे, और वुड्स जैसे ही रिएक्शन करने लगे, आपको मैं बता रहा हूं किया, देखो मैं आपको रिएक्शन सिखा रहा हूं, मैकेनिज्म सिखा रहा हूं, फिर जुगाड़ सिखाऊंगा। क्वेश्चन आया सीधा, क्वेश्चन आया सीधा आंसर। अभी मैं आपको सिखा रहा हूं किया क्या था, what was the reaction. उसने लिया आर एक्स, आर को एक्स के साथ लिया। उसको एक्स को देख के पहले ही बहुत चिढ़ मस्ती थी कि बोले एक्स तो जिंदगी तबाही करना होता है, एक्स को हमें कैसे भी करके घर से निकालना है। उसको एक्स को आर के घर से निकालना था। तो उसने क्या किया, ध्यान से सुनिएगा, पीछे से आवाज आ रही है, बोल रहा है सर ये तो हमें भी करना है। ध्यान देखो, ध्यान से बेटा, यहां देखो सोडियम लिया आपने और यहां लिया ईथर, ड्राई ईथर। सर क्यों ड्राई ईथर, क्यों ईथर, क्यों पानी नहीं? अरे भैया पढ़ा होगा इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री में कि अगर पानी शानी लिया तो सोडियम का इलेक्ट्रॉन पानी के साथ ही एसिड बेस करके हाइड्रोजन गैस को पॉप पॉप साउंड आता है, कभी देखा होगा इस तरीके से। इसीलिए ड्राई था, ड्राई क्यों, पानी वाला क्यों नहीं, पानी लिया तो फिर रिएक्शन सोडियम। हमें ऐसा सॉल्वेंट लेना है जो ईथर का कोई रोल नहीं है, एज ए सॉल्वेंट रोल है, इनर्ट सॉल्वेंट है जो कोई रिएक्शन शो नहीं करेगा। आप बस चुपचाप आया, अब उसको बस भाई सोडियम तुम, मैं तुम्हारे साथ, समझ रहे हो। ये वो लोग हैं जो सांत्वना देते हैं, ये वो लोग हैं जो रिएक्शन में सांत्वना देने को तैयार होते हैं। भैया मैं तुम्हारे साथ हूं, मैं तुम्हें इलेक्ट्रॉन जब जरूरत पड़ेगी तो मैं तुम्हें देता रहूंगा, सपोर्ट देता रहूंगा, सांत्वना देता रहूंगा कि मैं तुम्हारे साथ हूं, इसीलिए ईथर लेते हैं। ऐसा कोई रीजन नहीं लिया था जो इसके साथ खुद ही रिएक्ट करके उड़ गया, खत्म, बचा ही नहीं, बाकी इसको अलग काम। अब यहां पे हमारा आंसर क्या आता है, हमारा आंसर आता है, आप सबको पूरे जोश में पता है, आंसर आएगा आर आर है। ये क्या किया सर, हम यहां पर ध्यान से सुनिएगा, दो मोल आर एक्स लेते हैं और सोडियम के साथ क्या बनता है, आर आर एक्स, और ये सोडियम और ये आर एक्स. होता क्या है समझ में आ रहा होगा कि ये एन एक्स, ये एन एक्स, तो दो बार कैसे, इसका मतलब यहाँ पे एन ए के दो मोल चाहिए होंगे, एक एन एक्स, एक एन एक्स और ये आर आर। ये जुगाड़ है, समझाऊंगा जुगाड़ भी कैसे बनाना है, ये जुगाड़ है केवल, ये करके आर आर बना दिया और आपका आंसर आ गया आर आर। सर कैसे हुआ, ये बन कैसे गया, आओ सिखाऊं तुम्हें इसकी असली कहानी मैकेनिज्म के साथ। अब हम सीखेंगे mechanism. Now we are going to start mechanism. इसके दो मैकेनिज्म होते हैं, लेकिन मैं आपको भी एक ही बताऊंगा। एक आपको हेलो हेलो एल्केन्स हेलो अरीन्स में बताऊंगा। R X ionic mechanism, R X लिया और हमने लिया, हमने लिया, हमने एरो पे लिया, भाई लोग देखो हमने एरो पे लिया सोडियम। तो ध्यान समझना, आपको खुद को फील आ जानी चाहिए। सो मैं कहा सोडियम, बोला हाँ सर, ये मोहल्ले में घूमता हुआ आवारा सा सोडियम। मैं कहा तुम क्या करते हो? बोला सर मेरा तो एक ही काम है, कुछ है ही नहीं मेरे पास, मेरे पास केवल एक चीज़ है। क्या? बोला जो मैं हाथ में रखता हूँ, क्या नाम है उसका? सोडियम। क्या नाम है उसका? सोडियम। बोले क्या रखते हो? इलेक्ट्रॉन। इलेक्ट्रॉन, तो इसके हाथों में क्या रहता है? इलेक्ट्रॉन। सोडियम के हाथों में हमेशा क्या रहेगा? Na plus नहीं बेटा, Na के हाथों में क्या रहेगा हमेशा? इलेक्ट्रॉन। इलेक्ट्रॉन किसको दोगे? बोले सर जिसको जरूरत होगी। मैं तुम्हारी किससे दुश्मनी है? बोले सर मेरी इस एक्स से दुश्मनी है, मैं चाहता हूं ये एक्स मेरे पास आ जाए, मैं चाहता हूं कि मेरे को एक्स को रखना बहुत पसंद है, मैं चाहता हूं कि आर से एक्स को अलग कर दिया, मुझे कॉन्ट्रैक्ट मिला है कि आर को एक्स से अलग कर दो, तो आर पे आया डेल्टा प्लस, एक्स पे आया delta minus due to electronegativity difference. अब बात करें, ये आया तो अब क्या होगा सर? तो इलेक्ट्रॉन का यहां अटैक और एक्स को बाहर निकाला। अब एक्स बाहर निकला तो एक्स पे क्या आया? माइनस चार्ज। ये क्या बना? Na plus, Na बना Na plus, ये बना एक्स माइनस, तो इन दोनों से मिलके क्या बन गया? NaX। क्या बन गया? NaX, Na plus, X minus.
लेकिन यहां जो हुआ वो शानदार था। आर डेल्टा प्लस ने, आर प्लस ने एक इलेक्ट्रॉन लिया है, सर क्या बन जाएगा? आधे वाले पीछे से आवाज आ रही है, सर न्यूट्रल हो जाएगा। अरे मेरे भाई मैंने अभी सिखाया न्यूट्रल नहीं होता, एक वैकेंट ऑर्बिटल को एक इलेक्ट्रॉन मिला तो उससे बनता है फ्री रेडिकल। तो यहां पे होगा क्या, you are going to get R, यहां पे एक इलेक्ट्रॉन मिला आर डॉट, आपको क्या मिलेगा आर डॉट, और ये आर डॉट और ये आर डॉट, आपको पता है क्या करने वाला है, क्या तबाही मचाएगा आर डॉट। आपको पता है आर डॉट को ऐसे ही रखें या जोड़ दें? हाँ जी हाँ जी बोलो सर, यहां तो आपने हमें दो केस सिखाए थे, क्या क्या? अच्छा दो केस सिखाए थे, वन डिग्री और टू डिग्री में आपने अलग सिखाया, थ्री डिग्री में अलग केस सिखाया। हाँ तो क्या था भाई, क्या था आपका? वन और टू डिग्री में आपका बनेगा combination, you are going to get R R, क्या मिलेगा आपको? आर आर। और थ्री डिग्री में आपका क्या होगा? डिस्प्रपोर्शनेशन, तो आपका बनेगा alkane plus alkene, disproportionation reaction होगी, एक अल्केन बनेगा एक आपका अल्कीन बनेगा। तो ये होगा डिस्प्रपोर्शनेशन, ये होगा। सर यहां पे भी वही आएगा, हर जगह वहां आएगा जहां डॉट आएगा यही होना है, और करोगे क्या, और डॉट है ही नहीं, तो यहां पे इसीलिए कुछ नहीं है। इंटर, अब आपसे मैं कुछ बातें पूछता हूं, उनके आंसर आप मुझे देंगे। ये पॉइंट से इंटरमीडिएट कौन सा है? फ्री रेडिकल। कौन सा है भाई? Free radical intermediate. ये पॉइंट है बेटा फ्री रेडिकल। मैं कुछ लिख के नहीं लाया, मैं चाहता हूं कि आप सीखें, मेरे साथ साथ सीखें। फ्री रेडिकल इंटरमीडिएट, अच्छा ठीक है। हुआ क्या, एक्स वाली बॉन्ड टूटी, आर पे डॉट आया, आर डॉट डॉट बन गया, आर आर बन गया, खत्म बात। अच्छा फ्री रेडिकल इंटरमीडिएट। और आप बताओ, मुझे बताओ, आप लोग बताएंगे मुझे, R I, R B R, R C L, R F, कौन सी बॉन्ड आराम से टूट के रिएक्शन फास्ट देगी? Which is easy to break, which R X is easy to break? I B R C L F. Sir R I bond बहुत वीक होती है, इन्होंने केमिस्ट्री में अपने ऑर्गेनिक में आपने एसिड बेस पढ़ा होगा, H I H B R S C L H F, H I bond तोड़ना बहुत आसान है, तो इसीलिए हम रेट का ऑर्डर बता सकते हैं कि आर आई फिर आर बी आर फिर R C L, R F तो करता ही नहीं है। इतनी स्ट्रॉन्ग बॉन्ड होती है, इसको तोड़ना बहुत मुश्किल है, मुश्किल नहीं बहुत मुश्किल है। अच्छा अब मेरा आपसे सवाल है, इन केसेस में क्या मिला? आर आर मिला। अगर आर आपका, हमेशा बोल सकता हूं कि सिमेट्रिकल, सिमेट्रिकल हाइड्रोकार्बन ऑब्टेन्ड। सर ये नहीं समझ में आया, सिमेट्रिकल मतलब सर ऑब्वियसली अगर आर जैसा है, एक आर अगला आर दोनों सेम जुड़ गए तो दोनों एकदम सिमेट्रिकल, इधर से जाओ उधर से जाओ बात सेम होगी, because आपने दो मॉलिक्यूल सेम जोड़े हैं, सिमेट्रिकल होगा। और मैं आपको बता दूं ये हमेशा इवन होगा, इवन कार्बन का होगा ये। कैसे सर?
आपने और लिया, मान लो तीन कार्बन थे इसमें, मान लो तीन है तो तीन प्लस तीन कितने हो जाएंगे, छः। मान लो इसमें दो कार्बन थे तो दो प्लस दो कितने हो जाएंगे, चार। अल्टीमेटली हमेशा क्योंकि दो मॉलिक्यूल जुड़ रहे हैं, ऑड ऑड जोड़ो चाहे इवन इवन जोड़ो, हमेशा सर इसमें ऐसा नहीं हो सकता कि दो आर अलग अलग हो, तो वो हमारे लिए इसमें नहीं आएगा। भाई वुड्स ने जो किया वो काम क्या किया उसने, सिंगल आर एक्स लिया, बात खत्म की, that's it, उसने ये काम किया। तो इसमें हम बोल सकते हैं इवन कार्बन हाइड्रोकार्बन ऑब्टेन्ड। अगली चीज, क्या मीथेन इस रिएक्शन से बना सकते हो क्या? अरे बोलो, क्या मीथेन इस रिएक्शन से बना पाओगे क्या आप? क्या इस रिएक्शन से मीथेन को बना पाओगे क्या? बिल्कुल नहीं सर, हम मीथेन को नहीं बना पाएंगे। मिथेन में, मीथेन में एक कार्बन है, एक कार्बन, हमें, हमें इवन कार्बन चाहिए। इवन एक कार्बन सी एच फोर कैसे बनाओगे सोचो। यहाँ आपको सी एच फोर चाहिए, कैसे लाऊं? एक कार्बन है, कैसे जोड़ूंगा? अ-, सर यहाँ पे आप काम करो ना, सी एच थ्री डॉट ले लो, कहीं सारे पीछे से आवाज ऐसे ये ले लो, आ जाएगा देखो। अरे यार सी एच थ्री डॉट लोगे तो सी एच थ्री और सी एच थ्री जुड़ेगा तो C H three C H three बनेगा, इथेन बनेगा, मीथेन कभी नहीं बनेगा। तो C H four can never be obtained, never be obtained. एक पॉइंट और लिखो, ये पॉइंट आपको वैसे खुद सोच सकते हो, पर मैं आपको लिखा देता हूं, carbanion, carbanion minus charge also obtained. Carbanion भी मिलता है, कैसे सर? कार्बन, ये आपको हेलो अल्कीन्स में पढ़ाऊंगा, लेकिन फिर भी मैं आपको हिंट दे देता हूं कि क्यों सोडियम, मान लो बहुत सारे सोडियम, दो सोडियम लिया आपने, कि दोनों सोडियम एक साथ इलेक्ट्रॉन दे दे, मतलब दो इलेक्ट्रॉन एक साथ दें, तो दो इलेक्ट्रॉन जाएंगे तो आर पे क्या आ जाएगा, माइनस चार्ज। सोचिएगा इस बारे में हमारे लिए, लेकिन JEE Mains और Advanced सिलेबस के लिए हमारे लिए इंपॉर्टेंट चीज ये वाली है। मैकेनिज्म दो हैं जो मैंने आपको एक दूसरी बताई अभी, और ये इसके इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है, लिख लीजिए इसको, इंपॉर्टेंट पॉइंट्स भी एक बार देख लीजिए। और ये है आपके आर ए पॉइंट्स, इस रिएक्शन के आर ए पॉइंट्स, इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है ना, आर ए पॉइंट्स समझ में आ गया होगा। अब हम, मैं आपको इस बारे में सिखा रहा हूँ, अब आप सो-, समझना, वुड्स के फैमिली के रिएक्शन को समझाऊंगा। फटाफट से इसको एक बार पढ़ ले, एक सेकंड के लिए पढ़ लें बस, एक बार रीडिंग कर ले, हाँ हाँ ये पढ़ाया ये पढ़ाया, इसी तरीके से चलते रहें। तो अब है क्या, आओ छाप लिया आप लोगों ने, तो पता क्या है ना, ये पॉइंट्स हो गए, फ्री, Free Radical आपका इंटरमीडिएट हो गया, ये सब चीज़ें आप लोग कर सकते हैं, कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, है ना। Free Radical ये हमारी मेन चीज़ है, Free Radical सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है, Free Radical इंटरमीडिएट। ये पूछता है, जेई पूछ चुका है, चीज़ें पूछी जाती हैं इसके ऊपर। Free Radical हो गया, रेट ऑफ रिएक्शन हो गया, सी एस फोर नहीं बना सकते, ये सब चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं। आपको मेरी बात समझ में आ गई होगी। अब ध्यान से सुनिएगा जो मैं बोलने जा रहा हूँ कि सर हुआ क्या, फिर कहानी में ट्विस्ट कैसे आया। कहानी में ट्विस्ट ऐसे आया, तमीज से सुनिएगा, बहुत ध्यान से आइए जो मैं सिखाने जा रहा हूँ। भैया वुड्स जो है वो रिएक्शन कर रहे थे, उन्होंने रिएक्शन की R X plus N A के साथ और उन्होंने बना लिया आर आर।
ईथर वीथर सब नहीं लिख रहा हूं, बस डाई बनाने आ रहा ठीक है। अब ये देखकर उसका चेला, उसका चेला जो उसको बहुत ध्यान से ऑब्जर्व कर रहा था, बहुत ध्यान से देख रहा था। अभी मैं आपको जुगाड़ सिखाऊंगा, सीधा बनाना सिखाऊंगा, अभी मैं आपको चीजें सिखा रहा हूं प्रॉपरली। इसका एक चेला था, वो उसको बहुत ध्यान से देख रहा था, वो बोलता अच्छा गुरुजी जो है वो एक जगह फेल हो गए। कहाँ फेल हुए? उसने देखा गुरुजी जो है वो बेंजीन जब ली गई, बेंजीन के साथ एक्स जोड़ा गया। आपको मैं चिल्ला चिल्ला कर बता चुका हूं, बेंजीन वो इंसान है जो ना अपना OH छोड़ता है ना अपना एक्स छोड़ता है। बेंजीन बहुत शौकीन इंसानों में गिना गया है, ना तो वो अपना एक्स छोड़ता है ना ही अपना वो OH छोड़ता है। मतलब ये बॉन्ड तोड़ना भी बहुत मुश्किल है और ये बॉन्ड तोड़ना भी बहुत मुश्किल है। सर क्यों ऐसा? क्योंकि इसके लोन पेयर के रेजोनेंस करने के कारण, इसके लोन पेयर के रेजोनेंस करने के कारण ये बॉन्ड सिंगल नहीं है, ये बॉन्ड पार्शियल डबल बॉन्ड है। ये जो बॉन्ड है ये आपकी पार्शियल डबल बॉन्ड है, इसीलिए बेंजीन अपना एक्स, पीछे से आवाज आ रही है सर अब तो मजा आ गया, फील भी आ रहा है कि बेंजीन अपना एक्स नहीं छोड़ता, OH भी नहीं छोड़ता, ना तो वो अल्कोहल को छोड़ता है ना वो एक्स को छोड़ता है, उसको दोनों ही बहुत पसंद है। इसीलिए ये बॉन्ड तोड़ना बहुत ही मुश्किल काम है, बहुत मुश्किल काम है ये एक्स वाली ये बॉन्ड, क्योंकि due to the partial double bond character, तो ये बॉन्ड तोड़ना बहुत मुश्किल था। सोडियम के साथ रिएक्शन पे कुछ आंसर नहीं आ रहा था because sodium अकेला उस बॉन्ड को नहीं तोड़ पा रहा था। फिर तो इसको बहुत बारीकी से ऑब्जर्व कर रहा था, भाई का नाम था, चेला जो था उनका नाम था फिटिग, नाम था फिटिग, है फिटिग भैया, फिटिंग नहीं फिटिग, फिटिग भाई इसको बहुत ध्यान से देख रहा था भाई, अच्छा बेंजीन में गुरुजी फेल हो गए हैं, बेंजीन में रिएक्शन गुरुजी से नहीं हो पा रही है, और आ-, उन्होंने लिख दिया कि बेंजीन वाली रिएक्शन नहीं होगी हमसे। वो तो उन्होंने क्या बोला, उन्होंने इतना सा बोला कि भाई अल्काइल ग्रुप जो है, अल्काइल वो हम ले लेंगे, एल्काइल आर ग्रुप जो है, आर जो है वो हम ले लेंगे, हमारा आंसर आ जाएगा डायल्काइल। बस हम अराइल, बेंजीन वाले जो केसेस हैं उनको बोलते हैं एराइल। आपने पढ़ा होगा आईयूपीएसी में, आईयूपीएसी के वन शॉट में, आईयूपीएसी क्लास में पढ़ा होगा आप लोगों ने, एल्काइल ये होता है अराइल, बेंजीन वाले कंपाउंड्स को बोलते हैं अराइल। तो अराइल वाले को ये रिएक्शन गुरुजी नहीं कर पा रहे, इसने कहा जो गुरुजी नहीं कर पाएंगे वो हम करेंगे, वो हम करेंगे। अच्छा कैसे करोगे? उसने कहा कुछ नहीं, जो काम कोई सिंपल ना कर सके उसके लिए हम क्या यूज करेंगे, डेल्टा, और थोड़ा सा हाई टेम्परेचर बढ़ा देंगे। क्यों? हाई टेम्परेचर से हमें क्या मिल जाएगी, एनर्जी। एनर्जी मिलती, बोलिए आप तो मर्जी पड़े तो कराओ, एनर्जी मिल गई, एनर्जी मिलते थोड़ी सी रिएक्शन करने की पावर मिल गई, और सेम कुछ चेंज नहीं है, आपके लिए कुछ करना नहीं है। आटे डॉट पीएच डॉट क्या बन जाएगा, पीएच डॉट। आंसर आपने खुद ने बनाया था, याद करो, पीएच डॉट आंसर है पीएच पीएच डाइफिनाइल, याद करो, कुछ नहीं है, आंसर आ गया डायराइल। लेकिन भाई की रिएक्शन सक्सेस हो गई केवल हीट के चलते। तो इसने सर बहुत सही काम किया सर इसने तो, इसने पूरी कॉपी मार दी, इसने पूरी कॉपी मार दी और भाई ने बस एज इट इज, अच्छा गुरुजी यहाँ फेल है। इसने ये देखकर अपने दो दोस्तों को बुलाया, इसने ये देखकर अपने दो दोस्तों को बुलाया, ये दो दोस्त, बोले कौन कौन से, एक का नाम था उलमान है और एक का नाम था फ्रैंकलैंड, एक का नाम था फ्रैंकलैंड, एक था उलमान एक था फ्रैंकलैंड। इसने अपने दो दोस्तों को बुलाया, बोले आओ तुम्हें कुछ नया सिखाऊं। बोले क्या? बोले देखो भाई हमने मेटल लिया, मेटल के साथ अल्काइल भी लिया, अराइल भी लिया और हमारा काम हो गया। मैं उलमान भाई तुम क्या करोगे? तो उलमान ने बोला जो आप बोलो। बोले ठीक है काम कर भाई, तू ले पी एच एक्स, बेंजीन वाला एक्स ले, जो मैंने किया वही ले, बस तू सोडियम की जगह क्या ले ले, तू ले ले कॉपर और हीट कर दे। अच्छा हाँ भाई, इसने कुछ चेंज नहीं किया। फिटिक ने अपने दोस्तों को बुला के बस केवल नाटक करवाया है। इसने बोला मैंने सोडियम लिया तो कॉपर ले, कॉपर ले। आंसर, अरे सर आंसर तो सेम ही आना है, PS dot. Ultimately we are like, हम क्या कर रहे हैं, we are going to do that, हम रेडिकल बना रहे हैं, हम फ्री रेडिकल बनाना सीख रहे हैं। P R dot, P H dot, यहाँ पे पी एच डॉट, आंसर आएगा पी एच पी एच। सो ये तो बहुत आसान हो गया आपके लिए। सोचिए मैंने आपको एक चार्ट में पांचों रिएक्शन सिखा दी, इसको बोलते हैं वन शॉट। वो तो मैकेनिज्म पार्ट था, आपको ये कैसे बनाना वो भी आपको भी सिखा दूंगा। पीएच पीएच। फ्रैंकलिन भाई तुम क्या करोगे? उसने कहा भाई एक काम कर। बोले फ्रैंकलिन ने बोला सर एक काम करूं, मैं तो इस पे भी रिएक्ट करूंगा, इस पे भी रिएक्ट करूंगा, कर ले। तो फ्रैंकलिन ने दोनों पे रिएक्शन की, आर एक्स पे भी किया और पी एच एक्स पे भी किया। लेकिन उसने बोला अगर मैं, अगर मैं सोडियम लूंगा तो लोचा हो जाएगा। क्यों? सोडियम लूंगा तो फिर तो वो वुड्स और फिटिक हो जाएंगे। तो इसने कहा तू जिंक ले। हे भगवान, भाई ने जिंक ले, इसमें हीट की जरूरत नहीं है इसके अंदर, यहाँ ऊपर वाले में, पर ठीक है लिख दिया मैंने R R P H P H. हे भगवान, सेम रिएक्शन, बस फर्क क्या है। अब आप सोचो, आपको मैं फ्रैंकलिन अलग से नहीं पढ़ा रहा हूं, फ्रैंकलिन अलग पढ़ाऊं, वुड्स अलग पढ़ाऊं, वो अलग पढ़ाऊं, आप रटने लग जाओगे। क्यों नहीं पढ़ा रहे अलग अलग? रटने की आदत छोड़ दो, ऑर्गेनिक रटने की चीज नहीं है, समझने की चीज है। तो आप समझो यहां पर आपने क्या किया भाई, तो बहुत ईजी हो गया। आर एक्स लिया, यहां फेल हुए तो भाई ने हीट कर दिया, इसने दो लोगों को बुला लिया, उलमान और फ्रैंकलिन। उलमान ने कॉपर ले लिया, फ्रैंकलिन ने जिंक ले लिया, जिंक लेकर रिएक्शन कर दिया, आंसर होगा वही है, बस यहाँ जिंक है, यहाँ कॉपर है, यहाँ सोडियम है, यहाँ सोडियम है। और इस पूरी कहानी में मैं आपसे पूछता हूं, ईमानदारी से बताना, इस पूरी कहानी में सबसे दुखी आदमी कौन था? इस पूरी कहानी में सबसे दुखी आदमी कौन था? हाँ बिल्कुल सही बोल रहे हो कि सर वुड्स, क्योंकि सर उसका फॉर्मूला पूरा चुरा चुरा के इन्होंने तीनों ने अपनी अपनी रिएक्शन बना दी। इसका नाम है उलमान रिएक्शन, इसका नाम है फ्रैंकलिन रिएक्शन, इसका नाम है फिटिक रिएक्शन, ये Wurtz Reaction. इस पूरी दुखी कहानी में था वुड्स।
वाज अ मेन कैरेक्टर जो बहुत दुखी था। तो इसने कहा अब इतना कॉपी कर ही लिया है तो आओ let's have a joint venture, मतलब दोनों मिलके कुछ काम करते हैं। रिएक्शन का नाम दिया वुर्ट्ज़ फिटिग रिएक्शन। तो बोला सर क्या करोगे इसके अंदर, तुम खुद देख लो क्या करने वाले हैं, तुम खुद सोच लो क्या करना है। अरे तुम इतने समझदार हो कि तुम खुद समझने लग गए कि सर सोडियम तो दोनों में कॉमन है, मतलब एरो पे सोडियम तो लिखना ही है, हीट भी करनी ही पड़ेगी। लेकिन एक लिया आर एक्स, वुड्स ने लिया आर एक्स, फिटिग ने लिया अपना बेंजीन एक्स। याद करो आपको मैंने कहा था इससे क्या बनने वाला है, आप देखो देख लो, यहां से बनेगा आर डॉट, यहां से बनेगा पी एच डॉट, और इन दोनों से मिलकर क्या बनेगा सर। यहां पे तो फिर आपने कहा था तीन पॉसिबिलिटी है, आर आर भी मिलेगा अपने ही मॉलिक्यूल से, पी एच पी एच भी मिलेगा अपने मॉलिक्यूल से, क्रॉस भी मिलेगा आर पी एच। मेजर हमेशा क्या आता है, क्रॉस। चाहो तो लिख लो, लिख लो R A point important, R A important point. क्या लिखोगे, इन क्रॉस रिएक्शन, यहां नहीं पूरी ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में जहां जहां क्रॉस रिएक्शन कराओ, क्रॉस मतलब एक अलग एक अलग, दोनों को जोड़ोगे, इन दोनों के क्रॉस रिएक्शन से हमेशा cross product is major product. तो दिस इज मेजर। लेकिन इसकी यील्ड बहुत कम आएगी, क्यों, आर आर भी मिलेगा, पी एच पी एच भी मिलेगा और आर पी एच भी मिलेगा, that is your major. और इस रिएक्शन का नाम है वुर्ट्ज़ फिटिग रिएक्शन। इस रिएक्शन का नाम है वुर्ट्ज़ फिटिग रिएक्शन। सोच लो बहुत टफ था क्या, आपको पता ही नहीं चला, बातों बातों में मैंने आपको पांच रिएक्शन सिखा दी। चलो पांच कैसे, Wurtz reaction, Fittig reaction, Ullmann reaction, Frankland reaction, Wurtz Fittig reaction. So ये अलग अलग है, आप देख लेना। हेलो अल्कीन्स चैप्टर में ये अलग है, ये अलग है, हाइड्रोकार्बन चैप्टर में ये अलग है, ये अलग है, ये हेलो अल्कीन्स में भी है। आप सोचो, आपको मैंने बातों बातों में पांच रिएक्शन एक सेकंड में खत्म कर दी, आपके लिए कितना आसान होगा सोचो। मैं आपको बताता हूं कितना आसान हुआ। देखो याद करो क्या किया था, आओ रिवाइज करें, आओ वन शॉट का फायदा लें। वुड्स क्या था, वुड्स बोलते रहे मेरे साथ साथ, जब वीडियो देख रहे हो साथ साथ में, Wurtz R X N A कहां नहीं हुआ, बेंजीन पे नहीं हो पाया था, एराइल वाले कंपाउंड्स पे, तो वहां पे क्या हुआ, हीट कर दिया, तो फिटिग ने किया। वुड्स के बाद आया फिटिग, फिटिग ने दो दोस्तों को बुलाया, उलमान और फ्रैंकलिन, उलमान और फ्रैंकलिन। उलमान भाई ने क्या किया, कॉपर का यूज किया, फ्रैंकलिन भाई ने क्या किया, जिंक का यूज किया। जिंक का यूज करते ही answer R R P H P H, इस भाई ने क्या किया, P H P H. Simple सा आंसर, एक कॉपर याद करना है सर, याद कैसे करूं कॉपर जिंक में, तो यू से याद कर लो, you Ullman you से शुरू होता है तो कॉपर भी यू आता है, तो कॉपर कॉपर ऐसे ऐसे याद करो, उल्लू से याद कर लो कॉपर, है ना, वो आपका हो गया, जिंक हो गया फ्रैंकलिन में, इस चार हो गई। फिर फाइनली वुड्स और फिटिग ने एक कॉमन जॉइंट वेंचर किया, इसका नाम रखा वुर्ट्ज़ फिटिग रिएक्शन। एक आर एक्स लाया, एक पी एच एक्स लाया, सोडियम का हीट कर दिया, R dot P H dot R P H, alkyl aryl, एक अल्काइल था आर, एक अराइल था पी एच, दोनों जुड़ गए तो अल्काइल अराइल बन गया। ये सवाल आ सकता है jee mains में, which of the following reaction will produce alkyl aryl as a major product, तो क्या बोलोगे, Wurtz Fittig, Wurtz या Fittig, Wurtz Fittig reaction, alkyl aryl, R भी हो ए आर भी हो तो Wurtz Fittig reaction. इस प्रकार पांचों रिएक्शन खत्म होती है। अब मैं पांचों के एक साथ सवाल कराता हूं। आओ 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 सांभा, आओ जल्दी आओ। क्वेश्चन सर कैसे करने हैं मैं आपको सिखाता हूं क्वेश्चन करना। अब आएगा हमारा जुगाड़, अब आएगा आरे जुगाड़, ये सही ले लिया भाई ने, जुगाड़। आओ जुगाड़ सीखें सर कैसे। पहली चीज मैंने लिया C S three C L, मैंने लिया सोडियम, क्या आएगा भाई बोलो? तो जुगाड़ सीख लेते हैं। सर ये क्वेश्चन तो हमारे देखे देखे लगते हैं, ऐसा लगता है कि हमने ये सब कर रखे हैं। जी हाँ, जी हाँ भाइयों बहनों, आपने सब क्वेश्चंस कर रखे हैं। सर कब किए? अभी जब मैं आपको कॉम्बिनेशन पढ़ा रहा था। सर कैसे? अब आपको करना क्या है, आपको करना है, आपको क्या करना है, आपको ये वाली बॉन्ड तोड़नी है। ये जो मैगी वाली शेप है इसके अकॉर्डिंग देखो, आपको ये बॉन्ड तोड़नी है। सर जहां आर और एक्स हो उसको तोड़ दो और आप क्या बना लो, डॉट। ये तो बन गया NaCl, ये बन गया CH3 dot. अब इसको देख लो, वन डिग्री टू डिग्री में जोड़ दो, जोड़ दो, क्या आंसर आया, C S three C S three. आया है, गैस बन चुकी है, C S ethane gas system से बाहर आ चुकी है। समझ गए? इसमें क्या आएगा सर? बहुत आसान, आपने सर बहुत इजी कर दिया, फिर तोड़ दो इसको, बहुत ये जुगाड़ है, डॉट डॉट, ये NaCl बन गया, ये C S three C S two dot बना, अपने ही दूसरे मॉलिक्यूल से जुड़ जाएगा, ब्यूटेन बन गया, एन ब्यूटेन। यहां पे क्या बना सर? यहां पे ये वाला डॉट बनेगा और ये अपने मॉलिक्यूल से जुड़ेगा, तो ऐसा कुछ। और ये सब हमने किया हुआ सर, सेम आंसर। मैंने आपको क्या बोला, वुड्स ने कुछ अलग काम नहीं किया, ये सब मेथड ऑफ प्रिपरेशन ऑफ आपके अल्केन है, अल्कीन, अल, अभी अल्कीन कहाँ है सर? अल्कीन भी बता देता हूँ, यहाँ देखिए। इस तरीके से आप हर क्वेश्चन को इजीली अटेम्प्ट कर। चौथा लिया, देखो ध्यान से देखना, C S two C L, C S two C L, vinyl, allyl, geminal, vicinal, कौन सा ये? ये है आपका आजू बाजू विसिनल, ये है आपका विसिनल। सर क्या करना है? अरे करना क्या है, तोड़ दो, तोड़ दो इन दोनों को। सर यहाँ, यहाँ तो दो दो हैं, दोनों को तोड़ो, दोनों को तोड़ो, यहां बनेगा डॉट, यहां बनेगा डॉट, तो आपको क्या मिल गया, सी एस टू डॉट और सी एस टू डॉट। मैं पीछे वालों से पूछना चाहता हूं और मुझे लगता है पीछे से आवाज आ रही है कि सर हमारा आंसर भी आ चुका है। आंसर क्या बनाया आप लोगों ने? आप लोगों ने आंसर बनाया होगा C S two dot dot dot. Sir क्या करूं, इसको अपने मॉलिक्यूल से जोड़ूं या क्या करूं? अरे भाई इतनी एनर्जी कहां है, डॉट जैसे ही बना चुपचाप जोड़ दो बिना आवाज किए, डॉट जैसे ही बना जोड़ दो दोनों को, खत्म answer. So your answer will be dot dot जोड़ दो, आंसर है C S two double bond C S two. Sir वो काम क्यों नहीं हुआ, दूसरा मॉलिक्यूल लाते यहाँ लाते जोड़ते, भाई उतना टाइम किसके पास है, डॉट मिला जीरो एक्टिवेशन एनर्जी, मतलब मिलते ही जुड़ जाएगा, डॉट डॉट जुड़ गया। अच्छा सर भली अनस्टेबल बन रहा हो, कुछ भी बन रहा हो भाई बना दो फटाफट से, क्योंकि ये बहुत अनस्टेबल होता है। तो ये आपका इथीन, ओहो तो आपने अल्कीन बना लिया, इथीन गैस आपने बना ली, अल्कीन आपने बना लिया है। अच्छा फिर तो आप अल्काइन भी बना लो सर, बिल्कुल आप अल्काइन भी बना सकते हो, कुछ इस प्रकार, C S two double bond, sorry C H double bond C H C L C L, और हमने सेम एरो यूज किया। सो एरो पे क्या है? अरे भाई एरो पे वही सोडियम चल रहा है। हाँ, क्या होगा इसमें? कुछ नहीं सर, सेम मैगी, हमें मैगी की तरह इसको तोड़ दो, तोड़ दो, अरे तोड़ दो, डॉट डॉट। सर ये तो बहुत आसान हो गया, C S dot double one C S dot तो बहुत आसान हो गया सर, अरे बहुत आसान हो गया मेरे भाई, अरे मेरे भाई तो बहुत आंसर हो गया, डॉट डॉट जोड़ दो दोनों को। So your answer will be H C triple bond C H. देखो भाई बड़ा ईजी सा, मैंने आपको ना हर चीज़ बता रहा हूँ, जीरो जहाँ से स्टार्ट हुआ वो सिखाया, मैकेनिज्म सिखाया, जुगाड़ सिखाया, एडवांस लेवल पे भी लेके जा रहा हूँ, धीरे धीरे हर चीज़ सिखा रहा हूँ। अल्केन बना लिया, अल्कीन बना रहे हो, अल्काइन बना रहे हो, बेंजीन तक बनाना सिखा देता हूँ। आओ बेंजीन बनाना सिखाऊँ, आओ बेंजीन बनाना सिखा देता हूँ। लो मैंने कहा क्या करोगे, बोला सर मुझे तो दिख चुका है क्या करना है, डॉट डॉट। आपने मुझे एक ही चीज़ तो सिखाई है सर कि यहाँ डॉट बना लो, यहाँ डॉट बना लो, और डॉट डॉट बनते ही, डॉट डॉट बनते ही चिल्लाने लगे हम तो बने तुम बने एक दूजे के लिए, दोनों भाई आपस में फटाफट से जुड़ जाएंगे। And the answer will be dot dot dot. Benzene Kekule नहीं बनेगा, बेंजीन गोला बनेगा, benzene will be the answer. अच्छा आहा हा, ये हुए मेंस और थोड़ा थोड़ा एडवांस। अब थोड़ा सा और तड़का लगाते हैं सवालों के अंदर, थोड़ा और अच्छा सवाल पे जाते हैं। हमने लिया सात नंबर, ये कंपाउंड लिया हमने लिया आपको, चलो मैं आपको दो क्वेश्चन आपको दे रहा हूं, मैं दो क्वेश्चन मैं आपको देता हूं, कोशिश करो। बहुत तगड़ा सवाल है, बहुत शानदार सवाल है, आपको पता होगा, ये जिसने पढ़ा है उसको पता होगा, एक बार कोशिश करें। सर लेना क्या है? अरे भाई वही तो करना है, सोडियम हीट, सोडियम ट्राई करो, कोशिश करो भाई लोग, कोशिश करो, प्लीज ट्राई, कोशिश करें।
कोशिश करें अपनी कॉपी में, अपनी अपनी कॉपी में ट्राई करें। दोनों बढ़िया सवाल हैं, दोनों ही बढ़िया सवाल हैं। सो सेम नहीं है, अलग अलग भाई, एक में डबल बॉन्ड डबल बॉन्ड नहीं है एक में।
है बहुत के साथ बेटा क्या लगा दो, आर एक्स सिमेट्रिकल सी। क्या ये बात क्लियर है? मैं सिर्फ पढ़ने वालों से बात कर रहा हूँ, बाकी और किसी से मैं बात ही नहीं करता आजकल। इसके एस आई पीज देख लो, सब इंपॉर्टेंट पॉइंट्स क्या है इसके, सब इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देखो, सब इंपॉर्टेंट पॉइंट्स क्या है देखो, R D S inversely proportional to the degree थोड़ा कम सिमेट्रिकल के लिए।
चलो कर लिया, लिख लिया, कर लिया होगा। हम्म, इसका आंसर आप में से कई लोगों ने ये बनाया है। ओहो, ये बनते ही मन में ख्याल आता है कभी-कभी तुम ना होते तो शादाब हो भी सकती थी। भाई गलत है सर, कैसे भाई? इसको मोहल्ले में लोग बिल्कुल सही नहीं मानते, because ये एंटी एरोमेटिक कहलाता है। चिल्ला चिल्ला के लोग बोलते हैं तो एंटी एरोमेटिक है, हाईली अनस्टेबल है, इतना अनस्टेबल है। JEE Advanced 2014 का सवाल है, क्या ये रूम टेम्परेचर पे एग्जिस्ट करता है क्या? बिल्कुल नहीं, it doesn't exist at room temperature. ये रूम टेम्परेचर बनता ही नहीं है, पड़ा ही नहीं रह सकता, बन भी गया तो रुकेगा नहीं। फिर, फिर क्या करते हैं सर? याद करो जीओसी में मैंने आप लोगों को जीओसी में बताया था कि ये ऐसे बन ही नहीं सकता, ये अपने ही दूसरे मॉलिक्यूल, क्यों सर आपने कहा जोड़ दो, अबे जोड़ दिया, जोड़ने के बाद भी जो बना वो रुक ही नहीं सकता, वो खुद वापस से टूट के अपने ही दूसरे मॉलिक्यूल। सर ये ऐसा कब करना है? जब आपका एंटी एरोमेटिक कंपाउंड बन रहा हो, क्योंकि वो खुद नहीं एग्जिस्ट करता। ये तो जीओसी में पढ़ चुके हैं कि ये अपने ही दूसरे मॉलिक्यूल से कंबाइन हो जाता है और आपका आया है ये, ये आपका आर ए स्पेशल क्वेश्चन है, ये आपका आर ए स्पेशल क्वेश्चन है, आर ए स्पेशल क्वेश्चन है। कैसे सर? अच्छा इसकी डी यू कितनी है? 1 2 3 रिंग, 5 डी यू हो गई। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत ही शानदार क्वेश्चन है, ये आपको समझ में आ गया होगा। सर ये तो बनाना ही नहीं है, हाईली अनस्टेबल है। JEE Advanced, अ, 18 में भी सवाल आया था इसके ऊपर कि कौन सी रिएक्शन में एरोमेटिक प्रोडक्ट बनेगा, उसमें एक में ये बन रहा था तो हाईली अनस्टेबल था, नहीं बन पाएगा। अब यहाँ पे सर, यहाँ पे क्या करूं? अरे सर आपने हमें एक ही चीज तो सिखाई है, तोड़ दो और क्या बन गया, डॉट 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 बन के जोड़ दो। नहीं सर क्या करूं सर, जोड़ूं या ऐसा कुछ करूं?
ऐसे नहीं करना, बिल्कुल नहीं करना। आपको मैंने क्या सिखाया, डॉट डॉट बना, दोनों को जोड़ दो। सर ये तो इतना गंदा बन रहा है सर। हाँ तो बनेगा तो बनेगा। मैंने क्या बोला, अनस्टेबल बने स्टेबल बने, एक्टिवेशन एनर्जी जीरो है, जितना जल्दी हो सके बना लो। हमने यहाँ पे भी वही किया था, लेकिन यहाँ बनने के बाद वो टूट जा रहा था। ये, ये तो आपका बन जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। और आपको बता दूं ये JEE Advanced का सवाल है, 2014 का ही सवाल है, ये भी Advanced का सवाल है, तेरह या चौदह का सवाल है ये। समझ में आता आपको कितना आसान। सर ये तो आपको आ गया यार, ये तो कुछ भी नहीं है। आओ एक और जिंक कर, भाई ये बताओ, ये बताओ, ये बताओ, जिंक बोलो बोलो, जिंक, जिंक भैया क्या करेंगे, ये कॉपर हीट, बोलो जल्दी आंसर बोलो। यहां पे जिंक, अरे निकाल तो sir Z N B R two, दो मोलिक्यूल बनेंगे, Z N B R two बन जाएगा, और यहाँ पे छह कार्बन, क्योंकि डॉट बनेगा। सर ने एक ही चीज सिखाई है, डॉट बनाओ जोड़ दो, कर दिया, तीन कार्बन, तीन तीन छह कार्बन, इसमें बेंजीन बेंजीन आंसर आ गया। सर ये तो बहुत आसान हो गया, बिल्कुल बहुत आसान हो गया, हमने किया ही था। ये उलमान है, कॉपर देख के दिमाग में क्या आ गया, ये उलमान है, ये वाला आपका फ्रैंकलैंड है, ये आपके वुड्स थे। उम्मीद है आपको ये सब कुछ समझ में आया होगा। सर एक सवाल और, अच्छा, अरे यार अच्छा क्या है इसमें, अब कई लोग इसको अलग केस पढ़ाते हैं, मैं तो इसको भाई एक से एक साथ पढ़ाता हूँ। ये अब ये तो ऐसा ही है, ऐसा ही तो है, इंट्रामोलिकुलर। अब मैं अलग नहीं पढ़ाऊंगा, इंटरमोलिकुलर, इंट्रामोलिकुलर, अबे नहीं करना, सिंपल एक चीज सीखो, उसी पे पूरा काम खत्म कर दो। ध्यान से सुनना, ये बना, ये बनते ही आपने जैसे ही सोडियम डाल, अब एन डाल दो, डॉट डॉट जोड़ दो, propane is, cyclopropane is the answer. अच्छा सर ऐसे ही करना है, हाँ कुछ नहीं करना, दो हैं, दो अलग अलग हैं, यहाँ पे एक Cl था, एक Br था, तो आप बताओ पहले कौन टूटेगा? सर ऑब्वियसली बात है ब्रोमीन वाला टूटेगा। आपने हमें ये बताया कि ब्रोमीन को तोड़ना काफी आसान है, पहले डॉट बना, वो डॉट बना, जुड़ गया, इसमें डॉट डॉट बना, जुड़ गया, कुछ नहीं करना, कुछ एक्सेप्शन नहीं है। थ्री डिग्री वाले में हमें क्या करना है, हमें कॉम्बिनेशन ना करके डिस्प्रपोर्शन करना है। जो आपका थ्री डिग्री वाला था उसमें आप ये मान लो आपने ये लिया तो आप ये नहीं बना सकते, क्यों? ये बनता ही नहीं है, तो हम क्या करेंगे इसमें डिस्प्रपोर्शनेशन, बस इतना ध्यान रखना है। That is the ending of, that is the ending of Wurtz family. इसमें मैंने आपको केवल एक, आप समझना, इतनी देर में मैंने, मैंने आपको केवल वुड्स फैमिली सिखाई है, वुड्स नहीं सिखाया अकेला, फ्रैंकलैंड भी आ गया, ये आपके हेलो एल्किन्स का पार्ट भी इंक्लूड हो चुका है। तो फटाफट से इसको छाप लीजिए। अब, अब आगे मूव करेंगे Corey House. अब पता है लोगों के सामने समस्या क्या थी, ध्यान से सुनिएगा, लोगों के सामने समस्या क्या थी कि सर हमें, हम तो चाहते हैं कि हम चाहते हैं हम प्रोपेन बनाएं, हम चाहते हैं प्रोपेन बनाया जाए, तो प्रोपेन अगर मेरे को बनाना है तो मुझे सी एस थ्री एक्स और C S three C S two X लेना पड़ेगा।
तो यहाँ डॉट बनेगा, यहाँ डॉट बनेगा, तो ये बन जाएगा। लेकिन दिक्कत कहाँ आई, दिक्कत यहाँ आई कि भाई ये बनी, मतलब बहुत कम बन पा रहा था, ये बहुत बेकार थी। क्यों? ये अपने मॉलिक्यूल से भी कंबाइन करेगा, ये अपने से भी कंबाइन करेगा, ये भी बन जाए, पर बहुत कम। तो फिर इसके बना क्या किया जाए? तो एक बंदे ने ये काम किया, उस बंदे का नाम था कोरे हाउस। है, हम नई रिएक्शन में एंटर कर चुके हैं। रिएक्शन का नाम है, रिएक्शन का नाम मैं आपको सिखाता हूँ, एक एक करके सिखाता हूँ। रिएक्शन का नाम है कोरे हाउस सिंथेसिस। जुगाड़ सिखा रहा हूं, ध्यान से सुनिएगा। Corey House सिंथेसिस या Corey House reaction, Corey House reaction सही आया भाई, आए वन टाइम में सही आया इसमें, Corey House reaction. अब हम पढ़ने जा रहे हैं Corey House reaction. तो इसमें क्या होता है, इस भाई ने क्या किया, इसने अलग-अलग वाले भी बना लिए, आर आर नहीं, R R dash, R R dash, मतलब सर इसने क्या किया, आर एक्स लिया, ठीक है, उसके साथ इसने एरो पे क्या, ध्यान से सुनना, जुगाड़ सिखा रहा हूं सबसे पहले। आर एक्स लिया, आर एक्स के साथ इसने क्या किया, सबसे पहले रिएक्ट कराया इसको लिथियम के साथ, फिर रिएक्ट कराया कॉपर एक्स के साथ, तो एक्स, फिर तीसरा इसने सिखाया आर डैश एक्स के साथ ये। और आपके लिए क्या करना था, मुझे क्या करना है, तो लंबा रिएक्शन है तो जुगाड़, यहां का आर, यहां का आर डैश, इन दोनों को जोड़ दो, so your answer will be R R dash. अच्छा, अगर आपको प्रोपेन बनाना है, एक जगह मिथाइल ले लो, एक जगह इथाइल ले लो, सर कहां लूं, कहीं भी कुछ भी ले लो, एक जगह इथाइल ले लो, एक जगह मिथाइल ले लो। तो इस प्रकार आप सोच सकते हैं ये S N two type reaction है। मैं आपको भी सिखा रहा हूं मैकेनिज्म, लेकिन क्वेश्चन मेरे को अब आप बताओगे यार, मतलब आप समझ गए मेरी बात को कि कर, कर क्या रहे हैं, आर और आर इन दोनों को जोड़ दिया, आर और R dash, R R dash बन गया, और इससे जो बना ये आपका अनइवन टाइप हो गया ना, कि यार ये मान लो मिथाइल है, ये इथाइल है, तो प्रोपेन बन गया। सर जैसे एग्जाम्पल मान लो मैंने आपको दिया होता C S three C S two B R, ठीक है, अब आपको मैंने एरो पर दे दिया, मैं आपको सिखा रहा हूँ, एक एक चीज सिखाऊंगा, नामकरण भी सिखाऊंगा, क्या बना इसमें क्या नहीं बना। पहले आपने लिया लिथियम, सर ये क्या काम करते हैं वो भी सिखा, वो है मैकेनिज्म का पार्ट सिखाऊंगा अभी। Copper X, copper B R ले लो, कॉपर सी एल ले लो। तीसरा आपने लिया C S three C L, ये लिया। अब सर ने क्या सिखाया, अरे भाई सर ने क्या सिखाया, सर ने बोला ये पार्ट एक्स का आर और यहां का आर, इन दोनों को जोड़ दो। अच्छा, तो सी एस थ्री क्या बना, C S three C S two ये रहा और ये सी एस थ्री, खत्म, प्रोपेन, प्रोपेन हमारा बन गया। अब मतलब समझना अनसिमेट्रिकल कंपाउंड भी आप इस रिएक्शन से बना पा रहे थे, इसीलिए इंपॉर्टेंट रिएक्शन हो गई। कभी क्वेश्चन आ जाए आपके पास, which of the following reaction will produce, uh, unsymmetrical compound, Wurtz, Fittig, फ्रैंकलैंड, Corey House, तो Corey House is answer. Uneven बना सकते हो, अनसिमेट्रिकल बना सकते हो। बाकी ये अब, अब बात करें सर कैसे हुआ, मैं आपको यही सिखाऊंगा ताकि इसको लिंक कर सको। पहली स्टेप आपने लिया आर एक्स के साथ लिथियम, फिर आपने जो बनेगा उसके साथ आपने लिया कॉपर एक्स, फिर जो बना उसके साथ आपने लिया आर डैश एक्स, ठीक है। अब मैं तीनों को जोड़ देता हूं, मैं तीनों से रिएक्शन बना रहा हूं, आप भी सोच सकते हैं। देखो यार लिथियम मेटल है, इलेक्ट्रॉन देगा, तुम सोच लो क्या करने वाला है। हम्म, आर एक्स और लिथियम यहां बनेगा आपका, दो मोल लेना पड़ेगा लिथियम, तो आपका बन जाएगा R L I, R minus L I plus, और साथ में क्या बन जाएगा L I X, L I X, L I B R, L I C L, कुछ भी हो सकता है। अब वो आर एल आई जो है उसके आपको दो मोल लेने पड़ेंगे, दो मोल, तो ये दो मोल इस पर अटैक करेंगे, है ना, इस पर अटैक करेंगे तो एल आई एक्स मिलेगा दो बार, एल आई सॉरी एक बार मिलेगा एल आई एक्स और एक आपका दो बार आर जुड़ गया, तो क्या बना R C you are, copper पे आ गया माइनस चार्ज और ये बन गया आपका एल आई प्लस। अरे यार ये क्या बना सर, इसको जोड़ के लिखो, जोड़ के, तो आर दो, दो R two C U L I. अरे भाई लोग समझ में आ रहा है कुछ? R two C U L I, R two C U L I is known as, R two C U Gilman reagent. Gilman, अच्छा नाम तो सुना होगा, अबे नाम तो सुना होगा, Gilman reagent, Gilman's reagent, Gilman's reagent. अच्छा ये है कि sir R two C U L I, जी हाँ, R L I, R copper पे attack, R two C U L I. अब ये R two C U L I, R two C U L I, ये आर का जो माइनस है, यहाँ पे आर माइनस बना ना आपका, R minus, R two C U L I का अटैक एक्स बाहर। अच्छा एक्स को बाहर जो हमने वुड्स में किया था ना, सेम वैसा ही आर का minus attack X R dash और ये बाहर, तो क्या बना आर, ये आर अटैक किया और आर डैश ये बना। ओ हो हो, that is your answer, that is your answer. उम्मीद है आपको ये मैकेनिस्टिक पार्ट भी समझ में आया हो। यहाँ मैंने मैकेनिज्म लिख दिया, ये मैंने आपके लिए मैकेनिज्म लिख दिया ताकि बच्चों को समझ में आ जाए। मैकेनिज्म, ये मैकेनिज्म बेटा, ये आपका पूरी तरीके से मैकेनिज्म वाला पार्ट हो गया। ये मैकेनिज्म के तीनों स्टेप हो गई। पहले एल आई ने क्या किया, आर एल आई बना, R two C U L I, Gilman बना, गिलमान ने अटैक करके आर एल आई। तो अल्टीमेटली अभी कर सकते हैं। अब आपको सोचना है इसके पॉइंट्स, सर पॉइंट्स क्या होगा, तो पॉइंट्स देखो अभी क्या ना, अभी इस स्टैंड पे पॉइंट्स बताना इसका इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। क्यों? देखो यार आपको लग रहा होगा सर पॉइंट बता देते अच्छा होता, बता तो रहा ही हूँ, लेकिन मैं बता रहा हूँ इतने सालों के एक्सपीरियंस के बाद, सालों हो गए पढ़ाते हुए टॉपर्स को भी और एवरेज को भी, और सर ये टॉपर एवरेज लोअर कुछ होता है क्या? एक्चुअली नहीं होता, उनकी कैपेसिटी होती है। जो टॉपर बच्चे, मैंने एक चीज़ देखी इतने सालों में, चाहे हमारे इंस्टीट्यूट से कितने ही बच्चे लास्ट ईयर जो हमारी रैंक आई, हर्ष आया, आयुष आया न्यूक्लियस से, तो इन सब बच्चों ने जितने भी बच्चे हमारे थे उन सब बच्चों से मैंने कहा ये सब एवरेज थे, इन्होंने क्या किया, अपना काम पूरा किया, होमवर्क पूरा किया, अपनी चीजों को समझते गए, सर बोलते गए, सीखते गए। अब मैंने बोला अब तुम खुद पॉइंट बना लो। पहला point, Gilman reagent is obtained, R two C O L I. Second point, intermediate कहाँ है, क्या है, R minus, negative carbon ion is obtained intermediate. तीसरी चीज, एक्स क्या लें, I B R C L F, sir I बारह I B R C L F. चौथा, कहाँ अटैक करना आसान है, यहाँ पे आर डैश क्या लें, 1 degree 2 degree 3 degree. Sir 1 degree पे बहुत अटैक अच्छे से अटैक होगा। एस एन टू आपने पढ़ी होगी कि 1 डिग्री पे अटैक फास्ट होगा, फिर 2 डिग्री, फिर डिग्री। सर पॉइंट्स हो गए सारे। आ, unsymmetrical alkane can be obtained, बिल्कुल ये आप एमओपी पढ़ लिया। अब तक आपने मेथड ऑफ प्रिपरेशन अल्केन में क्या क्या पढ़ लिया, वुड्स पढ़ लिया, फिटिक पढ़ लिया, उलमान पढ़ लिया, फ्रैंकलिन पढ़ लिया, वुड्स फिटिक पढ़ लिया, कोरे हाउस पढ़ लिया। So this all are the points of that. ये क्वेश्चन हो गया, एक क्वेश्चन और दे दूंगा आपको मैं, उसमें आप यहाँ बी एच बी आर ले लो, कुछ भी मैंने आर चेंज कर दूंगा मैं आपके लिए। यहाँ पे ज़्यादा मैं आपके लिए क्या करूंगा, मैं आपके लिए ये इसको आर को और इस आर डैश की वैल्यू को चेंज कर दूंगा। आप क्वेश्चन लाना है आपको इस फॉर्मेट में, जैसे आपको दिख जाए ना कॉपर लिथियम, समझ जाओ कि कोरे हाउस आ चुकी है, कोरे हाउस की एंट्री आ चुकी है, ये और ये जोड़ दो, आंसर आपका आ गया। This is a Corey House reaction, है ना। उम्मीद है आपको ये बात समझ में आ गई होगी। ये सब इसके पॉइंट्स भी हैं और आपको समझ में भी आ जाना चाहिए। जल्दी से छाप लो, जल्दी से सोच लो, एक बार देख लो कि हाँ इसमें ये कर रहे हैं, ये कर रहे हैं, एक बार रीडिंग जरूर कर लिया करो। क्योंकि अब हम फिर एक नई रेडिकल रिएक्शन की तरफ चलेंगे, बड़ी आसान सी। फटाफट हम, हम क्या रिवाइज कर रहे हैं वन शॉट में, यार ये था, हाँ ये था, ये था, ये था, ऐसे। That's it. चलिए आगे चलें, आगे चलते हैं। अब हमारा है एक इंपॉर्टेंट रिएक्शन, नाम तो सुना होगा, कोल्बे रिएक्शन। नहीं कोल्बे, हाँ ठीक है, Kolbe Electrolysis लिख दो। अच्छा नो सर, अरे कोल्बे, अरे बोलबे नहीं, कोल्बे, Kolbe Electrolysis. इलेक्ट्रोलाइसिस सुनते ही आपको फिजिकल केमिस्ट्री की याद आती होगी कि हाँ सर हमने वहाँ पढ़ा तो है ये चीज़। अब पढ़ा है तो आपको कुछ कुछ चीज़ें वहाँ की मैं आपको याद दिलाऊंगा कि हमने किया क्या था वहाँ पे। हाँ, इलेक्ट्रोलाइसिस के दौरान क्या होता था, एक होता था आपका कैथोड, एक होता था आपका एनोड, दो चीज़ें होती हैं। ध्यान से देखिए, देखो समझना, अभी मैं आपको सिंपल सिखा रहा हूँ, फिर इसका जुगाड़ भी सिखाऊंगा। हर चीज़ का जुगाड़ भी और असली, असलियत भी, दो चीज़ होती है। एक होता है आपका एनोड, एक होता है आपका एनोड। सर आपने एक को इतना हाईलाइट क्यों किया, बताता हूँ। एनोड, और एक होता है आपका कैथोड। क्या होता है बेटा, कैथोड। तो एनोड जो होता है आपका एनोड, एनोड, एनोड पे क्या होता है, ध्यान से सुनना, एनोड में ए से होता है अनायन और सी मतलब कैटायन। अच्छा, हमारे ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में या केमिस्ट्री में हमारे एनोड पे कौन मूव करता है, एनायंस, कैथोड पे कौन मूव करता है, कैटायन। सर तो आसान हो गया, अब आपको याद भी नहीं करना रहा, याद करना कितना आसान हो गया। एनोड आपको कंपाउंड दे दिया, मान लो, चलो मैं आपसे, चलो आपसे पूछता हूं, मैंने लिया NaCl, मैंने कहा इसमें एनोड पे कौन जाएगा? अरे पीछे से आवाज आ रही सर, तो ऑब्वियस सी बात है सी एल माइनस ही जाएगा, एनायन है एनोड पे जाएगा। तो anions will move toward the anode and cation will move toward the, ये कहाँ जाएगा? ये जाएगा कैथोड पे, ये जाएगा कैथोड पे। हम क्या करते हैं, इसका लेते हैं एक्वस सॉल्यूशन पानी के साथ, पानी आपका सॉल्वेंट हो गया, मतलब आप समझ गए, आप समझना हम करते क्या है। हमने मान लो बोतल है, इसमें दो रोड घुसा दी, एक रोड एनोड की है, एक प्लेट कैथोड की है। फिर हमने करंट वरंट इलेक्ट्रिसिटी पास करते हैं, सब चीज़ें हैं। ये जो आपका सॉल्यूशन है, सॉल्यूशन ये आपका पानी है, इस पानी में हमको जिसके साथ ऑब्जर्व करना है, जिसका हमें इलेक्ट्रोलाइसिस करवाना है, जैसे एन ए सी एल ले लिया, या अगर मैंने आपके सामने ये, ये लिखा होता R C O O N A, तो समझ जाते N A plus C O O minus ये लिया होता। तो इसमें क्या करते हैं, सोडियम है ना कार्बोक्सिलेट, कार्बोक्सिलिक एसिड का सॉल्ट, कार्बोक्सिलिक एसिड का सॉल्ट ले लिया, तो मैं इसका वो पानी के साथ aqueous solution of carboxylic acid. किसी भी अनायन का लीजिए, किसी भी आप एक सॉल्ट लीजिए, उस सॉल्ट का एक्वस सॉल्यूशन लीजिए, ये हम करते हैं इलेक्ट्रोलाइसिस के अंदर। तो हमने कोल्बे ने क्या किया, ऑर्गेनिक केमिस्ट्री के अंदर कोल्बे ने यही काम किया। कोल्बे ने क्या किया, ध्यान से सुनना, जुगाड़ भी सिखा रहा हूं, असलियत भी सिखा रहा हूं। उसने क्या किया, उसने लिया R C O O N A, उसने लिया R C O O N A. तो समझ में आ गया मोहल्ले वालों को कि एनायन जो है नेगेटिव पार्ट ये है और ये कैटायनिक पार्ट है, तो नेगेटिव पार्ट कहां जाएगा, एनोड पे। नेगेटिव पार्ट कहां जाएगा, एनोड पे। और आपको पता है, आपने फिजिकल केमिस्ट्री में पढ़ा होगा, एनोड पे जो है इलेक्ट्रॉन लूज होता है, इलेक्ट्रॉन लूज होता है। एनायंस जाएंगे, इलेक्ट्रॉन देंगे, कैथोड पे इलेक्ट्रॉन जो है वो आ जाएंगे, एनोड वाले इलेक्ट्रॉन देंगे, कैथोड वाले इलेक्ट्रॉन ले लेंगे। अनायंस है सो याद नहीं रहा तो अरे भाई एनोड एनायंस, एनायंस के पास इलेक्ट्रॉन्स हैं तो देंगे, और कैथोड वाले कैटायंस हैं उनको इलेक्ट्रॉन की जरूरत है वो ले लेंगे। सिंपल सी बात है, इलेक्ट्रॉन दिए, क्या बना, ओ माइनस ने एक इलेक्ट्रॉन दिया है, एक इलेक्ट्रॉन, दो नहीं, एक इलेक्ट्रॉन दिया है। आप बताओ नेगेटिव दो इलेक्ट्रॉन में से एक इलेक्ट्रॉन चला गया, क्या बचा सर, न्यूट्रल हो गया। कुछ पीछे पीछे से आवाज आ रही सर न्यूट्रल हो गया। अरे भाई ऐसे मत करो, क्योंकि मैंने आपको क्या बोला, नेगेटिव में से एक इलेक्ट्रॉन गया, so you are going to get R, समझना, C O O dot free radical. अच्छा हाँ सर, आपने अभी तो बताया था कि केटायन को एक इलेक्ट्रॉन दो तो फ्री रेडिकल, फ्री रेडिकल को एक इलेक्ट्रॉन दो तो नेगेटिव चार्ज, क्योंकि केटायन मतलब खाली, खाली में एक दिया तो फ्री रेडिकल, दो दिए तो नेगेटिव चार्ज, दो थे, दो में से एक निकाल लिया फ्री रेडिकल, एक और निकाल लिया तो केटायन, ऐसे। तो ये बन गया R C O O dot. अरे भाई साहब, ये डॉट बनते ही पूरे समाज को पता है अब क्या करना है। क्यों सर? क्योंकि ये बॉन्ड अगर यहां से टूट जाए, ये वाली बॉन्ड, तो मजा ही आ जाएगा। क्यों सर, ये टूटने में क्या फायदा होगा? ये टूटने पर ये बन जाएगा आपका, यहां आएगा डॉट, यहां आएगा डॉट, ये तो बन जाएगा आर डॉट, ये बन गया सी ओ टू। अच्छा, और ली चटरे बाबा ने यही तो कहा था कि गैसियस प्रोडक्ट बना तो रिएक्शन आगे नहीं पता, कोई बात नहीं। यहां देखिए ये बना आपका आर डॉट, ये बना आपका सी ओ टू।
CO2। और ये बनते ही लोगों के चेहरे पे चमक आ चुकी है, ये तो हम बचपन से पढ़ रहे हैं। आर डॉट बनते ही आर डॉट को ऐसे नहीं रखना है, हमें किसमें कन्वर्ट करना है, आर आर में, so that R R that R dot will become, R dot will become R R. अच्छा सर वो तो वन डी, हाँ वही वाला logic, same logic, R R, that is your answer. तो हमारे एनोड पे दो गैस मिली, it can be two gas, R R, it can be gaseous, no ethane ऐसे, और एक CO2, दो गैस में मिल गई, एक CO2 और एक आर आर। ये आपका आंसर आ गया एनोड। ये कहाँ हुआ लेकिन, दैट प्रोसेस डेवलप्ड ऑन, ये कहाँ हुआ बेटा, ये हुआ आपका एनोड पे, क्योंकि एनायंस कहाँ मूव करते हैं, एनोड पे। एनायंस कहाँ मूव करते हैं, एनोड पे। और अब कैटायन की, अब आपके क्या क्या बचा सिस्टम में, Na plus और पानी, एक्वा सॉल्यूशन लिया, अब इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट करेगा, दैट्स इट। अब समझना मेरी बात को, जुगाड़ तो बहुत आसान है, क्वेश्चन अभी कराऊंगा तो आप बोलोगे तो, तो बहुत ईजी हो गया। क्वेश्चन कराना, क्वेश्चन समझना बहुत ईजी है। सेम क्वेश्चन जो वुड्स के थे वही यहाँ रिपीट हो जाएंगे, क्योंकि डॉट बनाना है अपने को। तो आप सोचो, रटवाना रटना नहीं है। अपन ने क्या किया, अपन ने डॉट बनाने का एक तरीका और सीख लिया, हमने फ्री रेडिकल बनाने का एक तरीका और सीख लिया। हम कर क्या रहे हैं, हमने फ्री रेडिकल बना, हमने क्या किया, हम डॉट बना रहे हैं, देखो बस, और कुछ नहीं है। सेकंड स्टेप में, इन द सेकंड स्टेप बहुत आसान है। अरे भैया बोले सर समझ में आ गया पूरा पूरा। हमने लिया पानी, पानी एच ओ एच, पीछे वाले बोल रहे हैं सर ये भी ओ एच है क्या? अबे कह दो ये अगर ओ एच होता तो जिंदगी ही बदल जाती, तुम लोग पढ़ नहीं झूम रहे होते। ये ओ एच नहीं है, ये पानी है, कह दो एच ओ एच, पानी, वाटर है बेटा, वाटर। अरे ये वाटर है भैया, इसने जो इलेक्ट्रॉन दिया ये इलेक्ट्रॉन ये एक्सेप्ट करेगा। यहां है डेल्टा प्लस, यहां है डेल्टा माइनस, जो हमने आपको मैंने अभी सिखाया वही काम करो। ये इसको इलेक्ट्रॉन दे दो, दे दो प्लस को, ओ एच माइनस अलग। तो अब आपका आंसर क्या आया, ये बन गया आपका एच डॉट, एक इलेक्ट्रॉन मिला, और एच डॉट अनस्टेबल है अपने ही मॉलिक्यूल, जैसे आपने ये कहा ना आर डॉट आर आर, वैसे ही एच डॉट एच डॉट के साथ क्या बनाएगा, H H, half mole H two. Sir ये हाफ मोल, ये हाफ मोल, ये भी हाफ मोल बनेगा, मोल तो हाफ है क्योंकि एक मॉलिक्यूल लिया तो हाफ बनेगा, मतलब मोल से डिफाइन होता है, कुछ नहीं है। एच टू गैस बाहर हो गई, H dot H dot H two बन गया, और यहां जो निकला ओ एच माइनस वो एन ए प्लस के साथ एक्सेप्ट करके क्या बना लेगा, प्लस एन ए। सर ये इलेक्ट्रॉन एन ए प्लस ने क्यों नहीं लिया, क्योंकि वो मेटल है, वो बोलेगा भाई मेरा काम इलेक्ट्रॉन देने का है, इलेक्ट्रॉन लेने का नहीं है। एन ए प्लस बोला मेरे हाथ में इलेक्ट्रॉन है, मैं इलेक्ट्रॉन दूंगा। एन ए बोला मेरे हाथ में इलेक्ट्रॉन, मैं इलेक्ट्रॉन दूंगा, लूंगा नहीं कभी वापस, इसलिए सोडियम मेटल है, बोला मैं इलेक्ट्रॉन लूंगा कैसे भाई साहब, मैं तो इलेक्ट्रॉन दूंगा। तो दैट इज द पार्ट। तो एन ए ओ एच NaOH, ये बन गया, H2 gas बाहर निकल, ये भी गैस, ये भी गैस, ये भी गैस, मतलब ये एक दो तीन गैस बन गई। इट कैन बी गैस, मतलब इथेन हो गया तो गैस हो जाएगी, देखेंगे। NaOH, अरे अब मेरा आपसे सवाल है, इस रिएक्शन में बेसिक मीडियम बढ़ रहा है, मतलब बेसिक मतलब पीएच क्या हो रहा है, पीएच सात से ऊपर जा रहा है कि सात से नीचे जा रहा है? सोच समझ के बताओ, इस वाले रिएक्शन में पीएच सात से ऊपर जा रहा है कि सात से नीचे आ रहा है? सर NaOH बन रहा है, बेसिक मीडियम हो रहा है, NaOH क्या है? बेस है, तो बेस होगा तो पीएच कहाँ जाएगा? सो सात से ऊपर, so pH of the medium will increase. पहले तो था नहीं NaOH, NaOH बन रहा है तो पीएच बढ़ रहा है। इंटरमीडिएट कौन सा है? Free radical. अरे सर आप बातों बातों में पॉइंट सिखा रहे हो क्या? हाँ जी, आरे पॉइंट सिखा रहा हूं, फ्री रेडिकल। या आप अब पता है अच्छी बात क्या है, पॉइंट्स में ना लिखने का रीजन पता क्या है, आप लिखो, आप लिखो सर फ्री रेडिकल, सही बात है। और, और CO2 on anode and H2 on cathode. अरे वाह, सही बात है सर, कैथोड कैथोड। और CH4 बन जाएगा क्या? क्या CH4 बना लोगे क्या? अरे सर आर आर बनाना है तो कैसे बनाएंगे? नॉट ऑब्टेन्ड, मतलब एक शॉर्ट बता रहा हूं, CH4 not obtained और RR can be gas, obvious सी बात है। इथेन हो गया तो गैस हो गया। इस तरीके से बहुत सारे जो गैसेस होती हैं, गैस, इथीन हुआ तो वो भी गैस हो गया, इथाइन हुआ तो वो भी गैस हो गया। तो इस तरीके से पॉइंट्स आप कवर कर सकते हैं। रेडिकल आ गया, pH of the medium, pH will increase. कई सारे मॉड्यूल्स में आप जब PhysicsWallah के मॉड्यूल करेंगे, आप जब PhysicsWallah के मॉड्यूल करते हैं, आपको जो मॉड्यूल्स मिले हैं, आप अगर मॉड्यूल्स करते हैं तो आप इजीली इसको पा जाएंगे। पीएच बढ़ेगा, क्यों बढ़ेगा? उसमें ऐसा क्वेश्चन आता है कि in the Kolbe electrolysis pH will increase, decrease, remains constant, sometime increase, sometime decrease. तो क्या बोलोगे? इंक्रीज। क्यों? क्योंकि इंक्रीज होगा, क्योंकि CO2, अ, क्योंकि NaOH बन रहा है, तो NaOH बन रहा है तो पीएच क्या होगा? बढ़ जाएगा। ये आपके JEE Mains के लिए इंपॉर्टेंट है। बाकी क्वेश्चंस बड़े आसान हैं इसके ऊपर। क्वेश्चंस जो हमने वुड्स में किए, सर क्वेश्चन का शॉर्टकट, आप तो सर वो बताओ मैं क्वेश्चन का शॉर्टकट। तो क्वेश्चन में क्या है, मान लो आपको मैंने दिया C S three C O O N A, तो कुछ नहीं करना भाई, आप खुद सोच लो हमें करना क्या है, जुगाड़ क्या है बेटा, जुगाड़ क्या है, Kolbe Electrolysis है ना बेटा, के ई Kolbe Electrolysis. हमें करना क्या है, हमें ये बॉन्ड तोड़नी है। अच्छा, जो हम वुड्स में किया था सी एस थ्री एक्स था तो एक्स को तोड़ दिया था, यहां बन गया आपका सी एस थ्री डॉट, और आंसर क्या आ गया C S three C S three. Sir same काम ही तो कर रहे हैं। हाँ जी सेम काम ही करना है, हाँ जी सेम काम ही करना है, हमें बिल्कुल सेम काम करना है। अब यही चीज, अरे सर तो फिर ये तो सेम क्वेश्चन हो गए। हाँ जी, जो हमने वहां किया था मैं आपको वही क्वेश्चंस दे रहा हूं। ये लो, एल ओ, ये है आपका सक्सिनिक एसिड का सॉल्ट। ये लो, खुद ट्राई करो, अरे ट्राई करो। C O O N A, C O O N A, ये है आपका मैलिक एसिड, नाम तो सुना होगा। ये है आपका सक्सिनिक एसिड का सॉल्ट, ये है मैलिक एसिड, एक होता है फ्यूमेरिक एसिड, ट्रांस वाला फ्यूमेरिक, सेम साइड वाला मैलिक, तो दोनों में आंसर सेम आएगा। हाँ करना क्या है वो बाबा आपको देखना है, मुझे नहीं देखना। सेम क्या करोगे भाई लोग, क्या करोगे? कुछ नहीं सर, आपने जो सिखाया वही काम करेंगे। तोड़ दो, तोड़ दो, तोड़ दो। अरे वाह, मतलब सर यहाँ डॉट, यहाँ डॉट, यहाँ डॉट, यहाँ डॉट, इन दोनों डॉट को जोड़ दो, so answer will be ethene. अरे वाह सर, आपने अल्कीन भी बनाना सिखा दी। अरे वाह सर, आपने यहाँ अल्काइन बनाना भी सिखा दी। अरे वाह, हमने बातों बातों में अल्कीन को भी बनाना सीख लिया, अल्काइन को बनाना भी सीख लिया। ये आपका पार्ट हो गया, इजी पार्ट हो गया, समझ गए, बहुत इजी पार्ट हो गया बच्चों के लिए। बहुत सर नहीं आएगा तो, अरे क्यों नहीं आएगा भाई, तुमसे नहीं होगा तो किससे होगा। हाँ चलो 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 चलो, लास्ट क्वेश्चन, चलो ये बताओ, जल्दी आंसर दो, जल्दी आंसर दो, Kolbe Electrolysis, जल्दी आंसर दो। That is the ending of Kolbe electro. बड़ा बड़ा आसान सा है भाई, बहुत इजी सा है, जल्दी जल्दी आंसर दो। सर ये तो हमसे हो गया सर, ये तो हमसे हो चुका है सर, ये तो हमसे हो गया। इसमें तो sir H dot H dot H two बना लेंगे, बिल्कुल सही बोल रहे हैं, एच टू बन जाएगा क्योंकि यहाँ टूटेगा ये बॉन्ड और ये टूटते ही क्या बनेगा बेटा, एच डॉट, और ये बन जाएगा सी ओ टू। तो ये एच डॉट जो है सर यहाँ पे एच टू एनोड पे भी मिलेगा और कैथोड पे भी मिलेगा। The most interesting part of that H two gas हमें कैथोड पे भी मिलेगा, कैथोड पे तो मिल ही रही थी, एनोड पे क्यों मिल गई, क्योंकि यहाँ पे आर जो है वो एच है, तो एच डॉट एच डॉट क्या बन जाएगा, एच टू। ओ हो हो, हाइड्रोजन गैस हमें मिल गई है। अब हम इजीली Kolbe Electrolysis को समझ सकते हैं। भाई बहुत क्वेश्चंस हैं, कराने को मैं वुड्स वाला रिपीट कर दूं, समझ रहे हो, कोल्बे सेम रिपीट कर दूं, वो डब्बा बना के C O two C O N A, एक और देख लो। ये बच्चे के लिए थोड़ा सा एडवांस में है, जब मैं ऑफलाइन पढ़ाता हूँ तो उसमें ये पार्ट जरूर पूछ लेता हूँ बच्चों से, आप भी इसको सीख लीजिए। ये सो ये तो आपने सिखाया ही नहीं सर, ये तो आपने, आपने कहाँ बताया हमें। अरे भाई मेरे, सेम चीज़ यहाँ पे भी करनी है, सेम चीज़ यहाँ भी करनी है, बस यहाँ पे तोड़ना क्या है, यहाँ पे तोड़ना है ये, ये कौन सी गैस निकल जाएगी देख लो, तुम खुद देखो, तुम खुद देखो, तुम खुद देखो भाई लोग, तुम खुद देखो, ये कौन सी गैस निकल गई सर, एसओ थ्री गैस। ये क्या बन गया, C S three dot, answer तो वही आया है, C S three, C S three plus C O two नहीं, इस बार एस ओ थ्री निकली एनोड पे। कुछ चेंज थोड़ी किया, सी था मोस्टली ये काम एडवांस वाला पार्ट हो गया ये, बाकी तो मतलब कंफ्यूजिंग कर दिया। अब मान लो मैं एक को एक को सी ओ एन ए कर दूं, एक को एस ओ थ्री एन ए कर दूं, तो बात तो वही है, इथीन तो बनना ही है, साथ में सी ओ टू और एस ओ थ्री दोनों बन जाएंगे, इतना, इतना डिफरेंस है बात। I hope आपको मेरी बात समझ में आ गई होगी। And that is a Kolbe electrolysis, that is a Kolbe electrolysis. आइए अगला पढ़ते हैं। हो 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 हो, ये आपका फ्री रेडिकल वाला पार्ट खत्म होता। देखो अब तक जो हमने पढ़ा वो सारा फ्री रेडिकल पे बेस्ड था, है ना, कहीं ना कहीं लिंक्ड था। वुड्स फैमिली, कोल्बे हो गया, कोल्बे के बाद आपका Corey House हो गया, सब आपको Corey House में डॉट नहीं था सर, उससे लिंक्ड था। तो आपने क्या किया, मजे मजे में आपने डॉट को, मैंने आपको सिखा दिया, डॉट रीअरेंजमेंट नहीं करता, डॉट का कॉम्बिनेशन, डॉट का डिस्प्रपोर्शनेशन, तीनों से आपने सभी रिएक्शन को एक बार में वन शॉट में फिनिश। समझ में सबको। आइए आग जो आइए जो इसका पार्ट है प्रिपरेशन का, एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है। प्रिपरेशन में दो चीज़ें और बची हैं। एक बचा है आपका, आ, एक आपका जो मेन इंपॉर्टेंट पार्ट बचा है वो है आपका Hydrogenation. एक जो हम पढ़ाने जा, हम जो पढ़ने जा रहे हैं वो है आपका Decarboxylation. पढ़ा होगा आपने, बहुत अच्छे अच्छे लोगों ने पढ़ा है इसको। Decarboxylation बहुत इजी पार्ट है ये। Decarboxylation, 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 इसका क्या मतलब है? आइए इसमें भी हम सोडियम सॉल्ट ऑफ एसिड ही लेते हैं और यहां पर हम एरो पे लेते हैं, ये ध्यान से सुनना, एरो पे क्या लेते हैं, एरो पे लेते हैं हम NaOH और CaO, sodium hydroxide, potash और कैल्शियम ऑक्साइड, क्विक लाइम, इन दोनों की रिएक्शन से होता क्या है? देखो मैं तो बच्चों को एक चीज सिखाता हूं, कैसा भी बच्चा हो, कि बेटा कैल्शियम ऑक्साइड दिखते ही मेरे दिमाग में, कैल्शियम दिखते ही मेरे दिमाग में कैल्शियम कार्बोनेट बनाने में ध्यान आता है, क्या क्यों ना कैल्शियम कार्बोनेट बनाया जाए। तो CaO तो है ही है, हमें CaCO3 चाहिए, तो CaCO3 में क्या कम है, CO2 कम है, अल्टीमेटली यहां से CO2 को निकाल लेते हैं। कम क्या है, कैल्शियम कार्बोनेट में कम क्या है, वो तो NaOH आके बैलेंस कर लेगा, लेकिन हाँ पहले CO, CO तो है ही है, CO2 कम है, CO2 निकाल दिया, सिंपल, उसका स्ट्रेट फॉरवर्ड जुगाड़। ये एडवांस में हर साल आ रहा है, कहीं ना कहीं यूज में आ ही रहा है। आप 19 का पेपर देख लो, 20 का देख लो, 21 का, कहीं ना कहीं बीच बीच में इसको यूज कर लेते हैं। एसिड बनवाएंगे, एसिड बनवा के वापस से सोडा लाइम करवा लेते हैं। हर साल एसिड पे कुछ ना कुछ सवाल जेई पूछ ही रहा है। तो इसमें होगा क्या, आपका CO2 निकाल दो, निकाल दो CO2, आपका क्या बनेगा, ये पार्ट निकल गया तो आपका क्या बन गया, आर माइनस, कुछ सोच सकते हो ना, ओ पे माइनस है, एन ए प्लस है, इसने बात क्या, CO2 gas बाहर निकल गई, CO2 इसका जुड़ गई, आर, आर माइनस बन गया, और आर माइनस जो है वो एच प्लस लेके क्या बना लेगा, वो एच प्लस लेके क्या बना लेगा, आर एच, आर एच। अच्छा अल्केन बन गया यहाँ भी, अच्छा इसीलिए इसका एक नाम होता है, इसका एक नाम और क्या होता है, ध्यान से सुनिएगा। आपने क्या क्या लिया, आपने सोडा लिया, आपने लाइम लिया, क्विक लाइम और सोडा लिया आपने, that is known as, also known as soda और लाइम लेकर, सोडा लाइम, Advanced में सोडा लाइम के नाम से पूछा था उसने, नाम देके पूछा था, Decarboxylation. सर ये Decarboxylation क्या होता है सर? डी मतलब डिलीट, कार्बोक्सी मतलब CO2, CO2 का निकल जाना, डिलीट हो जाना, is known as soda lime decarboxylation. इसका एक नाम और होता है ओकवुड, पढ़ा होगा आप लोगों ने, ओकवुड डिग्रेडेशन। ये क्या है सर? वो what is degradation? कम होना, डिग्रेड होना, लो होना, कार्बन की वैल्यू कम हो रही है इस कंपाउंड में। मान लो ये मैं एग्जांपल, तो कार्बन की वैल्यू कम हो रही है ना, कार्बन कम हो गया, CO2 निकल गया, तो ये भी डी, आपका डिग्रेडेशन है। ऑकवुड तो बंदे का नाम है, ऑकवुड डिग्रेडेशन। कौन सा इंटरमीडिएट है मुझे नहीं पता, तुम बताओगे मैं लिखूंगा। अरे आप लोग बता दो, पीछे से आवाज आ रही है सर, ये तो माइनस चार्ज दिखता है, तो क्यों ना आप इसको कार्बनाइन लिख दो। जी हाँ, पीछे वाले सही बोल रहे हैं, carbanion intermediate, carbanion intermediate है ना। इसमें एक बहुत इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन जो जे, अ, jee mains के लिए इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ये ना उस, अ, एनसीईआरटी में लिखी है कि इसमें NaOH और CO का ratio, ratio of NaOH and CO is three ratio one, is three ratio one. NaOH और CO को तीन रेशियो वन में लिया जाता है, और इसमें बनता क्या साथ में Na2CO3, क्योंकि अगर कैल्शियम कार्बोनेट बन भी गया तो NaOH उसको वापस तोड़ देगा और it will become Na2CO3, three ratio one में इसको लिया जाता है। और कार्बन इंटरमीडिएट है। अब सर रेट कैसे बढ़ाओगे? So rate of reaction, sir अब तक आपने रेट ऑफ रिएक्शन की बात क्यों नहीं की? की ना भाई, डॉट की स्टेबिलिटी पता नहीं, वहां तो डॉट था, डॉट की stability. Rate of reaction is directly proportional to, directly proportional to, बताओ मुझे कैसे रेट बढ़ाओगे अगर आपने नेगेटिव चार्ज की स्टेबिलिटी बढ़ा दी। अरे बोलो रे, अगर आपने CO2 निकाल के नेगेटिव चार्ज की स्टेबिलिटी बढ़ा दी तो रेट ऑफ रिएक्शन भी बढ़ जाएगी। So rate of reaction proportional to stability of, stability of carbanion. अच्छा, मैं आपको क्वेश्चन भी करवाऊंगा इसके ऊपर कि नेगेटिव चार्ज की स्टेबिलिटी बढ़ते ही आपका बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है भाई ये, स्टेबिलिटी ऑफ नेगेटिव चार्ज बढ़ते ही आपका काम हो जाएगा। मतलब जितना स्टेबल नेगेटिव चार्ज होगा उतना आपकी रेट फास्ट होगी इस रिएक्शन की। उम्मीद है आपको। अच्छा करना क्या है सर, जुगाड़ क्या है? अरे जुगाड़ तो बड़ा सिंपल है, CO2 निकालो H लगाओ, CO2 निकालो H लगाओ, CO2 निकाला माइनस बना H दे दो, खत्म, इतना ही अल्केन बन गया। अब सर क्वेश्चंस कैसे करने हैं, आओ क्वेश्चन सिखाऊं। पहला क्वेश्चन, मान लो मैंने लिया होता C S three C O O N A, try करो, आप लोगों को करना, मैं नहीं करूंगा ये, आप ही लोगों को करना है एग्जाम्पल्स। करना क्या सर, एरो पे क्या है, वही चीज N A O H C O delta, delta क्यों सर, डेल्टा वन लिखा, हीट ताकि और इजी हो जाए, फास्ट रिएक्शन फास्ट हो जाए, और कुछ नहीं। दूसरा खुद ही करो, benzene C O N A C O N A C O N A, excess में बेटा, हाँ लो ट्राई करो, अन्य ट्राई करो, आप लोग ट्राई करें। ये सवाल आपके जीओसी का सवाल हो गया। पता है जैसे कार्बन की स्टेबिलिटी आई ना, मतलब आप जीओसी में चले गए सीधा सीधा। ये लिया और इसमें क्या करना है, compare the rate, rate compare करनी है तीसरे वाले में, इनमें आंसर बनाना है, तीसरे वाले में रेट को कंपेयर करना है। मैंने बेसिक सवाल पूछ लिया, देखो बड़ा इजी सा सवाल आपसे पूछ लिया। इसका आंसर क्या होगा सर, करना क्या है, जुगाड़ बताओ सर, जुगाड़, जुगाड़ ये है, CO2 को तोड़ दो, क्या बना सी एच थ्री माइनस बना और उसको एच दे दो, आंसर हो गया आपका C H four. So C H four बन गया यहाँ पे। अरे वाह, वुड्स में नहीं बना, कोल्बे में नहीं बना। सवाल आ सकता है, क्वेश्चन आ सकता है, which of the, uh, which of the following reaction will produce, can produce methane gas? Wurtz reaction, Fittig reaction, Kolbe electrolysis, चौथा सोडा लाइम Decarboxylation. आंसर क्या होगा, सोडा लाइम Decarboxylation. मीथेन बन गया। इसमें तोड़ दो, तोड़ दो, तोड़ दो, minus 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 H plus दे दो, आंसर will be आय हाय शानदार आंसर बेंजीन। क्या आंसर है बेटा, बेंजीन। अब इसमें क्या करना है सर, इसमें कुछ मत करो, इसमें आप तोड़ दो बॉन्ड को, तोड़ दो, तोड़ दो, तोड़ दो। तोड़ने के बाद क्या बना लो, negative charge, negative charge, negative charge. अरे सर ये तो हमने जीओसी में किया था, ये सिंगल बॉन्ड पर नेगेटिव, डबल बॉन्ड पर नेगेटिव, ट्रिपल बॉन्ड पर नेगेटिव। अरे याद है ये एसपी है, एसपी, एसपी है तो क्या होता है, एसपी की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज्यादा होती है sp2 से sp से, और जितनी ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिविटी होगी नेगेटिव चार्ज उतना ही ज्यादा स्टेबल होता जाएगा। सो स्टेबिलिटी का ऑर्डर क्या हो गया ये, और यही रेट का ऑर्डर होगा। क्यों सर? एक बार और सर, एक बार और, फास्ट हो गया सर ये तो। अरे भाई नेगेटिव चार्ज की स्टेबिलिटी चेक करनी है, नेगेटिव चार्ज जितना ज़्यादा स्टेबल होगा उतनी रिएक्शन की रेट क्या होगी, फास्ट होगी। तो यहाँ देखो सिंगल बॉन्ड पे माइनस, डबल बॉन्ड पे माइनस, ट्रिपल बॉन्ड पे माइनस, तो ट्रिपल सिंगल और डबल में क्या फर्क है, जियो से याद करो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का। ईएन जिसकी ज्यादा होगी उसकी रेट, उसकी रेट, उसकी रेट, क्योंकि उसमें नेगेटिव और ज्यादा स्टेबल होगा तो रेट और ज्यादा होगी। So rate of reaction is directly proportional to stability of negative charge. आपके पास सवाल आ जाए Decarboxylation की रेट को कंपेयर करो, कुछ मत करो, चुपचाप नेगेटिव चार्ज की स्टेबिलिटी को चेक कर लो। नेगेटिव जितना ज्यादा स्टेबल उतना ज्यादा रेट फास्ट होगी। उम्मीद है आपको मेरी बातें समझ में आ गई होंगी। And that is the rate part, question part. Question या आपको क्या लगता है ये आया हुआ सवाल है, ये Advanced का आया हुआ सवाल है, Advanced का आया हुआ सवाल है ये, तो आप कर सकते हैं इजीली, बहुत बड़ा टास्क इसमें है नहीं। ये आपका Decarboxylation, ये आपका ये। अब हम आखिरी एमओपी जो हमारी बच्ची है, सर एक आपने वो नहीं पढ़ाया, ग्रिग्नार्ड, ग्रिग्नार्ड तो अभी मैं पढ़ा रहा हूँ, रिडक्शन बाय अल्काइल हैलाइड का एलएएच इनके साथ रिएक्शन आपके सिलेबस में नहीं है, और जो पढ़ा दे वो गलत है, साफ बोल रहा हूँ गलत, क्योंकि उसमें बहुत कंट्रोवर्सीज हैं, उसको मैं छूऊँगा नहीं। देखो सर उन्होंने तो पढ़ाया था, इन्होंने पढ़ाया था, इन सब बातों पे ना जाएँ, क्योंकि हम वो लोग हैं जो कोटा में आज भी हैं और आज भी ऑफलाइन पढ़ा रहे हैं और आज भी बच्चों को रैंक प्रोड्यूस कर रहे हैं। So we are rank producing faculties आप जो आप देख रहे हैं, अ, कोटा वाले जो हैं। सो इसीलिए आपको कह रहा हूँ आप टेंशन ना लें, जो सर ने पढ़ा दिया बिल्कुल फैक्चुअली करेक्ट है, आप उसको मस्त होके इसको बिंदास तरीके से पढ़िए। रिडक्शन वाला पार्ट क्योंकि उसमें बड़ा लोचा सा है, वन डिग्री में अलग, एस बी एच अलग कर रहा है, पी एस सी अलग कर रहा है, ये सब इन चीज़ों में ना जाएं। हम जो पढ़ा, ग्रिग्नार्ड हमारे काम का है, ग्रिग्नार्ड में सवाल आया भी है और jee mains में भी आ रहा है, लगातार सवाल आ रहा है jee mains में इसके ऊपर, सो वो मैं बात पढ़ा रहा हूँ। लेकिन हाँ ये आप लोगों को समझ में आ गया होगा, जल्दी से इसको छाप, मतलब इसको एक बार देख लें कि कुछ करना तो है नहीं इसके अंदर, कुछ बहुत बड़ा टास्क नहीं है। तो चलिए आगे चलते हैं। अब हमारा अगला टॉपिक, मतलब अब पता है अभी भी अल्केन ही सीख रहे हैं हम। देखो हमने क्या क्या, देखो समराइज करते रहा करो, बार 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 समराइज करते रहा करो। पता है आप ऐसा भी कर सकते हो, आप है ना अल्केन बनाने के आप ऐसे तरीके आपने क्या किया, तो आप ऐसे ऐसे लिख लो आर एक्स, या आप इसको आर एच भी मत लिखो, आप लिखो अल्केन। आप खुद ऐसे बनाइए, आर एक्स ऐसे आइए सोडियम, फिर लिख दो Wurtz Reaction, फिर ऐसे आप R C O N A Kolbe electrolysis, R C O N A Soda lime decarboxylation, soda lime decarboxylation लिखो, ऐसे तीन। फिर ऐसे अभी अपन ग्रिग्नार्ड पे आ रहे हैं, ऐसे अपन जो जो भी रिएक्शन पढ़ने वाले Hydrogenation पढ़ेंगे, ऐसे एक चार्ट बन गया। ये चार्ट आपको जब आप जाओगे ना तो वन शॉट का कितना मजा आ जाएगा, हाँ मैंने ये पढ़ा था, ये पढ़ा था, ये पढ़ा था, इसमें रेडिकल था, इसमें ये था, इसमें ये था, इस तरीके से आपको समराइज हो जाएगी चीजें, समझ गए। इसलिए बोल रहा हूँ आप इसको साथ साथ में ऐसे भी बनाएं आप, ताकि आप लोगों को बहुत ईजी हो जाएगा। इसी को बोलते हैं शॉर्ट नोट्स। और इन्हीं के चलते मैं ये, ये कह रहा हूँ ना, मैं अपने, मैं, मैं कह रहा हूँ बच्चों से जरूर बनवाता हूँ ये, ये चार्ट, वो खुद बनाएं, ताकि उससे बच्चों को बहुत ईजी हो जाता है चीज़ें सॉल्व करना। चलिए next is reaction with Grignard. Grignard reagent के साथ रिएक्ट करने पर कैसे अल्केन, सर अल्केन कैसे बना लोगे? अरे भैया आप लोगों ने सीखा है, आप लोगों ने ग्रिग्नार्ड से भी अल्केन बनाना सीखा है। सर कैसे? पहली रिएक्शन याद करो, एसिड बेस रिएक्शन याद करो। ग्रिग्नार्ड दुनिया में तीन ही रिएक्शन शो करता था, एसिड बेस रिएक्शन। और एसिड बेस के साथ आप सोचो होता क्या था, आप लेते थे, आप क्या लेते थे, आप लेते थे आर एम जी एक्स, ये है आपका Grignard reagent, R M G X, R पे क्या डेल्टा माइनस, प्लस आपने लिया इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम, उससे जुड़ा हुआ एच, जैसे कि ओ एच हो गया, आर ओ एच, ओ के साथ एच, आर एस एच, आर मतलब आप ऐसे कोई भी एफ मतलब, ओ हो गया, एन हो गया, आर एन एस टू, तो आर सी ओ एच, ये सारे के सारे इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम से जुड़ा हुआ एच, एसिडिक एच और एक्टिव एच, इन दोनों से जुड़ा हुआ एच, आपको क्या, आपको इसको क्या बोलोगे, क्या बोलोगे इसको, क्या बोलोगे, ये आपका एसिडिक या एक्टिव एच, उससे जुड़े हुए एच, तो इस एच पे क्या है डेल्टा प्लस, इलेक्ट्रोनेगेटिव पे क्या है डेल्टा माइनस। अब पीछे वाला भी समझ गया है, बोल रहा है सर ये डेल्टा माइनस इस डेल्टा प्लस को ले जाएगा, हाँ जी इस पे अटैक एच प्लस को ले जाएगा, और आर डेल्टा माइनस और एच प्लस ये मिलके क्या बनाएंगे आर एच। आप देख, खुद देख लो, आप खुद देखो तो ये है आर डेल्टा माइनस और H delta plus, H plus और ये मिलके क्या बना लेंगे आर एच, और बाकी M G E N X वो अलग हो गया, तो आपका आर एच बन गया। आर एच बनते क्या बोलोगे, अल्केन बन चुका है। बहुत ईजी है, बहुत ईजी है। सर कोई एग्जाम्पल सर लो, मैंने लिया C S three M G B R, C S three M G B R, लो एक दो आह, तीन चार पाँच छः, अरे बहुत सारे हो सकते हैं, एग्जाम्पल ले रहा हूँ मैं तो। मान लो मैंने पानी लिया, आर एस एच लिया, समझ गए, R C O O H लिया, ठीक है, R S O three H लिया, बहुत H C L H B R, H C L H B R जो एसिड्स हैं वो ले लो, या आर ओ एच ले लो, आर एन एच टू ले लो, ये सब वो लोग हैं जिन पे एसिडिक एच मौजूद है। साइक्लोपेंटाडाइन ले लो, वो बच्चा जो भाई एडवांस का पार्ट है ये, अच्छा हाँ सर ये भी तो है। अरे फिनॉल ले लो, फिनॉल तो IT में आ भी चुका है। ये सब में खास बात क्या है, इन सब के अंदर खास बात क्या है, ये एच, एच, ये एच, ये वाला एच, ये एच, ये एच, ये एच, ये सारे के सारे एसिडिक एच है। तो ग्रिग्नार्ड सबसे पहले क्या करेगा, इन सबसे एसिडिक एच को उठा ले जाएगा, उठा ले जाऊंगा, और answer will be C H three H लेगा तो क्या बनेगा, सी एच फोर। सब में क्या बन जाएगा, मीथेन, सब में क्या बन जाएगा, मीथेन, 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 हर जगह मीथेन, हर जगह क्या बन जाएगा, मीथेन। तो आप ऐसे भी अल्केन को बना सकते हैं, ऐसे भी आप अल्केन को क्रिएट कर सकते हैं। You can form the alkane by using Grignard reagent. तो एसिड बेस से कर सकते हैं। एक तरीका और है, अगर आप चाहो तो ग्रिग्नार्ड से R X plus R M G X, R S ले लो, ये भी एक तरीका है। S N two reaction, S N two से भी आप ये काम कर सकते हो सर। कैसे सर, सोचो, खुद सोचो इस पर एस एन टू कैसे होगी, खुद सोचो भाई। यहाँ डेल्टा प्लस है, आर पे डेल्टा माइनस है, अटैक और एक्स बाहर, तो क्या बना आपका आर आर डैश. लो आपने फिर से बना लिया, ये एस एन टू हो गई, ये आपका एसिड बेस हो गई, ये एसिड बेस रिएक्शन और एस एन टू, मतलब बड़ा आसान सा है, बड़ा ईजी सा है, कुछ है नहीं। सिंपल अल्केन कैसे बना सकते हो अलग अलग तरीकों से, वो मैं आपको सिखा रहा हूँ। चलिए आगे चलते हैं। The very very important part, very very important part, ये बड़ा मजा आएगा आपको पढ़ के और समझ के। आइए आखिरी MOP of the last MOP of alkane, hydrogenation. और मैं आपको दिल से बोल रहा हूं, इसको बहुत अच्छे से समझना, इसको बहुत डेप्थ में समझना, ये बहुत जरूरी है। ये और इसकी स्टीरियोकेमिस्ट्री हर साल कहीं ना कहीं इसका यूज किया जा रहा है, किसी न किसी इसमें तरीके से इसको पूछा ही जा रहा है। तो मैं उम्मीद करूंगा आप इस बात को सीखने की कोशिश करेंगे। सर ये अल्केन की ही है, अरे भाई इसमें सब सीख जाओगे आप। मैं आपको इसमें अल्केन भी सिखाऊंगा, अल्कीन भी सिखाऊंगा, क्योंकि ना अलग अलग पढ़ाने से अच्छा अल्काइन का Hydrogenation पढ़ाऊं, अल्कीन का पढ़ाऊं, उससे अच्छा मैं एक कॉमन पढ़ाऊंगा ताकि आपको ध्यान रहे हम कर क्या रहे हैं। इसकी स्टीरियोकेमिस्ट्री के साथ पढ़ाऊंगा ताकि स्टीरियोकेमिस्ट्री भी आपको, जब मैं आपको इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन सिखाऊं तो आपको बार बार सिखाने की जरूरत ना पड़े। जो उस पर सवाल एडवांस में आ चुके हैं, लास्ट में पीवाईक्यूज करेंगे सर, इसके क्वेश्चंस नहीं कराएंगे, पीवाईक्यू करेंगे यार, पहले सीखो।
समझो, शॉर्ट नोट्स बनाओ अपने, क्या सीखा, फिर आप क्वेश्चंस पे आए। क्वेश्चन जो इनके साथ वाले वो तो मैं कर ही रहे हैं। Hydrogenation है क्या सर? मान लीजिए एग्जांपल के तौर पे, मान लीजिए हाइड्रो पे इसका मतलब क्या, हाइड्रोजन मतलब क्या हुआ, H2, H2 को जोड़ना, H2 को जोड़ना is known as hydrogenation. H2 addition is your hydrogenation, hydrogenation. अब H2 को जोड़ना है तो कहां जोड़ेंगे? ऑब्वियस सी बात है, आप बताओ क्या अल्केन पे H2 जोड़ पाओगे क्या? अरे सर अल्केन तो खुद ही सेचुरेटेड है, कोई जरूरत ही नहीं है उसको, तो अनसेचुरेटेड पे ही अब जोड़ते हैं। मान लीजिए हमने लिया अल्कीन या अल्काइन, अल्कीन लिया, अल्काइन लिया। सर ये H जरूरी है क्या? अरे कुछ भी लो भाई, कुछ भी लो, कुछ भी लो, ये लो, मैंने यहां लिखा H2 निकल, ये, ये क्या है सर? आपने तो हाइड्रो, हाइड्रोजन इसको बोलते हैं कैटलिट, ये आपका कैटलिस्ट है, तो कैटालिटिक Hydrogenation क्यों सर? ताकि Hydrogenation स्लो ना होकर बहुत फास्ट हो जाए। हम एक सरफेस पे एक रिएक्शन को करवाते हैं। एक तरह से आप मान लीजिए हमारा मोबाइल है, ठीक है ना, मोबाइल आपकी सरफेस है, उस मोबाइल के ऊपर, ये आपका मोबाइल है, मान लीजिए मेरा मोबाइल है, इस मोबाइल के ऊपर, इस मोबाइल की ये आपकी सरफेस है, इसके ऊपर आप H2 डाल देते हैं, हाइड्रोजन गैस डाल देते हैं, फिर आप मोल-, ये आपका पेन आपका इथीन है मान लीजिए। देखो मैं आपको सिखा रहा हूँ करते क्या है, मैं आपको अभी डायग्रामेटिक वे में भी सिखाऊंगा। निकल लिया आपने, ठीक है, ये आपका निकल हो गया, इस पर आपने H2 बिखेर दी, इसके पोर्स होते हैं, पोर्स कुछ खड्डे होंगे, उन पर आपने निकल, अ, H2 डाल दिया। फिर आप इसके ऊपर ये मॉलिक्यूल इथीन, इथीन लेके आते हैं, इथीन इस सरफेस पे चिपकता है, चिपकता है तो यहां पे एक्चुअली में एड्सॉर्प्शन फिनोमेना है। कई लोग गलत सोचते हैं और एड्सॉर्ब चिपकना, सरफेस पे चिपका, चिपकते जो H2 थी वो उस पर ऐड हो जाएगी। कैसे हुई सर सिखा रहा हूं। ट्रिपल बॉन्ड आई, ट्रिपल में तो और ज्यादा पाई इलेक्ट्रॉन्स है, ट्रिपल में तो देना नहीं देना यहाँ रोल है ही नहीं कि टूटेगी या नहीं टूटेगी, मतलब नहीं है कि यहाँ मतलब किससे है, एड्सॉर्प्शन, कौन जल्दी सरफेस पे एड्सॉर्ब होगा, तो ट्रिपल बॉन्ड पे इलेक्ट्रॉन ज्यादा है, जल्दी से एड्सॉर्ब हो जाएगा, इसलिए ट्रिपल की रिएक्टिविटी ज्यादा आती है डबल से। चिपका इसके ऊपर, चिपकाया, चिपकाते ही ये दोनों लोग चिपक जाएंगे, H2 add हो जाएगा, एच एच जोड़ दो भाई, एच एच सिंपल सा पाई बॉन्ड तोड़ो, ये बॉन्ड जोड़ दो, H2 जोड़ दिया। सो आपका आंसर क्या आ गया बेटा, सेम। अच्छा सर ये निकल जरूरी है क्या? अरे भाई पीडी लो, प्लेटिनम लो, प्लेटिनम लो, कुछ भी लो, रहने निकल लो। रहने निकल क्या होता है? निकल और एल्यूमिनियम। रहने निकल क्या है? निकल एल्यूमिनियम विथ NaOH, ये इसका अलोय है, वो भी रीरेडिकल हो गया। कुछ भी लो, P T O two, Adam catalyst ले लो, अरे कुछ विल्किंसन कैटलिस्ट, बहुत सारे कैटलिस्ट हो सकते हैं, पॉजिटिव नेगेटिव, उन पे हेट्रोजीनियस होमोजीनियस, उन वो हमारे जेई सिलेबस में नहीं है, उस पर इतना नहीं जाएंगे। मुद्दे की बात, इनमें से कुछ भी लो, आपके जेई में मोस्टली ये आता है, ये भी आ सकता है, मतलब आ तीनों सकते हैं पर मोस्टली ये आता है। ऐड हुआ, आंसर क्या आएगा, यहाँ पे भी सेम चीज ले सकते हैं आप, आंसर क्या आएगा, आंसर will be, यहाँ आंसर आएगा C H three C H three. ओहो बधाई हो, अल्केन बन चुका है, बधाई हो अल्केन बन चुका है। यहाँ पर एच टू जोड़ेंगे तो पहले तो क्या बनेगा, एच टू जोड़ने पर ये इथीन बनेगा और वापस से रिएक्ट करेगा तो आपका क्या बन जाएगा, इथेन। मतलब सर यहाँ पे एच टू जजाज, मतलब यहाँ अल यहाँ अल्काइन पे एच टू के मॉलिक्यूल्स ज्यादा चाहिए होंगे। हाँ जी, अल्काइन पे एच टू के मॉलिक्यूल्स ज्यादा चाहिए होंगे। I hope आपको मेरी बात समझ में आई हो कि हम कर क्या रहे हैं। Hydrogenation ये है। अब मैं आपको सिखाता हूं, देखो डायग्रामेटिक, इसको आप ऑब्जर्व करना, इसको आप ऑब्जर्व करना, ध्यान से सुनना, इसको आप ऑब्जर्व करो फिर समझ जाओगे। देखो आओ इसको देखें ढंग से। आपने क्या किया, ये आपने कैटलिस्ट सरफेस ली, चाहे निकल की लो, चाहे पीडी की लो, चाहे पीटी की लो, आपने इन तीनों में से कोई सरफेस ले ली। हाँ, इन तीनों में पीटी बहुत है, क्योंकि जैसे जैसे साइज बढ़ती जाएगी सरफेस एरिया बढ़ गया, रिएक्टिविटी बढ़ जाएगी, तो ये आर फास्ट हो जाएगी। अब आप डाला एच टू, हाइड्रोजन गैस के ऊपर ऐड हुई, जैसे आपने एच टू ऐड की, सरफेस के कुछ पोर्स पे ये एच टू ऐड हो गई, ऐसे ऐसे दिखा रखा है, दिखा रखा है ऐसे। Hydrogen atom bound to the metal atom on the catalyst surface, जो हाइड्रोजन एटम है वो आपके सरफेस पे चिपक चुका है, एब्जॉर्ब हो चुका है। अब आपने इथीन को इंट्रोड्यूस किया है, खुद इस तो इथीन को इंट्रोड्यूस किया। अब देखो इथीन ऊपर से आई, first hydrogen transfer to the carbon of the surface bond bounded alkene, जो अल्कीन है सरफेस पे जो बाउंड हो रही है, चिपक रही है, उस पर एच टू ऐड हो जाएगा ऐसे। अच्छा मुद्दे की बात ध्यान से देखो, ध्यान से देखो, मुद्दे की बात, सबसे इंपॉर्टेंट बात, एच टू कैसे ऐड हो रहा है यहां पे, यहां पे एच टू ऐड कैसे हुआ, H two has added syn, क्यों सर? ऑब्वियस सी बात है, इथीन ऐसे चिपकी तो एच टू ऐसे जुड़ा, तो याद नहीं करना है, एच एच खत्म बात। तो ऐसे जुड़ा मतलब क्या हुआ है, सिन एडिशन, ऐसे और ऐसे होता, एक ऐसे एक ऐसे, ये हुआ एंटी एडिशन, एक ऐसे है दूसरा ऊपर है, एक नीचे है दूसरा ऊपर है, दूसरा ऊपर, एक ऊपर है दूसरा नीचे, एंटी एडिशन, दोनों ऊपर, ये दोनों नीचे दोनों ऊपर, सिन एडिशन। सिन और एंटी एडिशन का मतलब क्या हुआ, सिन मतलब, सिन मतलब सेम साइड, तो ये आपका सिन एडिशन है। एंटी क्या होता, दोनों अपोजिट, यहाँ तो दोनों एच टू ऐसे जुड़े, सिन एडिशन। तो आपको डायग्रामेटिक वे में बहुत जल्दी समझ में आ गया होगा। अब सर इसकी स्टीरियोकेमिस्ट्री, सर अभी मैं आपको ये भी बताऊंगा कि ट्रिपल को डबल पर रोकना हो तो क्या करें, ट्रिपल से अल, अल्कीन पे रोकना तो क्या करें, that is actually MOP of alkene, लेकिन मैं आपको यही बताऊंगा ताकि आपको अलग अलग ना लगे, एक जैसा लगे, सब कुछ सेम लगे। हाँ ये लिया। अब अगर मैं बात करूं सर, अब आपने क्या किया, अब आपने क्या किया, तो अब इसकी स्टीरियोकेमिस्ट्री पे जाते हैं हम। देखो क्वेश्चन तो बड़े आसान है, देखो मैं सीरियसली बताऊं आपको, आप कोई भी क्वेश्चन, ये प्रोपीन ले लोगे, उस पर एच टू डाल दो, निकल डाल दो, उस पर आप डी टू निकल डाल दो, है ना, आपने ये किया, ठीक है। तो क्या होगा, एस टू निकल डालोगे तो आंसर क्या आ गया, प्रोपेन। डी टू डालोगे तो यहाँ भी डी, यहाँ भी डी। ऐसे सवाल, मतलब समझना मेरी बात को। आपको मैंने ये दिया, ये लिया, कितने मोल एस टू चाहिए होंगे? अब सवाल ऐसा आ गया, एस टू निकल में कितने मोल एस टू चाहिए होंगे पूरे कंपाउंड को रिएक्ट करने के लिए? तो एक दो तीन मोल, तीन ये अल्कीन, तीन अल्कीन चाहिए होंगे। Answer S two S two S two जोड़ दीजिए, कुछ है ही नहीं, कुछ है ही नहीं, बहुत बड़ी बात है ही नहीं। सर फंसेंगे कहाँ? फंसोगे यहाँ पे, ये लो, ये। अब बताओ भाई, अब आया ना मजा। सर उसमें क्या है सर, एस टू जोड़ दो, ये तो बन गया। हाँ तो ठीक है, लो बन गया, या ऐसे बना लो। अब बताओ अगर मैंने इसके ऊपर डाला होता डी टू निकल, अब बताओ डी डी कैसे जुड़ेंगे? अब बताओ डी और डी कैसे जुड़ेंगे, कैसे ऐड करोगे डी और डी? मतलब सर तो सिंपल जोड़ देंगे? नहीं, तब आपका वो गलत हो जाएगा, तब आपका वो जो पार्ट है वो गलत हो जाएगा। कैसे गलत होगा सर? क्योंकि अब आपको स्टीरियो केमिस्ट्री का बहुत ध्यान रखना होगा। तो अब आपको मैं सिखाने जा रहा हूं, तो अब जो हम सीखेंगे ना, that is your stereochemistry of hydrogenation. Hydro, या फिर आप पता है इसको कोई भी आप एडिशन का, आप कोई भी एडिशन का इसको वो ले सकते हैं, कॉमन पार्ट, कोई भी एडिशन का। सर कैसे करना है, आओ एक इतना जबरदस्त तरीका सिखाने जा रहा हूं, पूरे मोहल्ले वालों को बांट देना, इतना इजी तरीका कभी नहीं सुना होगा। कोई बोले कैट वेट, कैट वेट कुछ नहीं भाई, अपन सब नहीं करते, कैट वेट नहीं बताएंगे अपन, अपन एक बहुत सिंपल सा तरीका आप लोगों को बताने वाले हैं। आप बोलोगे सर ये तो मजा ही आ गया, मुझे लगता है आप अपनी शर्ट्स खोल खोल के नाचने लग जाओगे। ये, ये होता है असली तरीका, मजा आ जाएगा अगर आप थोड़ा सा तमीज से सीखते हैं तो। चार पार्ट कर दिए सही, तो हमें पता है सर, सिन एंटी वो सब नहीं बता रहा हूं मैं। अब यहां पर अगर मैं बात करूं, पहले मैं बात करूं, एक मिनट, हम्म, देखो आओ मजा करें। यहां है आपका टाइप ऑफ अल्कीन, यहां है टाइप ऑफ एल्कीन, मतलब सर सब सिखाऊंगा। यहां है टाइप ऑफ एडिशन और यहाँ है टाइप ऑफ प्रोडक्ट। अब आपको जो सिखाने जा रहा हूँ ना, सीख गए ना, मजा आ जाएगा। किसी ने, मैंने किसी को नहीं देखा, ये मेरा खुद का ईजाद किया हुआ तरीका है। So please don't claim it कि यार मैंने, मैंने वो वहाँ भी देखा है, ऐसा मत करना, ये मैंने खुद ने बनाया हुआ। बड़ा सिंपल सा है यार, कुछ है नहीं। आपने सिंपल मैथमेटिक्स में क्या पढ़ा है? Plus plus into plus, plus into minus, minus into plus and minus into minus है। ये क्या है सर? प्लस प्लस क्या आंसर आएगा? बोलो रे, प्लस प्लस क्या आएगा? तुम बोलो मैं लिखूंगा, तुम बोलो मैं लिखूंगा। Plus plus plus, plus minus minus, अबे plus into minus, minus into plus, minus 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 plus. Sir ये क्या किया आपने? अब देखना मजा आएगा आपको सुन के और समझ के। Sir type of alkene plus है, प्लस मतलब होता है सेम साइड। प्लस का मतलब मैंने क्या डिफाइन किया? सेम साइड। माइनस का मतलब उल्टी side. Type of addition, addition दो टाइप का होता है, सिन एडिशन, एंटी एडिशन। तो सिन होता है सेम साइड, एंटी होता है अपोजिट। अभी आपको मैंने बताया। तो प्लस मतलब सेम, मतलब सिन एडिशन। तो plus I am defining for the syn, minus for the anti addition. अच्छा, प्लस मतलब सिन एडिशन और माइनस मतलब एंटी एडिशन। अच्छा, अगर आपका एडिशन सिन हो, एंटी हो, सिन हो, एंटी, तो ये दोनों सेम है, पर यहां अलग है। अब type of alkene same side मतलब क्या होती है? जब अल्कीन में दोनों चीज सेम साइड हो, cis alkene, cis plus cis, minus trans, यहां पे ट्रांस। मतलब हम क्या कर रहे हैं, जब अल्कीन सिस हो, सेम साइड वाले ग्रुप्स हो, उस तरफ अगर जोड़ते हैं तो मतलब अल्कीन अगर सिस हो तो प्लस वाला पार्ट हो गया, एडिशन भी सिन हो तो प्लस हो गया, एस सिस ट्रांस, सिस ट्रांस हमने किया। अब प्लस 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 मतलब क्या है, प्रोडक्ट में जो पार्ट आप जोड़ रहे हो वो पार्ट भी सेम साइड जुड़ेगा। सर कोई एग्जांपल देके समझाओ तो मजा ही आ जाएगा। आओ, जो एग्जांपल मैंने आपको भी दिया था वही देखते हैं। हमने लिया ये प्लस डी टू, हमें जोड़ना क्या है बेटा? डी टू जोड़ना है। अरे सुन लो गांव वालों, ध्यान से सुन लो, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये एडवांस के लिए बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, मेंस में भी चीजें पूछने लग गया अभी ये। तो ये अल्कीन कैसी है, सिस या ट्रांस? सही तो सिस है, तो ये प्लस होगी। अब आप तो डायरेक्ट कर सकते हो, मतलब सीधा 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 उल्टा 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 सीधा उल्टा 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 सीधा, अल्टीमेटली ऐसे भी कर सकते हो। ये अल्कीन सेम साइड प्लस इसका डी टू का एडिशन कैसा था, प्लस सिन एडिशन था, प्लस, तो प्लस प्लस आंसर जो आएगा वो भी प्लस। सीधा ये बनाओ फिशर डायग्राम सीधा, मतलब सर यहां methyl methyl M E M E plus plus plus, मतलब जो डी टू जुड़ेंगे वो दोनों कहां होंगे, same side. Type of product कैसा होगा, प्लस प्लस मतलब सेम साइड, डी इधर डी इधर, दोनों डी सेम साइड होंगे। सो तो देख के लग रहा नहीं, प्लस प्लस प्लस। अब मान लो इसी क्वेश्चन को थोड़ा चेंज कर देते हैं, ऐसे होता ये लिया होता, मैं बोला डी टू निकल, बताओ क्या होगा, डी टू क्या सर, अरे ड्यूटीरियम ये लिया। तो अब देखो, देखो तुम्हें समझना होगा, ये माइनस है, ये आपका क्या है, माइनस है, ट्रांस है ना, ये आपका प्लस है, सिन एडिशन है, तो minus plus minus, minus plus का मतलब, माइनस का मतलब क्या है, ये लिया, ये आपका मिथाइल है ऊपर, नीचे वाला पार्ट इथाइल है, और डीओडी जोड़ना है। अब डीओडी कैसे जुड़ेंगे, तो प्लस माइनस प्लस माइनस, मतलब एक डी अगर राइट है तो अगला डी लेफ्ट होगा। सर आपने ऐसा क्यों नहीं किया कि ये डी लेफ्ट में, तो अब उसको हम चेक करेंगे सिमेट्री, सिमेट्री नहीं है तो ये और इसकी मिरर इमेज, ये और इसकी मिरर इमेज, दो आंसर बनेंगे, ये और इसकी। तो, तो हमें क्या करना है, कुछ नहीं, आप तो प्लस प्लस या मैं इससे आंसर निकालो, आंसर निकालने के बाद चेक कर लो सिमेट्री है नहीं है तो दो आंसर, वो और उसकी मिरर इमेज, और अगर सिमेट्री है तो वो और उसकी मिरर इमेज दोनों ऑप्टिकल में आपने पढ़ा होगा कि दोनों सेम हो जाएंगे। अगर ऑप्टिकली एक्टिव कंपाउंड की मिरर इमेज अलग अलग होंगी, इनएंशियोमर्स होंगे, ऑप्टिकल और ऑप्टिकल इनएक्टिव कंपाउंड की मिरर इमेज आइडेंटिकल होगी, ये आपने सीखा ही है। मतलब इसकी मिरर इमेज लेने का कोई फायदा नहीं है, क्यों, सिमेट्री है तो ये और इसकी मिरर इमेज दोनों सेम होंगी, दोनों बनेंगे दोनों, पर दोनों सेम है, बात खत्म हो गई। तो ऐसे आप माइनस प्लस, सर ये कहाँ लगेगा, अरे भाई पूरी ऑर्गेनिक में लग जाएगा। अभी मैं आपको इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन सिखाऊंगा, वहां भी यही चीज आएगी काम, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। आप मान लो ये इसको बोल दो ये आर ए टेबल है, अगर आपने आर ए टेबल पढ़ ली एग्जाम में जाने से पहले, मैं लिख के दे रहा हूं ये रामबाण है, रामबाण भाई माहौल बना देगा ये आपका, ये एग्जाम में आता ही आता है, ये माहौल बना देगा आपको, आपका पूरा माहौल सेट हो जाएगा इसके अंदर, इतना शानदार है ये। Plus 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 product plus मतलब सेम साइड, और माइनस मतलब अपोजिट साइड, जो जुड़े हुए हैं वो दोनों अपोजिट आ जाएंगे, तो यहाँ पे दोनों सेम साइड आ जाएंगे। ऐसे ये है स्टीरियो केमिस्ट्री ऑफ हाइड्रोजन। मजा आ गया होगा, I hope आपको मेरी बात समझ में आई होगी। हम कर क्या रहे हैं सर, ये समझ में नहीं आया मिरर इमेज वाला पार्ट। अरे कुछ मत करो यार, ऑप्टिकल पढ़ा होगा तुमने, यहाँ पे भी प्लस मिरर इमेज लिखोगे, लिख लो, लेकिन फायदा नहीं है। क्यों? क्योंकि इस ऑप्टिकली इनएक्टिव है, इनएक्टिव कंपाउंड की मिरर इमेज ये दोनों क्या होंगे, सेम ही हो जाएंगे। यहाँ दोनों अलग अलग है क्योंकि एक्टिव कंपाउंड है। ये आपने ऑप्टिकल में पढ़ा होगा, बस इतना। तो सर मुझे कब इमेज लेनी है? जब आपका कंपाउंड एक्टिव हो, बात खत्म, that's it, that is आपका, that is your hydrogenation की stereochemistry. Now we are moving toward the that triple bond hydrogenation. जैसे ये जो पार्ट है ना, ये पार्ट uh, जो हमने पढ़ा था, ये पार्ट, ये पार्ट, इस पर कुछ अच्छे से बात बता रहा हूँ मैं आपको। कहानी कुछ इस प्रकार थी, लोग टेंशन में थे, लोग इस बात को लेकर टेंशन में थे कि यार अब एक बात बताओ, पता है आपको, ध्यान से सुनना प्लीज सारे लोग, लोग इस बात को लेकर टेंशन में थे कि हमारा मन है कि ये ट्रिपल बॉन्ड जो है ना, जो ये ट्रिपल बॉन्ड है, इसको हम H2 निकल डालने पर हम चाहते हैं कि ये यहीं रुक जाए, यहीं रुक जाए। अच्छा, हम चाहते हैं कि ट्रिपल बॉन्ड को हम डबल बॉन्ड पे ही रिड्यूस करके रोक दें। सर एक तरीका तो ये है कि आप एक मोल एच टू डाल दो, only add the one mole of H two, तो आपका काम हो जाएगा। वो बस सही है, लेकिन वो प्रैक्टिकल नहीं है। थ्योरेटिकल बड़ा अच्छा लगता है, लेकिन लेबोरेटरी में एक, एक एच टू लाया और डाला, ऐसा नहीं होता। तो अब क्या किया जाए? इस कहानी में सब परेशान थे कि यार होगा क्या, कैसे किया जाए। अरे यार पीछे वाला भी बहुत टेंशन में है, सर बात तो सही बोल रहे हो, तो क्या करें। तो उसमें फिर एक, एक बंदे की एंट्री हुई, उस बंदे का नाम था, समझाता हूँ मैं आपको, ध्यान से समझना और स-, कोशिश करना कि हम क्या सीख रहे हैं उसको देखें। उस बंदे का नाम था Lindlar, H2 with PdBSO4, barium sulfate, और you can say calcium carbonate. Calcium carbonate भी चलेगा और बेरियम सल्फेट भी चलेगा। और ध्यान से सुनिएगा, PdBSO4 और PD calcium, अ, CaCO3, इसको बोलते हैं लिंडलार कैटलिस्ट। लिंडलार्स कैटलिस्ट, ये आपके आएगा ही आएगा पेपर में, पहले ही बोल रहा हूं मैं, लिंडलार कैटलिस्ट। ये लिंडलार कैटलिस्ट, इस बंदे ने क्या किया, इसने कैटलिस्ट थोड़ा चेंज कर दिया। सर कैसे चेंज किया, इसने मोबाइल तो आपका निकल या पीडी था ही, इसने पीडी लिया, पीडी लिया, ये आपका कवर, अब इस नीचे से कवर लगा दिया। कवर किसका लगाया, बेरियम सल्फेट या फिर कैल-, कैल्शियम कार्बोनेट का कवर लगा दिया नीचे। तो उससे क्या हुआ, उसको सपोर्ट मिल गया। अब उससे सरफेस पे, उस सरफेस को पॉइजनस कर दिया। क्या कर दिया उसने, जहरीला कर दिया कि भाई ट्रिपल आए, ट्रिपल चिपके, ट्रिपल चिपकने के बाद जैसी रिएक्शन हो डबल बनते ही वापस बाहर निकल जाए, उड़ जाए। क्यों? मतलब वो ट्रिपल से डबल होते ही रिएक्टिविटी आपकी बंद हो जाए और ट्रिपल से डबल पे आके रिएक्शन पूरी पूरी रुक जाए। अच्छा, तो ट्रिपल से डबल पे रुक जाना, तो हुआ क्या, जैसे ही आपने काम किया, if you are taking H C triple bond C H and the answer will be C H two double bond C H two. आय हाय, अच्छा, तो मतलब इस रिएक्शन में लिंडलार कैटलिस्ट की मदद से उसने ट्रिपल से डबल पे ही रोक दिया। वैसे तो ये एमओपी ऑफ अल्कीन है या रिएक्शन ऑफ अल्काइन है या Hydrogenation of Alkane है, लेकिन मैं आपको सिखा रहा हूं कि भाई ये बात वो यहीं पे सीख लो कि अलग चीज क्यों पढ़ो बार बार। तो ये है आपका एक्चुअली में क्या है, ये तो एक तरीका ये हमें करना है। हमने क्या किया, कैल्शियम कार्बोनेट डाला और कई बार, कई बार क्या करते हैं, क्विनोलिन को जोड़ते हैं as a poison. Quinoline is added as poison. ये आपका लिंडलार कैटलिस्ट विथ पॉइजन। जैसे क्या किया, मोबाइल, मोबाइल का कवर, कवर, ये मोबाइल, ये कवर, कवर के ऊपर फिर मोबाइल पे आपने एच टू डाली और साथ में डालने से पहले आपने सरफेस पे थोड़ा सा क्विनोलिन छिड़क दिया। उससे क्या हुआ, सरफेस क्या हो गई, पॉइजनस हो गई, रिएक्टिविटी कम कर दी, रिएक्टिविटी कम हो गई तो ट्रिपल आई ट्रिपल चिपकी डबल बनी बार। That is actual. देखो फील दिलाने की कोशिश कर रहा हूँ, तुम्हें समझ में आया तो बहुत बढ़िया है। ये बहुत ही तगड़ी प्रोसेस है। पता है एक बंदे ने एक काम और किया था, उस बंदे ने क्या किया पता है, आर सी ओ सी एल पे किया, अभी नहीं सिखा रहा हूँ, ये चीज़ आपके अल्डिहाइड कीटोन में आएगी, पर उसने क्या किया, एच टू जोड़ा, एक पार्ट रोक दिया, तो इससे अल्डिहाइड बनता है, उसको बोलते हैं रोजनमुंड रिएक्शन, पढ़ी होगी आप लोगों ने, तो वो भी इसी का एप्लीकेशन है। इसीलिए मैं ये सब चीज़ें यहीं पढ़ा देता हूँ एक साथ। कोटा में क्या करते हैं ना, हम लोग Hydrogenation पढ़ाया तो वो एक साथ पूरा कवर करा देते हैं, ताकि क्या बच्चे को बार बार वहाँ अलग, यहाँ अलग, उधर अलग, उधर हाइड्रोजन अलग, एक साथ पढ़ो ताकि ध्यान रहे हम क्या करने वाले हैं। That is a beauty of that hydrogenation. उम्मीद है आप लोगों को मेरी बात समझ में आ गई होगी। That is a quinoline, ये है आपके बहुत इंपॉर्टेंट है, स्टार मार्क कर लो, मैं आपको फिर बोल रहा हूँ, ये स्टार मार्क कर लो इसके ऊपर, very very important part. Barium sulphate Lindlar catalyst is a very very important part, so very important part, again I am saying that, please इसको अच्छे से कर लो। आपको मैंने लिंडलार सिखा दिया, बेरियम सल्फेट के साथ लेते हैं ये बता दिया, फिर आपका स्टीरियोकेमिस्ट्री सबसे इंपॉर्टेंट प्लस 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 वो आपको सिखा दिया, क्वेश्चन कैसे करने हैं वो मैंने आपको सिखा दिया, फिर आपको, अ, प्रोडक्ट बनाना है, अल्केन बनाना है, that's it. वो रिएक्टिविटी, अल्कीन और अल्काइन में कौन ज़्यादा रिएक्टिव है, अल्कीन is more reactive और alkyne is more reactive, alkyne is much more reactive because alkyne के पास क्या है, पाई इलेक्ट्रॉन्स हैं, तो जल्दी चिपक, क्योंकि यहाँ पे इलेक्ट्रॉन देना नहीं है। देखो दो चीज़ होती है, दो लोग हैं, दोनों के पास पैसे हैं, समझ गए, यहाँ गिनती उससे हो रही है कि पैसे किसके पास ज़्यादा है, इसमें बात ही नहीं आ रही कि पैसे कौन जल्दी देगा या कौन जल्दी लेगा, या इस पर बात ही नहीं आ रही है। बा-, अगर जल्दी देने या लेने की बात होती तो बात अलग होती। मान लो मैंने कहा अल्कीन और अल्काइन में कौन जल्दी इलेक्ट्रॉन दे देगा, तो सर ट्रिपल और डबल में क्या फर्क है इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का, ईएन किसकी ज़्यादा है सर, ट्रिपल की, इलेक्ट्रॉन देना पसंद कम करेगा, इसीलिए डबल जल्दी इलेक्ट्रॉन दे देता है ट्रिपल से। लेकिन यहाँ पे ट्रिपल कैसे फास्ट रिएक्टिव आया, इलेक्ट्रॉन देने नहीं है, सरफेस पे एड्सॉर्ब होना है, जो जल्दी चिपकेगा तो सर इलेक्ट्रॉन देना थोड़ी है, चिपकना है, तो जिस पे ज्यादा इलेक्ट्रॉन्स पाई इलेक्ट्रॉन्स होंगे वो जल्दी से सरफेस पे, क्योंकि सरफेस को क्या चाहिए, इलेक्ट्रॉन्स चाहिए, तो more absorbing power, that's it, that is your hydrogenation for all of you. ये है आपका Hydrogenation और इसकी स्टीरियोकेमिस्ट्री आपको मैंने पूरी की पूरी सिखा दी। एक बार आप इसको देख लीजिए, इसको नोट कर लीजिए, टेबल को गोट लीजिए अपने शरीर में, प्लस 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 प्लस। मैं अभी मैं आपको इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन सिखाऊंगा, अभी मैं आपको प्रॉपर्टी सिखाना, रिएक्शन के बाद प्रॉपर्टी सिखाऊंगा, फिर आएगा अल्कीन का एडिशन, अल्कीन पे इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन, उसमें यही चीज होगी। जल्दी से इसको छाप लीजिए, जल्दी इसको छाप लीजिए, जल्दी से, चलो छाप लिया होगा। अब इसको दिमाग में रख लेना भाई, इजी पार्ट है। अभी मैं आपको ना एक मिक्स क्वेश्चन भी कराऊंगा, जहां मतलब इसको मैं मतलब आर ए कन्वर्जेंस को बोलते हैं, आर ए कन्वर्जेंस, मैंने तो उसको रिएक्शन सीक्वेंस सीरीज है ना, तो उसमें क्या है ना कि आपको पूरा का पूरा जिसमें आपका ये भी Hydrogenation भी आएगा, आपके पास, आ, वुड्स भी आएगा, इस तरीके का एक क्वेश्चन दूंगा आपको मैं, don't worry अभी। पर आप पहले ये देखिए, लिख लिया। अब आओ, हम अब हम चलते हैं reaction of alkene, sorry reaction of alkane. देखो सर आप ये टॉपिक खत्म हो गया, देखो बताता हूँ मैं आपको, ये आपके अल्केन बनाने के तरीके खत्म हो गए। अब हम शुरू कर रहे हैं रिएक्शन ऑफ अल्केन, फिर हमारा आएगा Properties of Alkane, ठीक है, ये पार्ट खत्म हो गया। फिर हम अल्कीन अल्केन पे आएंगे, वो फास्ट हो जाएगा। वो अल्कीन वाला पार्ट ही मेन है, अल्काइन में तो बहुत कम रिएक्शन है, वो खत्म होते ही आपका एक बहुत बड़ा पार्ट खत्म होता है। Then अगर हम बात करें अल्केन अल्कीन अल्काइन के बाद हम बेंजीन पे देखते हैं कितना क्या होता है। लेकिन हाँ, अभी हम जो पार्ट करने जा रहे हैं वो है रिएक्शन ऑफ अल्केन, जैसे कि हेलोजिनेशन। मैं आपको बताता हूँ, ध्यान से सुनिएगा। अभी जो आप पार्ट पढ़ने जा रहे हैं प्लीज इसको समझना, हम करने क्या जा रहे हैं। Reactions of Alkane करने क्या जा रहे हैं, ध्यान से सुनिए, प्लीज सुनिए। देखो कुछ इंपॉर्टेंट है इसमें, इसमें जो पहली रिएक्शन है बहुत इंपॉर्टेंट है, उसके बाद वाली रिएक्शन इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है, वो आपके जेई सिलेबस में मतलब मेंस में आ जाती है, एडवांस में तो बिल्कुल नहीं आती, आज तक तो आई नहीं। इसमें कुछ कुछ काम कीजिए, मैं आपको बोल दूंगा ये काम की चीज़ है। Reactions of Alkane, इसमें क्या करना है, अल्केन की रिएक्शंस हमें पढ़नी है। पहले हम पढ़ेंगे सब्सटीट्यूशन, सब्सटीट्यूशन, ठीक है। दूसरा, ऐसे हम ना एक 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 करके रिएक्शन को पढ़ेंगे। आइसोमराइजेशन, तीसरा एरोमेटाइजेशन। अच्छा ये सब रिएक्शन है सर? हाँ ये सब रिएक्शन है। एरोमेटाइजेशन, कंबशन, कंबशन, पांचवा पायरोलाइसिस। ये सब वो रिएक्शन हैं जिसे मैं आपको बता देता हूं। ये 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 सब मेंस के लिए ठीक है, बाकी आती नहीं है। ये एडवांस के लिए जरूरी है, ये मेंस के लिए तो है ही है, एडवांस में भी काम की चीज़ है ये, ये तो है ही काम की चीज़, ठीक है। अब ये पांचों छह रिएक्शन हम पढ़ेंगे। अब सब्सटीट्यूशन में तो हेलोजनेशन भी है, नाइट्रेशन भी है, सल्फोनेशन भी है, इन सब चीज़ों पे हम ध्यान रखेंगे। आ, आ, आपका एक और बताता हूँ मैं, ध्यान से सुनना, एक सेकेंड। मैं कंबशन लिख दिया, एक दो तीन, हेलोजनेशन मतलब हेलोजन लगेगा, हेलोजन आपका सब्स्टिट्यूट होगा। अल्केन में H हटा के आप Cl लगाएंगे। यहां पे आप क्या करेंगे, नाइट्रेशन NO2 लगाएंगे अल्केन में, यहां आप सल्फोनेशन करेंगे, and Wurtz reaction. मैं आपको बेसिक बता रहा हूँ कि अब हम ये पढ़ने वाले हैं, तो आपको भी दिमाग में रहे हम क्या क्या रिवाइज कर रहे हैं। ये, ये जो पार्ट है ना, ये पार्ट, ये, ये प्योर ग्यारहवीं की एनसीईआरटी का पार्ट है। इसमें बहुत मतलब टिपिकल, इसमें कोई दिमाग नहीं लगाना है। ये आपको पता होना चाहिए, ये आपको पता होना चाहिए, ये आपको पता होना चाहिए। ये थोड़ा सा लॉजिकल है, मैं आपको बता दूंगा सिंपल सी बात। कोई लॉजिक मतलब मैकेनिज्म मेरे पास भी नहीं है, अल्केन की डायरेक्ट रिएक्शन पता होना चाहिए, ये काम की आईआईटी के लिए है, ये इंपॉर्टेंट आप है, ये तो आपको इंपॉर्टेंट है, सबसे इंपॉर्टेंट ये, ये दोनों भी एनसीईआरटी में नहीं है, लेकिन हाँ आपको पता होना चाहिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। ये Advanced के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट है और मेन्स के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट Advanced के लिए तो, मेंस तो है ही है, Advanced में तो एक्सट्रीम इंपॉर्टेंट है। इस पर बहुत अच्छे इंटीजर बन रहे हैं, इंटीजर कुछ सालों से लगातार इंटीजर इसके ऊपर आए जा रहे हैं। तो हम पहले हम पढ़ने जा रहे हैं, first we are going to introduce halogenation. बाकी जो रिएक्शन है ये एक दो, ये तीन, ये चार, ये पाँच, ये छः, ये मुश्किल से दस मिनट लगेगा, इतना ईजी है, कुछ है ही नहीं इसमें मेरे पास बताने को। फिर वो प्रॉपर्टीज में भी एक मिनट मेल्टिंग पॉइंट बताया, बॉइलिंग पॉइंट बताया, खत्म। लेकिन मुद्दे की बात सबसे इंपॉर्टेंट क्या है, जो टाइम लगेगा वो किसमें लगेगा, हैलोजनेशन में। तो आइए स्टार्ट करते हैं हमारा आज का सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक अल्केन का, वो है हैलोजनेशन। इस पे क्या बहुत वेरिएबल क्वेश्चंस बनते हैं, बहुत फाड़ू फाड़ू क्वेश्चंस बनते हैं जिनमें बच्चा फंस जाता है। हैलोजनेशन, आओ सर आप तो प्योर, मैं तो ऐसे लिख के लाया हूँ जैसे आप यहीं पढ़ा रहे हो। मैं क्या कोई लिख के लाया ना कोई पार्ट, तो वो है वो आइसोमराइजेशन, जहाँ पे फर्जी फर्जी वाले बातें हैं, ठीक है ना। आओ हैलोजनेशन पढ़ते हैं। सर what is halogenation, क्या है? अबे हैलोजन का लगा, सर हैलोजन हम, हम तो चार पढ़ते हैं, हाँ तो हम चारों की बात करेंगे, हम एक नहीं, दो नहीं, तीन नहीं, हम चारों की बात करेंगे, हम चारों की बात करेंगे। सर चार मतलब एक आपका हो गया फ्लोरिनेशन, क्लोरिनेशन, ब्रोमिनेशन और आयोडीनेशन। फ्लोरिनेशन, क्लोरिनेशन, ये अगेन ये रिएक्शन आ गई आपकी, अब, अब आपकी रिएक्शन आ चुकी है, ये रिएक्शन आपकी आ चुकी है अल्केन्स की रिएक्शन। ये आप डॉट Free Radical आ गया वापस से। अब आप देखो करते क्या है, ध्यान से सुनना और समझना। हम इसमें क्या करते हैं, सब्स्टिट्यूशन, हम लेते हैं आर एच, अल्केन लिया प्लस एक्स टू लिया, प्लस क्या लिया, एक्स टू लिया, और साथ में हम यूज करते हैं एच न्यू सनलाइट और यूवी रेज, यूवी रेज, या तो सनलाइट ले लो, यूवी रेज। अब आप ध्यान से सुनिएगा, जीओसी में मैं आपको पढ़ा चुका हूं कि सनलाइट और यूवी रेज में इतनी एनर्जी होती है, they are use to create free radical. ये Free Radical बनाने में काम आते हैं। X two will break into X dot, दो मोल एक्स डॉट। ये कैसे होगा मैं बता रहा हूं। सीधा जुगाड़ क्या है, ये एच हटाओ, सब्स्टिट्यूशन है, एच हटाओ एक्स लगाओ, मतलब सर क्या आंसर आया, आर पे लग गया एक्स, साथ में बन गया H X, R X H X, ये बन गया। एच हट के क्या लग गया, एक्स लग गया। That's why it's a substitution reaction. किसने किसको सब्स्टिट्यूट किया, एच हट के एक्स लगा, एक्स ने सब्स्टिट्यूट किया एच को, तो that is a substitution reaction. और ये जो आपका है, ये आपका है रिएक्शन, ये है आपका रिएक्शन वाला पार्ट। और अब हम पढ़ेंगे मैकेनिज्म वाला पार्ट। सर देखो जुगाड़ तो आपको आ ही गया, एच हटा के एक्स लगाना है, लेकिन अब आते हैं मैकेनिस्टिक पार्ट पर। तो हम करने क्या वाले हैं, मैकेनिस्टिक पार्ट क्या है, आओ इसका मैकेनिस्टिक पार्ट सीखें, आओ इसका मैकेनिस्टिक पार्ट सीखें। मतलब सर क्या कर रहे हैं, पहली स्टेप हम पहले x2 को तोड़ेंगे। सबसे पहले हम क्या करेंगे, x2 को तोड़ेंगे। किसकी मदद से, सनलाइट की मदद से। अच्छा, सनलाइट की मदद से x2 को तोड़ने वाले बहुत ज्यादा सनलाइट चाहिए, बहुत कम चाहिए, बहुत कम, जस्ट समझ रहे हो, मिठाई का डब्बा होता है ना, खोल दिया बस वापस बंद कर दिया। इतनी अगर ज्यादा तेज आपने लाइट दे दी, ब्राइट सनलाइट दे दी, सब कुछ टूट जाएगा, मॉलिक्यूल टूट जाएगा, x2 के बहुत सारे मॉलिक्यूल टूट जाएंगे। इतना नहीं करना, हमें केवल रिएक्शन को स्टार्ट करना है। वो बताऊंगा क्यों। देखो पहले x2 टूटा, क्या बना, दो मोल x dot. x2 टूटा, x x टूटा तो क्या बना, x dot dot, दो मोल x dot. अब ये जो x dot बना ना, ये अपना काम करेगा। और हमारे पास क्या है, आर एच है, और हमारे पास क्या है, x dot है। ये रहा x dot जो हम लेके आए हैं। अब ये x dot आपसे पूछता हूं क्या होना चाहिए सर, दो पॉसिबिलिटी है, R X plus H dot या H X plus R dot. मतलब ये x dot जो है या तो एच डॉट के साथ ये बॉन्ड टूटेगी, यहां डॉट यहां डॉट, या तो एच एक्स बनेगा और आर डॉट बन जाएगा, या आर एक्स बनेगा एच डॉट बनेगा। कौन बन जाएगा सर, आर डॉट बनेगा। एच डॉट हाईली अनस्टेबल है, तो एच डॉट आप ऐसे फ्री में नहीं बना पाएंगे। So what you are going to get, आपको क्या मिलेगा, क्या मिलेगा, R dot plus H X. और यही रिएक्शन की क्या होगी, R D S, slowest step of the reaction. R D S हमने जीओसी में पढ़ा होगा, rate determining step, the slowest step of the reaction is R D S. ये आपका हो गया। अब डॉट बन गया। अच्छा अरे सर यहीं पे इसके पॉइंट बता दो सर आप तो। Free radical intermediate, rate of reaction is proportional to stability of free radical. As the stability of free radical increases, rate of reaction, पीछे से आवाज आ रही है सर ये तो हमें बिल्कुल सेम लगता है जब हमने पहले पढ़ा है। हाँ बेटा यहाँ पे वही सब कुछ है। आर सर यहाँ पे आर आर क्यों नहीं बना, क्योंकि यहाँ पे एक्स टू आपके पास बहुत सारा बच गया है, बहुत कम एक्स टू, मैंने कहा ना बहुत कम लाइट लेते हैं, ये बन गया। तो अब एक्स टू पड़ा हुआ है, रिएक्ट करने के लिए पड़ा हुआ है कुछ ना कुछ। अब आइए हमारी अगली स्टेप, देखो दो पॉइंट तो हो ही गए आपके। थर्ड तीसरी स्टेप, आपके पास आर डॉट है और आपके पास एरो पे क्या पड़ा हुआ है, आपके पास एरो पे क्या पड़ा हुआ है भाई लोग, आपके पास पड़ा हुआ है एक्स टू, जो बचा हुआ एक्स टू है। अब ये बॉन्ड यहां से टूट जाएगी और डॉट डॉट आर एक्स क्या बना बेटा, R X plus X dot. अरे अब जाके आपको एक बार में क्लिक हो जाना चाहिए कि ये देखो एक्स डॉट जो हमारा बना है ये वापस से काम आ जाएगा। इसीलिए रिएक्शन एक बार शुरू हो जाए फिर होती चली जाती है, चेन रिएक्शन है ये। इसीलिए इस चेन रिएक्शन में that is your initiation, जिसने रिएक्शन को स्टार्ट किया है, इनिशिएशन। और ये है आपकी दोनों स्टेप प्रोपेगेशन, जो आगे के बीच की स्टेप से जो आगे ले जा रही रिएक्शन को प्रोपेगेशन। आरडीएस क्या है? फ्री रेडिकल का जनरेट होना। और ये बन गया। अब लास्ट ये तो खत्म हो गया, लास्ट में बचता है टर्मिनेशन। सर इसमें क्या होता है? अरे भाई कुछ ना होता है इसमें, जो बच गया वो रिएक्ट करते हैं। वैसे तो सारे के सारे मॉलिक्यूल इसमें हो जाएंगे, कुछ मॉलिक्यूल जो बच गए उसमें क्या क्या बच जाएगा? आपका आर डॉट बचा है, आपके पास एक्स डॉट बचा है। अब आपको तो पता ही है कैसे जोड़ना है, या तो आर डॉट आर डॉट को जोड़ लो, एक्स डॉट एक्स डॉट को जोड़ लो, या फिर आर डॉट आर डॉट और एक्स डॉट को जोड़ लो। तो इनके जोड़ने से क्या बनेगा तुम खुद बता दो, आप खुद बता दो। पीछे वाला बोल रहा है चिल्ला के, पीछे से आवाज आ रही है, बोल रहा है सर ये तो हमें भी पता है, यहाँ आर आर बनाएंगे, यहाँ एक्स एक्स बनाएंगे, यहाँ आर एक्स बनाएंगे, मेजर यही होगा। लेकिन यहाँ हमारा पहले ही आंसर are x आ चुका है, कुछ मॉलिक्यूल जो बचे थे वो उन्होंने ये भी कर लिया। तो ये टर्म ये हमारे काम की नहीं है, काम की चीज़ ये है। कई बार रिएक्शन को रोकने के लिए स्केवेंजर्स, जो रिएक्शन नहीं रुकती तो ऐसे लोग डालते जो रिएक्शन को रोक दे, जो रेडिकल को रिएक्ट कर ले। लेकिन हाँ, हमारे उत्तर डेप में नहीं जाना, मुद्दे की बात ये है। अब बात आते हैं इन चारों पे, अब बात करते हैं इन चारों की छोटी छोटी बातें। अब इसमें अगर एक्स एफ टू हो सकता है, सी एल टू हो सकता है, बी are to हो सकता है, आई हो सकता है। अब मैं आप लोगों को तीस सेकंड का टाइम दे रहा हूं, आपको ये सोचना है, आपको ये सोचना है कि अगर एफ होता, सी एल होता, F dot C L dot B R dot I dot, मैं आप लोगों से स-, पूछना चाहता हूं इन चारों में स्टेबिलिटी को, क्योंकि मैंने जीओसी में आपको बता दिया है स-, चारों में कौन ज़्यादा स्टेबल है, which is more stable, which is more stable, कौन ज़्यादा स्टेबल है और कौन ज़्यादा रिएक्टिव है, कैसे क्या होगा खुद सोचो अपने आप, आपको एक सेकंड में सब चीज़ें समझ में आ जाएंगी। एक मिनट में कॉन्सेप्ट चमका दूंगा, जल्दी से, जल्दी जल्दी। तो अगर आपने सोच लिया हो तो हम बात करें, मतलब सर इसमें क्या पूछना चाहते हो? मैं आपसे ये पूछना चाह रहा हूं कि अगर मान लो, अगर मान लो यहां पे ये F C L B R I जो है ना, ये अगर चारों लोग की कंपेयर करें तो इन चारों में आई की साइज सबसे ज्यादा बड़ी है, इसी के चलते I dot बहुत ज्यादा स्टेबल है। सो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी चेक नहीं करेंगे भाई, मत करना यार, ये चारों ग्रुप के लोग हैं, ग्रुप में क्या चेक करते हैं, साइज। तो साइज फैक्टर के चलते देखो, मैं आपको पता है एक लाइन में आपको सबको समझ भी नहीं पड़ेगा, मैं आपको ऐसे इसको ऐसे इतना इजीली खत्म करता हूँ। ये देखो आप लोगों से तो मजा ही आ गया, एफ सी एल, क्योंकि ये ना इवन तो क्लासरूम में भी मैंने इसको ऐसे ही समझा रखा है, ध्यान से देखिए। F dot highly Unstable, I dot highly stable. ध्यान से सुनना तो बाद में बोलने जा रहा हूं। ये इतना अनस्टेबल है कि ये मोस्ट रिएक्टिव है इन सब के अंदर, इन सब के अंदर मोस्ट रिएक्टिव है और इतना ज्यादा रिएक्टिव है कि हाईली एक्सोथर्मिक रिएक्शन होती है, इतना फास्ट रिएक्टिव करता है ये, <coughs> ये रिएक्शन रुकती ही नहीं है। हाईली एक्सोथर्मिक एक्सप्लोजिव रिएक्शन है, <coughs> एक्सप्लोजिव रिएक्शन है, एक्सप्लोजिव रिएक्शन है इसमें। और इसीलिए अगर आप इसमें मीथेन लेते हैं और आप एफ टू, आप देखिएगा मजेदार चीज, एफ टू लेते हैं एच न्यू सनलाइट, इतना ज्यादा रिएक्टिव होता है कि यहाँ कार्बन ब्लैक बन जाता है। मतलब, मतलब एक एफ लगना तो छोड़ो, चारों एफ साफ, क्योंकि इतना ज्यादा रिएक्टिव है। Highly exothermic reaction, four mole H F, H F बन जाएंगे चार मोल, तो ये रिएक्शन हो जाती है इसके अंदर। अब आप सोचिए कितनी स्ट्रेंज थिंग है ये, आपके लिए कितनी अलग चीज़ है कि इसमें ये रिएक्शन हो गई। वहीं अगर हम बात करें I dot की, देखो अभी एफ और आई को कंपेयर कर रहा हूँ, फिर सी एल और बी आर को कंपेयर करूंगा, क्योंकि एफ और आई ये एक्सट्रीमिस्ट केस है, ये एक बिल्कुल एक्सट्रीम केसेस है। सी एल बी आर में कंपेरिजन मजा आएगा, उसी पे बहुत बड़ी रामायण होती है, उसी पे बहुत ज़्यादा बड़ा काम चलता है। ये हाईली अनस्टेबल, हाईली स्टेबल है, तो लीस्ट रिएक्टिव पड़ा रहेगा, बोले अपने को क्या करना, अपने को तो पानी निकालना है, है ना, ये लीस्ट रिएक्टिव, लीस्ट रिएक्टिव पड़ा रहेगा। तो इसीलिए जब इसकी रिएक्शन होती है R H plus I two H nu, आपको मज़ा आएगा देखकर। पता आपको आंसर क्या आता है, आर आई तो हो तो गया, हो तो वहाँ भी गई थी, और एच आई, आर आई इतना अनस्टेबल है कि ये वापस से रिएक्शन पूरी की पूरी कहाँ जाती है, रिवर्सिबल। कहाँ जाती है, पीछे, रिवर्सिबल, पूरी रिएक्शन पीछे। क्यों? आर आई अनस्टेबल है, रिएक्ट ही नहीं करना चाह रहा, रिएक्ट कर रहा तो ही अनस्टेबल बन रहा है, पीछे चलो। इसको रोकने के लिए हम क्या करते हैं कि एच आई को गायब कर देते हैं। तो एच आई को गायब करने से क्या होगा, एच आई जो है खुद क्या हो जाएगा, ऑक्सीडाइज। तो एच आई अगर हट गया यहाँ से, तो ली चैटले बाबा ने क्या कहा था कि अगर प्रोडक्ट की कंसंट्रेशन कम हो गई तो रिएक्शन पूरी की पूरी फॉरवर्ड। तो हम यहाँ डालते हैं ऑक्सीडाइजिंग एजेंट, क्यों? ताकि वो एच आई को हम क्या कर सकें, गायब कर सकें। इस चक्कर में, इस चक्कर में हम इसमें हम डालते हैं oxidising agent like H I O three, H N O three, ये सब डाला जाता है ताकि एच आई आई टू बन जाए, आई टू बन जाए तो वापस से काम आ जाए, होती रहेगी, होती रहेगी, होती रहेगी, मस्त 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 वाले काम है। तो इसीलिए मैं आपको क्या बोला कि इस वाली रिएक्शन की खास बात क्या है कि बहुत स्लो रिएक्शन है, और स्लो भी है, रिवर्सिबल भी है, तो जानबूझ के हम इसमें ये डालते हैं ताकि रिएक्शन थोड़ी सी फास्ट हो जाए। एच आई क्या बन जाए, आई टू बन जाए, आई टू बनेगा तो आगे से आगे, आगे से आगे काम होता चला जाएगा। तो ये था एफ और आई का कंपेयर। देखो मैंने एक चार्ट वे में पूरा समझा दिया, चार्ट वाले वे में समझा दिया कि यार एफ को और आई को ऐसे कंपेयर कर सकते हो, बाकी देखो ये दोनों एक्सट्रीम केस है। अब बात करें Cl और Br की मान लो हम बात करें Cl dot और B, देखो समझना, फिर इसके क्वेश्चंस करेंगे बहुत सारे। Cl dot और Br dot की, देखो समझोगे तो मजा आएगा। Cl dot और Br dot की, ठीक है, इन दोनों की बात करें, ये लो और लो और अच्छे से टेबल फॉर्म में कर देता हूं ताकि तुम्हें ध्यान रहे। Cl dot Br dot, ठीक है। Cl dot बताओ कौन ज्यादा स्टेबल है कौन अनस्टेबल है। Sir Br dot size बड़ी है तो ज्यादा स्टेबल है, इन दोनों में कंपेयर कर रहे हैं, मोर स्टेबल, मोर मतलब इन दोनों में है ना, और ये लेस स्टेबल। लेस स्टेबल है तो मोर रिएक्टिव है, बहुत रिएक्टिव है। कम स्टेबल है ना तो रिएक्टिव, क्योंकि स्टेबल कम है तो बोले मैं स्टेबल कम रिएक्ट करूंगा, फटाफट रिएक्ट कर दिया। ये मोर स्टेबल है तो लेस रिएक्टिव, याद थोड़ी करना है अब, अब आपको खुद को समझ में आ गया साइज बड़ी है तो स्टेबल ज्यादा है, बात करता हूँ लेस रिएक्टिव। और इसीलिए ये इतना ज्यादा रिएक्टिव है, इसीलिए ये लेस सेलेक्टिव है। ये बोलेगा भाई इन चार लोग हैं, ध्यान से सुनना, इसका पेट भरा हुआ है, इसका पेट खाली है, ये बोले मैं तो रिएक्ट करूंगा, ये पेट भरा हुआ है, आपने आराम से देख, दिक्कत ही नहीं है। तो ये सेलेक्ट करेगा कि चार लोग हैं, चार में से एक को करना है, तो ये देखेगा कि सेलेक्ट करेगा। अपन तो कम रिएक्टिव है, अपन उसको सेलेक्ट करेंगे जहां पे रिएक्शन बहुत शानदार होगी। और इस रिएक्शन की आईडिया क्या थी, डॉट का बनना। तो जहां फ्री रेडिकल स्टेबल होगा वहां ये रिएक्शन करेगा, ताकि बोले अपने यहां देखो चार लोग हैं, मतलब सर चार लोग मतलब सर मान लो ये लिया आपने, डॉट यहां भी बन सकता है, डॉट यहां बन सकता है, डॉट यहां बन सकता है, एच यहां भी है, एच यहां भी है, चार जगह हैं, तो चारों के अंदर ये देखेगा डॉट कहां स्टेबल है, सर ये यहां बहुत स्टेबल थ्री डिग्री पे, तो यहां बी आर लगेगा। ये क्या बताना चाह रहा हूं मैं आपको, अभी इसको क्वेश्चन से भी समझाऊंगा, लेकिन हाँ अभी क्या आपको मैं बताया मोर सेलेक्टिव। और आपको पता है इसका सेलेक्टिव का वो देखिए आप, मजेदार बात देखिए, कम सेलेक्टिव है, इसका रेशियो, इसका रिएक्टिविटी रेशियो, रिएक्टिविटी रेशियो पता कितना आता है, one ratio three point eight ratio four point five. ये क्या है सर, बता रहा हूं। इसका रिएक्टिविटी रेशियो पता कितना है, देख के मजा आएगा, one ratio eighty ratio sixteen hundred है। ये क्या है सर, ये क्या चीज है? इसका मतलब है कि वन डिग्री से टकराना, कोलाइड करने की टेंडेंसी, अगर Cl dot वन डिग्री से एक बार टकराएगा तो उतने में वो 3.8 टाइम्स 2 डिग्री से टकराएगा और 3 डिग्री से वो 4.5 टाइम टकराएगा। मतलब समझ रहे हो कितना पास पास है। इसमें देखो वन डिग्री से अगर एक बार टकराएगा तो अस्सी बार टू डिग्री से टकराएगा और सिक्सटीन हंड्रेड सोलह सौ बार थ्री डिग्री। अब देखो इनमें कोई कंपैरिजन ही नहीं है, कितना बड़ा वैल्यू, कितनी बड़ी वैल्यू ये कि थ्री डिग्री से इसका मतलब ये स्पेशली ये सेलेक्टिव है, इसको ये डिफाइन कर रहा है कि ये सेलेक्टिव है ना, तो इसलिए ये बोलना चाह रहा है कि भाई देखो मैं सेलेक्टिव हूँ क्योंकि आप देखो सिक्सटीन हंड्रेड सोलह सौ बार थ्री डिग्री, मतलब ये तो अड़ते भी नहीं है, मतलब वो थ्री डिग्री से ही कोलाइड करेगा। थ्री डिग्री का मतलब हो गया not like three degree only, जहां डॉट बहुत ज़्यादा स्टेबल है। यहाँ पे देखो कितना क्लोज है, इसीलिए यहाँ पे हम रेशियो से हम आंसर भी निकालते हैं, कभी कभी हम रेशियो से भी इसका आंसर निकालते हैं, और यहाँ तो निकालने की जरूरत है ही नहीं है, तो सीधा सीधा जहाँ डॉट स्टेबल है। अल्टीमेटली मोर सेलेक्टिव का मतलब क्या हुआ, फ्री रेडिकल स्टेबिलिटी, जहां पे ज़्यादा फ्री रेडिकल स्टेबल है वहां पे आंसर देगा। क्या आप सब लोगों को मेरी बात समझ में आई? ये बहुत इंपॉर्टेंट टेबल है, बहुत इंपॉर्टेंट टेबल। कितने क्वेश्चन बना सकते हो इसके ऊपर, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। मेजर माइनर की बात करेंगे, सब करेंगे इसमें हम अभी क्या बात करेंगे, क्वेश्चंस करेंगे ना, मेजर माइनर सबकी बात करेंगे। लेकिन अभी आपको, अभी आपको चार क्वेश्चन दूंगा, आप बोलोगे सर मजा आ गया ये, तो मैं आपको समझाऊंगा। लेकिन हाँ अभी आपको ये मुझे ऐसा लगता है कहीं ना कहीं सब बातें समझ में आ गई होंगी। More stable, less stable, reactive, selective, sir याद थोड़ी करना है। स्टेबल ज़्यादा है तो रिएक्टिव कम है, तो सेलेक्टिव ज़्यादा है। कि रिएक्टिव कम है तो सेलेक्ट ज़्यादा करेगा। कोई ज़्यादा रिएक्टिव है तो टकराऊंगा तो फिर काय की सेलेक्टिविटी यहाँ जाऊंगा, सच में टकराना ही टकराना है, समझ रहे हो। इसीलिए यहाँ पे हम ये काम करते हैं। ये इतना रिएक्टिव होता है, इसलिए इसमें ना ब्राइट सनलाइट, मैं आपसे पूछूं इसमें कौन सी सनलाइट यूज करनी चाहिए, डिफ्यूज सनलाइट या ब्राइट सनलाइट? डिफ्यूज, कम सनलाइट, डिफ्यूज मतलब है थोड़ी कम इंटेंसिटी वाली, ब्राइट मतलब बहुत तेज, तो फिर सब टूट बिखर जाएगा। इसीलिए हम यहाँ पे पढ़ते हैं। अब मैं आपको सिखाता हूँ इसी इसके एग्जाम्पल्स, वो बहुत इंपॉर्टेंट है। उसके बाद तो हमारे पास बहुत ज़्यादा कुछ है नहीं, उसके बाद तो अल्कीन पे चलेंगे। अल्कीन बहुत बड़ा पार्ट है, अल्काइन तो मुश्किल से दस पंद्रह मिनट का है। अल्काइंस की रिएक्शंस पहले से कवर हो जाती है, इसलिए बहुत ज़्यादा टेंशन होती नहीं है आदमी को। ये लिया, आपको इनमें बताना है, ध्यान से सुनिए, आपको बताना है, आपको समय दे रहा हूं कि टोटल, मैं भी आपके साथ बना रहा हूं, टोटल पॉसिबल प्रोडक्ट इंक्लूडिंग, देखो आपको इसमें स्टीरियो इंक्लूड करके, एक्सक्लूड करके, इनके मेजर, पहले अपन बात करेंगे इनके प्रोडक्ट्स के बारे में, फिर इनके मेजर कौन सा होगा वो भी सीखेंगे। देखो क्योंकि सीएल लिया, ब्रोमीन होता तो हमें टेंशन ही नहीं थी। अगर यहाँ B R two H U लेते तो बी आर तो सीधा यहीं लगता, मेजर डॉट स्टेबल है, यहाँ पे यहाँ लग जाता, इसमें यहाँ लग जाता, खत्म बात। बी आर में तो टेंशन है ही नहीं, ब्रोमीन में हमें एक परसेंट टेंशन नहीं लेनी ब्रोमीन के अंदर कि आंसर में क्या बनाना है। I hope आपको मेरी बात समझ में आ रही होगी कि मैं बोलना क्या चाहता हूँ।
इसमें बनी ऑल पॉसिबल। तो ऑल पॉसिबल का मतलब क्या हुआ कि अब यहाँ लगाओ, यहाँ लगाओ, यहाँ लगाओ तो एक बात है, यहाँ सीएल लगा दिया एक बार, या फिर एक बार बीच में लग गया डॉट, दो जगह एच है, या तो यहाँ एच है या यहाँ एच है, ये ये और ये तो सेम है, कहीं भी लगा लो बात एक ही है। इसके अंदर यहाँ लगाओ यहाँ लगाओ बात सेम है, यहाँ और यहाँ सेम है, तो दो बने यहाँ पे भी। आप स्टीरियो काउंट कीजिए, आप इसमें भी इसमें भी स्टीरियो काउंट कीजिए। इसमें कितनी पोजीशंस है, इसमें आपके पास कितनी पोजीशंस है, एक दो तीन और चार, तो चारों जगह लगा लो। सर ये ये और ये सेम नहीं है, नहीं बेटा आईपीएससी नाम लिख लेना तो मैं अलग दिख जाएगा। बच्चे बहुत कंफ्यूज होते हैं उसके अंदर। ये वाला सवाल ओलंपियाड का आया हुआ सवाल है, ये लिया, ठीक है। अब आपको पूछा है कितने बनेंगे प्रोडक्ट, तो आओ इसमें कोई सेंटर कायरल है क्या? नहीं सर, तो ये एक ही बनेगा अकेला। इसमें कोई कायरल है? नहीं सर, एक ही बनेगा। तो टोटल कितने बने आपके? दो प्रोडक्ट बने। कितने प्रोडक्ट बने? दो। मेजर माइनर कौन सा होगा सीखेंगे अभी, पर अभी कितने बन रहे हैं ये बता रहा हूं, फिर मेजर माइनर पार्ट पे आऊंगा। इसमें कोई कारण नहीं, एक, अरे यार यहाँ पे ये सेंटर क्या हो गया आपका, कायरल सेंटर हो गया, तो यहाँ एक नहीं दो बनेंगे। सर तो कैसे करना होगा, जितने कायरल सेंटर गिन लो, फिर टू की पावर एन, ये कितना हो गया आपका तीन आइसोमर। मतलब यहाँ पे तीन ये सवाल आ चुके हैं, जेई में आते जा रहे लगातार। भाई लास्ट ईयर भी सवाल आया था इस पे। टोटल मोनोक्लोरिनेटेड प्रोडक्ट ऑब्टेन्ड, तो टोटल मोनोक्लोरिनेटेड मतलब कितने प्रोडक्ट बनेंगे इनमें सीएल, एक सीएल लगा है, तो एक सीएल वाले जितनी पोजीशंस लगा लिया उनमें स्टीरो काउंट कर लिया, तीन आ गया। इसमें काउंट करो, ये सेंटर कर लेगा नहीं, ये अरे यार सर ये वाला सेंटर क्या बन गया। इस क्वेश्चन की सबसे खूबसूरत बात यही है, बच्चा इस वाले केस को भूल जाता है कि ये सेंटर कायरल बन गया इस चक्कर में, मिथाइल ये अलग वो अलग एच अलग, तो दो यहाँ बन गए। यहाँ पे कोई सेंटर कायरल नहीं है, एक। यहाँ पे ये वाला सेंटर कायरल है, कितने बनेंगे दो। यहाँ पे कोई कायरल नहीं है, एक, तो कितने हो गए दो, दो चार पाँच और छः, मतलब यहाँ पे छः मोनोक्लोरिनेटेड प्रोडक्ट इंक्लूडिंग स्टीरियो, चार तो स्ट्रक्चर बन गए, स्टीरियो इंक्लूड करके छह बनेंगे। ऐसे ही मैं आपको भी क्वेश्चंस दूंगा कितने कितने कैसे करने हैं, पर मुद्दे की बात समझ में आया कैसे कर रहे हैं, क्या कर रहे हैं हम लोग मोनोक्लोरिनेटेड प्रोडक्ट। और बात करें सर मुझे एक बात समझ में नहीं आई, इस वाले क्वेश्चन में जब हमने लिया, ध्यान से सुनना सारे लोग, सभी लोगों से दरखास्त है इसको बहुत ध्यान से सुनना कि थोड़ा टफ पार्ट पड़ता है बच्चों के लिए, कि मैंने यहाँ C L two H N लिया तो दो आंसर आए, यहाँ पे भी और यहाँ पे भी, मेजर कौन सा होगा? तो मेजर बताने के लिए, क्योंकि देखो ब्रोमिनेशन में टेंशन नहीं है, डॉट की स्टेबिलिटी चेक करनी है, लेकिन क्लोरिनेशन में क्या करें सर? तो क्लोरिनेशन में आपको रेशियो से निकालना पड़ेगा। हाँ? रेशियो से कैसे सीखते हैं? क्लोरिनेशन का रेशियो क्या था? One ratio 3.8 रेशियो 4.5। इसका मतलब क्या है सर? इसका मतलब क्या है, यहाँ पे 1 डिग्री एच कितने हैं? सबसे पहले निकालो 1 degree H, 2 degree H, sir सारे 1 डिग्री जो जो सेम है वो वाले, फिर 3 डिग्री एच निकालो। ठीक है, मैं आपको सिखा रहा हूँ, प्लीज समझिएगा, कोई फॉर्मूला याद नहीं करना अपने को, फॉर्मूला याद कर लें। मैंने देखा कई लोग फॉर्मूला लिखवाते हैं, यार फॉर्मूला नहीं करना, सिंपल देखो 1 डिग्री एच कितने हैं, ये 3, यहाँ 3, यहाँ 3, तो सेम है, एच एच कार्बन नहीं एच, तो नो एच, मतलब क्लोरीन का रेडिकल 9 बार इन एच से टकराएगा, क्योंकि ये दोनों सेम है। 2 डिग्री कितने हैं, 0, 3 डिग्री कितने हैं, एक ही एच है, 1। अब सर ये तो हो गया नंबर ऑफ हाइड्रोजन्स, अब इनसे टकराने की प्रोबेबिलिटी या रिएक्टिविटी रेशियो उसको करो मल्टीप्लाई, तो 9 इंटू 1 डिग्री से टकराने की टेंडेंसी कितनी है, 1, वैल्यू निकालो, इंटू 3.8 2 डिग्री से। और सर मान लो अगर दोनों अलग अलग 1 डिग्री होते तो, तो उनका अलग उनको अलग करते, उसमें क्या है, 1 इंटू भी आऊंगा उस पर भी 4.5 निकालो, वैल्यू निकालो, please find the value. This is a 9, this is your 0, this is your 4.5, मतलब 9 और साढ़े चार, 13.5, साढ़े तेरह बार ये Cl dot इस मॉलिक्यूल से टकराया। टोटल 13.5 टाइम्स Cl dot इससे टकराया, उसमें से 9 बार 1 डिग्री से टकराया और 4.5 टाइम्स 3 डिग्री से टकराया। तो 13.5 ये कहां से आया बेटा, सबको जोड़ के लिखा मैंने 13.5। फॉर्मूला याद नहीं करना बेटा, फॉर्मूला बिल्कुल याद नहीं करना। किया क्या, 1 डिग्री वाले की अपॉन टोटल, 2 डिग्री वाले की अपॉन टोटल, 3 डिग्री वाले की अपॉन टोटल, तो वो आ गया, इसके जीरो ही है। तो आ, मतलब 13.5 टाइम्स कंपाउंड इससे टकरा, Cl dot इससे टकराया, उसमें से 9 बार 1 डिग्री से टकराया, 4.5 टाइम्स 3 डिग्री से टकराया। बताओ ज्यादा बार किससे टकराया सर, 9 बार वाले में। इसका मतलब ये वाला आपका क्या है, मेजर प्रोडक्ट है, ये आपका माइनर है। और सर ये कैसे हो गया, यही तो खास बात है भाई इसकी। ये मतलब मेजर कौन सा हो गया, 1 डिग्री वाला, मतलब ये, ये आपका मेजर है, ये आपका माइनर है। सर लेकिन ब्रोमीन में तो ये आंसर था, क्योंकि ब्रोमीन में सेलेक्टिविटी डिपेंड कर रही थी, रिएक्टिविटी रेशियो में इतना डिफरेंस था, चाहो तो वो भी निकाल लेना। देख लो ना, 1 करोगे यहाँ पे 1600 करोगे तो ऑब्वियसली यही ज़्यादा आएगा। तो इसीलिए वहाँ पे बी आर वाले में डॉट की स्टेबिलिटी चेक करते हैं, यहाँ तो मैं रेशियो निकालना पड़ता है। तो सर क्या हमें हर क्वेश्चन में निकालना पड़ेगा? हाँ हाँ, लेकिन आपको मैक्सिमम सवाल अगर डॉट की रेडिकल वाले आ गए जिसमें रेजोनेंस कर रहा था वहाँ, तो आप बिंदास तरीके से वही कीजिए, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अच्छा ये आया, अब मैं आपको एक टास्क दे रहा हूँ, आपको निकालना है। चलो सर ये रेशियो सेम रहेगा, देखो मेरे को ऐसा लगता है कि रेशियो आपको देगा आईआईटी, पर नहीं दे तब भी ये रेशियो मानना है, और दे दे तो अच्छी बात है, पर जो दे दे तो जो दिया है उसी बेस पर निकालना है, ये नहीं कि हमको तो ये सिखाया गया था, क्योंकि आईआईटी रेशियो चेंज कर सकता है कभी भी। चलो ये क्वेश्चन आप सॉल्व करो, सभी लोग सॉल्व करें, रेशियो है one ratio four ratio six. आपको इसमें वैल्यू निकालनी सबकी, सबकी वैल्यू निकालो। ये P है, ये Q है, ये P Q क्या है सर? यहाँ अटैक कराना P, ये Q R S, P Q R S में प्रोबेबिलिटी फैक्टर निकालो, मतलब कैसे रेट वो जो अपन ने किया ना nine point thirteen point five, वो रेशियो निकालो और ये बताओ मेजर कौन सा होगा, जल्दी निकालो। रेशियो ये है, तो रेशियो आपने कुछ और लिखवाया था, अभी मैं आपको ये दे रहा हूँ। तो रेशियो चेंज हो सकता है। अब टेम्परेचर बढ़ाओगे तो कॉलेज फ्रीक्वेंसी क्या होगी, बढ़ेगी, तो रेट रेशियो चेंज होता रहेगा। ये टाइम दे रहा हूँ, जल्दी इसका आंसर निकालो, जल्दी इसका आंसर निकालो, जल्दी इसका आंसर निकालो। फिर आपको एक बेहतरीन सवाल और दूंगा। मैं तो बस ये देख रहा हूँ, ये वन डिग्री है, टू डिग्री, थ्री डिग्री है, ये वाला टू डिग्री है, ये अगेन वन डिग्री है। अच्छा निकालो, वन डिग्री एच कितने हैं सर? तीन है, तीन ये भी तो है, तो ये वाला पार्ट और ये वाला पार्ट तो एग्जैक्टली सेम है ना, दोनों एक ही कार्बन पे है, तो छः एच हो गए ये वाले। ये कितने हैं? एक ही एच है। ये कितने हैं? चार हैं, सॉरी दो हैं, दो ही एच है यहाँ पे, ये तीन है। सर अपन इसको तीन तीन छः तीन नौ नहीं लिखेंगे एक साथ? नहीं, वो अलग है, वो अलग है, उस पर रिएक्ट करना है, इस पर रिएक्ट करना, दोनों अलग अलग है, तो दोनों में डॉट की स्टेबिलिटी भी अलग अलग है। तो six into one into six into four into one, तो निकालो, ये हो गया छः, ये हो गया छः, ये हो गया आठ, ये हो गया तीन। अब टोटल गिनो, छः और छः बारह और आठ बीस और तीन तेईस, ट्वेंटी थ्री टाइम इस मॉलिक्यूल से टकराया, उसमें छः बार इस वाले से, छः बार इस वाले से और आठ बार इस वाले से और तीन बार इस वाले से, तो तेईस बार वाले में इतने इतने टकराया, तो मेजर आंसर क्या हो गया? आठ वाला। ऐसे निकालते हैं, इसमें मेजर ये वाला हो गया। हाँ ब्रोमीन होता सीधा यहाँ थ्री डिग्री वाला निकालता मैं। That is answer. Sir आप एक क्वेश्चन और दे रहे थे, last question, last question of the free photo resonation. यहाँ देखिए मैंने आपसे ये क्वेश्चन दिया, तगड़ा क्वेश्चन है, बहुत जबरदस्त क्वेश्चन है। बताना है टोटल मोन, इसमें रेशियो नहीं निकालना है, इसमें आपको बताना है total monochlorinated answer, like total monochlorinated कितने एक सेल वाले आंसर आएंगे, निकालो। ऑल पॉसिबल, ऑल पॉसिबल।
Maximum possible monochlorinated products आते हैं। जल्दी निकालो, हम भी जल पी लें, ठीक है, आप जल्दी आंसर निकालो इसका, जल्दी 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 जल्दी। आ गया होगा। अबे बहुत आसान है बे, ये लिया, यहाँ सीएल लगा दिया, यहाँ सीएल लगा दिया। अब पता है इसमें सबसे बड़ी बात पता क्या है, इसमें ये वाला भी बनता है, हैं ये कैसे आ गया सर? अब यहाँ पे बच्चे को समझ में आ जाना चाहिए कि क्या गलती कर रहा है। जब उसने सी एल एच में रिएक्ट कराया तो उसके पास एक डॉट यहाँ बना तो उसने वहाँ सी एल लगाया, एक बार डॉट ये वाला बनाया उसने, यहाँ सी एल लगा दिया, लेकिन वो ये भूल गया कि ये वाला डॉट जो है इसका ही सवाल सेम ऐसा सवाल ये वाला, ये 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 इस साल आईआईटी में आया था, लास्ट ईयर Advanced का सवाल है ये, ये सवाल आया था सेम, क्योंकि उस, उसमें क्या डॉट जो बन रहा है उसको रेजोनेंस करवाना था, ये रेजोनेंस करवाया। अब आपको रेजोनेंस कराने के बाद ये डॉट डॉट यहाँ आ गया, डबल बीच में आ गया, उससे भी सीएल लगाना था। अब आप चेक करो जीआई और ओआई चेक करो, तो यहाँ पे ये सेंटर कायरल है, दो बनेंगे, यहाँ पे कुछ कायरल नहीं है और कोई जीआई नहीं कर रहा, एक, यहाँ पे वापस दो बनेंगे, सेंटर कायरल नहीं है, ये डबल बॉन्ड जीआई कर रहा है, सिस और ट्रांस। आपने पढ़ा होगा आइसोमेरिज्म वाले वन शॉट में कि ये सिस ट्रांस होगा, दो और दो चार और एक पांच आपके आंसर आएंगे। Total possible monoclonal products are five, two and two and one, that's it. हाँ ये चार ज़्यादा होंगे वो अलग बात है, ये बहुत कम होगा क्योंकि इसमें डॉट रेजोनेंस नहीं कर रहा है, इसमें रेजोनेंस कर रहा था, दैट्स इट. ये आपका बहुत धांसू सवाल है, ये अल्ट्रा धांसू सवाल है, मज़ा आ जाएगा अगर आप इसको तमीज़ से कर लेते हैं तो। अगर आप इसको बहुत तमीज़ से कर लेते हैं तो आप बहुत अच्छे से चीज़ों को कर जाएंगे। आप इसको फटाफट से इसको छापिए, देखो इस सवाल को अच्छे से लिखना, ये वाला लास्ट सवाल स्टार मार्क किया उसको अच्छे से लिखो, फटाफट लिखो। चलिए छाप लिया होगा, इसको अच्छे से ट्राई करना। ऐसे और सवाल हमारे नोट्स में भी हैं, मैंने ये क्वेश्चंस अपने आ, हर बैच में करवा रखे हैं, इससे और अच्छे अच्छे क्वेश्चंस भी करवा रखे हैं जहाँ स्टीरियो केमिस्ट्री भी फिक्स होती है, उस टाइप के टिपिकल सवाल जो Advanced में आते हैं वो भी मैंने करवा रखे हैं। अभी मैं कुछ समय में Advanced के उन पैटर्न पे भी आऊँगा जहाँ Advanced बहुत टफ पे जाता है, उस टाइप के कुछ वीडियोज़ लेके आऊँगा जहाँ पर Advanced के लिए बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, मेंस के लिए नहीं। मेंस तो बहुत ईजी आता है बेटा, मेंस में थोड़ी सी मेहनत हो जाती है और काम हो जाता है आपका। अब इसमें यहाँ पे क्या चाहिए होता है, Advanced में बहुत अलग दिमाग, बहुत फ्रेश और बहुत ही क्रिएटिव दिमाग चाहिए होता है। उसके लिए मैं लेके आऊँगा एक सीरीज़, अभी लेके आ रहा हूँ Advanced कंटेंट वाला पार्ट, वो मैं ही लेके आऊँगा because Advanced तो हम ही करेंगे। तो आ, ये आया बात। चलिए अब ये है एरोमेटाइजेशन। जैसे कि मैंने आपको बताया था अभी, जैसा कि मैंने आपको अभी बताया था, कि हमारा ये हुआ, ये मैं आपको बता रहा हूँ अभी दो मिनट में। अभी हम पढ़ रहे हैं एरोमेटाइजेशन, आइसोमराइजेशन, कंबशन, पायरोलाइसिस। ये फालतू फालतू पाँच पाँच मिनट की रिएक्शन है, एक बार देख लेते हैं, फिर हम ये दोनों बता के मैं आपको ये आपका अल्केन एंड करूंगा, फिर प्रॉपर्टीज पर आ जाएंगे हम इनकी। चलिए, ये है आपका एरोमेटाइजेशन, हिंद डाले एरोमेटाइजेशन, ऑल करोड़पति मोटे। तो इनकी द्वारा क्या होता है, जैसे ये छः, एक दो तीन चार पाँच छः कार्बन है, छः कार्बन का आंसर आ गया बेंजीन, छः कार्बन का आंसर क्या आ गया बेंजीन। तो कैसे बेंजीन, एक दो तीन चार पाँच छः सात कार्बन, क्या बनाऊं, सात की रिंग नहीं, बेंजीन, एक कार्बन बच गया टोल्यूइन, ठीक है, नाम जानते हो उसका, टोल्यूइन। टोल्यूइन कॉमन नेम है क्या आईयूपीएसी नेम है, दोनों। अब one two three four five six eight, eight में क्या होगा बेंजीन, अब क्या बचे, दो कार्बन बच गए, इथाइल या दो मिथाइल। अब दो मिथाइल में ऑर्थो, मेटा और पैरा, तीनों बनेंगे, तीनों बन जाएंगे, ए, मतलब ये चारों बन जाएंगे इसमें। इसलिए आपके ये दो आते हैं। JEE Main में सवाल आया था इस टाइप का, मुझे याद आ रहा कुछ कुछ ऐसा कुछ था, नहीं ऐसा था, तो एक दो तीन चार पाँच छः ऐसा कुछ था, तीन तीन छः ऐसा कुछ था यार, मतलब अब बेंजीन बन के दो कार्बन लगने थे बस, इतना सा था। मतलब अल्टीमेटली इसी कॉन्सेप्ट के ऊपर सवाल आया था, अल्टीमेटली इसी कॉन्सेप्ट के ऊपर सवाल आया था। कर लोगे आप लोग कुल मिला के। सर ये कब करना है, सिंपल से आपको छह कार्बन की चेन होगी, सात की होगी, that's it, दिमाग नहीं लगाना, आपका आंसर आ जाएगा। इस वाले में बात करें सर, ये तो हमारे एनसी, ये एनसीईआरटी में नहीं है, ये हमारा कोटा एक्सक्लूसिव है। जो सवाल आते हैं ना तो बहुत ये बिल्कुल यूज, जैसे ये खासकर पीडीसी या एसी डेल्टा, इनके यूज के द्वारा, या एस टू पीडी नहीं है बेटा, पीडीसी ओनली, तो इसमें सरफेस को एस टू चाहिए, एसी सेलेनियम ये आपका एस टू निकाल लेगा। अच्छा, अगर एक रिंग में एक भी डबल है तो ये दो, यहां से एच एच, यहां से H H, H H, H H, दो मोल एच टू बाहर निकल जाएगा और आपका आंसर आ जाएगा बेंजीन। अच्छा, यहां पे यहां से एच, यहां से एच, नेफ्थलीन। सर ये कैसे बना, आपको पता होना चाहिए, सीधा एच टू निकालना, इसमें एच एच निकाल लो, पिरिडीन। ये काम की चीज़ है बेटा, ये काम की चीज़ है, कुछ अलग चीज़ है। पीडीसी या एसी डेल्टा बहुत काम की चीज़ है। बोथ रिएक्शंस आर एरोमेटाइजेशन, कि एरोमेटिक बनाने वाला पार्ट है, कि हमने एरोमेटिक, ये अल्कीन से एरोमेटिक बनाया और हमने वो पढ़ा था वो अल्केन से था, तो ठीक है। अब हम आते हैं आइसोमराइजेशन, ये बड़े फर्जी रिएक्शन है, ये JEE Main एक्सक्लूसिव है, Advanced में सब आता नहीं है, आज तक कभी पूछा नहीं गया। A L C L three S C L, चुपचाप देख लो, चार कार्बन है तो इसका आइसोमर बनाना है, मर्सिडीज बना दी, मर्सिडीज बना दी, मर्सिडीज देखो ना भाई, हम्म इसमें छह कार्बन है तो पांच की चेन, ये कार्बन छह, और यहाँ ऐसे और भी आइसो वाला सब बना सकते हो। तो ये आइसो ये कैसे हो रहा है, कोई लॉजिक नहीं है, डायरेक्ट एनसीईआरटी की याद करने वाली रिएक्शन है। मैं कुछ नहीं कर सकता इसके अंदर, बस आपको JEE Main के लिए थोड़ा बहुत थोड़ा बहुत देख लो, रीजन आपको पता होना चाहिए। Aluminium L C L three hydrochloric acid, incomplete combustion, carbon methane लिया, ओ टू डाला तो यहाँ बना carbon solid, carbon solid, direct incomplete combustion. बाकी अगर पूरा कंबशन होता तो आप लोगों ने पढ़ रखी है ये रिएक्शन, मुझे याद है, C X H Y plus X plus Y by four O two, याद है किसी को? याद आपने पीसी में पढ़ी होगी, X mole C O two plus Y by two H two O, ये आपकी रिएक्शन है। ये, ये है आपका कंप्लीट कंबशन, ये है आपका कंप्लीट कंबशन, और ये है आपका इनकम्प्लीट कंबशन। ये बना प्लस और क्या बनेगा, एच टू ओ बनेगा, दो मोल लिक्विड, ये दो मोल एच टू, दो एच टू ओ बाइकार्बोनेट। ये सर ये कैसे हुआ, याद करना है। ये बिल्कुल ऐसा पार्ट है जो बिल्कुल आपको मैं, मैं अभी तक आपको नहीं बोला कि इसको याद कर लो, यहाँ बोल रहा हूँ क्योंकि ये मेंस के लिए है, आएगा या नहीं आएगा वो भी पता, आज तक तो पूछा नहीं मेंस ने भी, पर हाँ अपना फर्ज बनता अपन करे, वो मैंने करवा दिया। मेरा था एक और है पायरोलाइसिस, देखो ये कंट्रोल ऑक्सीडेशन, ये भी एक पार्ट है कि अल्केन्स का कंट्रोल ऑक्सीडेशन, मीथेन का ऑक्सीडेशन, इथेन, ये देखो डायरेक्ट आपको मैं बोल रहा हूँ याद करने वाला पार्ट है, एनसीईआरटी पे एज it is दिया हुआ है और मैंने एज it is छाप दिया। हाँ इसमें एक एच हटाओ ओ एच लगाओ, मैंने तो इसको इसी सीक्वेंस में याद कर रखा है, कॉपर, एमओ और मंटू, मतलब एमएन, एमएन मंटू, मोटू और कॉपर, कॉपर मोटू मंटू। इसमें क्या कॉपर वाले में एक एच हटा के ओ एच, मोटू वाले में दो एच हटा के ओ एच और मंटू वाले में तीन एच हटा के ओ एच। ये ध्यान रखना, मैं ऐसे याद कर रखा है। यहां पे क्या आएगा, एक एच हटा के ओ एच, तो ये बन गया आपका C S three O H. इसमें दो एच हटाना है और ओ एच लगाना है, तो दो ओ एच एक कार्बन पे डबल बॉन्ड बन जाएगा, ये बन गया एस सी एच ओ। यहाँ पे तीन ओ एच लगा, तीन ओ एच लगाना है तो एक कार्बन पे तीन ओ एच, दो दे तो क्या, तो क्या बन जाएगा C S three C double bond O, दो ओ एच बन गए और एक ओ एच बच गया, तीन ओ से दो से तो बन गया डबल बॉन्ड ओ, एक से बन गया एसिटिक एसिड। ये सीधा याद करने वाला पार्ट है, सीधा याद करने वाला पार्ट है, कोई लॉजिक नहीं है मेरे पास, किसी के पास नहीं, कोई नहीं बता सकता कि कैसे हुआ, सीधा स्ट्रेट फॉरवर्ड याद करना है, एनसीईआरटी में दिया है और आप लोगों को पढ़ के जाना है। याद करने का तरीका, कॉपर मोटू मंटू, कॉपर मोटू मंटू, कॉपर मोटू मंटू, एच हटाओ ओ एच लगाओ, एच हटा के ओ एच लगाओ, एच हटा के ओ एच लगाओ, एक बार दो बार तीन बार, खत्म। इस ये एनसीईआरटी में दी हुई है, इसलिए मैंने रिएक्शन करवा दी। स्टीम वाली, कॉपर, कार्बन मोनोऑक्साइड और तीन मोल एच टू।
रिएक्शन विद स्टीम, अगर पानी के साथ रिएक्शन कराया, आप O2 के साथ रिएक्ट कराते हैं तो CO2 बनता है, यहाँ आपका बनेगा कार्बन मोनोऑक्साइड और तीन मोल H2। ये बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है, इसको समझ लो, ये इंपॉर्टेंट है। ये पता है मुझे ऐसा लगता है कि मेन से एडवांस में भी पूछ सकता है, कभी कभी ऐसी फील आती है मेरे को। क्यों? अकेली के एम एन ओ फोर की अकेली ऐसी रिएक्शन जो अल्केन पे होती है, थ्री डिग्री का अगर एक भी एच है तो वहां क्या लग जाएगा, OH। ये अकेली ऐसी रिएक्शन है जो आज तक कहीं के एम एन ओ फोर की दी हुई है, तो मुझे ऐसा फील आती है कभी कभी एडवांस या मेंस इसके ऊपर जा सकता है। सो ये ध्यान रखने वाली बात है, के एम एन ओ फोर डेल्टा सीधा एच हटा के OH लग जाएगा। ये ध्यान रखना ही रखना है, स्टार मार्क किए ही इसलिए हैं, स्टार मार्क और कर लो, ई की पावर स्टार कर लो, इतना इंपॉर्टेंट है। अरे JEE Advanced वालों के लिए ई की power star is a very important part, कर लेना। मुझे फील आती है कहीं ना कहीं पूछ लेगा आने वाले सालों में, और इस साल पूछे अगले साल मुझे नहीं पता। लास्ट एंड फाइनल पैरालिसिस, then आपको मैं बताता हूँ नाइट्रेशन सल्फोनेशन, एक एक मिनट का पार्ट है, वो भी कुछ बहुत बड़ा पार्ट है नहीं, बहुत बड़ा पार्ट है नहीं बोला। पायरोलिसिस, क्रैकिंग बोलते हैं, नॉकिंग, क्रैकिंग। पायरो मतलब होता है हाई टेम्परेचर, लाइसिस मतलब तोड़ना, हाई टेम्परेचर पे बॉन्ड को तोड़ना इज अ पायरोलाइसिस। सर क्या करना है? कुछ नहीं भाई, सी सिक्स एच फोर्टीन लिया, हेक्सेन लिया मान लो, तोड़ दो, तो एक बार तो एच टू निकाल दिया, एक बार कार्बन कार्बन को तोड़ दिया सी फोर एच एट, और जो बचा हुआ पार्ट है सी टू एच सिक्स, एक बार सी थ्री इसको और फर्दर तोड़ दिया, टेम्परेचर के द्वारा इसको तोड़ते जा रहे तोड़ते जा रहे तोड़ते, क्रैक करना। मतलब आप समझो कि ऐसे गैस वैस जो अपना होता है ना, ये पेट्रोल वेट्रोल, उनमें ये सब चीज़ें काम आती है। आपने शायद सुना होगा क्रैकिंग, नॉकिंग, जब डीजल में नॉकिंग, नॉकिंग वाला पार्ट, ये सब वही वाला पार्ट है। पहले से यूज क्रैकिंग मतलब ये है आपका डीजल पेट्रोल में होता है ना ब्रेक होना, वो सब चीज़ें हैं ये। और सी बारह को कैसे तोड़ रखा है सर, ये याद करना है? नहीं, कभी याद नहीं करना, आपको पता होना चाहिए कि क्रैकिंग क्या है। क्रैकिंग क्या है? Breaking of bonds on high temperature, pyrolysis is a cracking, ये आपको पता होना चाहिए। अब लास्ट एंड फाइनल, अब आता है आपका नाइट्रेशन, नाइट्रेशन, फिर आता है आपका सल्फोनेशन। क्या आता है? सल्फोनेशन। देखो दो पार्ट है नाइट्रेशन, अब आपको नाम से पता है नाइट्रेशन का मतलब है, नाइट्रेशन का मतलब है NO2 लगना है, और सल्फोनेशन का मतलब है SO2 लगना है, SO3 है ना, SO3, SO4 के साथ ये लेते हैं। मान लो हमने लिया इथेन, हमने हीट किया HNO3 के साथ। आप सबको पता है कि HNO3 बहुत स्ट्रॉन्ग रिएजेंट है, रिड्यूसिंग एजेंट भी है, और जैसे इसमें आंसर आएगा C S three C S two N O two, N O two लग गया।
समझ गए। और बताऊं मैं आपको, अगर आपने प्रोपेन लिया होता और सेम यूज किया होता तो एक आंसर तो ये आता, एक आंसर पता क्या आता है, ये कार्बन कार्बन बॉन्ड टूट जाती है। तो कैसे, मुझे भी नहीं पता भाई, चमत्कार है ये, चमत्कार है भाई। C S three N O two, ये, ये तो ये आपका सर ये कैसे हुआ, don't know, आता है। सल्फोनेशन <laughs> सर ये कैसे हो गया, आप ये बता दो, इसमें कुछ नहीं है, एस टू फोर लिया और हीट किया, आंसर है एस ओ थ्री एच, बस इसमें नहीं टूटता। ये बहुत स्ट्रॉन्ग है या टूट जाता है, यहाँ नहीं टूटता, बस ये सब। सो याद रखना है, याद ही कर लो या छोड़ दो, कोई दिक्कत नहीं है। इसमें बहुत बड़ा टास्क नहीं है कि नहीं आया तो मेरा क्या होगा, मेरा jee main में नहीं हो पाएगा, भाई नहीं आएगा, don't worry, आए तो तुम्हें इतना तो पता ही है एनओ टू लगाना है, खत्म बात। अल्केन की रिएक्शन है, कुछ एक्सक्लूसिव रिएक्शन है। एक रिएक्शन और होती है रीड्स रिएक्शन, जो मैं आपको बता देता हूँ। सो वो क्या होता है, उसमें क्या होता है ना, आप लेते हो S O two C L two H nu. अब आप खुद देख लो सनलाइट में ये कंपाउंड, ये जो ग्रुप है ये कैसे टूटेगा, it will break like S O two and C L two. S O two gas बाहर, तो अल्टीमेटली ये सवाल बन गया C L two H nu, photo halogenation, वो वाला पार्ट बन गया और सी एल लगा लो, that's it, और कुछ नहीं करना। इस रिएक्शन का नाम है रीड्स रिएक्शन। पहले पूछते थे, अब तो शायद नहीं पूछते, लेकिन हाँ फिर ये अपना अपना फर्ज अपन कर लेते हैं। रीड्स रिएक्शन है ना, क्लोरोफोटोजेनेशन, वो यही है, है ना। तो एक तो C L two H nu ही है, एस ओ टू बाहर निकाल दिया, सी एल टू बचा, उसको एच लगा दिया, कुछ भी नहीं किया, बड़ा इजी सा प्रोसेस है ये। तो ये पूरा का पूरा अल्केन आपका एंड होता है। अब हम आते हैं अगले पार्ट पे, that is your properties, properties of alkane. Now we are moving toward the last segment of the alkane. Alkane का पार्ट पूरा होता है। मैंने आपको अल्केन के बहाने काफ़ी कुछ पढ़ा दिया है, अल्काइन की भी कुछ रिएक्शन करा दी, अल्कीन की भी कुछ रिएक्शन करा दी, ऐसे ही चलता है। अब हम आएंगे अल्कीन पे exclusive, electrophilic addition, ozonolysis, hydroxylation, पढ़ा होगा आप लोगों ने, पढ़ा तो होगा आप लोगों ने, एलिमिनेशन रिएक्शंस, सब पे आने वाले हैं। इसके दौरान मैं अल्काइन के भी कुछ पार्ट ले लूंगा बीच बीच में, तो अपने आप चीज़ें, बस वही मेन चीज़ है। अब आपको मैं आपको सही बताऊं ना, अगर मैं बात करूं इस वन शॉट की, तो इसमें सबसे मेन चीज़ बची हुई है वो है अल्कीन की रिएक्शंस, बाकी कुछ भी नहीं है। अल्काइन तो आप मान के चले पंद्रह मिनट का भी नहीं है, और बेंजीन वाला पार्ट बहुत ईजी है, बहुत ईजी है, वो आपको वैसे आगे भी आएगा, पर फिर भी मैं आपको यहाँ बता दूंगा। लेकिन हाँ, अब हम पढ़ रहे हैं Properties of Alkane, alkanes की प्रॉपर्टीज मतलब इनका बॉइलिंग पॉइंट और इनकी सोल्यूबिलिटी, ये क्या होता है, इनकी प्रॉपर्टीज क्या होती हैं, वो एनसीईआरटी जो लिखता है उससे बाहर मैं कुछ भी नहीं बताऊंगा आपको। प्रॉपर्टीज में सबसे पहले तो ये बता दूं मैं आपको, सी वन कार्बन, एक कार्बन से लेके अल्केन एक कार्बन से लेके चार तक का वो होता है आपका गैस।
पाँच से लेके सत्रह ये होता है लिक्विड, समझे? और अट्ठारह से लेके ऑनवर्ड ये होता है आपका सॉलिड। अच्छा ऐसा, हाँ, ये आपको ना पेट्रोल डीजल ये सब में यही तो यूज़ होता है भाई मेरे, लिक्विड तो है और है क्या लिक्विड पेट्रोल, एलपीजी आप लिक्विड लिक्विफाइड पेट्रोलियम गैस, ये सब यही होते हैं, सीएनजी एलपीजी सब यही होते हैं। अच्छा प्रॉपर्टीज में क्या आएगा, सबसे पहला सबसे और मोस्ट इंपॉर्टेंट है बॉइलिंग पॉइंट। देखो सोल्यूबिलिटी तो इनकी होती ही नहीं है, कुछ है ही नहीं, पानी में घुलने के लिए कोई फोर्स ही नहीं है। अरे पानी में कैसे घोल दोगे, कुछ अट्रैक्शन का कोई सोर्स ही नहीं है, ओ एच हो, एच बॉन्डिंग हो, कुछ हो, अट्रैक्शन हो, भाई ये तो बिल्कुल नीरस से कंपाउंड है, कोई डायपोल मोमेंट ही नहीं है, काय का डायपोल में कुछ है ही नहीं इसमें तो। इसीलिए ये वाटर में इनसॉल्युबल होते हैं, ये नॉन पोलर सॉल्वेंट्स की तरह यूज किए जाते हैं। आपने पढ़ा होगा ये तो, they are use as a non polar, Jin polarity नहीं है, सॉल्वेंट की तरह यूज किए जाते हैं। Boiling point is important part of that. ये Advanced में सवाल इसके ऊपर आ भी चुका है and that is a very important part, ये आपको अच्छे से करना है। JEE Advanced में भी आ चुका है इस पर सवाल, इसीलिए कह रहा हूँ अच्छे से कर लेना इसको। Boiling point is directly proportional to, देख लेना, मोलिकुलर वेट। जितना ज्यादा मास होगा मतलब कंपाउंड उतना बड़ा है, एक तरह से इसको ऐसे भी सोच सकते हो जितना ज़्यादा भारी होगा है ना तो फोर्सेस ज़्यादा होंगे, उबालना मुश्किल होगा। जितना भारी होगा उसको उबालना, उबालना मतलब बॉइल, बॉइल करना, बॉइल करना थोड़ा सा मुश्किल होगा, इसलिए मोलिकुलर वेट ज़्यादा होगा तो बॉइल करना भी मुश्किल होगा, बॉइलिंग पॉइंट ज़्यादा होगा। अब मैं आप लोगों से पूछता हूँ ब्रांचिंग पे क्या होगा। अगर आपने ब्रांचिंग कर दी, मैं आपको इसमें एग्जाम्पल लूंगा यहाँ पे, don't worry, मैं आपको दो एग्जाम्पल लूंगा अभी, पहला एग्जाम्पल, दूसरा एग्जाम्पल, दो एग्जाम्पल दिए मैंने। ब्रांचिंग से क्या हो रहा है, अब आप खुद देखो, ब्रांचिंग करने से ये स्फेयर की तरह बन गया, स्फेयर की तरह बन गया, मतलब इसका एरिया इतना है, इसका एरिया कम हुआ, इसका एरिया और कम हो गया, एरिया कम होने से फोर्सेस बहुत कम हो गए, स्फेरिकल हो गया, छोटा सा एरिया हो गया, इसीलिए इसको उबालना बहुत आसान है। ये छोटा हो गया ना, एरिया कम हो गया तो इसको उबालना काफी ईजी हो गया, इसको उबालना थोड़ा सा मुश्किल है। तो ब्रांचिंग बढ़ गई तो बॉइलिंग पॉइंट कम हो गया, इसीलिए one by branching, one by branching. तो ब्रांचिंग बढ़ेगी तो बॉइलिंग पॉइंट कम होगा। क्यों सर? ब्रांचिंग बढ़ेगी तो एरिया कम होता जाएगा, कॉम्पैक्ट होता जाएगा, स्फेरिकल शेप में आ जाएगा, तो फोर्सेस भी कम हो जाएंगे, उबालना भी काफी आसान हो जाएगा। तो इनका ऑर्डर बताओ, बताओ। मैंने आपसे बोला वन लो छोड़ो, पी क्यू आर, P Q R, बताओ क्या आंसर आएगा? ऑब्वियस सी बात है सर, आ, पहले देखो मास, मास सब में अलग अलग है, खत्म, दी एंड। मास सब में सेम है, पाँच कार्बन, पाँच कार्बन, पाँच कार्बन, ये सब आइसोमर्स हैं। ब्रांचिंग आ रही है तो ब्रांचिंग इसमें ज़्यादा है तो एरिया कम है, एरिया कम है तो उबालना आसान है, इसका बॉइलिंग पॉइंट ज़्यादा होगा। That is a boiling point, that is a boiling point. Solubility इनकी होती नहीं है, इसलिए नॉन पोलर सॉल्वेंट होते हैं। तो प्रॉपर्टी ऑफ अल्केन बहुत ईजी है, बहुत ज़्यादा ईजी है। उम्मीद है आपको ये सारी बातें मेरी समझ में आ गई होंगी, सारी बातें मेरी समझ में आ गई होंगी। जल्दी से इसको लिख लीजिए या बॉइलिंग पॉइंट वाला पार्ट इसको इंपॉर्टेंट मार्क कर लीजिए। Advanced 2014 में पूरा बढ़िया सा क्वेश्चन आया था, एक बहुत जबरदस्त सेट, इन्होंने सेट बना के दिए थे, मुझे याद आ रहा है कुछ कुछ सेट बना के दिए थे इन्होंने और फिर उन्होंने बातें की थी। जल्दी से अब, अब हम मूव करेंगे। अब मैं आपको एक क्वेश्चन दूंगा, अभी एक, अभी आपको मैं एक क्वेश्चन दूंगा, चलो दे देता हूँ मैं आपको ताकि आप उसको ट्राई करें, मज़ा आए आपको भी। बड़ा सा, बड़ा सा क्वेश्चन देता हूँ मैं आपको एक, ट्राई करें। जो हमने अब तक पढ़ा उस पर काफ़ी कुछ पूछा है मैंने, ट्राई करो, ट्राई करो, कोशिश करें मेरे साथ साथ, मेरे संग संग।
ट्राई करें, बढ़िया था। आर ए कन्वर्जन है ये, करो ट्राई, ट्राई करो जल्दी से, जल्दी मैं आंसर बता रहा हूँ इसका, फास्ट फास्ट। मैंने लिखा था तो लोगों सॉल्व कर लिया होगा। चलिए इसको सॉल्व कर लेते हैं, आओ इसको हम सॉल्व कर लेते हैं। आसान सा है, बहुत ज़्यादा आसान सा है ये। ये है आपकी Wurtz Reaction भाई लोग, आ गया होगा ब्यूटेन, दो कार्बन तोड़ो, डॉट बनाओ, जोड़ लो, butane C L two H two C L लगाओ, मस्त रहो। जिंक फ्रैंकलैंड रिएक्शन, हटाओ, डॉट बनाओ, जोड़ दो, that is your P. ये आया एरो उल्टा है, ये आया है Kolbe Electrolysis से। कोल्बे में हम लेते थे R C O O N A, ठीक है। तो आर क्या रहा होगा, तो आर यही वाला पार्ट रहा होगा, मतलब ये वाला पार्ट उसके ऊपर सी ओ ओ एन ए ये पार्ट रहा होगा, ठीक है। इसको रिएक्ट करवाया soda lime Decarboxylation, C O two निकालो, एच लगाओ, ब्यूटेन। ब्यूटेन आया है सोडियम ईथर से, तो ये हो गया आपका C S three C S two double आया है ना, एक्स मतलब डॉट बना होगा, जुड़ गया होगा, ये बन गया होगा, एक्स कुछ भी हो सकता है, सी एल बी आर ले लो, आई ले लो। एस टू निकल, ये आया है Hydrogenation से, आय हाय ये बेहतरीन सवाल बन जाता है। एक इक्विवेलेंट एस टू डाला है, एक मोल एस टू डाला है, तो अब अल्किन कहां कहां हो सकती है? अल्किन यहां हो सकती है, अल्किन बीच में हो सकती है, अल्किन यहाँ है तो एक है, अल्किन यहाँ है तो दो है, दूसरी कौन सी है? जी आई, सिस और ट्रांस, तीनों से सेम आंसर आएगा। So three alkenes are possible S S which can produce R butane. तो तीन आंसर पॉसिबल है एस के तौर पर, तीनों मैंने लिख दिए हैं। ये आपका कन्वर्जन कंप्लीट होता है। अब हम मूव करेंगे, देखो अब जो पढ़ने जा रहे हैं ना बहुत धांसू पार्ट है। अब हम पढ़ने जा रहे हैं अल्कीन्स के बारे में, अल्कीन्स की रिएक्शन पढ़ने जा रहे हैं। सबसे पहले हम स्टार्ट करेंगे अल्कीन्स के अंदर, we are going to start with the rearrangement of carbocation.
Irrespective of the alkene, alkyne, alkane, मैं सबसे पहले पढ़ा रहा हूँ रीअरेंजमेंट, ताकि वो आपके इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन आए चाहे एलिमिनेशन आए, दोनों में काम आएगा। सो हम पहले बात करेंगे Rearrangement of Carbocation की, सिंपल से, ज़्यादा उसमें अनसर्टन केस नहीं लेंगे, पर हाँ Rearrangement of Carbocation लेके then we will move toward the elimination and then electrophilic addition reactions and then alkenes will like finish. हम पहले अल्कीन को फिनिश करेंगे, अल्काइंस तो बहुत छोटा सा है, देखते हैं बेंजीन अगर हम कवर, मुझे लगता नहीं कि बेंजीन कवर हमें करना चाहिए इस चैप्टर में। हाइड्रोकार्बन का मतलब है alkane, alkene, alkyne. Benzene is a separate chapter जो कि हेलो अल्कीन्स, हेलो अरीन्स पूरे ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में कवर होता है। तो देखते हैं, चलो उस पर बात करेंगे, पर हाँ ये बात करते हैं पहले। Let's talk with the rearrangement of rearrangement of carbocation, rearrangement of carbocation, rearrangement of carbocation. अगला हमारा टॉपिक है कार्बोकैटायन का रीअरेंजमेंट। कार्बोकैटायन का रीअरेंजमेंट। सर क्या होता है सर ये? सर आपने तो मना किया था कि रेडिकल तो रीअरेंज नहीं करता। अरे तो रेडिकल रीअरेंज नहीं करता हमारे सिलेबस के लिए, लेकिन कैटायन तो रीअरेंज करता ही है। और इस पर तो क्वेश्चन भी अच्छे अच्छे आ चुके हैं। कैटायन सर कैसे करता है? मान लीजिए आपके पास है C S three, C S two, C S two plus, ठीक है। अब हमें पता है अभी इस कैटायन के पास, अभी इस कैटायन की बात करें तो रेजोनेंस तो नहीं है, हाइपर में बात करें तो दो अल्फा एच हैं। अगर मैं किसी तरीके से इसकी स्टेबिलिटी बढ़ा सकूं, पहली उम्मीद होगी ये रेजोनेंस से बढ़े, पर वो पॉसिबल तो है नहीं कहीं पे भी, और हाइपर से बढ़ सके तो हाइपर से कैसे बढ़े? अल्फा एच दो थे तो बढ़ जाए। अब होता क्या है, अगर मैं इस कैटायन को ध्यान से सुनिएगा, मेरे पास दो चांस है, या तो मिथाइल को उठा लाऊं या एच को उठा लाऊं। तो मैं आपको बता दूं, आप उसको उठाइए जिससे आपको स्टेबिलिटी ज़्यादा मिल रही हो। यहाँ पे तो, तो आपने एच को उधर शिफ्ट किया, आपने क्या किया, यहाँ एक एच था ना, सी एच टू है, एक एच यहाँ भेजा और प्लस यहाँ भेजा। मतलब सर नहीं समझ में आया, आपने क्या किया, C H three C H, एक यहाँ आ गया प्लस चार्ज, और जो यहाँ का एच था hydride, H minus, H minus यहाँ चला गया, यहाँ प्लस आ गया सी एच थ्री। क्या कुछ फायदा हुआ क्या सर? कोई फायदा है क्या सर? हाँ बिल्कुल फायदा। रेजोनेंस आ गया क्या? जी नहीं, रेजोनेंस नहीं है। अल्फा एच कितने हो गए? छह अल्फा एच हो गए। So six alpha H are there. So छह अल्फा एच के चलते इट will become दो से छह पे चला गया। सर कब कब करना है ये काम? अगर मान लो रेजोनेंस नहीं हो रहा, मान लेते कभी भी नहीं हो रहा, तो दो अल्फा एच से तीन अल्फा एच जाए तो चलेगा, छह से सात जाए तो चलेगा, छह से नौ जाए तो चलेगा, बढ़ेगा तो चलेगा, छह से छह जाए तो नहीं चलेगा, छह से छह जाए प्लस रेजोनेंस भी है चल जाएगा, छह से चार जाएंगे प्लस रेजोनेंस है चलेगा। रेजोनेंस आते तो बात खत्म हो गई, लेकिन रेजोनेंस नहीं है तो अल्फा एच कम होते हुए या बराबर होते हुए कभी नहीं जाएंगे। हर स्टेप में इसका एक रूल है, हर स्टेप में स्टेबिलिटी मिलनी चाहिए। और मैं आपको एक लाइन बोलने जा रहा हूं आज, वो अगर समझ जाएंगे तो और मजा आएगा। दुनिया में हर कार्बोकैटायन का एक सपना होता है, जैसे आप लोगों के भी कुछ सपने हैं आईआईटी और नीट के, वैसे ही कार्बोकैटायन का एक सपना होता है कि उसका पड़ोसी जो है वो लोन पेयर वाला हो। हर कार्बोकैटायन का एक सपना होता है कि उसका पड़ोसी लोन पेयर वाला हो। लोन पेयर वाला होगा तो उसको इलेक्ट्रॉन मिल जाएंगे, उसका ऑक्टेट कंप्लीट हो जाएगा, मोजे ही मोजे। मतलब कैटायन को इलेक्ट्रॉन मिलते ही उसका ऑक्टेट कंप्लीट। इसीलिए हर कैटायन का सपना होता है कि इसका पड़ोसी लोन पेयर वाला हो। और इसी फिनोमेना को आपने नाम सुना होगा, नाम तो सुना होगा, इसको बोलते हैं बैक बॉन्डिंग। नाम तो सुना होगा, this is known as back bonding. पढ़ा होगा लोन पेयर का इलेक्ट्रॉन्स देना कैटायन को, वैकेंट ऑर्बिटल को, बैक बॉन्डिंग। सो आप समझिए, स्टेबिलिटी के लिए सबसे पहले क्या करेंगे हम, बैक बॉन्डिंग। हम बीबी के पास जाएंगे, फिर हम रेजो के पास जाएंगे, फिर हम अल्फा एच के पास जाएंगे। ये तीन ही आपके क्राइटेरिया हैं। सो ये भी तो एक रेजोनेंस ही है, ये भी एक रेजोनेंस है, पर रेजोनेंस में अच्छी क्वालिटी का रेजोनेंस ही है, बैक बॉन्डिंग। तो अब हमें मूवमेंट कब करना है, तो हर स्टेप में क्या मिलती जाए, स्टेबिलिटी। मान लेते हैं मेरे पास ये होता, ये होता, अब क्या करता सर मैं, अब मुझे क्या करना होता, अगर मान लो ये होता तो मुझे क्या करना होता। अब आप देखिए यहां से यहां आने के लिए एच है क्या सर? एच तो नहीं है, एच नहीं है, एच तो है नहीं, एच नहीं है तो फिर किसको भेजूं सर? यहाँ पे मित इस वाले कार्बन पे प्लस लाना है क्योंकि अभी रेजोनेंस तो नहीं है और अल्फा एच भी जीरो है। अगर मैं यहाँ से इस मिथाइल को भेज दूं, सर मिथाइल भी चला जाता है क्या? अरे भाई कुछ भी जा सकता है, जो इस कार्बन पे मौजूद है वो कुछ भी जा सकता है, बस स्टेबिलिटी मिलनी चाहिए। मिथाइल अगर यहाँ चला गया तो क्या बना, दो कार्बन तो ऐसे कैसे रह गए, ये यहाँ था प्लस, वहाँ आ गया मिथाइल और प्लस इस जगह आ गया, अब जहाँ से मिथाइल गया। अब देखो तीन तीन छः और दो, और भाई साहब आठ alpha H, zero alpha H से आठ alpha H by methyl shift, M E shift, shift मतलब शिफ्ट होना, यहाँ पे हाइड्राइड शिफ्ट, एच माइनस का शिफ्टिंग, यहाँ मिथाइल का शिफ्ट, एम ई माइनस का शिफ्टिंग, समझ गए? तो सर कौन कैसे क्या होता है मैं आपको मैं सिखा रहा हूँ, समझना। ये है Rearrangement of Carbocation. मान लीजिए मेरे पास ये होता, इन सवालों को फटाफट फटाफट कर, कर लीजिए।
जल्दी, बस ये पांच छह सवाल दे रहा हूं। हाँ जी, ट्राई कीजिए, फिर मैं आपको सिखाता हूं। देखो यहां पे आपके पास H है, यहां आपके पास H है। पहली कोशिश ये रहती है कि H को भेज दो, H को भेजने से हमें लॉस उतना नहीं होता। तो H को भेजा, तो H को यहां से भी भेज सकते हो, यहां से भी भेज सकते हो। अभी क्या है, रेजोनेंस तो नहीं है, अल्फा H है, तीन अल्फा H है। अगर मैं नीचे लेके आता हूं यहां तो अल्फा H हो जाएंगे दो और दो, चार अल्फा H। ऊपर लेके आता हूं मान लो यहाँ पे, तो दो और दो चार और तीन सात अल्फा एच। आय हाय हाय, तीन से सीधा सात का जंप, चार अल्फा एच का जंप, इसीलिए सात वाला, यहाँ चार है वहाँ सात है, सात वाले में जाएंगे, इसीलिए शिफ्ट होगा, एक शिफ्ट होगा। और कौन शिफ्ट करेगा, हाइड्राइड शिफ्ट करेगा। इसमें बताओ, सोचो, यहाँ एच है, यहाँ एच है, रेजोनेंस नहीं हो रहा। अभी कितना अल्फा एच है, चार अल्फा एच है। ऊपर जाओगे तो दो और एक तीन अल्फा एच रह जाएंगे। सर कैसे, अरे आप बना के देख लो ना, प्लस ऊपर भेज के, नीचे लाओगे तो भी चार अल्फा एच है, तो कोई चेंज नहीं होगा। यहां कोई रीअरेंजमेंट नहीं होगा, क्योंकि यहां पे शिफ्ट करने के बाद कोई फायदा, चार से चार मतलब ही नहीं है, सोचना भी नहीं है। यहाँ पे, यहाँ पे वैसे भी आपको दिख रहा है तीन दो पाँच, यहाँ पे सात अल्फा एच है, ऊपर जाएगा तो भी अनस्टेबल है, इधर जाएगा तो भी अनस्टेबल है, इधर जाएगा तो भी, यहाँ तीन, यहाँ तीन, यहाँ ऊपर एक, तो सात वाला ही सही है। यहाँ पे नो शिफ्टिंग। ये आप सोचो, तो यहाँ पे भी एच है, तो ऊपर गए तो अभी रेजोनेंस तो नहीं है और तीन अल्फा एच है। अब ओहो सात अल्फा एच है, और नीचे आता, पीछे से आवाज आ रही सर दो ही अल्फा एच है। अरे मेरे अल्ट्रा बेवकूफ लोगों, यहां पे ऑक्सीजन के पास क्या है, लोन पेयर। लोन पेयर के चलते वो ऊपर नहीं नीचे आएगा, उसको दिख रहा है सपनों का पूरा होना, उसको अपने सपने पूरे हुए दिखते हैं। यहाँ पे बैक बॉन्डिंग हो रही है, बैक बॉन्डिंग के चलते ये ज़्यादा स्टेबल है, ये वाला ज़्यादा स्टेबल है, इसीलिए ये वाला पार्ट सही है, ये वाला पार्ट गलत है, क्योंकि बैक बॉन्डिंग हो रही है। ये सीखना, ये है आपका, ये है आपका रिंग एक्सपेंशन। मैं आपको एक एक चीज़ रिवाइज करवा रहा हूँ। ये रिंग एक्सपेंशन ये बहुत इजी पार्ट है। फिर हम आएंगे एलिमिनेशन पे, वो भी आसान है, है ना। फिर हम आएंगे ई टू, ई टू वाला पार्ट, एलिमिनेशन का पार्ट है, वो पढ़ाऊंगा। Then we will move toward the electrophilic addition reactions, है ना। तो आइए बात करें। अब इसमें मैं आपको क्या बताऊं, ध्यान से सुनना। किसी भी रिंग के बाजू वाले कार्बन पे अगर आपके प्लस चार्ज हो, ये रिंग उसके बाजू में प्लस चार्ज, अगर रिंग के बाजू वाले कार्बन पे प्लस चार्ज हो तब ये रिंग यहां से एक्सपेंड होती है। क्यों? क्योंकि उससे अगर देखो दो ऑप्शन थे, या तो यहां से एच उठ के यहां आ जाता तो रिंग पे प्लस आ जाता, पर उससे फोर मेंबर पे प्लस आता जिसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज़्यादा होती है। जितनी बड़ी रिंग होगी उस पर प्लस उतना ज़्यादा, छः पाँच चार था तो छः वाली रिंग पे प्लस ज़्यादा स्टेबल होगा। सो कोशिश ये होती है, ये बॉन्ड यहाँ से टूटी, ये ब्रेक हुई यहाँ से, यहाँ आया डेल्टा प्लस, यहाँ आया डेल्टा माइनस, और ये माइनस इसके साथ कंबाइन हो जाएगा। नंबरिंग कर लो, कभी तो फंस जाओ ना, नंबरिंग कर लो, one two three four five, one और फाइव जुड़ रहे हैं, लो one two three four five, one और फाइव जुड़ रहे हैं, टू पे क्या आ रहा है, प्लस चार्ज। बस ये आपका आंसर है। ओह, ऐसे फाइव मेंबर पे प्लस, सर अल्फा एच उस पर, अरे बाहर में गया अल्फा एच। इस रिंग एक्सपेंशन वाले पार्ट पर रिंग एक्सपेंशन क्यों प्रेफर की जाती है? क्योंकि रिंग एक्सपेंड, रिंग एक्सपेंड करने से कैटायन जो है वो बड़ी रिंग पे आता है, उससे इलेक्ट्रोनेगेटिविटी उसकी कम होती है बड़ी रिंग पे, तो स्टेबल होता है। इसीलिए अल्फा एच भले ही कम हो रहा हो, पर अगर रिंग एक्सपेंड का मौका है तो रिंग एक्सपेंड करेंगे। सर हमें हमारे सर ने बताया था कि ये नहीं करते हैं because of dancing resonance. गलत बात है, ये सरासर गलत बात है। करते तो हैं, एक्सपेंड होता भी है, इसीलिए ये बनता भी है, लेकिन हाँ स्टेबल ये ज़्यादा होता है because of dancing resonance. याद है किसी को डांसिंग रेजोनेंस? ये होता है फोर्टी एट परसेंट, ये होता है फोर्टी सेवन परसेंट। सर पाँच परसेंट क्या होता है फिर? ये पार्ट होता है पाँच परसेंट। लेकिन हाँ हमारे लिए अगर आपसे कोई पूछ ले ये एक्सपेंड होता है क्या, हाँ होता है एक्सपेंड, तो इसीलिए तो ये बनती है, बाकी कैसे हवा में बन जाती है क्या? ये बनता है फोर्टी सेवन परसेंट बनता है, लेकिन मेजर यही होता है, ये वाली बात है। हाँ इसमें और सर यहाँ पे भी छह की रिंग साथ में, अरे सर छह और सात में कौन सी रिंग ज्यादा स्टेबल है? Six member is much more stable than seven, इसीलिए सिक्स वाली रिंग एक्सपेंड नहीं होती है, ये मिथाइल मुंह पे मार देता है और यहाँ पे ये नीचे आ जाता है, बोले अपने छः पे चलेंगे आराम से, ये तो अल्फा एच भी बढ़ जाते हैं, काम हो जाता है। छः की रिंग एक्सपेंड यहाँ पे नहीं हो पा रही। सर क्या कोई ऐसा कोई सार्वजनिक तरीका है जिससे हम कुछ भी कर सकते हैं खुले में, हम इंडिया में खुले में चौड़े में कुछ भी कर सकें क्या? ये करना ये कर देंगे, रिंग एक्सपेंड करनी है तीन वाली भी, तीन वाली भी कर देंगे, चार में मेजर, छह वाली सात में ले जाएंगे, कुछ भी कर सकते हैं। अर्न किसको करना, उसका एक तरीका है, वो है बैक बॉन्डिंग है। मतलब सर अगर if back bonding is possible then, अगर बैक बॉन्डिंग पॉसिबल है तो प्रायोरिटी ऑर्डर होता है hydride, then benzene, then three degree, then two degree, then one degree. मतलब सर अगर आपके पास बैक बॉन्डिंग हो रही है बाद में जाने के बाद, तो हमेशा ऑर्डर फॉलो होगा H P H three degree two degree. मतलब सर सबसे पहले हाइड्राइड शिफ्ट होगा, फिर फिनाइल शिफ्ट होगा, फिर थ्री डिग्री शिफ्ट होगा, फिर टू वन थ्री। सर क्या कोई एग्जांपल दो, जैसे मान लीजिए मेरे पास ये है P H carbon C S three C S three C S two plus O H. अब मुझे पता है इस हिंदुस्तान में अगर कोई काम करवाना है तो रिश्वत के तौर पर OH ही देना पड़ेगा। OH देंगे तो उसको बैक बॉन्डिंग दिख रही है। देखो apart from the this OH, मतलब ये अल्टीमेटली क्यों OH, बैक बॉन्डिंग। पर हाँ हिंदुस्तान में कुछ लीगल इलीगल काम कराना हो तो OH का सहारा लीजिए। सी एस थ्री और पी एच में किसको पहले भेजेंगे, तो यहाँ बैक बॉन्डिंग हो रही है तो ऑर्डर हमेशा फॉलो होगा एच पी एच थ्री। तो एच तो है नहीं, पी एच है, तो पहले पी एच जाएगा इधर। सर पी एच क्यों सर, रेजोनेंस हो जाएगा, बाहर में गया। जितना जल्दी शिफ्टिंग होगी उतना जल्दी आपका आंसर आएगा, जितना उतना स्टेबल होगा। तो आपका आंसर क्या आया, यहाँ आपका बचा OH, यहाँ बचा C S three, plus charge आ गया यहाँ पे, और सी एस टू के पास क्या चला गया, P H. That is the answer. So C S three को भेजूँ या पी एच को भेजूँ, तो पी एच को भेजना पड़ेगा, ऑर्डर हमें फॉलो करना ही पड़ेगा। और, और अगर बैकबॉन्डिंग जैसे सीधे उल्टे सीधे काम हो रहे हों तो हम कुछ भी कर सकते हैं। कुछ भी मतलब सर अगर मैं चाहूँ तो थ्री को ये करना है, सोचना बेटा, देखो देखो देखो, मगर प्यार से यहाँ देखो, ये प्लस, ये दोनों लिए। मैंने कहा दोनों शिफ्ट, शिफ्ट करोगे? बोले सर ये तो तीन की चार में तो मेजर जाएगी नहीं। बिल्कुल जाएगी, क्योंकि उसको बोले मैं तीन चार छोटो बैक बॉन्डिंग दिख रही है, बैक बॉन्डिंग के चलते बॉन्ड यहाँ से टूटेगी, delta minus delta plus, back bonding होती हुई दिख रही है, इसीलिए ये यहाँ से जुड़ जाएगा और आपका क्या बन जाएगा, four member with O H plus. O sir ये कैसे किया, नंबरिंग कर लेना, अपने आप समझ में आ जाएगा। और इसमें, इसमें भी सर छह के साथ में सर अनस्टेबल है, अरे पहाड़ में क्या अनस्टेबल है सर, ये कब करना है, जब only and only back bonding हो रही हो, तो बैक बॉन्डिंग हो रही हो तो आप कुछ भी कर सकते हैं, कुछ भी मतलब सर ये सब भी कर सकते हैं, बिल्कुल कर सकते हैं, क्योंकि उसको पता है कि मेरे को सबसे ज़्यादा स्टेबिलिटी वही देगा बैक बॉन्डिंग। ये देखो मैंने आपको पहले ही बोला कि बैक बॉन्डिंग उसका सपना है, वो चाहता है कि बैक बॉन्डिंग हो। ये देखो सात की रिंग भयानक ओ एच प्लस, चाहो तो नंबरिंग कर लेना, नंबरिंग करके समझ में देगा ये बन जाएगा। और सर मतलब बैक बॉन्डिंग हो रहा हो तो कुछ भी करवा लो, कुछ भी करवा सकते हो, कॉन्ट्रैक्ट छोटी रिंग कर सकते हो, छः से पाँच में जा सकते हो, छः से सात में जा सकते हो, सात से आठ में जा सकते हो, सात से छः में आ सकते हो, कुछ भी कर सकते हो बैक बॉन्डिंग हो रही हो। और ऐसे शिफ्टिंग कर रही है तो शिफ्टिंग करते वक्त ऑर्डर यही फॉलो करना है, लेकिन ये ऑर्डर, ये ऑर्डर तभी फॉलो करना जब क्या हो रही हो, बैक बॉन्डिंग। उम्मीद आपको मेरी बात समझ में आ गई हो कि बैक बॉन्डिंग के चलते हमें हमेशा क्या करना है, हमेशा क्या करना है, उसको माइग्रेट करवाना है जिससे, उसको माइग्रेट करवाना है जिसमें ऑर्डर फॉलो हो रहा हो। H P A three two one, H फिर फिनाइल रिंग, फिर three degree alkyl, two degree alkyl, one degree alkyl, that's it. उम्मीद आपको मेरी बात समझ में आई हो। That is a rearrangement of carbocation. अब हम पढ़ेंगे, अब हम पढ़ेंगे elimination reaction, dehydration of alcohol. तो हेडिंग डालें dehydration of alcohol, dehydration of alcohol, dehydration of alcohol, alcohol का डिहाइड्रेशन। अल्कोहल से पानी को निकालेंगे। पीछे से आवाज आ रही है सर ये तो बड़ा मजेदार हो गया, हम अल्कोहल से पानी निकालेंगे। जी हाँ, वो तो बोल रहा है, पीछे वाला बोल रहा है सर वहाँ तो पानी डाला, अरे मैं बोल रहा हूँ हमें अब अल्कोहल से पानी निकालना है, यही काम करेंगे। अब देखिए आगे, चलिए शुरू करते हैं हमारा धुआंधार डिहाइड्रेशन ऑफ अल्कोहल। कुछ नहीं, हम अल्कोहल से पानी निकालेंगे। भैया हमने लिया आर ओ एच, बहुत इजी रिएक्शन है आर ओ एच, ठीक है। हमने लिया आर ओ एच, आर ओ एच पे हमने डाला एसिड, एसिड बोले तो conc S two S O four, concentrated S two S O four, S three P O four concentrated है, मतलब एस के एस ओ फोर ये दिया, ठीक है। ये सब एसिड है, हीट कर रखा है साथ में, इसने इन सबने H plus दिया और आपको पता कि इसमें बनती है अल्कीन। क्या बनेगी इसमें? अल्कीन। अब हम सीख रहे हैं अल्कीन को बनाना, MOP, method of preparation of alkenes, है ना, अल्कीन बना। सर कैसे बना, एक बार कोई एग्जांपल से, कैसे मैकेनिज्म से बताइए। तो हम, हम क्या करते हैं, हमने लिया आर ओ एच और हमने एरो पर डाला H plus। H plus डालने से क्या होगा, लोन पे इलेक्ट्रॉन दिए और आपका क्या बना, अरे वाह, ये बनते ही आपका क्या बना, R O H H plus, पानी बन चुका है, वाटर बन चुका है। Water is a very good leaving group. So यहाँ पे ये यहाँ से लीव कर रहा होगा। So what you are going to get, you are going to get R plus and water, R plus and water. ये जो आर प्लस है, ये जो अब आपका कैटायन बन गया, cation can rearrange, cation can rearrange, और कैटायन रीअरेंज करेगा। देखो मैं तो आपको फिर हीट कर रखी है, हीट करने पे क्या बन जाएगी आपकी अल्कीन, जो स्टेबल अल्कीन, ऐसे बोल लो स्टेबल अल्कीन। मतलब क्या करना है सर, मैं आपको फिर समझा रहा हूं। एच प्लस गया, पानी निकला, प्लस बना, कुल मिला के क्या करना है सर, ओ एच हटा, हटाओ, ओ एच हटाओ, प्लस बनाओ, रीअरेंज कराओ, अगर हो सकता है तो रीअरेंजमेंट कराइए, प्लस बनाइए, फाइनल जो प्लस बना उस पर अल्कीन बना दीजिए जहां जहां पॉसिबल है, उसमें जो मैक्सिमम स्टेबल अल्कीन है that is your major answer. अच्छा कुछ भी नहीं करना सर इसमें, तो फिर कुछ नहीं करना बेटा, मैं एग्जाम्पल लेता हूं सर। पॉइंट्स सर, इसके पॉइंट्स बोलो, पॉइंट्स, चलो पॉइंट लिखते हैं पहले, पॉइंट लिखो, बोलो कार्बोकैटायन इंटरमीडिएट। दूसरी बात स्टेबिलिटी ऑफ, हे भगवान, कार्बोकैटायन इंक्रीजेस, रेट इंक्रीजेस। जितना स्टेबल प्लस होगा उतनी रिएक्शन की रेट क्या होगी, फास्ट होगी। तीसरी चीज एलिमिनेशन रिएक्शन। क्यों एलिमिनेशन? पानी निकल गया, कुछ पार्ट निकल गया, ओ एच था, एच था, एच और ओ एच, पानी निकल गया, अल्कीन बन गई। कौन सा एलिमिनेशन? तो अब आप खुद देखो, ये पानी अपने आप निकला, यही तो है रिएक्शन की आरडीएस, स्लोएस्ट स्टेप। यहां पे पानी अपने आप निकला क्योंकि ओ पे प्लस था, ओ प्लस चिल्लाने लगा, मेरे पे प्लस स्टेबल नहीं, मैं इलेक्ट्रोनेगेटिव खानदान का आदमी, मैं ऑक्सीजन इलेक्ट्रोनेगेटिव खानदान का आदमी हूं, मेरे पे प्लस बिल्कुल स्टेबल नहीं है, मेरे पे प्लस हटाओ। हटाने के लिए हमने एच प्लस हटाते तो रिवर्सिबल होता, ओ ही हटाया, रिएक्शन किया आर डी एस। सो अपने आप हुआ है तो एलिमिनेशन तो हुआ है, अपने आप हुआ है unimolecular, so you will say E one mechanism. Elimination unimolecular elimination, one मतलब unimolecular, unimolecular elimination reaction. So this is E one reaction, E one reaction mechanism. Fourth point, stable alkene is a major product, stable alkene is major, ठीक है। और, और Rearrangement, Rearrangement is possible. मैंने क्या बोला, खुद पॉइंट बनाओ, जो जो मैंने पढ़ा मैं उसी को लिखता जा रहा हूँ, पॉइंट लिखवा लिख के नहीं लाया हूँ, खुद ही जो पढ़ रहे हैं वो लिखते जा रहे हैं ताकि आपको दिमाग में रहे। वन शॉट का मतलब है लंबे टाइम तक आपको दिमाग में रहे। मान लीजिए मैंने एग्जाम्पल लिया होता ये वाला, ध्यान से सुनिए, मैंने मान लो ये लिया होता ओ एच, ठीक है, आप लोग ट्राई कीजिए, कोशिश कीजिए सभी लोग ट्राई करो, एच प्लस डेल्टा, कई बार ऐसे भी लिख देते हैं, कोशिश करें। मैंने हर वेरिएशन देने की कोशिश कर ली है, ट्राई करो तीनों क्वेश्चन, तीनों में एक एक नया नया वेरिएशन है, ट्राई करो, तीनों ही क्वेश्चन ट्राई कर लो, आपसे हो जाएंगे आराम से। यहाँ पे पहले आपने क्या किया, प्लस बनाया, ओ एच हटाओ, प्लस बनाओ, रीअरेंज हो सकता है, हाँ रीअरेंज कराओ, और रीअरेंज कराने के बाद, रीअरेंज कराने के बाद क्या सोचना है, रीअरेंज के बाद स्टेबल अल्किन बनाओ। अब यहाँ अल्किन इधर भी बन सकती है, इधर भी बन सकती है, लो दोनों बना देता हूं आपके लिए, ये और ये, ऐसा दोनों सेम हो गई तो लो ये। अब कौन सी मेजर कौन सी माइनर, अरे सर कौन सी मेजर कौन सी माइनर, इसमें देखो रेजोनेंस तो नहीं है, नो अल्फा एच है, यहाँ पे तीन और दो पांच अल्फा एच है, जी ओ सी में पड़ा होगा, ये आपका मेजर, ये आपका माइनर, ये माँ और ये मी, एक मेजर एक माइनर एक मेजर। मेजर कैसे बताया, स्टेबिलिटी से बता दिया, that's it. किया क्या, ओ एच हटाया, प्लस बनाया, रीअरेंज कराया, अल्किन बनाया, खत्म। इसमें बताओ ये देखो, ये लिया, प्लस बनाया, दो और दो चार एक पांच अल्फा एच। अगर ये यहां आ जाए, रुक जाना नहीं तुम कभी हार के, प्लस यहां आया तीन तीन छह और एक सात अल्फा एच, पांच से सात हो गए। और रुक जाना नहीं, पांच की रिंग के बाजू में प्लस है, छह में जाएगी, फिर ये बनेगा। कोशिश करना पड़ेगा आपको भाई। सॉरी तो अनस्टेबल नहीं हुआ, अल्फा दो ही रह गए, अल्फा एच क्या रिंग बढ़ गई, रिंग पे प्लस छह पे प्लस आ गया, बढ़ गया। अब फिर से मिथाइल शिफ्ट, ओ सर फिर करना है, लास्ट तक रुक जाना नहीं, ये प्लस, ओ सब प्लस तो यहाँ आना चाहिए था। अरे एक ही बात है भाई, घुमा के लिखा हुआ है, ये लिखा। अब स्टेबल अल्किन यहाँ भी आ सकती है, यहाँ भी आ सकती है, यहाँ भी। और मोस्ट स्टेबल की बात करूँ तो दिख रहा है एक अल्ट्रा से अल्ट्रा गधे को भी दिखता है कि बीच में बनाओ, ताकि अल्फा एच तीन तीन छः चार दस अल्फा एच हो गए आपके, दस अल्फा एच मोस्ट स्टेबल। सोचिए इतना लंबा करना है इस तरीके से। ये टफ सवाल है, ये थोड़ा इजी है, ये और अच्छा सवाल है। अब यहाँ दो दो ओ एच है सर, किसको दें? तो अब आप देखो किस आरडीएस क्या था, कार्बोकैटायन की स्टेबिलिटी। तो कैटायन कहाँ स्टेबल है? कैटायन इसको हटाए तो यहाँ प्लस स्टेबल है, या इसको हटाने पे प्लस यहाँ स्टेबल है? सर ये वाला स्टेबल है, अल्फा एच यहाँ ज्यादा है, तो पहले लेफ्ट वाले को हटाएंगे, प्लस यहाँ ओ एच। ओ हो हो हो, अब कैटायन को वो दिख रहा है जो उसको मजा देता है। कौन है वो? ओ एच का लोन पेयर। तो मेरे पास I have lone pair. अब यहाँ एच भी है और मिथाइल भी है, कौन जाएगा sir? H phenyl three D two, तो एच जाएगा सबसे पहले, तो हाइड्राइड शिफ्ट होगा। And what you are going to get, H यहाँ आ गया, प्लस यहाँ आ गया, ओ एच यहाँ आ गया, ओ अपना लोन पेयर उसको दे देगा। ये JEE Advanced का पैराग्राफ टाइप में, वो मैट्रिक्स टाइप में सवाल आया था इसमें ये। और यहाँ बन गया डबल बॉन्ड ओ, उन्हें लोन पेयर दे दिए, फिर एच प्लस जो था वो निकल गया आपका। That is the answer. नहीं समझे, लोन पेयर दिया बेटा, तो क्या बना? डबल बॉन्ड ओ एच, ये प्लस, ओ पे प्लस हटाने के लिए एच प्लस, एच प्लस निकल गया वापस, ये बना। इस रिएक्शन का एक नाम है अलग से, पर वो नाम आपको काम का नहीं है, आपको पता होना चाहिए किया क्या। इसको बोलते हैं पिनाकोल, आजू बाजू ओ एच, विसिनल ओ एच, पिनाकोल, इसको बोलते हैं पिनाकोलोन। इस रिएक्शन का नाम हो गया पिनाकोल टू पिनाकोलोन रीअरेंजमेंट। अरे नहीं याद करना, सिंपल सी बात है, कौन सा प्लस बनाना है जहां प्लस ज्यादा स्टेबल हो, कौन सा है जहां प्लस ज्यादा स्टेबल हो, फिर रीअरेंज करा के डबल बॉन्ड बनाना है, that's it. तो ये है आपका डिहाइड्रेशन ऑफ अल्कोहल, ये है आपका डिहाइड्रेशन ऑफ अल्कोहल। उम्मीद है आपको एक एक बात मेरी समझ में आ गई होगी, डिहाइड्रेशन ऑफ अल्कोहल। अब हम मूव कर रहे हैं ई टू की तरफ। ये ई वन हो गया, ये ई वन खत्म हुआ, अब हम मूव करेंगे ई टू की तरफ। अब हम मूव करेंगे ई टू।
हेडिंग डालें biomolecular elimination, biomolecular elimination, E two reaction, E two reaction, E two reaction. हम भी जल पी लें, एक मिनट के लिए जल पी लें, तो फटाफट से छाप लो। चलो स्टार्ट करते हैं बायोमोलिकुलर एलिमिनेशन रिएक्शन। अब हम ई टू रिएक्शन की तरफ मूव कर रहे हैं। ई टू मतलब क्या होता है sir? What is E two reaction sir? देखो इसको बहुत ब्रीफ में समझना, वन शॉट क्रिस्प कैसे डायरेक्ट सवाल कैसे करना है। मुझे सर एक ऐसा तरीका बताओ जिससे मैं सीधा सवाल देखूं, और मैंने, मैंने इसीलिए अपनी क्लासेस में समरी बता रखी है। समरी क्या बोलती है उससे पहले मैं आपको बता देता हूँ। जैसे मान लीजिए आपके पास ये है, ये आपका एक्स है, ठीक है। पीछे से आवाज आ रही है सर ये मेरा एक्स नहीं है। अरे भाई मेरे, मैं बोल रहा हूँ ये एक लिविंग ग्रुप एक्स है। मैंने यहाँ बेस लिया, हीट किया। हीट क्यों किया? क्योंकि एंथैल्पी सपोर्ट नहीं करेगी। आप एलिमिनेशन करवा रहे हो, अल्किन बना रहे हो, सिग्मा बॉन्ड तोड़ के पाई बॉन्ड बना रहे हो, एंथैल्पी सपोर्ट नहीं करेगी। तो आपको सपोर्ट, एंट्रोपी सपोर्ट नहीं कर रही। क्यों? जो बॉन्ड पहले घूम रही थी उसको आपने घूमने से रोक दिया, एंट्रोपी की रैंडमनेस कम हो गई। तो ना एंथैल्पी सपोर्ट है ना एंट्रोपी सपोर्ट है। सपोर्ट मिलेगा केवल टेम्परेचर से। डेल्टा जी को नेगेटिव रखना है तो T will be like very high, so आपका delta G will become negative. तो मैंने टेम्परेचर बढ़ा दिया। अब मेरे पास, मैंने कहा बेस तुम क्या चाहते हो? बोला सर मेरे को तो एच पसंद है, बेस को एच पसंद है। <coughs> पीछे वाला बोल रहा है, पीछे से आवाज आ रही है कि सर हमें तो कुछ और ही पसंद है। अरे भाई मेरे, मैं तुमसे पूछ रहा हूँ बेस को क्या पसंद है, तुम्हारी पसंद नहीं पूछ रहा हूँ। एच एच ये दिया। अब ये या ये, बेस एच लेगा तो या तो ये एच लेगा या ये एच लेगा। अगर ये वाला एच लेता है वो वाला एच लेता है। अगर एच ए कर दो एच बी कर दो, एच ए लेगा तो आपका आंसर आएगा ये। इसने इलेक्ट्रॉन लिए और इसको लात मार के बाहर निकाल दिया। इसके ए बी एम में सिग्मा एंटी बॉन्डिंग में, ठीक है एंटी बॉन्डिंग की बात नहीं करते हैं, इलेक्ट्रॉन दिया और लात मार के बाहर। इसीलिए बोलते हैं एच और X must be opposite, H and X must be opposite. क्यों अपोजिट? क्योंकि एच ऊपर है एक्स नीचे है, तो एच पुश करके उसको बाहर निकालेगा। <coughs> दोनों सेम साइड हुआ तो कैसे पुश करेगा उसको, इसलिए एक्स नीचे एच ऊपर, पुश किया बाहर। इसीलिए इस ये इस ये इसको ऐसे करेगा। तो एक अल्किन यहां बन गई, यहां पे दो अल्किन पॉसिबल है, सिस और ट्रांस, प्लस ये वाला, ये वाला साइड वाले से, तो दो अल्कीन आपकी पॉसिबल है depending on the X and base, depending on the X and base. इस एक्स और इस बेस पे डिपेंड करते हुए दोनों में से कोई भी मेजर हो सकता है। अब इनके केसर कैसे हो सकता है, मैं आपको पांच मिनट में पूरा ई टू खत्म कर दूंगा अगर आपने तमीज से सुन लिया तो। ये वो रामबाण है, अगर किसी ने सुन लिया उसको मजा आ जाएगा। मैं सही बता रहा हूं आपको, अगर आप में ईमानदारी से पढ़ने की इच्छा है तो आप इसको जरूर समझिएगा, एक बार में काम हो जाएगा। मेरे पास सवाल आया, मुझे नहीं पता क्या आंसर आना चाहिए था, मैं सबसे पहले क्या चेक करूंगा, बहुत ध्यान से सुनना सभी लोग। मैं यहाँ ये जो समरी बता रहा हूं ना, ये मेरे नोट्स में होगी आपका। यहाँ देखिए, सबसे पहले आप देखेंगे बेस, बेस, ठीक है। बेस जो है वो आपको दो टाइप के मिलेंगे। अच्छा, यहाँ भी दो टाइप के मिलेंगे, बिल्कुल आपको दो टाइप के बेस मिलेंगे। एक आपको मिलेगा मॉडरेट और पुअर, मतलब वो पुअर तो क्या ही लगेगा, मॉडरेट और पुअर एक ही में आ गया, और एक वेरी स्ट्रॉन्ग बेस। मैं आपको एग्जांपल के साथ दूंगा अभी, हाँ, वेरी स्ट्रॉन्ग, ठीक है, वेरी स्ट्रॉन्ग बेस। अब मॉडरेट बेस के साथ अब आपको तीन चीजें देखनी पड़ेगी, बहुत ध्यान से समझिएगा। आपको एक बार समझ में आ गया ना, बोलो गद्दी से उठ उठ के नाचोगे। यहां केवल एक केस, मतलब सर अगर आपका बेस मॉडरेट है तो आपको लीविंग ग्रुप चेक करना पड़ेगा। वेरी गुड, मॉडरेट, पुअर, मतलब सर क्या लिखा है ये, एलजी। मतलब आपके पास क्वेश्चन आया, आपने पहले एरो चेक किया, बेस भी है कि नहीं। आपको पता है jee mains में मैक्सिमम बच्चे पता है क्या गलती करके आ रहे हैं, पिछले कुछ सालों से एलिमिनेशन में बहुत क्वेश्चन आ रहे हैं। पता है बच्चे क्या करते हैं, मान लो एम ई ओ एच लिखा है, अरे ये तो उसमें, अरे भाई ये बेस ही नहीं है, ये आपका सॉल्वेंट है, ये आपका पोलर प्रोटिक सॉल्वेंट है। ये बातें आप सीखेंगे। मैं आप लोगों को हेलो, अगर मैं आता हूं तो मैं आप लोगों को हेलो अल्कीन्स हेलो अरीन्स में सिखाऊंगा ये बात, क्योंकि ये सब बातें jee mains वाले पूछ रहे हैं कंटिन्यूअस। सो बच्चे क्या सोचते हैं, जैसे मैंने जैसे एरो पर लिखता हूं ना मैं टीबीयूएच, तो बच्चे एक साथ अरे ये तो स्ट्रॉन्ग आ गया। अरे नहीं है भाई, अगर स्ट्रॉन्ग पूछना है तो टीबीओ माइनस लिखो ना यार, ये स्ट्रॉन्ग बेस है, बल्कि बेस है, ये सॉल्वेंट है, ये आपका सॉल्वेंट है, ये आपके बेस नहीं है। ये बहुत गंदे जो मिस्टेक है बच्चे करके आते हैं। मैंने क्या लिखा, base B minus, base moderate, very strong. ये, ये कौन से सर एग्जांपल दे रहा हूं। अब, अब बात करें मॉडरेट की, तो अल्कोहलिक केओएच, क्योंकि केओएच ने alcohol will convert the ROH, ROH है, ROH will convert the RO minus.
है ना, अल्कोहलिक के ओ एच और सिंपल यार R O minus, E T O minus, M E O minus, ये वाले, ये सब आपके मॉडरेट बेसिस है। <coughs> वेरी स्ट्रॉन्ग की बात करूँ तो आपके सिलेबस में सबसे स्ट्रॉन्ग, मतलब सबसे ज्यादा आने वाला T B O minus, tertiary peroxide, N H two minus, ये सब आपके स्ट्रॉन्ग बेस में आते हैं। ये सारे के सारे किसमें आते हैं, दोनों के दोनों डी बी, डी बी एन बहुत सारे हैं, लेकिन मैं दो जो मेन आते हैं आपके, आपके आई I T के लिए सबसे इंपॉर्टेंट ये है, ये दोनों में क्या है, ये दोनों स्ट्रॉन्ग बेस है। इनको भी स्ट्रॉन्ग करना है तो आप काम करो, इसको बहुत ज्यादा कर दो। अल्कोहलिक केओएच को अगर आप 400 डिग्री पे हीट करोगे तो ऑब्वियस सी बात है वो भी यही बन जाएगा। इतना हाई टेम्परेचर पे कुछ भी करवा लो। ये लिया, और अब इन तीनों पे देखो ध्यान से सुनना, क्वेश्चन आया आपके पास, क्वेश्चन आया, इन दोनों में देखा आपने, ये देखा यार, ये लिखा हुआ है एरो पे, एरो पे जैसे ही आपने ये देखा, ये देखते आप क्या क्या देखोगे, अब आप चेक करोगे लिविंग ग्रुप कि लिविंग ग्रुप कैसा है। अगर लिविंग ग्रुप वेरी गुड या moderate, sir very good moderate कौन से होते हैं, सी एल, बाकी सब आपको मैं बताता हूं कि केवल आपके जेई में केवल पांच ऐसे लोग हैं जो पुअर हैं। पुअर की कैटेगरी में पांच ही हैं, F, O H, O R, N R three plus, S R two plus. इन पांच के अलावा आपके जेई सिलेबस में एक भी पुअर लिविंग ग्रुप नहीं है। O T S, O T S, ये सब आपके लिए वेरी गुड या मॉडरेट में आ जाएंगे। अच्छा, तो हमें एक ही मानना है, एक ही मानना है, मतलब आपको इन पांच में से अगर कोई ना मिले तो समझ जाना कि वो इसी कैटेगरी में आता है। अच्छा, इतना भी इजी हो गया, आपको बस ये पांच देखने हैं, F, O H, O R, N R three plus, S R two plus. अच्छा, इस वाले केस में हम देखेंगे अल्कीन की स्टेबिलिटी। अच्छा, अभी आप देखो तो सही, आप फील आ जाएगी आपको। डिसाइड्स मेजर प्रोडक्ट, अल्कीन की स्टेबिलिटी इस केस में मेजर प्रोडक्ट डिसाइड करेगी। मान लो ये Cl होता और ये मॉडरेट होता, तो मॉडरेट है तो हम लिविंग ग्रुप देखेंगे, Cl है वो भी मॉडरेट है तो अल्कीन की स्टेबिलिटी ये मेजर होता। और अगर पुअर लिविंग ग्रुप है, पुअर का मतलब क्या हुआ, जानबूझ के नि-, निकालना पड़ेगा, निकलना पसंद नहीं करता। अगर वो निकलना ही पसंद नहीं करता तो कैसे निकालोगे इसको? हमें जबरदस्ती धक्के मारने पड़ेंगे, हमें H को निकाल निकाल के इलेक्ट्रॉन डेंसिटी इकट्ठी करनी पड़ेगी। इसीलिए इस वाले केस में डेल्टा माइनस, इन दोनों ही केसेस में बताता हूं क्यों, delta minus stability decides major, मतलब सर डेल्टा माइनस की स्टेबिलिटी या अल्कीन की स्टेबिलिटी, इसका मतलब क्या हुआ सर?
इन दोनों केसेस में सर इसमें मान लो ये हुआ तो, अरे ये आ गया मतलब खत्म बात है। अगर आपको एरो पे ये दिख जाए तो इसको देखने की भी जरूरत नहीं है, स्ट्रॉन्ग बोलेगा मैं तो एच पहले लूंगा, ये एच को पहले निकाल लेगा तो डेल्टा माइनस ही बनेगा। अल्ट, अच्छा मतलब इन दोनों ही केसेस में केवल, अब आप समझना, मैं आपको कोई भी सवाल देता हूं, मैं आपको सवाल से समझाता हूं इसको, क्वेश्चन से समझोगे तो मजा ही आ जाएगा। अभी लिखना, don't worry. मान लीजिए आपको मैंने ये लिया होता, ध्यान से समझना, लो करो सर क्या करना है इसमें, इससे रिएक्ट कराया, इसको देखो कौन है भाई तू, बोले मैं तो मॉडरेट हूं। मैं तुम कौन हो, मैं भी मॉडरेट हूं। मॉडरेट, इसको देखा मॉडरेट, अल्किन की स्टेबिलिटी, अल्किन कहाँ स्टेबल है, बीच में या साइड में? सर बीच में, वो भी कौन सी वाली, ट्रांस वाली। मजा ही आ गया, मेजर आंसर आ गया। बाकी भी बनेंगे, मैं बनाए नहीं है, मेजर ही आएगा। अच्छा एजीएफ क्या करेगा, सी एल हटा के एफ, ये आपको अभी हेलोअल्किन्स में आएगा, स्वार्ट्ज रिएक्शन, एफ लग गया, ठीक है। अब ईटीओ माइनस डेल्टा, ये आपको आगे आएगा, don't worry. हाँ ये मैंने ऐसे ही ब-, बना दिया, एफ लग गया, एफ बना गया। अब ये देखा, मैं तुम कौन हो, मैं मॉडरेट हूं, तुमको देखा तुम कौन हो, मैं worst living, poor living group हूं, तुम क्या करते हो, मैं तो निकलूंगा नहीं, तो डेल्टा माइनस तुम्हें जबरदस्ती निकालना पड़ेगा। So push the electron, delta minus बनेगा। देखो हो सकता है आप में से कई लोगों को ये समझने में थोड़ी मुश्किल आए, पर एक बार कोशिश करना, एक भी सवाल गलत नहीं होगा, ये मेरी गारंटी है। उल्टा सी, उल्टा सीधा रटने की बजाय इसको समझ लो तो आपको एक भी सवाल गलत नहीं होगा, मैं गारंटी दे रहा हूं। तो आप डेल्टा माइनस की स्टेबिलिटी देख लो, तो कहां स्टेबल डेल्टा माइनस, इधर की इधर, सॉरी इधर, क्योंकि यहां तो ये इलेक्ट्रॉन क्या कर रहा है, दे रहा है, तो ये अनस्टेबल हो गया, तो ये स्टेबल है। अच्छा ये लात पड़ेगी तो यहाँ ये मेजर होगा। अरे सर हमने तो रट रखा है सर हॉफमैन मेजर होता है। अरे मत करो ये हॉफमैन सेटजेफ, हॉफमैन सेटजेफ का बंटवारा बाद में हुआ था कि जो ज्यादा सब्स्टिट्यूटेड है वो सेटजेफ है, जो कम सब्स्टिट्यूटेड है मतलब जिस अल्किन में एच कम है वो सेटजेफ है। जैसे यहाँ पे एक दो, दो एच है, लेकिन वही चीज अगर यहां देखोगे इसमें तो यहाँ तीन एच है, एक दो तीन, तो ये वाली आपकी हॉफमैन है, ये हॉफमैन है, वो सेटजेफ है, खत्म बात। वो हॉफमैन से बात की बात है।
याद नहीं करना, समझो ये लिया, अरे तुम तो स्ट्रोंग हो, देखना ही नहीं है इसको, सीधा क्या करना है, डेल्टा माइनस कहाँ स्टेबल है, इधर की इधर, सर वो तो इलेक्ट्रॉन दे रहा है तो ये वाला ज्यादा स्टेबल है, तो अगेन वापस ये वाला ए जी एफ एफ लगाया वापस, अरे ये तो तुम तो स्ट्रांग हो यार, डेल्टा माइनस इधर ही बना है, यहाँ पे भी आंसर यही आएगा। अरे सर तो बहुत ईजी हो गया। हाँ जी, अगर आप थोड़े भी समझदार हैं तो आपको कभी दिक्कत नहीं आएगी, एक बार में सवाल। अब देखो ये अल्टीमेटली चार सवाल एक साथ हो गए कि भाई साहब कुछ नहीं करना, आपको डेल्टा माइनस की स्टेबिलिटी या अल्किन की स्टेबिलिटी देखनी है। रेट में भी यही करना है, आपसे पूछ ले रेट ऑफ ई टू पूछ ले, रेट ऑफ ई टू देख लेना कहाँ क्या दे रखा है, सी एल बी आर दे रखा है और <coughs> मॉडरेट बेस अल्कोहलिक की दे दिया, तो समझ जाओ कि वो चाह रहा है कि आप डेल्टा अल्किन की स्टेबिलिटी देखो, और आपको अगर अल्किन की स्टेबिलिटी का आंसर सेम आ रहा है तो फिर डेल्टा माइनस की स्टेबिलिटी चेक करो। अल्किन की स्टेबिलिटी से अगर सेम आंसर आता है देन चेक डेल्टा माइनस की स्टेबिलिटी, और ऐसे ही चेक करना है आपको, कुछ नहीं करना है सवालों में। अब सर वो आपने हमें बताया था एंटी एलिमिनेशन, उसको क्या करना है, मान लो उसका क्या यूज है, तो वो यूज ये है बेटा, ध्यान से समझना, ये थोड़ा एडवांस का पार्ट है। ये लिया, ठीक है, ये लिया, देखो आपके पास तीन रिएक्शन दे दी मैंने आपको, तो स्टीरियोकेमिस्ट्री पे हाथों हाथ सिखा रहा हूं मैं आपको। मैंने दिया ई टी ओ माइनस, वैसे तो ये सब हलो, ये सब हेलो अल्केन का पार्ट है, पर मैं चाहता हूं कि आपको मैं मेरे होते मैं आपको एडवांस तक का कुछ कुछ पार्ट यहाँ पे करा जाऊं। ये लिया आपने, है ना, हीट ली, ये सवाल आया हुआ है jee main में, हीट नहीं भी तो तभी चलेगा। ये लिया ई टी ओ माइनस डेल्टा, तो सी एल के अप, हमें हमने क्या पढ़ा, सी एल या leaving group and H must be anti. अब सी एल कहाँ है, डैश में, तो एच कहाँ होना चाहिए, वेज में। वेज में एच है क्या, अरे हाँ एच वेज में है, एच वेज में है। तो हम अक्सर यहाँ क्यों देख रहे हो, यहाँ भी देख लो, मैं वहां इसलिए देख रहा हूं कि अल्कीन वहां पे स्टेबल आएगी because of more alpha H, इसी के चलते your answer will be double ये। समझ गए मेरी बात को? अगर यहां की बात करो, यहां सीएल डैश में है और वेज में एच चाहिए, पर वेज में तो क्या आ गया, मिथाइल आ गया, एच कहां है, डैश में पड़ा हुआ है, तो यहां का एच निकालना तो पॉसिबल है ही नहीं। इसीलिए हम, हमें पता है, हमारी इच्छा है कि अल्कीन वहां बनाए, लेकिन स्टीरियोकेमिस्ट्री फिक्स होने के कारण हम उसको वहां से नहीं निकाल सकते, हम यहीं से एच निकाल पाएंगे। So that will be Your removal of H C L यहाँ, और कोई ऑप्शन सर नहीं समझ में आया सर, सी एल डैश में है, एच कहाँ होना चाहिए वेज में, because it's anti elimination, H and C L must be on anti, because ये सी एल लिविंग ग्रुप इसको धक्का देगा तो ये निकलेगा, थोड़ी सेम साइड में धक्का दे देगा ऐसे, क्योंकि एंटी बॉन्डिंग ऊपर होगा। तो ये सी एल डैश में है तो एच का होना चाहिए वेज में, यहाँ वेज में सी एच थ्री है तो यहाँ एलिमिनेशन पॉसिबल नहीं है ऊपर वाली साइड, तो नीचे नीचे है, हाँ है, तो वहाँ बनाएंगे। इसीलिए ऐसे केसेस में ध्यान रखना, आईआईटी में सवाल आए, JEE Main में सवाल आए, ध्यान रखना स्टीरियोकेमिस्ट्री का कि जो दिया है उसी में निकालना पड़ेगा। ये वाला है सी एल के अपोजिट हमें वेज में एच चाहिए, वेज में C H three, no reaction, कोई आंसर नहीं आएगा। ये आपको समझ आना चाहिए। अच्छा तो इसका मतलब सर सी एल अगर डैश में है तो एच का होना चाहिए वेज में, सी एल वेज में है तो एच का होना चाहिए डैश में, अपोजिट होने चाहिए, तब आपका आंसर आएगा। उम्मीद आपको मेरी बात समझ में आई हो। तो ये जो चीज़ है ना, ये इसी को बोलते हैं। एक सवाल और करते हैं, आ जाओ। धांसू सवाल है, धांसू। Advanced में दो तीन बार आ गया, मेंस में भी आ चुका है, इसलिए बोल रहा हूं समझना। C S three C H C L C L, ठीक है, ये लिया मैंने, डाला अल्कोहलिक के ओ एच। ध्यान से सुनना, ये वो कॉन्सेप्ट है जो बच्चे बहुत मिस करते हैं, उनको समझ में नहीं आता कि क्या करना है। हीट, ठीक है, एक बार और C S three C H C L two, ध्यान से देखना बेटा सर सभी लोग, alcoholic K O H second N A N H two delta है, इन दोनों में क्या फर्क है, आओ ध्यान से देखें और समझें। जिसको ये समझ में आ गया उसको अल्काइन वाला पार्ट भी आ जाएगा और आगे के जो सवाल आईआईटी में आया था वो भी आ जाएगा। आप यहां ध्यान से समझिए, अगर मैं बात करूं तो यहां पे एलिमिनेशन होना है, लेकिन यहां पे एक नहीं दो दो सिविल सी एल एल जो लिविंग ग्रुप की तरह काम कर सकते हैं। तो यहां से एच निकाल के एक बार तो पहले निकाल दिया, यहां का एच यहां का सी एल लात मार के बाहर निकाला। So what you are going to get, C H two double bond C H C L, ये बन गया विनाइल क्लोराइड बन गया। इसका पॉलीमर बनाओगे तो पीवीसी बन जाएगा, वो अलग बात है। अब मेरे को बताओ अगला एचसीएल निकलेगा या नहीं निकलेगा? तो नहीं निकल पाएगा, क्योंकि सीएल का लोन पेयर क्या कर रहा है, रेजोनेंस कर रहा है। तो यहां पे पार्शियल डबल बॉन्ड कैरेक्टर है, क्या यहां पे partial double bond character, there is a partial double bond character. ये यहां पे सीएल बॉन्ड, इसलिए तोड़ना वाला सीएल, याद है बेंजीन अपना एक्स नहीं छोड़ता, वैसे ये भी अपना एक्स नहीं छोड़ता, क्योंकि डबल बॉन्ड के साथ क्या कर रहा होता है, रेजोनेंस कर रहा होता है, ये छूटेगा नहीं। तो फिर क्या करें, क्या करें सर फिर, तो क्या करें? तो सर ये नहीं कर पाएगा। हाँ, अगर आप हीट को 200 डिग्री, 300 डिग्री, 400 डिग्री कर दोगे तो, तो टूट जाएगा, लेकिन ऐसे नहीं टूटता। ये आ गया आपका, ये आपका आंसर है। इसीलिए यहाँ पे हमने जानबूझ के क्या डाला, N A N H two delta। और मैंने आपको अभी बताया था कि N A N H two is your, N A N H two is your strong base. अच्छा सर, आपने ये निकल जाए वापस से, आपने इसीलिए स्ट्रॉन्ग बेस डाला ताकि स्ट्रॉन्ग बेस आके यहाँ से H को निकाल ले, उसका काम है H को निकालना। तो पहली स्टेप में क्या बना आपका, C S two double bond C H C L. आप चाहें तो पहली स्टेप ये काम आप यहाँ पे भी कर सकते हैं, बस हीट की वैल्यू बहुत बढ़ानी पड़ेगी। N A N H two लिया तो वो यहाँ से H और सी एल निकालेगा, so answer will be H C triple bond C H. वैसे तो N A N H two आगे भी रिएक्शन कर सकता था, इसीलिए मैंने मेरे नोट्स में तीन वेरिएशन दे रखे हैं, N A N H two one equivalent, two equivalent, three equivalent. One equivalent में H और सी एल निकल गया, ये बन गया। दूसरा इक्विवेलेंट यूज होगा एसिड बेस करने में, तीसरा इक्विवेलेंट होगा तीस, ये दूसरी बार एसिड बेस करने में, because N A N H two तो यहाँ से ये अल्काइन का एस तो अमोनिया से एसिडिक ज्यादा है, तो N A N H two यहाँ से एच इजीली निकाल सकता है। इस पे आई I T में इस साल क्वेश्चन भी आया है, आपको चाहो तो मैं बता सकता हूँ। यहाँ देखिए H C triple bond, same सवाल आया था इस साल आई I T में, उन्होंने दिया N A N H two C S three X या सी एस थ्री आई, तो क्या होगा sir, N A plus N H two minus N H two minus यहाँ से क्या कर लेगा, एसिड बेस। क्या कर लेगा, एसिड बेस। तो क्या बन जाएगा बेटा, H C triple bond C minus. Sir दोनों निकाले या एक निकाले, मेंशन नहीं किया, नहीं दिया तो एक बार ही मानो, एक्सेस लिखता तो समझ में आता कि दोनों चाहता है। फिर दिया, फिर दिया सी एस थ्री आई, तो इसका इस पर अटैक और आई बाहर। ये वैसे तो आप आगे पढ़ोगे अभी, फिर भी मेरी भावनाओं पे कंट्रोल नहीं रहा, मैंने बता दिया। ये सी और यहाँ पे क्या लग गया, सी एस थ्री। ये वैसे अल्काइन की रिएक्शन है, तो आप अल्काइन वाले पार्ट में देखोगे, मैं तो यहीं करा देता हूँ ताकि ये वाला पार्ट भी मैं यहीं करा देता हूँ ताकि क्या बच्चों को लिंक्ड रहे कि अल्कोहलिक के वजह से इनमें फर्क क्या आ गया अचानक से, ये मॉडरेट है ये स्ट्रॉन्ग है, तो मॉडरेट ने अपना काम कर दिया, पार्शियल डबल बॉन्ड कैरेक्टर के चलते टूटेगा नहीं, तो स्ट्रॉन्ग लेके उसको जबरदस्ती तोड़वाया। अब चाहते इससे निकालना तो हाई टेम्परेचर बढ़ा लो, बढ़ा लो तो टेम्परेचर कर लो आप 200 400 300 कर लो, हो जाएगा काम ये भी। लेकिन हाँ, उम्मीद है आपको ये बात एक एक बात समझ में आई हो, चाहे ये हो चाहे ये हो चाहे ये वाली हो। इसमें भी कुछ नहीं, अगर आप दो लेंगे एक्सेस लेंगे तो दोनों माइनस बन जाएंगे, रिएक्शन करवा लो। ऐसे ही करना होता है, कुछ बहुत बड़ा टास्क नहीं है। उम्मीद है आपको मेरी एक एक बात, क्योंकि देखो शायद आपको समझ में आ रहा हो, हम थोड़े से एडवांस की तरफ चले गए। ये, ये एडवांस का पार्ट है। एडवांस 2017 में पैराग्राफ आया था इसके ऊपर, के ओ एच 400 डिग्री सेल्सियस, तो अच्छे अच्छे कंफ्यूज हो गए थे क्या करना है। के ओ एच 400 डिग्री दिया है तो ऑब्वियस सी बात है कि निकलेगा ही निकलेगा, अल्काइन बनेगा ही बनेगा। So that is your elimination reaction, E two reaction with stereochemistry. आपको मैंने स्टीरियोकेमिस्ट्री के साथ साथ सिखा दिया। देखो मैं आपको क्या बोल रहा हूँ ना, इसी पार्ट में पूरा खत्म कर देता हूँ मैं, पूरा ई टू इसी में खत्म कर देता हूँ, पूरा ई टू कि भैया ये देख लो, ये भी देख लो, बड़ा आसान सा है, लिंक्ड हो गया ना, ये दोनों डेल्टा माइनस, ये दोनों अल्कीन, ये दोनों कौन से पुअर लिविंग ग्रुप या स्ट्रॉन्ग बेस, ये दोनों में से कुछ भी आ जाए तो। अब पता है सबसे बड़ी गलती पता है लोग क्या करते हैं, मैंने देखा है कई लोगों के वीडियोस ऑनलाइन, ये ऑनलाइन में एक बड़ी समस्या क्या है ना, मैं आज आपको एक दिल की बात बताता हूँ, आप सभी को आज मैं एक दिल की बात बताता हूँ। मैंने क्या ऑब्जर्व किया किया है ना कि ऑनलाइन वाले पार्ट में कोई कुछ भी पढ़ा के चला जाए, बच्चों को लगता है वाह क्या पढ़ा है, कोई अपनी कहानियाँ सुना जाए कि यार कहानियों में मतलब मेरे हम दोनों हॉस्टल में पढ़ते थे, सब फालतू कहानियाँ सुना के बच्चों को मजा आता है कि हाँ ये असली टीचर। अरे भाई तुम कंटेंट पे ध्यान दो। इसीलिए ऑनलाइन में आप देखना मैक्सिमम ऑफलाइन के टीचर्स जो बहुत फेमस है, जो रैंक लाते हैं, वो ऑफ, वो ऑनलाइन में अपना कंटेंट उतना दे नहीं पाते। क्यों? क्योंकि वहाँ चाहिए ही नहीं कंटेंट। तो मैं आप लोगों से दरख्वास्त कर रहा हूँ कि ये जो कंटेंट आपको मैंने दिया है ना, ये, ये प्योर ऑफलाइन का कंटेंट है, जहाँ पे बच्चों को बहुत फील आती है, अरे यार क्या यार ये तो देखा ही नहीं कभी। इसीलिए कह रहा हूँ ईमानदारी से देखो क्या होता है ना, मैंने देखा है कई लोग वेरी स्ट्रॉन्ग वाला केस और वो जो लिविंग ग्रुप वाला केस है, पुअर लिविंग ग्रुप वाला, F, F O H O R वाला, इसमें कई लोग इवन सी भी बोल देते हैं। गलत बात है, किसी किताब में नहीं लिखा except from the Indian authors, foreign author की किसी किताब में नहीं लिखा कि it's E one C B, it's E two reaction. में clearly I can say, I can prove that it's E two reaction. E one C B पढ़ा के आप बच्चों से, आप बच्चों के साथ दगा कर रहे हो, क्योंकि ई वन सी बी क्या होता है, what is E one C B, सोच के देखो, unimolecular elimination via C B, conjugate base. तो कॉन्जुगेट बेस बनाकर एलिमिनेशन। अब कॉन्जुगेट बेस कैसे बना लोगे? कॉन्जुगेट बेस का मतलब क्या हुआ? एसिड से बनता है कॉन्जुगेट बेस। एसिड मतलब कोई इंसान एच नहीं, पार्शियल नहीं, डेल्टा माइनस नहीं, पूरा माइनस बना दे, मतलब what is the conjugate base? H A था, एच ए अपना एच प्लस दे दे, ए माइनस बन जाए, that is conjugate base. इसका मतलब क्या हुआ? बेस आया और उसने पूरा एच निकाल लिया। अरे यार ये इन केस में कैसे पॉसिबल है? हाँ पूरा कब निकाल सकते, सोचो, दिमाग लगाओ, अपना दिमाग लगाओ कि आज यार आज सामने एक जो आदमी बैठा है वो रैंक प्रोड्यूस कर चुका आदमी है, जो बातें जो कर रहा है वो एडवांस की बातें कर रहा है, अगर वो बात पूछ रहा है तो लॉजिकली होगी, सोच के देखो। हाँ सर, अगर हम चाहते हैं कि हम पूरा बेस पूरा माइनस बनाया जाए, पूरा कॉन्जुगेट बेस बनाया जाए, कॉन्जुगेट बेस बनाया जाए, कंप्लीट माइनस बनाया जाए, तो एक काम कर सकते हो, आप उस नेगेटिव को स्टेबल कर दो, आप उस नेगेटिव को स्टेबल कर दो। मतलब सर आप उस नेगेटिव को स्टेबल कैसे कर सकते हो? नेगेटिव क्या कर ले, रेजोनेंस कर ले, इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप लगा दो। अच्छा, अगर आपके पास इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप मौजूद हो, अगर आपके एक्स के बाजू वाले इस साइड या कहीं भी जहां पे एच है वहां पे, अगर जैसे मान लो इस जगह, ये इस जगह ये यहाँ अगर इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप मान लो आपने ये लगा दिया, अब ये H plus निकालना आसान है because यहाँ माइनस आएगा, वो इसके बाद क्या कर लेगा, रेजोनेंस कर लेगा। इसीलिए, इसीलिए, इसीलिए उस केस में आप पूरा माइनस बना सकते हो, उसी को बोलते हैं ई डब्ल्यू जी। ओ अच्छा, तो मैं आप चाहो तो ये पॉइंट लिख सकते हो, आर ए पॉइंट करके लिख सकते हो, आर ए पॉइंट करके E one C B takes place in case of electron withdrawing group and poor LG. Poor गंदा लिविंग ग्रुप हो, क्योंकि गंदा लिविंग ग्रुप चाहता है डेल्टा माइनस बने, और विड्रॉइंग हुआ तो delta minus will convert into complete minus. I hope आपको ये लॉजिकल पार्ट समझ में आया हो। मैंने पूरा लॉजिकली पढ़ाया, जिसको रटना है वो रटे, पर मैंने आपको पूरा लॉजिकली बता दिया। एग्जाम्पल दे देता हूँ मैं आप लोगों को, आप सब लोगों ने पढ़ा है एल्डोल कंडेंसेशन, मुझे याद है आप सब लोगों ने पढ़ रखा है एल्डोल, एनसीईआरटी में है एल्डोल, अल्डिहाइड और ओल, एल्डोल कंडेंसेशन। मैंने यहाँ पे आपको मैंने लिविंग ग्रुप बताया वर्स्ट पाँच, F O H, O H भी एक पूरा लिविंग ग्रुप है। अब क्या होगा, मैंने यहाँ लिया ओ एच माइनस डेल्टा, तो क्या होगा, अब यहाँ से एच निकल सकता है, यहाँ से एच निकल सकता है, तो ये एच निकालना आसान है because C H O क्या है, ये आपका इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप है। सो ये आएगा, यहाँ से एच को उठा ले जाएगा और आपका क्या बनेगा, कॉन्जुगेट बेस। अब यहाँ पे आप पूरा माइनस बनाइए बिंदास तरीके से, ये पूरा का पूरा जो माइनस है वो लात पड़ेगी और ओ एच को बाहर कर देगा, तो alkene will form here. So this is your E one C B unimolecular. Sir क्यों यूनिमोलिकुलर? क्योंकि ये अकेला मॉलिक्यूल लात मार के बाहर, अकेला सिंगल मॉलिक्यूल में ही लात पड़ के बाहर निकल रहा है। So that is E one unimolecular elimination हुआ। कॉन्जुगेट बेस क्योंकि पूरा माइनस बना, तो पूरा माइनस बना मतलब कॉन्जुगेट बेस बना। So that is your E one C B. मैं ई वन सी बी बहुत लंबा चौड़ा अनशन नहीं पढ़ा था, केवल छोटी सी बात मैं बता रहा हूँ। इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप दिख जाए तुम्हारे सामने ई वन सी बी की ई वन ई टू है, देख लो विड्रॉइंग ग्रुप है, हाँ है, बात खत्म। समझ में आई बात आपको? उम्मीद है आपको मेरी एक एक बात समझ में आई हो, क्योंकि आपको हेलो एल्कीन्स में इसका एक अपग्रेड वर्जन भी आएगा जिसमें वो आएगी रिएक्शन, हेम रिएक्शन, हेम Hofmann exhaustive methylation elimination reaction, him, ही और मी दोनों हिमी रिएक्शन आएगी आपके पास। So that is your E one C B. तो आप सोचिए ई वन पढ़ा, ई टू पढ़ा, ई वन सी बी, जो आपके हाइड्रोकार्बन पार्ट के लिए इंपॉर्टेंट है, मैंने आपको एडवांस लेवल तक उसको छू दिया है। अब प्लीज यार ये मत करना से नहीं आया हमें, हम गाँव वाले लोग हैं, ऐसे मत करना, बहुत ईजी है। एक रिएक्शन और आपको इसके साथ बढ़ानी है मेरे को, वो है डी हेलोजनेशन। डी हेलोजनेशन, बस उसके बाद आपका एलिमिनेशन या रिएक्शन, ये सब फॉर्मेशन ऑफ अल्कीन है, method of preparation of alkene है। आप इन सब रिएक्शनों में आपने डिहाइड्रेशन में, आपने ई टू में, मतलब ई टू क्या है, ई टू क्या, एच और सी एल को निकालना, क्या निकाला आपने, हाइड्रोजन निकाला और सी एल निकाला, एक्स निकाला, तो आपने क्या पढ़ा, डी डिलीट किया, हाइड्रो और हेलो, डीहाइड्रोहेलोजनेशन, लो ये रिएक्शन हो गई डीहाइड्रोहेलोजनेशन। हमने डीहाइड्रोहेलोजनेशन पढ़ लिया, हमने डिहाइड्रेशन पढ़ लिया, हमने डीहेलोजनेशन पढ़ना शुरू किया है। अब हम क्या करेंगे, डीहेलोजनेशन, एक्स टू को निकालेंगे, एक्स नहीं एक्स टू। एक एक्स से परेशान थे, यहाँ तो दो दो एक्स आ गए। यहाँ देखिए, मान लीजिए आपने यहाँ सी एल, यहाँ सी एल लिया, कुछ नहीं, हम एरो पे लेते हैं, ध्यान से सुनिए, आसान सा है, काफ़ी इजी पार्ट है ये। हमने लिया एन ए आई एसीटोन, या फिर आप लीजिए जिंक। देखो जिंक वाला पार्ट तो आसान है, जिंक वाला पार्ट तो बिल्कुल वुड्स की तरह हो गया, डॉट डॉट जोड़ दो, वो तो इजी पार्ट हो गया। लेकिन एन ए आई एसीटोन की वजह से भी क्या होता है, ये सी एल और ये सी एल दोनों, मतलब एक तरह से आप मान लो आई आई लग गए, दो आई अनस्टेबल है, आई टू निकल गया, अल्कीन बन जाएगा। तो एन ए आई एसीटोन अगर सिंगल होता, ये केवल एक होता ये, तो आई लग जाता, ये होता तो भी आई लग जाता, दोनों साथ में है तो दो आई आजू बाजू हाईली अनस्टेबल है और ये निकल जाएंगे, आई टू बन के अल्कीन बन जाएगी। ये एक शॉर्टकट है। तो that's why this a dehalogenation reaction, it's easy part, ये एनसीईआरटी में दिया है। आपको एक बात बोलूं, इस कंपाउंड का नाम तो सुना होगा, गैमेक्सिन, लिंडेन 666 सुना होगा आप सब लोगों ने। ये इसका एक आइसोमर ऐसा है जो इस वाली रिएक्शन में धुआंधार रिएक्ट करेगा, पर डीहाइड्रोहेलोजनेशन बहुत स्लो करेगा। कैसे सर? देखो, ये वेज, ये डैश, ये वेज, ये डैश, ये वेज, ये डैश। अब तुम खुद सोचो, इस Cl को निकालना है तो इसके अपोजिट में H चाहिए, इसके लिए नहीं, हाइड्रोहेलोजनेशन के लिए। तो यहाँ पे H वेज में, यहाँ Cl वेज में आ गया, यहाँ भी Cl वेज में, तो रिएक्शन नहीं होगी। आप देख लो सबके लिए कुछ ना कुछ अपोजिट में कुछ है ही नहीं। लेकिन इस रिएक्शन में हमें Cl और Cl कहाँ चाहिए, अपोजिट चाहिए। तो यहाँ देखो Cl Cl, ये वेज में, ये डैश में, ये वेज में, ये डैश में, ये वेज में, डैश में, आए हाय हाय, सब निकल जाएंगे। और यहाँ पे क्या आंसर आएगा, एक खूबसूरत आंसर आएगा, नाम है बेंजीन। ये निकला अल्किन बन गई, ये निकला अल्किन बन गई, ये निकला अल्किन बन गई। Benzene is the answer. That is, देखो डीहेलोजनेशन बहुत डिटेल में कुछ है ही नहीं, सिंपल सी बात है। अल्कीन बनानी, दो एक्स आजू बाजू आए, आप एन ए आई डालो, दो आई आई आ जाएंगे, अनस्टेबल है, निकल जाएंगे। जिंक डालेंगे, डॉट डॉट बना, आप यहाँ, आप यहाँ वो डालते Wurtz Reaction डाल दो, एन ए एटी टू ओ, तो एन ए क्या करेगा, डॉट डॉट अल्कीन खत्म। It's easy part, very easy part from my side, it's very very easy part. So I hope आपको ये सब बातें समझ में आ गई हो। So that is your dehalogenation reaction. Now we are moving toward, now we are moving toward electrophilic addition reaction.
ये तो मैं इतना इजी पढ़ाता हूं, you will enjoy that. Electrophilic addition, electrophilic addition reactions हैं ये। इसको सबसे पहले मैं अपने क्लासरूम टाइप का एक, आपको एक मॉडल समझाऊंगा, आपको मैं इसमें एक मॉडल समझाऊंगा कैसे सोचना होता है, फिर आपसे सवाल समझाऊंगा, फिर आपको सवाल कराऊंगा, आप बोलोगे ये भी हो गया, ये भी हो गया, ये भी हो गया, ऐसे। तो आप टेंशन ना लें, जल्दी से हेडिंग डालें, इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन रिएक्शन। चलिए शुरू करते हैं इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन। देखो बहुत ध्यान से समझना, बहुत प्रिसाइज, बहुत प्रिसाइज और क्रिस्प में पढ़ा रहा हूं कि यार इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन क्या है। देखो मैं समझाता हूं आपको। आपने लिया सी डबल बॉन्ड सी, ठीक है, ये ये अब आपके पास इलेक्ट्रोफाइल है, ध्यान से सुनिएगा प्लीज, बहुत तमीज से, बहुत ही सोबर वे में सुनिएगा। आपके पास इलेक्ट्रोफाइल है, न्यूक्लियोफाइल भी है साथ में, हाँ न्यूक्लियोफाइल भी है, पर बात कर रहे हैं इलेक्ट्रोफाइल की। तो आपके पास कोई रिएजेंट आए तो आपको क्या देखना है, इलेक्ट्रोफाइल कि कहां प्लस पार्ट है। अब होगा क्या, यहां पर दो चॉइस आती है, ऐसा दो क्यों लिखे अलग अलग, इसने इलेक्ट्रॉन दिए, इसने इसको भी दिए, तो दोनों सेम है। लेकिन अब यहां पर दो चॉइस क्या है, जैसे ही अल्कीन ने इलेक्ट्रोफाइल को इलेक्ट्रॉन दिए, अब यहां पर देखो ध्यान से सुनिएगा, इसने दिए तो यहां डेल्टा माइनस हो गया, डेल्टा प्लस हो गया, ठीक है, इलेक्ट्रॉन दे दिए तो यहां लग गया ई, यहां लग गया ई। अब लेकिन यहां पे क्या आ रहा है, कैटायन आ रहा है, यहां क्या आ रहा है, प्लस चार्ज आ रहा है। अब जैसे ही यहां प्लस चार्ज आ रहा है, अब यहां पे दो चॉइस, कैटायन बोलेगा भाई मेरा ऑक्टेट इनकम्प्लीट है, मैं कैसे चलेगा, तो बोलेगा, अब बोले तो तुम मेरी मदद करो, तो इलेक्ट्रोफाइल बोलता है मैं तुम्हारी मदद कर सकता हूं, देखता हूं मैं तुम्हारी मदद कर पाता हूं या नहीं कर पाता हूं। मतलब सर यहां पे दो चॉइस हैं, electrophile doesn't have lone pair, have lone pair. मतलब सर या तो लोन पेयर नहीं है या लोन पेयर है। सर क्या फर्क पड़ेगा लोन पेयर से, समझाता हूं। यहां देखो सी, ये देखो कार्बन कार्बन, यहां प्लस चार्ज, ये कार्बन कार्बन इलेक्ट्रोफाइल, ये लग गया। अब अगर इलेक्ट्रोफाइल के बाद लोन पेयर नहीं है तो ऐसे ही रह जाएगा, लोन पेयर होते तो वो इसको इलेक्ट्रॉन दे देता फॉर ए टाइमिंग, कि जब तक तुम्हें न्यूक्लियोफाइल इलेक्ट्रॉन ना दे, तुम्हें कोई और पैसे देने वाला ना आए, तब तक तुम ये उधार के तौर पर रख लो। हाँ, जब तुम आ जाए कोई और तुम्हारे पास कमाने का सोर्स तो मुझे वापस कर देना। तो इलेक्ट्रोफाइल अपने इलेक्ट्रॉन जो है सर इसके पास लोन पेयर हो सकते हैं, मैं आपको समझाऊंगा अभी कैसे समझाऊंगा, और इतना बारीकी समझाऊंगा कि आप एक बार में पूरा इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन खत्म कर दोगे। अब आप देखिए, अब अपने यहाँ पे लोन पेयर होंगे या नहीं होंगे, यहाँ नहीं है तो यहाँ पे एज it is रह जाएगा, अगर लोन पेयर नहीं है तो ऐसा कैसे रह जाएगा, लोन पेयर होता तो ये ऐसे नहीं होता, फिर अपने लोन पेयर था कि उसका ऑक्टेट क्या हो जाता, कंप्लीट हो जाता। तो क्या होता, कार्बन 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 कार्बन, ये इलेक्ट्रोफाइल, ये, ये सॉरी, ये प्लस चार्ज, क्योंकि इसने लोन, ये फॉर्मल चार्ज है, इसने लोन पेयर दिए हैं तो ये फॉर्मल, इससे क्या हुआ, सबका ऑक्टेट कंप्लीट है। ये प्लस तो है, ये प्लस फॉर्मल चार्ज है, पर यहाँ जो प्लस है वो ऑक्टेट इनकम्प्लीट है, कार्बन पे प्लस है, तो ये ऑक्टेट इनकम्प्लीट है ये, तो इसको बोलते हैं, ध्यान से सुनिएगा, इसको बोलते हैं कार्बोकेटायन, क्लासिकल कार्बोकेटायन, कार्बोकेटायन, और इसको बोलते हैं नॉन क्लासिकल कार्बोकेटायन। अच्छा, ये भी एक टर्म होती है sir, NCC, non classical carbocation, और you can say NCC, उर्फ you can say NCC. और ये नो रीअरेंजमेंट यहाँ, क्योंकि प्लस है ही नहीं, कैटायन है ही नहीं, तो रीअरेंजमेंट कभी होगा ही नहीं। और यहाँ पे कैन रीअरेंज, अरे वाह सर, ये तो सोचा भी नहीं था, कैन रीअरेंज। तो ये फर्क है दोनों में। अब मैं आपसे पूछता हूं, मैं ना देखो, देखो बड़ा सिंपल, देखो, खत्म हो गया। मैंने आपसे पूछा एच बी आर, मैंने आपसे पूछा, अ, एच सी एल, मैंने आपसे पूछा बी आर टू, मैंने आपसे पूछा एन ओ सी एल, मैंने आपसे पूछा होता मानिए ना, हाँ, H two O H plus. बताओ वन टू थ्री फोर फाइव, मान लेते हैं ये पाथ वन है, ये पाथ टू है, तो क्या फर्क पड़ेगा? अरे भाई साहब एच बी आर के अंदर ये पाथ फॉलो होगा वन या टू, तो सर ऑब्वियस सी बात है वन वाला। क्यों? अरे आपको बी आर नहीं देखना है, आपको कैटायनिक पार्ट देखना है। एच प्लस, ओ हो हो हो, एच प्लस है तो लोन पेयर है क्या? नहीं है, एच प्लस लोन पेयर नहीं है। यहां कौन है? कोई भी एक ले लो, B R plus lone pair है, हाँ ब्रोमीन के पास क्या है? Lone pair. एच टू, पहले ये देख लेते हैं, एच टू एच प्लस, यहाँ भी एच प्लस है, यहाँ भी एच प्लस है, तो यहाँ भी लोन पेयर नहीं है, तो पाथ वन होगा, यहाँ पाथ टू होगा। N O C L, N O plus C L minus, तो एन ओ प्लस के एन के पास क्या पड़े हुए हैं? Lone pair. ओहो, कितना आसान हो गया आप लोगों के लिए ये चेक करना कि वेदर, अ, एनसीसी बनेगा या सिंपल कैटायन बनेगा। सिंपल सी बात, आप तो रीजन देख के बोल सकते हो कि सर ये मैं आपसे पूछता हूं, ये वाला आप बताओ, आप बोलोगे सर ये तो बहुत आसान हो गया, H G O A C, ये क्या होगा? तो अब ये हो गया एच जी प्लस दो, दो प्लस और डेल्टा माइनस डेल्टा माइनस, तो एच जी, एच जी के पास लोन पेयर है कि नहीं? अरे सर है लोन पेयर, तो ये कौन सा पाथ है? वन की टू, पाथ टू, एनसीसी बनेगा यहां पर भी। तो एनसीसी वाला पाथ सर क्या फर्क पड़ता है उससे? इसमें फर्क पड़ता है, यहाँ रीअरेंज होके कहीं भी जा सकता है। दूसरी बात, यहाँ न्यूक्लियोफाइल जब अटैक करेगा तो कहीं भी अटैक कर सकता है, सीधा नीचे ऊपर नीचे कहीं भी अटैक। लेकिन यहां पे अगर रिंग ऐसे है, देखो ध्यान देखो, रिंग ऐसे है तो फिर न्यूक्लियोफाइल ऊपर से अटैक, मैंने आपको नहीं कहा ऊपर से पुश करेगा रिंग खुल जाएगी। तो अब आप खुद सोचो, आप इसको ऐसे तोड़ रहे हो, ऐसे ना, ये तोड़ दिया आपने, तो होगा क्या, जिसने अटैक किया वो तो आया ऊपर और ये बॉन्ड कहां रह गई नीचे, एक ऊपर एक नीचे, एक ऊपर एक नीचे। ये क्या है, ये क्या है, ये है एंटी एडिशन। क्या ये एंटी एडिशन? इसीलिए एनसीसी वाले पाथ में एंटी एडिशन होता है। अच्छा, मतलब ओनली एंटी एडिशन? हाँ सर, क्योंकि रिंग खुलेगी तो एक ऊपर आएगा और एक नीचे आएगा, इट्स एंटी एडिशन। यहां तो दोनों बोथ, कहीं से भी कर लो, कुछ भी ऊपर से कराओ, मर्जी बड़े से कराओ, बहुत सिन एंड एंटी। क्यों, क्यों ऐसा, क्यों? क्योंकि यहाँ पे कैटायन है तो कहीं भी अटैक करा लो, फर्क नहीं पड़ रहा। ये इसकी बहुत खास बात है और जो ये समझ गया उससे सारे सवाल हो जाएंगे। मतलब सर ये आपका माइनस वाला पार्ट हो गया, मतलब याद है plus minus plus plus plus. Anti addition का मतलब क्या होगा, मतलब ब्रोमीन का एडिशन कैसा होगा, एंटी एडिशन मतलब माइनस, क्योंकि पार्ट टू आ रहा है, पार्ट टू क्योंकि लोन पे है ना ब्रोमीन के पास, तो एनसीसी बनेगा तो एंटी एडिशन होगा, एंटी एडिशन होगा मतलब माइनस वाला पार्ट हो गया। अच्छा, मैं आपको आईआईटी का सवाल दिखवाता हूँ, ध्यान से समझिएगा। चलो उससे पहले आइए, अब आप क्वेश्चंस आप करेंगे सभी लोग, मैं आपके सामने कुछ क्वेश्चंस लिख रहा हूँ, आप लोगों को सभी को सॉल्व करना है, सभी लोगों को ये क्वेश्चन आपको सॉल्व करना है। थोड़ा बोन लाइन बनाता हूँ, ये सारे आदत पड़ गई ये वाली, बनाइए, ट्राई कीजिए, ट्राई करें सभी लोग। देखो ये सब क्वेश्चन इजी हैं, आपको बस अपनी तरफ से एफर्ट डालना है इसके ऊपर। चार हुए और दूंगा इसके बाद, पर ये ट्राई कीजिए, कोशिश कीजिए, चारों क्वेश्चन ट्राई कीजिए एक बार में, फिर मैं चारों क्वेश्चन एक साथ डिस्कस करूंगा। I will discuss the all questions simultaneously. फिर इसके बाद शुरू करेंगे केसीपी टीसीपी शुरू करेंगे। केसीपी टीसीपी क्वेश्चंस वो, वो पार्ट है जो कोई पढ़ाता नहीं है और आता है पेपर में, आईआईटी में आ भी चुका है। एचबीआर डाला तो क्या करना है, पहले ना सोच लिया करो, H plus लिया, सॉरी तो लोन पेयर तो है नहीं, तो सिंपल बॉन्ड तोड़ो, प्लस बनाओ, प्लस कहाँ बनाओ, जहां प्लस स्टेबल हो। अरे जहां प्लस स्टेबल है यही तो है मार्कोनिकोव रूल कि जहां प्लस स्टेबल है वहां आपने न्यूक्लियोफाइल जोड़ दिया, लेकिन यहां तो रीअरेंज हो जाएगा। पर अदरवाइज अगर मान लो रीअरेंज नहीं होता तो जहां प्लस स्टेबल है वहां न्यूक्लियोफाइल का जुड़ना, यही मार्कोनिकोव रूल है। पढ़ाया आप सब लोगों ने मार्कोनिकोव, एंटी मार्कोनिकोव, जहां जहां प्लस स्टेबल है उसका उल्टी साइड, मतलब ये आपकी मार्कोनिकोव साइड है, ये आपकी एंटी मार्कोनिकोव साइड है।
यहाँ पे ये मार्कोनिकोफ है, ये एंटी मार्को, जहाँ पे प्लस ज़्यादा स्टेबल है, यहाँ पे ये मार्कोनिकोफ है, ये एंटी मार्कोनिकोफ है, यहाँ पे ये मार्कोनिकोफ है, ये एंटी मार्कोनिकोफ है। सिंपल सी बात है। यहाँ प्लस बना, अब प्लस यहाँ रहेगा या रीअरेंज हो जाएगा? अरे सर हाइड्राइड शिफ्ट हो जाएगा, because cation is much more stable. Rearrange करा लो, प्लस यहाँ आ गया, प्लस बने क्या बी आर माइनस जोड़ दो, खत्म। ये, ये that is your answer. समझ गए? अच्छा सर समझ में आ गया। अब पता है आपको बातों बातों में पता नहीं लगा ये रिएक्शन आपने क्या किया, आपने हाइड्रोजन और हेलोजन को जोड़ा। So this reaction is known as hydro halogenation, और you can say, और you can say addition of H X. H X को जोड़ना। अरे यार सर ये क्या हो गया, एच और एक्स को जोड़ना, प्लस अबे कुछ नहीं किया हमने, मैंने बस आपको ये सिखाया कि इलेक्ट्रोफाइल को देखना आना चाहिए क्या है। यहाँ पे इलेक्ट्रोफाइल कौन है, एच प्लस। ओहो हो, एच प्लस गया, उसके पास गया, चलो यहाँ प्लस बना, क्योंकि प्लस जहाँ स्टेबल बनाएंगे। अब ये रुकेगा या रीअरेंज होगा? सॉरी तो रीअरेंज होगा, रिंग एक्सपेंड होगी। सो फाइनल आपका ये बना पहले, ये फिर एक्सपेंड, आप ट्राई करना अपनी कॉपी में एक्सपेंड करने का। ये लिया, फिर ये प्लस बना, ये प्लस बनते ही अब OH लगा दो, OH है ना आपके पानी है ना, OH लगा दिया। सो ये क्या हुआ, आपने क्या किया, H और OH को जोड़ा, H और OH पानी का जुड़ना, this is known as hydration of alkene. हे भगवान, सर तो बहुत आसान कर दिया आपने, हाइड्रेशन ऑफ एल्कीन। अरे सर बहुत आसान, ये एक टॉपिक, ये एडिशन ऑफ एच एक्स या hydration of alkene, addition of H plus H two O, यही तो है dilute H two four. Dilute का मतलब क्या हुआ, पानी, और एच टू फोर का काम क्या है, एच प्लस देना। तो ये और ये तो सेम रिएक्शन है दोनों, जानबूझ के दिया ताकि आपको ध्यान पड़े कि ऐसे भी लिख सकते हैं, ऐसे भी लिख सकते हैं। यहाँ पे सिंपल सा प्लस बनाइए, OH लगा दीजिए, ये आपका आंसर आ गया। This is hydration of alkene. अभी हम हाइड्रेशन ऑफ अल्काइन भी पढ़ेंगे, मैं यहीं पे सब सिखा दूंगा आपको। मैं चाहता हूं कि अलग अलग ना सीख के एक जैसा सीखो। I want you just learn simplest thing कि यार इसको ऐसे करना है, बात खत्म। बार बार चार चीजें अलग अलग नहीं कि यार उसमें आया तो वैसा करना है, इसको आया तो वैसा करना है, ऐसा कुछ नहीं करना। यहाँ पे एच टू फोर है तो एच टू फोर कैसे टूटेगा बेटा, एच प्लस और एच एस फोर माइनस, सही है, एच एस फोर माइनस। अब अटैक करवाओ, प्लस बना और वो अटैक करेगा O S O three H. So ये कैसे आया, एच एस ओ फोर, ये ओ अटैक करेगा, ये बन गया, ये आंसर है। और आपको बता दूं ये शानदार चीज पता क्या है, ये आपका व्हाइट कलर की पीपीटी आती है, ये व्हाइट कलर की पीपीटी होती है, दैट इज ए इंडिकेशन। ये आप उसको लेबोरेटरी में भी यूज कर सकते हो। आपके पास एक कंटेनर में अल्काइन है, अ, अल्केन है, एक में अल्कीन है। मान लो इस बोतल में अल्केन भी है अल्कीन भी है, मुझे अलग करना है, सेपरेट करना है, मैं कौन वो डाल दूंगा तो क्या होगा, अल्कीन क्या कर लेगी, पीपीटी बना लेगी और अल्केन ऐसे रह जाएगा, फिर छान लूंगा तो जो पीपीटी आया था वो आपका, फिर इसको वापस से हीट कर दूंगा। हीट हमने अभी सीखा डिहाइड्रेशन, वापस हीट करूंगा तो अल्कीन बन जाएगी। So ultimately you can get the alkene back. तो आप दोनों ने सेपरेट, इसको सेपरेट कर लिया, ये एक तरीका है। ये भी एक रिएक्शन दे रखी है आपके एनसीईआरटी में, ये एक रिएक्शन है एडिशन ऑफ, uh, uh, सल्फ्यूरिक एसिड, ये एडिशन दिया रखा है। तो ये चारों पार्ट आपका कंप्लीट हुआ। अब जैसे मान लो यही पार्ट देखो, एक एक करके इसमें सब कुछ कंप्लीट करता जा रहा हूं मैं। मान लीजिए मैंने ये लिया होता, ध्यान से देखते जाइए, एक एक चीज देखते जाइए। ये सवाल jee main में आया था इस टाइप का। मान लीजिए मैंने लिया आपके सामने एच सी एल एक बार, फिर लिया एच आई, बताओ क्या आंसर आएगा। सोचो, टाइम दो, समय दो इसके ऊपर, समय दो भाई लोग, समय दो इसके ऊपर, तो जाके आपसे सवाल होंगे, क्वेश्चंस होंगे, होने स्टार्ट हो जाएंगे, अदरवाइज नहीं होंगे भाई। ट्राई करें। दस क्वेश्चन जितनी तमीज से करोगे उतने जीवन भर खुश रहोगे। दस क्वेश्चन काफी कुछ कवर हुआ इसके अंदर, हर लेवल तक के क्वेश्चन डालें। फिर हम इसके बाद करेंगे O M D M, H B O, K C P, T C P, बात करेंगे उसके बारे में। हाँ जी, हमने एच सी एल लिया, एच सी एल डालने पे क्या होगा, H plus C L minus गया इसके ऊपर, तो क्या बना जी, C H three C double bond C H. अब सर प्लस कहां बनाऊं, माइनस कहां बनाऊं, तो ऑब्वियस सी बात है प्लस यहीं बनेगा अल्फा एच के चलते, रेजोनेंस तो होना है, प्लस बनेगा। ये बना आपका C H three H plus, इसको लिया, यहाँ प्लस आया ताकि अल्फा एच मिल जाए, तीन अल्फा एच, इसीलिए ये स्टेबल है। यहाँ आपने सी एल जोड़ दिया, आपने क्या किया, यहाँ आपने सी एल जोड़ दिया, अब क्या करूं सर, अब क्या करूं सर? तो अब मुझे बॉन्ड तोड़नी है। अब मुझे पता है कि प्लस कहां बनाऊं, यहां बनाऊं या प्लस यहां बनाऊं, तो ऑब्वियस सी बात है प्लस बीच में बनाओ। क्यों सर बीच में क्यों बनाओ? अल्फा एस तो है ही है, साथ साथ में सीएल के पास क्या है, लोन पेयर। बच्चे पूछते हैं सर लोन पेयर देखें या माइनस आई देखें? अरे जब कैटायन बन गया तो माइनस आई कैसे देख सकते हो? कैटायन खाली है, उससे क्या खींचोगे भाई? जो बेचारा पहले ही खाली है, जो बेचारा पहले ही खाली है उससे क्या खींचोगे यार? इसीलिए उस केस में आप सीएल अपना लोन पेयर डोनेट करेगा। तो इसीलिए कैटायन जो है प्लस इसके पास में स्टेबल है, इसी के चलते answer will be C S three C C L, यहां भी लगा आई, यहां लगा सी एस थ्री, ये आंसर है। अच्छा आप समझना इस बात को, एक ही कार्बन पे क्यों लगे? क्योंकि जो बनने वाला कैटायन है वो उसके पास में ज़्यादा स्टेबल है। यही रीजन एरोमेटिक के अंदर भी आता है। पानी डाला, पानी पानी एच प्लस डाला तो क्या बना बेटा? प्लस बना सी एस टू, फिर ओ एच का अटैक और यहां पे वापस से टॉटोमेरिज्म। ये क्या कर जाएगा? टॉटोमेरिज्म पढ़ा होगा आप लोगों ने जीओसी के अंदर, ये टॉटोमेरिज्म आइसोमेरिज्म के अंदर कई लोग जीओसी में पढ़ते हैं, कहीं आइसोमेरिज्म पढ़ते हैं। टॉटोमेरिज्म, टॉटोमेरिज्म किया, सिंपल सा है ना। टॉटोमराइज क्यों किया, क्यों किया टॉटोमराइज? क्योंकि कीटोफॉर्म ज्यादा स्टेबल है। ये लिया और सर ब्रोमीन आ गया। अरे ब्रोमीन कौन सा केस है ये? ये ब्रोमीन कौन सा केस है? अरे एनसीसी वाला केस है ये तो। तो यहाँ पे सिंपल, यहाँ तो सिंपल कोई लोचा नहीं है क्योंकि अल्किन जीआई नहीं कर रही। यहाँ बीआर लगा दिया, एक बीआर यहाँ लगा दिया, वो तो ठीक बात है, लेकिन लोचा कहाँ है? इस जगह पे। यहाँ पे स्टीरियो केमिस्ट्री फिक्स है कि ये ट्रांसफॉर्म है। आपसे पूछता हूं ब्रोमीन का कौन सा एडिशन होता है? तो सर ब्रोमीन का तो एंटी एडिशन होता है। तो ये हो गया आपका माइनस। ये अल्किन कैसी है, प्लस की माइनस? तो ट्रांस है, ये माइनस है। अरे तो माइनस माइनस क्या आंसर आएगा? प्लस। इसका मतलब क्या हुआ? फिशर बनाओ, यहां आएगा एमी, यहां आएगा एमी, अब प्लस माइनस माइनस प्लस, मतलब दोनों बीआर कहां लगेंगे? Same side. ओहो, एक सेकंड में आंसर। सर इसकी मिरर इमेज लूं या ना लूं, ले भी लूंगा तो फायदा है या नहीं है, सिमेट्री है कि नहीं? और अगर सिमेट्री है तो फिर लेने का कोई फायदा इसकी इमेज को नहीं है। तो सिंपल सा बात है, ये आपका आंसर है एंटी एडिशन। ये अभी इसके बाद एक चीज और बताऊंगा आपको इससे रिलेटेड। ये लिया, अब सर इसमें क्या है, ये प्लस है, सिस अल्कीन है, ये एडिशन कैसा है, माइनस है, प्लस माइनस माइनस। ओ अच्छा, तो अब माइनस का क्या मतलब है, एक ब्रोमीन अगर राइट में है तो अगला ब्रोमीन कहाँ होगा, लेफ्ट में। तो ये फर्क है। सिमेट्री है क्या? नहीं सर, कोई सिमेट्री नहीं है। तो प्लस इसकी मिरर इमेज, प्लस इसकी मिरर इमेज। ओ ये सब भी सोच रहा, एक एक सेकंड में आंसर, आंसर ला रहा हूं मैं, मैं आपके सामने सॉल्व कर रहा हूं। Plus minus minus, plus minus minus, plus minus minus plus, दोनों सेम साइड, ऐसे करना है सिंपल। या आपको पता है आईआईटी का आया हुआ सवाल है, इसमें पता क्या किया उन्होंने, ये दिया 2016 में या 15 में आया था, माइनस माइनस ये आ गया, ठीक है। अब उन्होंने क्या किया, ये ये दोनों दिए, ये दोनों दिए, ठीक है। ये देने के बाद पता क्या किया उन्होंने, उन लोगों ने क्या किया, आईआईटी ने क्या किया कि ये दे दिया और फिर क्या किया, माइनस माइनस प्लस, उन्होंने M plus N दिया, O plus P दिया, तो बोला फिर उन्होंने ये प्लस ये आपस में ये है, ये आपस में ये है, इनेंशियोमर है, डायस्टेरोमर है, इस तरीके से सवाल पूछे। तो आप लोगों को मैं पहले बता रहा हूँ ये चीज़ ऐसे आ गई। दूसरी बात, इसका यूज लेबोरेटरी में भी किया जाता है। कैसे सर? ब्रोमीन का कलर होता है ब्राउन, ब्रोमीन का कलर होता है ब्राउन, रेडिश ब्राउन, ब्राउन होता है, रेडिश ब्राउन, थोड़ा थोड़ा हल्का लाल, लालपन भी आता है। तो रेडिश ब्राउन कलर जो है अगर रिएक्ट कर रहा है तो रेडिश ब्राउन कलर खत्म हो जाएगा, कलरलेस हो जाएगा, इसमें कोई कलर नहीं बचेगा, इसमें भी कोई कलर नहीं बचेगा। So this test is use for the unsaturation. अगर कंपाउंड में डबल या ट्रिपल है तो 100% रिएक्शन होगी और आप पता लगा लोगे कि डबल या ट्रिपल है कि नहीं है। मान लो ये दो दो कंटेनर है आपके पास, एक में डबल है, एक मतलब एक में अल्केन है, एक में अल्कीन है, मुझे पता नहीं कि किसमें अल्केन है किसमें अल्कीन है। एक तरीका वो था एच टू फोर वाला, एक तरीका ब्रोमीन डाल दो दोनों में, तो ब्रोमीन का ब्राउन कलर देखता हूं, इसमें गायब हो गया, इसमें और इसमें अभी भी है, इसमें है वो अल्केन है, इसमें गायब हो गया वो अल्केन है क्योंकि अल्केन रिएक्ट कर गई। वैसे ही इसमें ब्रोमीन जोड़ो, ब्रोमीन जोड़ो, सर कितनी बार जुड़ेगी, यहां पे दो बार डालना पड़ेगा, दो पाई बॉन्ड है, तो सर आंसर क्या आएगा, सी एस थ्री, दो बार जोड़ दो, सी एक बार जोड़ा तो बी आर बी आर, एक बार और जोड़ा फिर बी आर बी आर, खत्म। ये आंसर है, ये आंसर है। तो बहुत टफ नहीं है ये, ये सवाल आईआईटी में आने लायक सवाल आते ही आया हुआ सवाल, सोचो ना ये सवाल इतना इजी सवाल आ गया, लेकिन उसमें लैंग्वेज घुमा दी, इनेंशियोमर है, डायस्टेरोमर, फिर ऑप्टिकल साथ में इंसर्ट कर दिया। ये कौन सी रिएक्शन है, electrophilic addition reaction, that is addition of X two. तो आप समझिए ये जो आपने पढ़ा ये पूरा part, there is addition of X two. अब ये अल्काइन की रिएक्शन भी कवर हो गई। आप एनसीईआरटी देखेंगे तो अल्काइन वाले पार्ट में कवर्ड है, addition of halogens, addition of water, ये सब चीजें उन्होंने एनसीईआरटी में अलग से अल्काइन में दी है, मैंने इसी के साथ करवा दी ताकि आप बच्चों को अलग अलग चीज ना लगे। They are just common thing. जितना इजी वे में पढ़ोगे, जितना नंबर ऑफ केसेस कम करोगे ना, ये अलग वो अलग, रटोगे कम, समझोगे ज्यादा। So that will be a very easy part all for all of you. तो अब हम मूव करेंगे KCP, TCP, OMDM, HBO। फिर तो बहुत छोटी छोटी रिएक्शन बची है, ओजोनलाइसिस, पेरोक्साइड इफेक्ट और आपका एक रिएक्शन और बची है बर्च रिडक्शन, that's it. उसके बाद आपका खत्म होता है ये। फिर एक अल्काइन का एरोमेटाइजेशन बचा है दो दो पाँच मिनट का, that's it. बाकी आप लिंक कर लेंगे, मुझे इतना पता है कि आप इतने समझदार लोग हैं कि थोड़ा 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 भी अगर आप कोशिश करेंगे तो आप चीज़ों को अच्छे से कर जाएंगे। उम्मीद है आप सबको ये बातें समझ में आ गई हों। चलिए O M D M H B O बता देता हूँ मैं आपको, वो भी इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन है। सिंपल सा पार्ट देखना, ध्यान से समझना समझना। मान लीजिए मेरे को ये चाहिए, ये है, ठीक है। मेरे पास यहां तीन पाथ है, ध्यान से सुनिए और समझिए। पूरे ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में ये लिया, ठीक है। ये क्या है, मुझे एक बार ये बनाना है, ठीक है, एक बार मेरे को ये बनाना है, ये लोग समझ में आ रही है, एक बार ये बनाना है। सर ये तीनों अलग अलग प्रोडक्ट है, एक ही अल्कीन से तीनों काम करने हैं, ये भी कर सकते हो, ये भी कर सकते हो, ये भी कर सकते हो, कैसे करें sir, how we can, uh, proceed. इसके अंदर कंपाउंड देखकर क्या फील आती है, इस केस में हम प्लस देखो ये अल्कीन छोड़ के हम यहां OH लगा रहे हैं, हंड्रेड परसेंट यहाँ रीअरेंजमेंट हुआ होगा, हंड्रेड परसेंट। तो हमने क्या किया, H plus और H two हमने पढ़ा हाइड्रेशन। इस केस में बिना रीअरेंजमेंट किए हमने मार्कोनिकॉफ साइड पे OH लगा दिया। इस केस में बिना अरेंजमेंट किए एंटी मार्कोनिकॉफ आंसर आ गया। अब ध्यान से सुनना, जहां मार्कोनिकॉफ है वहां हम यूज करते हैं OMDM, जहां एंटी मार्कोनिकॉफ है वहां हम यूज करते हैं HBO। पूरी ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में दो ही ऐसी रिएक्शन है जहां एंटी मार्कोनिकॉफ आंसर लाएंगे आप, एक तो HBO और एक पेरोक्साइड इफेक्ट, खराश इफेक्ट नाम सुना होगा आप लोगों ने। ये अब ध्यान से सुनिए तो किया क्या, ये हम पढ़ चुके हैं, अब बचे दोनों। तो पहले इसको समझाता हूं, ये OMDM क्या है, सिंपल सी बात है। देखो मैं आपको केवल रीजन बताऊंगा इसमें, इसके मैकेनिस्टिक, इसका मैकेनिज्म कोई काम का नहीं है एक परसेंट भी। इसमें हम क्या करते हैं, ध्यान से देखिए, हम लेते क्या हैं, ध्यान से देखिए। पहले लेते हैं हम OM, ये दो पार्ट है, ऑक्सीमर्क्यूरेशन, ऑक्सीमर्क्यूरेशन, ऑक्सीजन और मरकरी का जुड़ जाना is oxymercuration, Hg OAC whole twice, ये मरकरी आ गया, ऑक्सीजन हमने लिया पानी, पानी, तो पानी ये OH जोड़ेगा, ये मरकरी जोड़ेगा, तो इसको बोलते हैं ऑक्सीमर्क्यूरेशन। मतलब सर इस केस में एनसीसी बनेगा और फिर पानी का अटैक होगा, तो यहां OH जुड़ेगा और Hg जुड़ेगा, तो फील आ गई होगी एक बार में। अच्छा तो यहां लगेगा OH क्योंकि रिंग बनेगी फिर खुल जाएगी, HgOAC यहां लगेगा, तो ये हो गया ऑक्सीमर्क्यूरेशन, ऑक्सीजन और मरकरी का जुड़ जाना। डीमर्क्यूरेशन, मरकरी का हट जाना, फिर मरकरी हट के हम लेते हैं NaBH4 NaOH, तो अल्टीमेटली ये H आपका, मतलब आप समझना, मैं आपको एक शॉर्टकट में सिखा रहा हूं, अल्टीमेटली काम क्या आता है, ये H और ये OH, तो यहां से OH आया, यहां से H आया, यहां D हुआ तो D आएगा, H हुआ तो H आएगा, तो आंसर क्या आ गया आपका, इधर से OH और इधर H, understood है। तो ये हो गया आपका बिना, अच्छा बिना रीअरेंजमेंट हुआ मतलब पक्की बात है एनसीसी बना होगा, इसीलिए ये बहुत इंपॉर्टेंट है। And that is your OMDM, that is your OMDM। अब जो अगला है वो है आपका HBO, वो है आपका एच बी ओ, वो है आपका एच बी ओ। ऐसे वैसे तो ये अल्कोहल में वापस आता है, ये पार्ट जो आप पढ़ रहे हो ये अल्कोहल ईथर में और एडवांस लेवल में भी आता है। मतलब अगर आ-, अगर मैं आपका अल्कोहल ईथर वाला चैप्टर लूंगा तो उसमें मैं आपको ये वापस से इसके और धांसू सवाल भी करवाऊंगा, जो एडवांस वाला पार्ट आएगा उसमें और एडवांस लेके जाऊंगा। ये है आपका एक वन शॉट, जहां पे आप डायरेक्टली यहाँ से ये सही है, यहाँ से ओ एच, यहाँ से एच, खत्म, मेरा आंसर आ गया। इस वाले केस में क्या करते हैं, हम लेते हैं एंटी मार्कोनिक एडिशन करना है, तो हम लेते क्या है, पहले तो रिएजेंट की बात करें, हम इसमें लेते हैं B S, B two S six या B S three T H F, या तो B S three T H F ले लो डाइबोरेन, या B S three simple B S three, या और साथ में लेते हैं H two O two N A O H. समझना मेरी बात को, यहां का एच, यहां का ओ एच, एच और ओ एच, यहां का ओ एच और यहां का एच, ये दोनों जुड़ते हैं एंटी मार्कोनिकॉफ। यहां ओ एच लगना था, वहां एच लगना था, उल्टा काम होता है यहां पर, और आपका आंसर आता है इधर एच उधर ओ एच। तो कैसे हुआ मैकेनिस्टिक, इसका बहुत बड़ा मैकेनिज्म है। कभी, अ, अभी जो एडवांस वाला पार्ट आएगा उसमें मैं पक्की बात एक्सप्लेन करूंगा इसका मैकेनिज्म। सो वेरी टिपिकल, बड़ा क्लासी पार्ट है इसका। तो ये इसका एक बहुत बड़ा और सिंपल एंटी मार्कोनिकॉफ मार्कोनिक जोड़ना। एक एग्जांपल आप करेंगे सभी लोग, ये लिया और उसमें एक इंपॉर्टेंट पार्ट भी मैं आपको बताऊंगा अभी एक। इसमें है ना, इसमें आपका होता है सिन एडिशन। कैसा होता है? सिन एडिशन, मतलब H और OH जो है वो सेम साइड जुड़ते हैं। यहां मैंने लिया OMDM, मैंने यहां लिया HBO। Please tell me the answer, please tell me the answer, जल्दी से आंसर बताओ क्या होना चाहिए। वीडियो, वीडियो पॉज करके इसको आंसर निकालो। OMDM में आंसर आया है आपका, देखो मैं तो कैसे करता हूँ, मार्कोनिकोव जोड़ना है तो ये मार्कोनिकोव है, ये एंटी मार्कोनिकोव, यहाँ पे यहाँ प्लस ज़्यादा स्टेबल है ना, तो यहाँ जोड़ेंगे OH क्योंकि ये तो मार्कोनिकोव है, यहाँ जोड़ेंगे H, तो ये आ गया मार्कोनिकोव OMDM। यहाँ पे ये है आपका anti Markovnikov, sorry anti Markovnikov. तो हमने, हम क्या करना है, OH इधर H उधर, उसमें भी ध्यान रखना है हमें सिन एडिशन बनाए। अगर OH अगर डैश में है तो H भी आपका डैश में होगा, सी सी वेज में आ गया। ये H और OH कहाँ होते हैं, same side, syn addition, plus symmetry है क्या, प्लस इसकी मिरर इमेज, that's it. तो ये है आपका OMDM HBO। OMDM is not a tough part. इस पे जब भी सवाल आईआईटी में आया है ना, उसमें हमेशा से क्या किया उसने, डायरेक्ट पूछा है, कोई घुमावदार कोई स्टीरियोकेमिस्ट्री पे बात नहीं की, सिंपलेस्ट वे में पूछा है। सिंपल आपको एचबीओ आता है कि नहीं आता है, ओएमडीएम आता है, क्योंकि ना एचबीओ में एक बहुत खुद ही अपने आप में एक बहुत अच्छा पार्ट है कि वो एंटी मार्कोनिकोव है। तो आईआईटी हमेशा उसी पे, अ, पूरा वो फोकस करता है कि बच्चों से ये पूछा जाए कि उनको ये भी पता है कि नहीं कि ओएमडीएम एचबीओ में करते क्या है।
I hope आपको मेरी बातें समझ में आई हो। तो that is the OMDM and HBO। अब जो मैं बात बताने जा रहा हूं that is a very important part for the advance. आज तक JEE Mains में इस पर कोई सवाल नहीं आया आज तक। हंस रहे हैं, बोल, बोल रहे हैं सर ये क्यों पढ़ा रहे हो, बता देता हूं हल्का सा तो आपको ध्यान रहेगा हमें करना क्या है। अब हम जो पढ़ने जा रहे हैं वो है आपका केसीपी एंड टीसीपी। ये क्या है sir? KCP TCP, kinetically controlled product and thermodynamically controlled product. ऐसा प्रोडक्ट जिसको काइनेटिक्स गवर्न करती हो, एक ऐसा प्रोडक्ट जिसको थर्मोडायनामिक्स गवर्न करती हो। सर इसका क्या मतलब है सर? काइनेटिक्स गवर्न करनी है मतलब काइनेटिक्स, केमिकल काइनेटिक्स किस चीज की बात करती है सर? केमिकल काइनेटिक्स तो रेट की बात करती है, तो अच्छा, और थर्मोडायनामिक्स किसकी बात करती है? वो बात करती है स्टेबिलिटी की। तो इसका मतलब जो प्रोडक्ट स्टेबिलिटी की तरफ जाए वो टीसीपी है, जो प्रोडक्ट रेट की बात करे, जल्दी बनने की बात करे, केसीपी है। अब मैं आपको सिखाता हूं कि सर कैसे करना होता है, कैसे क्वेश्चंस को सोचा जाता है। मान लीजिए मेरे पास ये कंपाउंड है, ध्यान से सुनना, इस कंपाउंड से सीखना, ये बहुत अच्छा पार्ट है, शायद आपको इसको नया कुछ सीखने को मिले आपको। आपने लिया इसके ऊपर H B R C C L four one equivalent, one equivalent एक ही एच बी आर है। अब दो अल्कीन एक एच बी आर कैसे करें सर? तो दो अल्कीन एक एच बी आर में अब आपके पास दो चॉइस है, या तो ये अल्कीन तोड़ लो या ये अल्कीन तोड़ लो। एक काम करते हैं, पहले एक एक करके दोनों अल्कीन तोड़ देते हैं। पहले ये अल्कीन तोड़ते हैं, तो प्लस कहाँ आएगा? तो आप देखो प्लस कहाँ स्टेबल है सर, प्लस तो यहाँ स्टेबल है बिकॉज रेजोनेंस भी कर रहा है और अल्फा एच भी अच्छे खासे हैं। और राइट वाले अल्कीन तोड़ते हो तो प्लस कहाँ आएगा सर? यहाँ आएगा क्या? नहीं सर, यहां आएगा क्योंकि रेजोनेंस कर रहा है। अब इन दोनों में से आपको सेलेक्ट करना है कि कौन सा कैटायन ज्यादा स्टेबल है। रेजोनेंस ये भी कर रहा है, ये भी कर रहा है, यहां अल्फा एच छह है, यहां तीन ही है, तो ये नहीं, ये कैटायन आपका सेलेक्ट होगा। आपको एक लाइन ऐसी बोलने जा रहा हूं जिससे आपको एक बार में खत्म हो जाएगा। जैसे ही आप ये सेलेक्ट कर लें कि इस अल्कीन को तोड़ना है, उस अल्कीन को तोड़ते ही जो प्लस बना वहां बी आर लगा दो, वहां बी आर लगा दो, है हाँ, ये, ये हमेशा आपका क्या होगा? केसीपी फॉर योर सिलेबस। अगर आपने दो बॉन्ड है, एक बॉन्ड तोड़ी, उस पर प्लस बनाया, उस पर प्लस बनाते बी आर लगा दो, वो आपका हमेशा क्या होगा? केसीपी। हमेशा क्या होगा? केसीपी। उस प्लस को अब रेजोनेंस करवाओ, इसी प्लस को रेजोनेंस करवाओ, ये प्लस। अब इस प्लस को जैसे आपने लगाया बी आर लगाओ, पीछे से आवाज आई सर इसको टीसीपी बोल दें, नहीं बेटा गलती नहीं करनी। अब देखो रेजोने, रेजोनेंस कर रहा है कोई, कौन ज्यादा स्टेबल है? ये अल्कीन रेजोनेंस कर रही नहीं कर रही, ये नहीं कर रही, अल्फा एच यहाँ जीरो है, यहाँ पे तो बहुत सारे आठ है, तो ये आपका स्टेबल ज्यादा है, तो ये हो गया आपका टीसीपी। अच्छा, तो आंसर तो वही आया ना, लेकिन आपको पहले से डिसाइड नहीं करना कि वो उल्टा जो आएगा टीसीपी। हो सकता है कभी कभार जो जल्दी बनने वाला है वही वाला ज्यादा स्टेबल भी हो, हो सकता है ना ऐसा कि जो ज्यादा जो जल्दी बन रहा है वही आपका स्टेबल भी हो, तो इसीलिए उसको बोलते हैं केसीपी एंड टीसीपी। ये केसीपी मतलब जो जल्दी बन जाए, प्लस बना बीआर लग गया, जल्दी बन गया केसीपी। अब इन दोनों में कौन सा स्टेबल है वो आपका होगा टीसीपी। इत्तेफाक से यहाँ ये आया तो ये टीसीपी हो सकता है कभी ये आ जाए, ये मतलब ऐसा कोई कंपाउंड उसमें ये ज़्यादा स्टेबल आ रहा हो केसीपी, तो वो हो गया केसीपी एंड टीसीपी। तो सर इसमें क्या करना है, आपको कभी ऐसे दिया हो तो क्या करना है, ध्यान से सुनना, आप जो बोल रहा हूं अब एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बोल रहा हूं। यहां मैंने आपको कोई टेम्परेचर मेंशन नहीं किया है, ये प्रोडक्ट मेजर आएगा at low temperature, at low temperature और माइनस अस्सी, माइनस चालीस, जीरो, ऐसे टेम्परेचर पे आपको ये बनाना है। और टीसीपी, क्योंकि टीसीपी का मतलब क्या हुआ, थर्मोडायनेमिक, आपको एनर्जी देनी पड़ेगी। लो टेम्परेचर पे कॉलिजन फ्रीक्वेंसी बहुत कम होती है, जो बन जाए वो बन जाए, जो जल्दी बन जाए वो आंसर है। हाई टेम्परेचर पे सर हाई टेम्परेचर कितना मानना है, रूम टेम्परेचर भी आपका हाई टेम्परेचर है, 80 डिग्री दिया तो भी रूम ये आपको हाई है। और दूसरी बात, कुछ भी मेंशन ना किया हो, जैसे ये सवाल आ गया आपके आईआईटी में, मान लो ये सवाल आ गया, बोला कि मेजर आंसर क्या होगा, आपको कोई टेम्परेचर मेंशन किया है क्या, अज्यूम द रूम टेम्परेचर, लिख लेना इस बात को, important point, if temperature is not mention then assume it room temperature and TCP will be major. Sorry, तो ये बहुत इसी पे सवाल था और बहुत सारे बच्चे इसको गलत करके आए थे, बहुत सारे बच्चे इसको गलत करके आ गए कि यार ये तो ये कैसे कर, लेकिन हाँ बता दूं मैं आप लोगों को, नहीं दिखा टेम्परेचर नहीं लिखा तो क्या मानोगे उसको, रूम टेम्परेचर और टीसीपी मेजर बनाएगा। तो that is your KCP and TCP. Simplest way, एक बार और बोलता हूं, दो अल्कीन है, तोड़ो, प्लस बनाओ, देखो कौन ज्यादा स्टेबल है, दोनों अल्कीन में से ये अल्कीन तोड़ने पे प्लस बन रहा है वो, ये दोनों में प्लस बन रहा है वो, कौन ज्यादा स्टेबल है, ये स्टेबल है, जो प्लस बना उस पर बीबीआर या सीएल जो भी है वो, वो लगा दो, हो गया केसीपी। और रेजोनेंस करवा के चेक कर लो कि कौन ज्यादा स्टेबल आ रहा है अल्कीन, वो आपकी TCP. That is a KCP and TCP. इस लाइन को लिखो जल्दी अपनी कॉपी में, या जहां पे भी आप छापते हो वहां छापो जल्दी से। चलिए शुरू करते हैं। तो ये हो गया केसीपी टीसीपी। अब हम मूव कर रहे हैं, जैसे एक रिएक्शन और मैं आपको बताता हूं, फिर हम मूव करेंगे दो तीन, अब बहुत इजी इजी रिएक्शन बची हैं। एक रिएक्शन क्या हुआ था कि जैसे मान लीजिए जब ये अपन ने लिया और अपन ने H plus S to डाला था, H plus S to डाला, तो आंसर तो आ गया कि आपने प्लस बनाया, OH लगाया, टोटोमराइज करा दिया, लेकिन लोचा क्या हुआ कि डबली बॉन्डेड कार्बन पे प्लस आ गया, डबली बॉन्डेड कार्बन पे क्या आ गया, plus charge, that is highly unstable.
बेंजीन पे प्लस हाईली अनस्टेबल। अब इस लोचे के चलते प्रॉब्लम क्या हो गई, अब करे क्या, यहां प्लस बनाया अनस्टेबल, तो अब क्या करूं, तो अब ऐसा कोई तरीका निकालना था कि जिससे प्लस बन भी, प्लस ना बने रिएक्शन हो जाए। तो अब लोगों ने एक ही चीज सोची कि भाई देखो आज तक आपने हमें दो ही पाथ सिखाए, part one part two. Part one में केटायन बनता है, पार्ट टू में केटायन नहीं बनता, तो एक काम करो पार्ट टू कर लो, एनसीसी बनवा लो। और इसी चीज को सीख चुका था एक बंदा, इसका नाम था, उसका नाम था, नाम तो सुना होगा, कुचरोव्स रिएक्शन, नाम था कुचरोव्स रिएक्शन। कुचरोव रिएक्शन मतलब सर अगर आपने यहां one percent H G S O four डाल दो, one percent H G S O four, केवल एक परसेंट, क्यों एक परसेंट? क्योंकि एक परसेंट रिएक्शन शुरू कर दे बस, एनसीसी बना, एनसीसी बना, वो बाकी रोटेट होता रहेगा, एनसीसी बना, एच जी का, पानी का अटैक, आ हा हा काम पूरा। मतलब सर कुछ इस प्रकार की बात कर रहा हूं मैं, C S three C double bond C H H G, ऐसा ऐसा कुछ बना और फिर पानी का यहां अटैक, ताकि केटायन बना ही नहीं, केटायन बना ही नहीं तो अनस्टेबिलिटी आई नहीं, आराम से रिएक्शन हो गई। इसलिए इस रिएक्शन, बस पता है इंपॉर्टेंट पार्ट क्या है इसमें, इसका कोई काम नहीं, इसका काम केवल कैटलिस्ट का काम है, इसका काम तो केवल कैटलिस्ट का है, ये आया और निकल गया, लेकिन इसकी वजह से रिएक्शन की रेट और यील्ड दोनों फास्ट हो गई, यील्ड बहुत अच्छी आती है इसमें, आंसर तो वही आता है एसीटोन, OH अटैक होगा फिर टोटोमराइज हो जाएगा। लेकिन मुद्दे की बात यह है कि yield, good yield obtained, good yield obtained, मजा आ जाएगा, मजा ही आ गया इसके अंदर तो कि भाई साहब गुड यील्ड ऑब्टेन्ड, इसमें ये बहुत पॉजिटिव पार्ट हो गया। इस पॉजिटिव पार्ट के चलते this is a very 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 good part that happens, good yield. I hope आपको मेरी बात समझ में आई हो। Kucherov reaction, that is a part. ये एक अच्छी रिएक्शन, कुछ है नहीं, करना क्या है, मार्कोनिकोव एडिशन, मान लो ये दे दिया तो कहाँ जोड़ूं, यहाँ OH लगाओ टोटोमराइज कर दो। ये आया हुआ सवाल है jee main का, उसमें ये था, कहाँ लगाऊं OH, तो इसमें OH कहाँ लगाना है, जहाँ यहाँ प्लस ज़्यादा स्टेबल है बेंजीन के पास, डबल बॉन्ड, यहाँ OH लग गया और टोटोमराइज। टोटोमराइज कराना मत भूलना भाई, टोटोमराइज कराना मत भूलना, वरना सब कुछ गलत हो जाएगा। जो फॉर्म स्टेबल है वही करना। ये आंसर आ गया, that is a major answer. ऐसे ही करना है, कुछ टफ नहीं है। प्लस जहां बना OH लगाया, प्लस यहाँ पे मतलब एनसीसी जहां बना, जहां खुला OH लगाया, बात खत्म। That is a Kucherov's reaction, that is a Kucherov's reaction, that is a Kucherov's reaction. देख लो जल्दी छाप लो। चलिए आपने ये लिख लिया होगा तो कुछ बच्चे समझ रहे हैं, सब नया लुक, नया बोर्ड, नया lighting. Actually I change the studio, that shooting was done in the Kota and now I am in the IIT BHU, our BHU campus, uh, our, uh, Varanasi setup Pathshala.
बी एच यू आया हुआ था मैं, तो आज मैं यहीं से रिकॉर्ड कर रहा हूँ आप लोगों के लिए मंजिल। अभी तक हम लोगों ने कुचरोव रिएक्शन पढ़ ली है। हमने अभी तक क्या कवर किया है? कुचरोव रिएक्शन, हमने अल्काइन का एडिशन, अल्काइन पे एडिशन पढ़ लिया, इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन को पूरा कवर कर लिया। आप देख चुके हैं हम लोग KCP, TCP, OMDM, HBO। Sir OMDM, HBO में इतना ही करना है? हाँ जी, इतना ही कवर करना है हमें, और उल्टा एक्स्ट्रा किसी प्रकार की कोई टेंशन नहीं लेनी। कुछ पॉइंट्स जो पता होने चाहिए वही पता होने चाहिए। केसीपी, टीसीपी में आपको एक पर्टिकुलर, आपको मैंने बताया भी था कि ये JEE Advanced का आया हुआ सवाल है। That question का मतलब JEE Advanced 2015, 2015 का आईआईटी का क्वेश्चन है ये, एग्जैक्टली सेम टू सेम। वहां टेम्परेचर मेंशन नहीं था और क्वेश्चन था the major product of the following reaction is, और वहां टेम्परेचर मेंशन नहीं था। तो मैंने आपको क्या सिखाया, क्या सिखाया मैंने आप लोगों को कि जब टेम्परेचर मेंशन ना हो तो assume as room temperature, assume as room temperature and TCP is. और इत्तेफाक सुनिए, ये क्वेश्चन Advanced में जब आया था तो ये मल्टीपल करेक्ट के अंदर आया था, इत्तेफाक से आंसर केवल सिंगल था। तो आप सोचिए टेम्परेचर, अब कई बच्चे यहाँ कंफ्यूज हो गए कि सिंगल अगर मल्टीपल में आया तो केसीपी दे देते हैं। अरे सर ने एक बात बोली है, टेम्परेचर मेंशन नहीं है तो तो आपको टीसीपी बताना है रूम टेम्परेचर मानते हुए। अगर आपसे लैंग्वेज ऐसे पूछता कि प्रोडक्ट में बी पॉसिबल, तो फिर हम जो जो बनते सब बना लेते, कोई टेंशन वाली बात नहीं है। तो अभी हम क्या है कि इस पे चल रहे हैं। अब हम आगे ये हम पढ़ चुके हैं कुचरोव, कुचरोव रिएक्शन में इसका यूज क्या था। देखो फील करो कि इस ट्रिपल बॉन्ड पे सिंपल पानी डालते हैं तो लफड़ा क्या था, प्लस बन रहा था, और प्लस जो था वो हाईली अनस्टेबल है, डबल बॉन्ड पे प्लस हाईली अनस्टेबल है। उसके चलते हमने क्या किया, हमने एनसीसी बनवाया और एनसीसी के लिए हमने ऐसा रिएजेंट, ऐसा कंपाउंड ऐड किया जो एनसीसी बना सके, जिसके पास क्या हो, lone pair. H G S O four, H G two plus S O four two minus, H G के पास क्या है, लोन पेयर, एच जी के पास क्या है, लोन पेयर। सो इसीलिए एनसीसी बनवा के आप लोगों से ये काम करवाया। सेम चीज सब कुछ, बस यहां प्लस नहीं बनने दिया ताकि यील्ड शानदार आए। यील्ड को बढ़ाने के लिए ये काम किया गया। I hope आपको ये एक एक बात मेरी समझ में आई होगी कि हम कर क्या रहे हैं। What we are going to start and now we have completed electrophilic addition reactions for like जो जो हमने मेन मेन कंसर्न था हमने किया। अब हम मूव कर रहे हैं ओजोनोलाइसिस, पेरोक्साइड इफेक्ट, हाइड्रोक्सिलेशन, समझ रहे हैं। उसमें हम सबसे पहले हम पढ़ेंगे हाइड्रोक्सिलेशन बहुत इंपॉर्टेंट, jee Main और Advanced. सर कोई आपका कोई स्पेशल क्वेश्चन दो ना, अरे भाई एक बार ये पढ़ लो, मैं आपको जबरदस्त क्वेश्चन दूंगा। सर आपने हमें वो नहीं पढ़ाया, आ, आपका वुल्फ किश्नर, अरे यार वुल्फ किश्नर और जो वो है वो पार्ट, मैं ऐसा सोचता हूँ, मेरा ऐसा सोचना है कि वो पार्ट आपका आना चाहिए एल्डिहाइड और कीटोन वाले चैप्टर में। अगर मुझे लगता है तो मैं, अगर मुझे फील आता है तो मैं यहीं पढ़ा दूंगा, बाकी मेरा मन थोड़ा कम होता है यहाँ पढ़ाने का, क्योंकि वो चीज वहां कवर होनी चाहिए। हाइड्रोक्सी, हाइड्रोक्सी OH, ग्लाइकोलाइजेशन OH और ग्लाइकोल में दो OH, हम यहाँ हाइड्रोक्सिलेशन मतलब OH लगाना सीखेंगे और बेहतरीन तरीके से सीखिएगा। यू विल फील, मैं आपको फील कराने की कोशिश करूंगा। देखो दोनों चीज सिखाऊंगा ध्यान से, लेकिन सीखना मेरे साथ साथ सीखने की कोशिश करना। कुछ बच्चे बोल रहे हैं पीछे से आवाज आ रही है, सर ये बहुत मुश्किल है क्या? नहीं बेटा, ये बहुत इजी चैप्टर है, बहुत इजी चैप्टर है, आप समझिए मेरी बात को, बस आना जरूर चाहिए। आपको मैं क्वेश्चन बताऊंगा, आप बोलोगे सर ये तो इतना इजी क्वेश्चन आईआईटी में आया था। हाँ जी, इतने इजी इजी क्वेश्चन आईआईटी में आ चुके हैं। ये देखो तीन रीजेंट लिए मैंने, ये लीजिए तीन, है ना। पहला रीजेंट हमारा है, देखो एक बात आपको मैं बताता हूं, KMnO4, KMnO4 is assumed to a very strong oxidizing agent, key reducing agent, oxidizing agent. This is a strong oxidizing agent. KMnO4 बहुत स्ट्रॉन्ग होता है। तो अब हमारे दिमाग में टेंशन चल रही थी कि यार अब कैसा क्या किया जाए कि KMnO4 को स्ट्रॉन्ग से वीक पे। देखो मेरी पहली कोशिश रहती है कि आप सब लोगों को मैं फील दिला सकूं कि हम कर क्या रहे हैं, what we are going to do, वो हम कर क्या रहे हैं, हम KMnO4 से क्या सीखना चाहते थे। मैं आपको लॉजिकल सिखाने की कोशिश कर रहा हूं कि KMnO4 जो है वो आपका स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है। तो स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट के चलते, कोई बात नहीं, चलने दीजिए, कोई बात नहीं, स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग के चलते हम क्या चाहते हैं, इसको हम थोड़ा सा वीक करें, हम थोड़ा सा वीक एजेंट करें। तो वीक करने के लिए क्या किया हमने, क्या किया, ध्यान से आप लोग सोचना, बाकी कुछ मैटर सर लाइट कम, ये ध्यान से सुनिए सर, KMnO4 को स्ट्रॉन्ग से वीक करना है तो आपको KMnO4 की कंसंट्रेशन को कम करना पड़ेगा, पहली चीज। इसीलिए हम लेते हैं वन परसेंट, कितना परसेंट बेटा, वन परसेंट।
KMnO4, 1% KMnO4, ठीक है। कैसा? बहुत, अ, 1% हो गया, मतलब KMnO4 बहुत कम है, तो हमने क्या किया, उसको डाइल्यूट किया, 1% डाइल्यूट KMnO4। कौन सा मीडियम? अल्कलाइन मीडियम। आप लोगों ने फिजिकल केमिस्ट्री में पढ़ा होगा KMnO4 in alkaline medium goes into Mn plus seven to Mn plus four. याद करो Mn plus seven से प्लस टू जाता है एसिडिक मीडियम में, प्लस सेवन से प्लस सिक्स जाता है बेसिक मीडियम में, और प्लस सेवन से प्लस फोर जाता है अल्कलाइन न्यूट्रल मीडियम में। इसीलिए यहाँ पर अल्कलाइन लिया है और कोल्ड लेते हैं, cold zero degree Celsius cold, cold alkaline 1% KMnO4। ध्यान से रिएजेंट को समझना। आईआईटी में जब सवाल आया था JEE Advanced में इंटीजर में क्वेश्चन पूछा गया, पहले ट्रिपल से डबल बनाया गया, इस तरीके से चीजें हुई। लेकिन उस दौरान हमें आपको ये समझना होगा कि इसका मतलब क्या है। ये करने से क्या हुआ, KMnO4 बहुत वीक हो गया। फिर अल्कलाइन करने से क्या हुआ, रिड्यूसिंग आपका जो एजेंट है, जो आपका, आ, जो आपका, आ, ये अल्कलाइन है, ये आपने बिल्कुल रिड्यूसिंग एजेंट जो इसका, आ, रिडक्शन है वो थोड़ा कम कर दिया, ऑक्सीजन स्टेट कम कर दी, तो उससे ज्यादा रिड्यूस नहीं हुआ। और कोल्ड लेने से क्या हुआ, कोल्ड लेने से कोलिजन फ्रीक्वेंसी और कम हो गई, कोलिजन फ्रीक्वेंसी कम हो गई तो फिर रिएक्ट करना कम हो गया। तो अपने आप आपने ऐसा काम किया है ताकि KMnO4, ताकि उल्टा सीधा चीज ना कर सके, सीधा जो काम करना है वही काम करें। करना क्या है, KMnO4 दिखता कैसे, मैं आपको फील दिलाने की कोशिश कर रहा हूं। किसी KMnO4 की बात करें तो Mn double bond O double bond O double bond O okay okay KMnO4, ठीक है। होता देखो ये मैं आपको मैकेनिज्म सिखाने की कोशिश कर रहा हूं कि भाई साहब होता क्या है, इसने इसको इलेक्ट्रॉन दिए, ये इधर, और यहाँ जो, जो डेल्टा प्लस आ रहा होगा इलेक्ट्रॉन ये, तो अल्टीमेटली सारा काम ऐसा होता है। देखो, देखो ये अल्कीन है, ये ऐसा सीधा, ये Mn है, ये O, ये O सीधा इसके ऊपर ऐसा चिपक गया। चिपकने की वजह से क्या हुआ, O M N O ऐसे रिंग बन गई एक 5 मेंबर, 1 2 3 4। देखो ये बहुत टफ पार्ट है, मैं केवल एक जिन लोगों को थोड़ा लॉजिकली जाना है उनके लिए, बाकी आपको डायरेक्ट बता दूंगा अभी, सीधा आंसर बनाना भी सिखाऊंगा। सीधा आंसर बनाना, सीधा आंसर बनाने का तरीका क्या है, ये आपका है सिन एडिशन। कौन सा एडिशन है ये? सिन। सर सिन कैसे हुआ, इसलिए समझा रहा था ये ऐसे। सिन मतलब क्या हुआ, ऐसे रिंग बन रही है, रिंग ऐसे बन रही है, मतलब क्या हुआ, सेम साइड, तो सिन एडिशन है। अरे वाह, अल्किन कैसी है, प्लस, एडिशन कैसा है, प्लस, आंसर क्या आएगा, plus. So plus plus plus, इस नीति के चलते एमई M E, ये हो गया। अब यहाँ पे प्लस प्लस प्लस, मतलब जो OH OH लगेंगे, दो OH लग जाएंगे अल्किन में, पाई बॉन्ड तोड़ के दो OH लगाओ। इसमें क्या सीखा आपने, पाई बॉन्ड तोड़ो, OH OH लगाओ, ये लगा OH OH H H। अब मैं आप लोगों से पूछना चाहता हूं, इसमें मिरर इमेज लूं या ना लूं, या ले भी लें तो फायदा है, कहना नहीं है सर, इसमें तो सिमेट्री आ रही है सर, पीओएस आ रही है सर, तो ये ऑप्टिकली इनएक्टिव है, इसकी मिरर इमेज लेने का कोई फायदा है ही नहीं। ये है आपका answer. Plus M N, M N O two, Mantoux बनेगा, मंटू M N O two, क्यों? एम एन प्लस फोर में गया ना, ब्राउन कलर का होता है, पढ़ा होगा आप सबने इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री में, ये ब्राउन कलर का होता है। अच्छा, अब इसकी इंपॉर्टेंट बात ध्यान से सुनिए। This is known as, this part 1% cold alkaline KMnO4 is known as Baeyer's reagent, known as Baeyer's reagent, Baeyer's reagent. Baeyer's, Baeyer बाबू ने ये याद किया था, उन्होंने ये सोचा कि why we are, uh, moving toward, uh, कि क्यों ना हम KMnO4 को वीक की तरह काम किए, तो उन्होंने 1% लिया, KMnO4 लिया, अल्कलाइन मीडियम में लिया ताकि कम रिएक्शन हो, और 0 डिग्री लेके कोल्ड लेके उन्होंने इसकी रिएक्टिविटी को काफी कम कर दिया। 1% alkaline KMnO4 0 in addition is a plus plus plus, and second is a glycolization, there is a glycolization. Glycol क्या होता है सर ये? What is the glycolization? This is the 2OH glycol, when 2 OH are adjusted, दो OH, आपको कहते हैं इथाइलिन ग्लाइकोल, ये एक बहुत famous compound, ethylene, ethylene glycol, this one that is known as ethylene glycol, that is the ethylene glycol, CS2H, CS2H, इसीलिए उसी से बड़ा दो OH आजू बाजू glycolization is known as glycolization. Mn plus seven से कहां गया, Mn plus four में, आ, कलर चेंज हो गया। तो that is the test for unsaturation. ओहो, टेस्ट फॉर अनसेचुरेशन, ऐसे कंपाउंड जिनमें अनसेचुरेशन है वो इससे रिएक्ट करेंगे और कलर को चेंज कर दे, कलर चेंज हो जाएगा। कलर जो था पहले KMnO4 का आपने पढ़ा होगा पर्पल, वो चेंज हो जाएगा ब्राउन कलर में। आपके पास एक कंटेनर में, अ, अल्केन है, एक में अल्कीन है, मुझे नहीं पता, मैं स्टिकर हो गया किसमें अल्केन है किसमें अल्कीन। मैंने क्या किया, 1% cold alkaline, 1% cold alkaline KMnO4 डाल दिया, एक, एक में कुछ नहीं हुआ, पर्पल का पर्पल लग गया, एक में ब्राउन हो गया, समझ जिसमें ब्राउन हुआ वो क्या हुआ, अल्कीन हो गया, उसमें अल्कीन है। That is the test of unsaturation, that is the useful thing. और यही आपके NCERT wise, JEE wise most important part है। सेकंड रिएक्शन जो बता रहा हूं वो उसकी इसी की भाई है, इसी की सेम डिट्टो कॉपी है, लेकिन आपके jee mains में और Advanced में आज तक वो आया नहीं है, पर ओलंपियाड में आया है लास्ट ईयर 2021 के ओलंपियाड में सवाल आया था। तो मेरी उम्मीद है, मुझे इच-, ऐसा लगता है कि कहीं ना कहीं Advanced उस पार्ट को पूछ सकता है, ठीक है ना। तो हम क्यों ना उसको पढ़ लिया जाए। देखो ये आपको आना चाहिए, मेरे को ऐसा लगता है आना चाहिए। सेम डिट्टो आंसर में कोई चेंज नहीं है, कुछ चेंज नहीं होगा। हम ले रहे हैं ओस्मियम टेट्राऑक्साइड OSO4 और लास्ट में उसको तोड़ने के लिए NO2SO3 ये लिया।
सर याद करना है, याद क्या, अरे ये दिख जाए, अरे खुद फील कर सकते हो अगर तुम में थोड़ा भी पुदीना है ना, पुदीना वाला थोड़ा दिमाग है। OS double mono double mono double mono double mono. अरे भाई लोग यही से आईआईटी निकलेगी, आईआईटी निकालनी है तमी से कर लो इसको, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है ये। Osmium tetra OS double mono double mono double mono double mono, same चीज, सेम ऐसे चिपकेगा, सेम सारी रिएक्शंस होंगी and answer will be the same, क्योंकि ये भी प्लस है तो प्लस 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 आंसर वही। ओएस जो है आपका प्लस सिक्स में था, प्लस सिक्स से जाएगा प्लस फोर में, और सॉरी प्लस एट में था, प्लस सिक्स में जाएगा, दो चेंज होता है, प्लस एट में था OS plus eight, OS plus six में जाएगा। ये चेंज हो, केवल एक चीज चेंज हुई, केवल एक चीज चेंज होगी, OS goes from plus eight to plus six. And the last one and the last reaction. वैसे तो आपकी यही काम की चीज है, पर मैं यहाँ कोटा के अंदर ये तीनों पढ़ाता हूं ताकि बच्चे को एक साथ तीनों कवर हो जाए, तो ये अपने को करके जानी है। जब भी एडवांस पे जाओ तो तीसरा और पहला करके जाना। अगला है एमसीपीबीए, पीछे वाला बोल रहा है तो ये क्या लाए हो नया, बेटा ये कंपाउंड है एमसीपीबीए, इसको प्यार से ऐसे लिखते हैं, बताता हूं क्या है। मेटा क्लोरो, मेटा पे क्या लगा हुआ है, क्लोरीन, पर बेंजोइक एसिड। बेंजोइक एसिड क्या होता है, सीओओएच, यहां पे पर है तो एक और पर, पर परोक्सी, पर पर peroxy, peroxy पर benzoic acid, peroxy benzoic acid, meta पे क्या लगा है, chlorine. Ultimately that is your per acid. Ultimately ये परोक्सी ऑक्सीजन का काम करेगा, ये ऑक्सीजन हमारे काम आएगा, ये वाला ऑक्सीजन, ताकि ये परोक्सी बॉन्ड, आपने इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री में पढ़ा होगा ना कि peroxy bond is a highly unstable bond, peroxy bond is a highly unstable bond, so फटाफट से टूट जाएगी, ये ऑक्सीजन लग जाएगा यहाँ पे, पानी डालने में बॉन्ड टूट जाएगा। लेकिन मुद्दे की बात ध्यान से सुनना, अगर आप लॉजिकली सुनना चाहें तो भी और लॉजिकली नहीं सुनना चाहें तो भी, दोनों केस में आपको बताना चाहूंगा कि ये आपका रिंग बनाएगा, जुड़ जाएगा, ये आपका वापस से तोड़ देगा। Ultimately this two combination gives negative, मतलब एंटी एडिशन। क्यों पता है, थोड़ा लॉजिकली बताऊं, ये आपका सिन एडिशन है, ये आपका मतलब ये ओ बन गया, ओ रिंग बन गई, पानी का अटैक, तो एक OH नीचे रह गया, एक OH ऊपर आ गया, एंटी एडिशन। तो आप अपने को कोई मतलब नहीं इससे, सीधा याद करने का माइनस चार्ज, तो प्लस माइनस क्या आएगा, plus minus, what will answer, minus. So plus minus minus बोले तो M E M E plus minus minus, तो OH will be on अपोजिट साइड, देख रहे हो, that is a plus minus, दोनों OH will be opposite side, that is your plus. इसकी मिरर इमेज क्यों ली, क्यों ली? क्योंकि ये सिमेट्री नहीं है। पीछे से आवाज आ रही है सर सेंटर ऑफ सिमेट्री है ना, तो बेटा तुम्हें आइसोमेरिज्म वाला चैप्टर ढंग से पढ़ने की जरूरत है। नहीं समझ में आया हो तो लेक्चर देख लेना। मैं फिर बता रहा हूं कि ये इसमें फिशर में कभी सेंटर ऑफ सिमेट्री नहीं आ सकती क्योंकि वो बनता ही इक्लिप्स में है। ये आप पढ़ लीजिएगा, आपको समझ में आ जाएगा। तो अल्टीमेटली क्या है, ये बना, और कौन सा एडिशन है, एंटी एडिशन। कौन सा है, anti addition. So that is your hydroxylation, glycolization. ये बहुत इंपॉर्टेंट है, 10-12 स्टार मार्क कर लो इसके ऊपर। The most important part of the hydroxylation. छाप लो फटाफट से, छाप लो, छाप लो, छाप लो, छापो फटाफट से, छापो फटाफट से, छाप लो। फिर मैं आपको पढ़ाऊंगा पेरोक्साइड इफेक्ट। आप मुझे याद करके बताओ ऐसी कौन सी रिएक्शन थी जो, ऐसी कौन सी रिएक्शन थी जो एंटी मार्कोनिकॉफ एडिशन दिया करती थी। अब तक जो आपने पढ़ा, जो मैंने आपको पता लेक्चर लिया उसके अंदर, अरे साहब पीछे वाला चिल्ला कर बोल रहा है, पीछे वाला चिल्ला कर बोल रहा है सर हमने तो एचबीओ पढ़ा था जो एंटी मार्कोनिकॉफ। सर ये मार्कोनिकॉफ क्या था? अरे मेरे भाई मुझे पता है कि ये बॉन्ड टूटेगी तो प्लस यहां स्टेबल है, यहां न्यूक्लियोफाइल का अटैक होना is your Markovnikov और यहां अटैक होना एंटी मार्कोनिकॉफ। अगर आपका न्यूक्लियोफिलिक पार्ट यहां ऐड हो रहा है एंटी मार्कोनिकॉफ, यहां ऐड हो रहा है तो मार्कोनिकॉफ। जनरली रिएक्शंस, अब मैं आपसे पूछता हूं इस क्वेश्चन में, इस कंपाउंड के अंदर बताओ ए वाला मार्कोनिकॉफ है या बी वाला? सोचो ना, अरे सोचो ना। पीछे वाला कह रहा है सर दोनों ही नहीं है, बिल्कुल सही जवाब दे रहा है कि सर ए और बी दोनों ही मार्कोनिकॉफ एंटी है ही नहीं, क्योंकि प्लस कहीं भी बना लो दोनों की स्टेबिलिटी सेम है। तो जहां अल्किन सिमेट्रिकल आ गई वहां मार्कोनिकॉफ और एंटी मार्कोनिकॉफ की बात नहीं कर सकते। वहां आप अगर आप यहां बनाओ चाहे यहां बनाओ बात एक है, तो यहां कोई मार्कोनिकॉफ नहीं है, यहां कोई एंटी मार्कोनिकॉफ नहीं है। तो अब तक आपने एक रिएक्शन पढ़ी एचबीओ जो कि एंटी मार्कोनिकॉफ प्रोडक्ट है, जो कि एंटी मार्कोनिकॉफ प्रोडक्ट है। तो जल्दी से ये आ, कर लीजिए फटाफट, इसको देख लो एक बार हाइड्रोक्सिलेशन, और ये एक बार जल्दी देखो पी पी। चलिए छाप लिया होगा आप लोगों ने। अब हम अगली एक बहुत इंपॉर्टेंट रिएक्शन की तरफ मूव करने जा रहे हैं, इसका नाम है, इसका नाम है खराश इफेक्ट। पीछे से आवाज आ रही है सर जो हम समझ रहे हैं ये वही खराश है। हाँ बेटा मान लो, बस तुम्हारी बात मैं मान लेता हूं, ये वही खराश है, ये है आपका खराश। सर ये इंपॉर्टेंट है, ये मैं आपको बता दूं, अपनी अपनी कॉपी के ऊपर छत होता है ना, छत जहाँ ऊपर का एरिया होता है उस पर लिख लो, मुझे नहीं पता, मुझे नहीं पता, एग्जाम में जाओ उससे पहले इस रिएक्शन को बिना पढ़े अगर चले गए तो मान के चलना तुम अपने कम से कम तीन नंबर Advanced में और तीन नंबर मेंस में गायब, चार नंबर मेंस में गायब करके आओगे। खराश इफेक्ट हंड्रेड परसेंट मेंस और Advanced में आएगी ही आएगी। ये वो रिएक्शन है जो आपके मेंस और Advanced दोनों में आएगी। खराश इफेक्ट, इसका एक प्यार से लोग इसको मार्केट में जब ये खराश भाई साहब ने निकलते हैं तो इसको प्यार से लोग परोक्साइड इफेक्ट भी बोलते हैं। इस भाई ने जो काम किया था वो काम किया था परोक्साइड पे। किस पे काम किया? परोक्साइड पे। इसने क्या सिखाया? This is the only reaction, addition reaction. जैसे पहले आपने एचबीओ पढ़ा, वैसे ही this is the second and last reaction जो आपके सिलेबस में है, JEE Main और Advanced के सिलेबस के अंदर ये दूसरी ऐसी रिएक्शन है जो एंटी मार्कोनिकोव प्रोडक्ट देती है। अब सर एंटी मार्कोनिकोव होते ही अच्छे से अच्छे के दिमाग में आता है, और बहुत ध्यान से समझना, भयानक इंपॉर्टेंट नहीं बोल रहा हूं मैं आपको, बहुत भयानक इंपॉर्टेंट बोल रहा हूं, इतनी ज्यादा इंपॉर्टेंट है ये। मैंने लिया H B R C C L four और मैंने एक बार लिया H B R P H C O O whole twice, है ना, ऐसे लिया, परोक्साइड लिया, यहां मैंने लिया परोक्साइड, या इसको ऐसे लिख लो परोक्साइड। आपको परोक्साइड दे रखा हो और आपको एच बी आर दिया हो, एक बार आप जो C C L four non polar solvent दिया हो, दोनों के अंदर जमीन आसमान का फर्क है। तो इसमें आंसर आता है सिंपल प्लस बनाओ, बी आर लगाओ, ठीक है, that is your electrophilic, electrophilic addition, ठीक है। इस वाले केस में आंसर आता है ये, सर ये तो उल्टा हो गया, सर जी ये तो उल्टा हो गया, ये तो एंटी मार्कोनिकोव हो गया, बी आर लगना यहां चाहिए था पर ये तो यहां लग गया, that is your anti Markovnikov site. पीछे से आवाज आ रही है सॉरी, तो बिल्कुल अद्भुत है। हाँ बेटा, ये इसीलिए इतनी काम की चीज है कि हम अगर कोई चीज यहां लगाना चाह रहे हैं उसके लिए शानदार चीज आती है। इसीलिए एचबीओ, एचबीओ में भी ओएच यहाँ लगता था, यहाँ पे इसमें बी आर यहाँ लगेगा। That is, that was very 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 important reaction. ये आपका है, इस, ये ये इसका रिएक्शन है फ्री रेडिकल एडिशन। तो अच्छा, ये भी फ्री, ये फ्री रेडिकल बनता है इसमें सर। अब मैं आऊंगा इसके मैकेनिज्म पे। क्वेश्चन तो आप कर ही लेंगे, क्वेश्चन में तो क्या ही है। क्वेश्चन अगर मैंने आपको अभी दिया होता, मान लो एक कोने में लिखता हूं मैं, ये लो एक कोने में एक आंसर बताओ। अब ये आया हुआ सवाल है एक, ये पता है मिक्स में यूज करते हैं हमेशा। मान लो मैंने ये दे दिया, ये एच बी आर और लिखा परोक्साइड, या तो हो सकता है आपको परोक्साइड बना के दे दे, जैसे ऐसे दिया R two O two peroxide लिख दे, या फिर ऐसे लिख दे, कुछ भी ये दे दे, ये दे दे, परोक्साइड लिख दे, are to O two peroxide दे दे। क्या करेंगे सर? ये आपकी मार्कोनिकोव साइट है सर, ये आपकी एंटी मार्कोनिकोव साइट है। So B R will be add on the anti Markovnikov site, so answer will be this one. Sir इसमें कुछ सिन एंटी कुछ नहीं, बिंदास तरीके से सब बनाइए, दैट इज योर आंसर। बस तो इतना आसान है क्या? बिल्कुल आसान है। कुछ कुछ पॉइंट्स जो बहुत इंपॉर्टेंट है वो हम उस पर डिस्कस करेंगे। मुद्दे की बात है, पॉइंट्स तो बड़े आसान हो गए, free radical intermediate, addition reaction, anti Markovnikov product obtained, मतलब ऐसा कोई पॉइंट है ही नहीं जो अलग है। हाँ, जो पॉइंट अलग है उस पर मैं बात करूंगा। अब बात करते हैं इसके मैकेनिज्म की, तो ध्यान से सुनिए, मैं बात करने जा रहा हूं इसके मैकेनिज्म। देखो, मैंने आपको क्वेश्चन करना तो सिखाई दिया, क्वेश्चन करना is not a big task of this reaction. Question तो बहुत ईजी हो जाते हैं। पहली स्टेप, दूसरी स्टेप, तीसरी स्टेप, चौथी स्टेप, ध्यान से सुनना। तो इतनी स्टेप से क्या, अरे भाई सबसे पहले आपने लिया है परोक्साइड, सबसे आपने पहले आपने क्या लिया, परोक्साइड, ये लिया। अरे ओ ओ वन दिख रही है क्या? अरे पीछे से बात भाई सुनो, ध्यान से सुनो। क्या आपको, क्या आपको ओ ओ बॉन्ड दिख रही है क्या? हाँ सर, तो तोड़ दो इसको, रखना नहीं है, बिल्कुल नहीं रखना इस बॉन्ड को, इस बॉन्ड को रख। सर इसको तोड़ेगा कौन? तोड़ेगा आपका सनलाइट। अच्छा तो यहां भी लाइट यूज करते हैं? जी हाँ, सनलाइट और यूवी रेज दोनों में से कोई भी, या हाई टेम्परेचर लेकर आप इस बॉन्ड को तोड़ सकते हैं। तो तोड़ दीजिए इस बॉन्ड को, P H C O O dot. अब आपको मैंने अभी बताया था कि सी ओ टू निकलना, हमने कोल्बे में भी कुछ ऐसा कुछ किया था कि जल्दी से ये टूट जाएगा, पी एच वाला पार्ट, ये वाला पार्ट, और आंसर आ जाएगा आपका, आपका बन जाएगा पी एच डॉट। ये पी एच डॉट आपका हो गया इनिशिएटर। अब आपके पास पड़ा है H B R, P H dot plus H dot. ध्यान से सुनिएगा, मैं बताऊं, वापस लिखता हूं, ध्यान देखिए, हमारे पास क्या था, पी एच डॉट, और हमारे पास क्या पड़ा है एच बी आर, और ये यहां से बॉन्ड को तोड़ देगा, बॉन्ड को, ये बॉन्ड को यहां से तोड़ देगा, और तोड़ते ही क्या बनाएगा, तोड़ते ही आप बताओ, दो पॉसिबिलिटी क्या बनाएगा, सोचो सभी लोग सोचो क्या बनेगा बेटा। यहां बनेगा पी एच एच मतलब benzene plus bromine dot plus bromine dot, और ये ब्रोमीन डॉट हमारी रिएक्शन को आगे से आगे लेकर, बहुत सारा ब्रोमीन है हमारे पास, बिंदास तरीके से रिएक्ट कराइए, बिंदास तरीके से रिएक्ट कराइए। ये लीजिए सर, आप ये बार बार ब्रोमीन क्यों लिखते हो, सी एल बी आर आऊंगा उस पर भी, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। ये लिया, अब तोड़ दो। अब आप मुझे बताएंगे कौन सा सही है, बी आर यहां लगा के डॉट ये बनाऊं या बी आर यहाँ लगा के डॉट यहाँ बनाओ। मैंने क्या किया, पाई बॉन्ड तोड़ी, यहाँ डॉट यहाँ डॉट, एक डॉट यहाँ से या, या तो ये जुड़ जाएंगे या वो जुड़ जाएगा, दोनों बना लिए। अब मैं आपसे पूछता हूं कौन सा सही और कौन सा गलत है। पीछे से आवाज आ रही है तो ये तो नो ही नो ही, कभी नो ही, ये कभी पॉसिबल नहीं है, because dot is a 1 degree unstable. यहाँ पे ये इलेक्ट्रॉन दे रहा है, इलेक्ट्रॉन देने की वजह से ये थोड़ा स्टेबल है। 2 degree dot is much more stable than 1 degree dot, so that is more, more stable. इसीलिए ये वाला सही है और ये वाला गलत है। I hope आपको मेरी बात समझ में आई होगी। ये लिया बी आर डॉट, ठीक है। अब आपके पास एरो मौजूद है। अब सर अब कौन है? अरे भाई एच बी आर बहुत सारा, बहुत कम कंज्यूम हुआ, बहुत सारा पड़ा हुआ है ये एच बी आर। आप बताओ कौन रिएक्ट करेगा? अरे सर आप बचपन से यही तो सिखा रहे हो मैं कि ये डॉट यहां से इस बॉन्ड को तोड़ देगा और एच डॉट से रिएक्ट कर जाएगा। And what you are going to get, you are going to get B R, यहां लग गया एच और क्या फ्री हो गया? बी आर डॉट। ये बी आर डॉट आपका फ्री हो गया और ये बी आर डॉट, अरे वाह, पीछे से चिल्लाने की आवाज आ रही है, शर्ट खोल के लोग नाच रहे हैं कि सर समझ में आ चुका है, अब ये बी आर डॉट वापस से यहाँ काम आ जाएगा। ये तो सर चेन रिएक्शन हो गई। Radical reactions mostly chain reaction ही होती है। अब आप खुद सोच सकते हैं कि ये चेन रिएक्शन घूमता रहेगा। That is your, that is your propagation. पिछले नॉलेज के आधार पर बता रहा हूं, ये है आपका प्रोपेगेशन, ये है आपका इनिशिएशन। क्यों सर? अरे भाई इसने इनिशिएट किया, जैसे ही ये बना था बी आर डॉट, इसने रिएक्शन को इनिशिएट किया, इधर प्रोपेगेशन है। अब ध्यान से सुनना सर, वो कहाँ है टर्मिनेशन? तो जो जो डॉट बच गए हैं, ये, ये डॉट हो गया, बी आर डॉट हो गया, इन सबको जोड़ लेना आपस में, आंसर वही आएगा। लेकिन हाँ, अब अगर हम बात करें कि सर ये हो गया, ये प्रॉपर मैकेनिज्म बताया भाई, ये क्लास में बताते हैं, मैं आपको manzil में 1 shot में बता रहा हूं कि मैं चाहता हूं कि इस रिएक्शन को आप तमीज से सीखें। अब इसमें सवाल आ सकता है आपके JEE Mains के अंदर या Advanced में कि ये काम एच सी एल और एच बी आर में नहीं होता। H C L, sorry H I, B R तो हो ही रहा है, एच सी एल और एच आई में नहीं होता, एच सी एल और एच आई में ये काम नहीं होता, ये पॉसिबल ही नहीं है। सर क्यों? क्यों सर? क्योंकि एच सी एल में, मैं आप लोगों से सोचने को बोलता हूं, एच सी एल में इन दोनों स्टेप में एक स्टेप, आपको पता है जब मैं ऑफलाइन पढ़ा रहा होता हूं या जब मैं अभी आपके टॉपर बैच में पढ़ा रहा था PhysicsWallah के द टॉप मोस्ट बैच में पढ़ा रहा था, उस बैच में जब बच्चे को मैंने पूछा, बच-, सभी बच्चों ने एक बार में आंसर कर दिया सर ये इसका आंसर ये होगा। तो मैं अब आप लोगों से पढ़ते हुए मैं पूछना चाहता हूं, जो जो मेरी इस बात को सुन रहा है पूछना चाहता हूं, आप मुझे बताइए एच सी एल में कहाँ लोचा आएगा? तो एच सी एल में क्या चेंज होगा? अल्कीन तो वही रह जाएगी, यहाँ आएगा सी एल डॉट, यहाँ आएगा एच सी एल। आपसे पूछता हूं एच सी एल में कौन सी स्टेप एंडोथर्मिक आने वाली है, सोच समझ के बताइए। सर एच सी एल में शायद ये स्टेप एंडोथर्मिक आएगी, जल्दी सोचिए। इन दोनों स्टेप में एक स्टेप पॉसिबल नहीं है अगर सी एल आया तो। हाँ बिल्कुल, पीछे से आवाज आ रही है सर स्टेप 4 is endothermic, is endothermic. क्यों सर? Cl डॉट तो बहुत जल्दी रिएक्ट कर जाएगा, Cl dot is a highly reactive species, फटाफट रिएक्ट कर जाएगा, लेकिन HCl ब्रेक नहीं होगा, लेकिन HCl ब्रेक बहुत मतलब एनर्जी लगेगी। तो ये स्टेप एंडो हो गई, ये स्टेप एक्सो हो गई, एक भी एंडो हो गई तो स्टेप नहीं होगी, एनर्जी नहीं मिलेगी, तो हम रिएक्शन नहीं कर पाएंगे। अब एच आई में सर, एच आई में I dot H I, H I तो इजीली टूट जाएगा, एच बी आर से भी इजीली टूट जाएगा, इसीलिए वो तो एक्सो हो गया, लेकिन I डॉट खुद इतना स्टेबल है कि रिएक्ट नहीं करता, उसी के चलते ये इसके अंदर स्टेप थ्री इज एंडोथर्मिक, एक में स्टेप फोर एंडोथर्मिक है, या ऐसे बोलो कि प्रोपेगेशन की पहली स्टेप आपकी एंडो है आई के केस में, और, अ, S C L, S C L, C L के केस में step two is your endothermic. I hope आपको मेरी बात है समझ में आ रही हूं। ये था S C L H I peroxide. तो मतलब क्या करना है sir, peroxide effect is operative only and only in case of HBr। मतलब HBr peroxide आए तो पेरोक्साइड इफेक्ट लगाना है, HCl और HI के साथ कभी पेरोक्साइड इफेक्ट ऑपरेट नहीं होगा। और तो और अगर आपको HCl या HI में आ भी जाए तो आप सिंपल जो आज तक करते आए हैं, मान लीजिए आपको क्वेश्चन ऐसे दे दिया प्लस HCl peroxide, तो आपको दिमाग नहीं लगाना है, इसका होने या ना होने से सिस्टम में रत्ती भर भी फर्क नहीं पड़ता। सिंपल सा प्लस बनाइए, Cl लगा दीजिए, दैट इज आंसर। अच्छा तो इतना ही करना है, हाँ जी। आपको केवल पेरोक्साइड का कब सोचना है, HBr के केस में। और मैं फिर बोल रहा हूं दिल पे हाथ रख के, आप लोगों को आईआईटी के पेपर की कसम है, आने वाला जो भी बच्चा इस वीडियो को देख रहा है और वो आईआईटी देने वाला है, तो मैं आपको फिर बोलूं, आपको जेईई एग्जाम की कसम है, इस रिएक्शन को बिना पढ़े कहीं पर भी, इस रिएक्शन को बिना पढ़े जरा सा भी मूव मत करना, इस रिएक्शन को बिना पढ़े कहीं भी मूव मत करना, दैट्स इट। ये आपको आना चाहिए। चलिए आगे, ये था हमारा पेरोक्साइड इफेक्ट, खराश इफेक्ट, पर इसमें एंटी मार्कोनिकोव एडिशन होता है, ये पार्ट हुआ, एक पार्ट हो गया। अब हम आगे मूव करेंगे। Now we are moving toward the next reaction known as ozonolysis. अच्छा सर ये भी है क्या, चलो एक काम करते हैं, ओजोनोलाइसिस से पहले एक रिएक्शन पढ़ेंगे, इसका नाम है एनबीएस। एनबीएस पढ़ा होगा आप सब लोगों ने, आप सभी लोगों ने पढ़ रखा है एनबीएस। एनबीएस, एनबीएस का फुल फॉर्म लिख देता हूं मैं। एनबीएस का फुल फॉर्म है एन ब्रोमो एनबीएस का फुल फॉर्म है एन ब्रोमो। मुझे तो आज तक बुरा लगता है, मैं जब भी कोई इंटरव्यू लेता हूं तो लोगों से पूछता हूं एनबीएस की फुल फॉर्म क्या है, लोग चिल्ला के बोलते हैं एन ब्रोमो सक्सीनामाइड। गलत जवाब है। NBS has a full form N bromo succinimide, N bromo succinimide, that is the full form of NBS. NBS की फुल फॉर्म है N bromo succinimide, N bromo succinimide. What is the structure sir? Succinic, देखो याद नहीं करना, सक्सीनी मतलब सक्सीनिक एसिड से बना है। ये रहा succinic acid, OH OH, यहाँ भी COH, ऊपर भी COH, लेकिन इमाइड है, पहले अमाइड, सक्सीनामाइड क्या होगा? ये होगा आपका सक्सीनामाइड, ये होगा आपका सक्सीनामाइड। और हीट करने पे जो आप इसमें अमोनिया निकालेंगे, इससे जो बनेगा वो है आपका सक्सीनीमाइड, ये है आपका सक्सीनीमाइड। तो N पे bromo, it means the N पे ब्रोमो, N bromo, तो N पे लग गया ब्रोमो और बाकी part succinimide. This is your, this is your N bromo succinimide, NBS, that is your NBS। और वाह सर, नाम में भी इतना इंपॉर्टेंस, बिल्कुल हमें हर चीज तमीज से करना चाहिए। और इसका सबसे बड़ा यूज, ये बस अपने जहन में गोट लेना, इसका सबसे बड़ा यूज है अलाइलिक, दिखाता हूं मैं आपको, एंड बेंजाइलिक पोजीशन पर, only allylic and benzylic position पे बी आर सब्स्टिट्यूट करता है, बी आर लग जाता है। अच्छा मतलब सर नहीं समझ में आया सर, समझाता हूं, by free radical, by free radical intermediate. अच्छा सर इसका मैकेनिज्म बहुत लंबा होता है, मैं अपने अच्छे वाले Batch में बताता हूँ, काम नहीं आता, फिर भी बच्चों की इच्छा होती है कि बताओ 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 सर, हमें तो बताओ, हमें जानना है, तो मैं उनको बताता हूँ, मैं उन लोगों को बता देता हूँ। तो अब आप लोगों को मैं इतना बोलना चाहूंगा, एनबीएस आप लोगों के सिलेबस में इसका मैकेनिज्म उतना डेप्थ में नहीं है, लेकिन हाँ Free Radical हमारे काम का है। सर कोई एग्जाम्पल देके समझाओ सर। ये लिया अलाइलिक क्या होता है, अब मैं आपको सिखाऊंगा अलाइलिक और बेंजाइलिक। बच्चों पूछो अलाइलिक क्या है, बेंजाइलिक क्या है, तो भैया डबल विनाइल होता है डबल बॉन्ड पे, इस डबल बॉन्ड पे कुछ लगाओगे इस कार्बन पे तो वो हो गया विनाइल। डबल बॉन्ड के बाजू वाले कार्बन पे कुछ लगाओगे वो होता है एलाइल। अच्छा तो मतलब इस वाली पोजीशन को बोलते हैं एलाइल पोजीशन। और बेंजाइलिक क्या हुआ सर, तो बेंजीन के बाजू वाला कार्बन, बेंजीन के बाजू वाले कार्बन को बोलते हैं बेंजाइलिक कार्बन। तो बेंजाइलिक कार्बन पे होने वाली रिएक्शंस को बोलते हैं बेंजाइलिक सब्स्टिट्यूशन। या आप ऐसा बोलो एनबीएस का मान लो ये लिया, एरो लिया मान लो मैंने, इसमें मैंने लिखा एनबीएस, तो आपको क्या सोचना है सर अलाइलिक और बेंजाइलिक पे बनेगा, तो पहले हम क्या करेंगे, हम बनाएंगे फ्री रेडिकल। सर ने बताया फ्री रेडिकल। अब यहां हम देखो, एक तो इसको रेजोनेंस भी करवाना है, तो रेजोनेंस करवाइए, डबल और डॉट। अरे इत्तेफाक से दोनों ही क्या है, सेम है, तो हमें बी आर लगा दो, दैट इज योर, इधर लगाओ उधर लगाओ, बात तो सेम है। अगर दोनों अलग होते तो दो आंसर आते, फिर स्टीरियो पूछता तो स्टीरियो से करते, लेकिन हमें यहाँ सिंपल सा आंसर बनाना है ये, और ये आपका आंसर है। सो that is NBS. मान लो टोल्यूइन होता, देखो इसमें सवाल आ सकता है, टोल्यून होता और टोल्यून पे कोई एनबीएस पूछता तो क्या करते, चुपचाप एच हटा के बी आर लगाते एंड आपका आंसर आता बेंजीन पे C S two B R, benzene पे C S two B R, that is NBS. Allylic और बेंजाइलिक, डबल बॉन्ड के बाजू वाली और बेंजीन के बाजू वाली पोजीशन, उसको बोलते हैं अलाइलिक और benzylic. That is NBS for all of you. ये था एनबीएस, जल्दी से लिख लीजिए, लिख लीजिए, छाप लिया, आगे चल। अब इजी सा है, एनबीएस करना क्या है, है ना। चलिए आगे चलते हैं। अगली रिएक्शन, बहुत इंपॉर्टेंट रिएक्शन, और रिएक्शन का नाम है ओजोनोलाइसिस। है बोर्ड महाराज सही ले लो, सही, बहुत सही, ओजोनोलाइसिस। अबे नाम में ही लोग पूछते हैं नाम में क्या रखा है, हमने कहा नाम में ही सब कुछ रखा है। ऑर्गेनिक वाले तो नाम में ही सब कुछ ढूंढ लेते हैं, हम तो वो लोग हैं जो ऑर्गेनिक वाले नाम में ही सब कुछ ढूंढ लेते हैं। ओजोन ओ थ्री, लाइसिस मतलब ब्रेकिंग, अच्छा तो ओजोन के द्वारा ब्रेकिंग, ओ थ्री के द्वारा बॉन्ड की breaking is known as, reaction is known as ozonolysis, ozone के द्वारा लाइसिस। सर कैसे करना है, आओ बच्चों तुम्हें सिखाए हैं रिएक्शन ओजोनोलाइसिस की। C S two double bond C S two ये लिया। सर ये क्यों लिया, कुछ और ले लो, अरे कुछ और ले लो, तो अल्कीन पे ही करना है, हाँ अल्कीन पे ही करना है, अल्काइन पे भी होती है पर हम अल्कीन पे पढ़ेंगे। आईआईटी में जब जब सवाल आया इस पर बॉन्ड तोड़ दो, तोड़ दे, तोड़ दो। तोड़ने के बाद आप लोगों को बताना चाहूंगा, तोड़ने के यहाँ पे दो तरीके हैं, बहुत ध्यान से सुनिएगा, बहुत ज्यादा ध्यान से। एक रीजन देखो, मैं इसका मैकेनिज्म सिखाऊंगा, बहुत लंबा मैकेनिज्म है। ओ थ्री ओजोन, सेकंड लेते हैं जिंक। मैं आपको बचपन में ही बता चुका हूं, एक जिंक के साथ पानी लिया, ये लिया, एक बार लिया ओ थ्री और with water, simple water. Sir पानी तो दोनों में है, लेकिन यहाँ जिंक नहीं है, या इसके साथ आप ले लीजिए परोक्साइड एच टू ओ टू, वो भी चलेगा, एच टू ओ टू भी चलेगा। अब सर दोनों में फर्क है क्या? हाँ बता दूं मैं आप लोगों को, कुछ लोग दुनिया में कहते हैं ना भगवान जोड़ियां ऊपर से बना के भेजता है, पीछे से आदमी खुश हो रहा है। सर आपको कैसे पता हमारे बारे में? अरे भाई सुनो तो सही, देखो तो सही, ध्यान से देखिए। कुछ लोग ऐसे दुनिया में पाए जाते हैं जिनकी अफिनिटी, जिनकी पागलपन ऑक्सीजन के लिए बहुत ज्यादा होता है। जिंक, फॉस्फोरस, सल्फर, जिंक में बनेगा ZnO। They are known as, they are known as oxygen trapper. ये ऑक्सीजन को जितना जल्दी हो सके उतना ट्रैप कर लेते, खींच लेते हैं अपनी तरफ, पागल होते हैं ऑक्सीजन के लिए। ZnO, POPS3, आहा, फॉस्फोरस ऑक्सीजन, मजा आ गया, मजा आ गया। SOMe2, DMSO बोलते हैं इसको। ये सब ऑक्सीजन को ट्रैप कर लेते हैं। सर ट्रैप से क्या फायदा हुआ? अरे भैया O3 में पेरोक्सी लिंकेज है, एक ऑक्सीजन फ्री होगा, उस ऑक्सीजन को फ्री होने से पहले ही ये ट्रैप कर लेते हैं कि तुम हमारे पास आओ, उससे फर्दर रिएक्शन नहीं होती। सर कैसे? आओ ध्यान से, तमीज से, एकदम दिमाग लगा के अपना भेजा यहीं रखना और समझते जाइए आपको करना क्या है। आपने जैसे ही ये बॉन्ड तोड़ी, इसको भी ऑक्सीजन दो, इसको भी ऑक्सीजन दो, मतलब सर CH2 था, डबल बॉन्ड था, O लगा दो, डबल बॉन्ड तोड़ो, O लगाओ, इधर भी उधर भी। अच्छा तो इधर क्या बना, इधर भी क्या बना, C H H double bond O, तो सेम ही बन गए फॉर्मल्डिहाइड, तो दो मोल फॉर्मल्डिहाइड बना। ये है सर, यही ये जिंक का क्या यूज है? O3 ने तो मैं आपको बताऊंगा मैकेनिज्म क्या है। ये दोनों ने मिलकर क्या किया, बॉन्ड को तोड़ दिया। इतना ही करना है सर, इतना ही करना है क्या? हाँ जी, केवल इतना करना है। मैं आपको एग्जांपल्स के साथ, अभी मैं आपको दस एग्जांपल, पांच एग्जांपल, सात एग्जांपल लूंगा, जहां आपको एक एक बॉन्ड को तोड़वाऊंगा। तो ये लिया, क्योंकि ना इस रिएक्शन के बाद, ओजोनोलाइसिस के बाद मुझे ऐसा लगता है कि कहीं ना कहीं अल्कीन और अल्काइन का पार्ट खत्म हो जाएगा। अल्काइन की कुछ एक दो रिएक्शन बची है, वो मैं आपको ऐसे ही करवा दूंगा बहुत जल्दी। एरोमेटाइजेशन बचा है, बेंजीन बनाना सिखा दूंगा, बहुत इजी पार्ट आपका हो जाएगा कवर। आपको कुछ क्वेश्चन फिर मैं आपको आर ए स्पेशल कराऊंगा, धमाधम तीन चार, तीन चार या एक, या फिर एक लूंगा तो बहुत बड़ा लूंगा, या तीन चार कराऊंगा, तीन चार आपको आर ए स्पेशल कराऊंगा, रोहित अग्रवाल स्पेशल, वो सॉल्व करेंगे। फिर हम मूव करेंगे बेंजीन की तरफ। आइए मूव करते हैं O three S two O. अब ये क्या है सर, इसमें क्या करना है? इस वाले केस में एक चीज ध्यान रखनी है बस, इसको तो बनाना ही है, इनको चेक करना है कि यहां पर जितने H हैं CO वाली बॉन्ड के बाजू जुड़े हुए H, इन सबको OH बनाना है। हाँ हाँ, दिस इज नोन एज, इसको बोलते हैं, इस, इसको बोलते हैं रिडक्टिव ओजोनोलाइसिस। रिडक्टिव क्यों? क्योंकि रिड्यूस मतलब इसमें क्या होता है, जिंक जो है, जिंक, वो जिंक जो है आपका, वो आपका ट्रैप कर लेता है। इस वाले केस में क्या होता है, ध्यान से सुनना, ऑक्स, इसको बोलते हैं ऑक्सीडेटिव। वापस अल्डिहाइड, आप सब लोगों ने पढ़ा है, अल्डिहाइड में H हटाओ OH लगाओ, तो कार्बन डबल बॉन्ड था ही, इधर भी OH, इधर भी OH, ओहो दो OH एक कार्बन पे, that will convert into C double mono double mono CO2। तो यहाँ पे दो मोल CO2 बन जाएगी। क्या बन जाएगी भैया? दो मोल CO2। क्या बनेगी? दो मोल CO2। तो दो मोल CO2 बाहर हो जाएगी इसके द्वारा, H हटा के OH, H हटा के OH, H हटा के OH, H हटा, सर इसको एग्जाम्पल और डेप्थ में लाऊंगा अभी, टेंशन मत ले। ये हुआ, इसको बोलते हैं, इसको, इसको बोलते हैं ऑक्सीडेटिव ओजोनोलाइसिस। ये है आपका ऑक्सीडेटिव ओजोनोलाइसिस। मतलब सर ये कैसे हुआ, ये क्या हुआ? एक्चुअली में क्या होता है, ये जो नेसेंट दो ऑक्सीजन तो आपके आगे, एक ऑक्सीजन बचता है नेसेंट ऑक्सीजन, वो ऑक्सीजन अगर आपने रोक लिया इससे तो, तो ये हो गया और वो रुक गया, रुक गया जो होना। अगर ये नहीं रुका, नहीं रुका तो H2O के साथ H2O2 बना लेगा, या ये ले लो, ये दोनों लोग मिलके क्या करेंगे, H को हटा के क्या लगा देंगे, OH, जितने भी H हैं। अब एक H है तो एक OH लग जाएगा, या दो H थे सर कहाँ लगाना है H, carbon पे, अरे भाई जहां CO bond है उससे अटैच। एग्जाम्पल समझाता हूं, अपने आप चीजें समझ में आएंगी। पहला एग्जाम्पल मेरे साथ साथ सॉल्व करने की कोशिश करना, आप गलत करोगे कोई बात नहीं, मैं आपको सिखाऊंगा, गलत करने से ही आदमी सीखेगा। ये देखिए, एक में रिडक्टिव, एक में ऑक्सीडेटिव, लिख दीजिए रिडक्टिव ओजोनोलाइसिस आरओ और एक ऑक्सीडेटिव ओजोन ओ। ठीक है, कोशिश करो मेरे साथ साथ, मेरे संग संग कोशिश करें भाई लोग। पीछे से आवाज आ रही है, ये तो बहुत इजी है भाई, इजी तो है लेकिन सोचना तो आपको पड़ेगा ना। ट्राई करें, कोशिश करें भाई लोग, कोशिश करें भाई लोग, please try the questions, questions को करने की कोशिश करें, ट्राई करें। अगर आपसे हो रहे हैं बहुत अच्छी बात है।
यहाँ दिया है O three zinc S two O, ये O three zinc S two O. यहाँ मैंने छह क्वेश्चन लिए हैं, हर वेरिएशन पे सवाल दिए हैं मैंने, यहाँ पे हर वेरिएशन के क्वेश्चंस दिए हैं आप लोगों को। ये थोड़ा सा हो सकता पार्ट कट जाए, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, मैं, मुझे ऐसा लग रहा है कि शायद बोर्ड इधर हो जाएगा, कोई बात नहीं, इधर कर लेते हैं। आप, आपको मैंने हर वेरिएशन देने की कोशिश की हुई है, तो अपन इसको यहाँ ले देते हैं। कोशिश की है मैंने कि आपको मैं हर तरीके से समझा सकूं। ये सर आओ कोशिश करें, आंसर निकालें। सर करना क्या था सर, मैं भूल गया। आप भूल गए तो कोई बात नहीं, मैं यहाँ फिर आ जाता हूँ। पाई बॉन्ड को तोड़ो, डबल बॉन्ड लगाओ, मतलब सर सी एच से दिमाग नहीं लगाना भाई, C H double bond O, आय हाय, C H O plus C H two double bond O, C H two double bond O. अच्छा आपका एसिटल्डिहाइड, इथेनल, इथेनल, और ये आपका हो गया formaldehyde, methanal, ethanal and methanal obtained. Sir आपने हमें क्या सिखाया उसके इसके अंदर? आपने बोला एच। अब सर ये एच हटाने की ये एच, बच्चों का कंफ्यूजन बता रहा हूं। मैंने क्या बोला था, सीओ पे जो एच है, सीओ वाला एच एक ही है, तो उसको अपन ऑक्सीडाइज करेंगे, C H three C double bond O, यहाँ जो एच था वो बन जाएगा ओ एच। अच्छा एसिड बन गया, हाँ जी, यहाँ बन गया एसिटिक एसिड। इससे क्या बनेगा सर, यहाँ तो दो दो एच है, दोनों को हटाओ, ओ एच, तो यहाँ क्या बन जाएगा सी ओ टू, इससे बना सी ओ टू, इससे बना एसिटिक एसिड। तो ऑक्सीडेटिव ओजोनोलाइसिस से बना एसिटिक एसिड और सी ओ टू रिडक्टिव बना एसिटल्डिहाइड और फॉर्मल्डिहाइड। उम्मीद आपको मेरी बात समझ में आ गई हो। पता है आपको Advanced के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। पता है Advanced में सवाल कैसे पूछता है, ये कंपाउंड के कैनिजारो देगा, ये देगा, वो देगा, इस तरीके से मिक्स करके इस रिएक्शन का यूज किया जाता है। तो very very important reaction for all of you. ये वाला आओ तोड़ो, कुछ नहीं करना भैया, C H three C H double bond O, वाह, plus C H three C double bond O C H three, ये पार्ट था, इसको ऐसे लिख दिया, ऐसे लिख दिया मैंने घुमा के, ठीक है ना, ये लिया। अब इसको करो ऑक्सीडेटिव में, ये क्या बनेगा, ये सी एच थ्री ऐसे ही रहेगा, C double bond O O H plus ये, सर इसका क्या करें भैया, ये तो आप इस पर सीओ के पास एच तो है ही नहीं, इस सीओ के पास, इस कार्बन के पास एच है, इस सीओ के पास कोई एच नहीं है, तो ये कंपाउंड चाहे रिडक्टिव कराओ चाहे ऑक्सीडेटिव कराओ सेम रहेगा। कितनी धांसू चीज है, मतलब सर ऐसा भी हो सकता है कि रिडक्टिव और ऑक्सीडेटिव से आंसर एग्जैक्टली सेम आए। यहां देख लो ऐसा का ऐसा हुआ है, हो नहीं सकता, हो गया है, यहाँ सेम आ गया, इससे यह लगाया। कभी हो सकता है दोनों, अगर मान लो यही यूनिट यहाँ होती तो रिडक्टिव में ऑक्सीडेटिव में दोनों आंसर क्या आता, सेम आता। अब हमें ये दिया है, अब उल्टा दिया है आपको, रिएक्शन के बाद प्रोपेनल बना, चुपचाप प्रोपेनल बना लो, ये है आपका प्रोपेनल, और एसीटोन बना, एसीटोन, ये रहा एसीटोन। अब क्या करूं सर, इन दोनों को जोड़ दो। समझ में आ रही होगी कि ये डबल बॉन्ड कैसे बनी होगी। यहां इन इस कार्बन और इस कार्बन के बीच में क्या रही होगी, पाई बॉन्ड रही होगी, उसको तोड़ा होगा और ये बन गया होगा। सर तो ऊपर जैसा हो गया, हाँ वैसा ही कुछ सवाल है, देख सकते हो। ऐसे बनाओ, ये रहा कार्बन, यहां से लो डबल बॉन्ड और ये कार्बन ऐसे, ओहो ऐसे आपको ज्वाइन करना है। एक बार और बता रहा हूं, देख लो इसको तोड़ के देख लो, सेम बना। कभी इसे रिवर्स चेक करना हो तो जो बनाया उसको तोड़ के देख लो, यही बन जाए, समझ जाओ कि यही काम किया है। ये है रिवर्स क्वेश्चंस, ओजोनलेस कैसे सवाल आ सकते हैं। फिर तो आईआईटी क्या करता है, ये करा के ये करवा ले, फिर इससे कुछ और रिएक्शन करा देता है। आपको समझ में आना चाहिए। और सर बेंजीन भी टूट जाएगा, हाँ बेंजीन, डिस्क्लेमर, बेंजीन हमें तब तक नहीं तोड़ना जब तक कि आदेश ना दिया हो। अगर क्वेश्चन में आपको देख के समझ में आ रहा है कि बेंजीन भी तोड़नी है तो तोड़ दो, ऑप्शन देख के समझ में आएगा। अगर बेंजीन पे, अगर बेंजीन के अलावा मान लो यहाँ एक पाई बॉन्ड होती है ऐसे ये, तो पहले हम ये पाई बॉन्ड तोड़ते हैं ताकि एरोमेटिसिटी में डिस्टर्बेंस ना हो, हमारी एरोमेटिसिटी कोई डिस्टर्ब ना हो। अगर मैंने ये लिया होता तो क्या होता, कुछ नहीं, पाई बॉन्ड तोड़ दो सर, एक ही तोड़नी है, तीन सब तोड़ो, एक एक करके तोड़ते हैं, आओ एक एक करके देखो, इसमें थोड़ी मेहनत लगती है। ये लिया double bond O, double bond O, double double, ये बना, सही है, मैंने पाई बॉन्ड तोड़ दिया। अब फिर से इसको तोड़ दो तो क्या बनेगा, ये बॉन्ड तो रहेगी, डबल बॉन्ड ओ, यहाँ डबल बॉन्ड ओ, अच्छा ऊपर रहा सी एच ओ, फिर सिंगल बॉन्ड, फिर C H O, C H O, C H O, ये रहा। और यही चीज यहां भी मिलेगी, इस यही चीज यहां भी मिलेगी, तीन मोल ये बनेगा। जिसको नहीं समझ में आया वो एक बार अपनी कॉपी निकाले, एक बार अपनी कॉपी निकालें और एक बार चेक करें, फील ना आ जाए नाम बदलना। ये लिया सी एच ओ, ये लिया सी एच ओ, ये रहा C H O, C H O. Oxidative में ज्यादा क्या होता, ये बन जाता है सी ओ एच, यह सी ओ एच, बस इससे ज्यादा फर्क नहीं आता। ये है ओजोनोलाइसिस। इसमें सर, इसमें दोनों पॉइंट को तोड़ना है। जिन बच्चों को थोड़ी फील आ जाए वो एक साथ भी तोड़ सकते हैं। ये लिया, पीछे सवाल ऐसा हम तो किसी को भी तोड़ सकते हैं, बेटा तुम तो महान हो। ये लिया, देखो मैं तो जो है वो बना रहा हूं, ये ये डबल बॉन्ड ओ, ये वाला, ये पार्ट टूट गया। फिर ये बॉन्ड जो टूटी है सिग्मा बॉन्ड, सिग्मा बॉन्ड ऊपर डबल बॉन्ड ओ, डबल बॉन्ड ओ, ये दो आंसर आपको मिले। ऐसे सवाल आते हैं बेटा, आईआईटी में सवाल आते हैं। फिर आपसे इस पर अल्डिहाइड कीटोन वाले रिएक्शंस को करवाता रहेगा। आप लोगों को बिल्कुल हिम्मत नहीं हारनी है, ये सवालों को तो बहुत तमीज से करना है, सवाल आते ही आते हैं आईआईटी में। इस सवाल की बात करूं सिक्स वाले की, सर क्या करना है, इसमें तो कुछ है ही नहीं, यही मॉलिक्यूल मिला है तो क्या करो सर, दूसरा मॉलिक्यूल नहीं, इसी में देखो एक दो, तीन, चार और पाँच। पहला और पांचवा कार्बन जो है वो, वो उनमें डबल बॉन्ड थी, इसीलिए टूटने पर ये बना। तो आप एक काम करें, पाँच मेंबर की रिंग बनाएँ, वन टू थ्री फोर फाइव। तो पहले और पांचवे के बीच में एक पाई बॉन्ड रही होगी, उस पाई बॉन्ड को तोड़ने पर यहाँ भी डबल बॉन्ड आया होगा, यहाँ भी डबल बॉन्ड, लेकिन वन वाले कार्बन पे एक मिथाइल भी लगा हुआ है, वो भी लगा दो। आपको मैं फिर बोल रहा हूं, JEE Main में ऐसे सवाल आते हैं जहां ओजोनोलाइसिस का उल्टा देकर क्या-क्या बन, क्या-क्या पॉसिबल है, फिर उससे रिएक्शंस करवाता है, कैनिजारो एल्डोल करवाता है, इसी पर एल्डोल करवा देगा। आप लोगों को वो करना आना चाहिए। सर क्या सोचना है? सोचना केवल इतना सा है कि डबल बॉन्ड हो जहां पड़ी है उसको जोड़ दो, चाहे ये डबल बॉन्ड हो, ये डबल बॉन्ड हो, इन दोनों कार्बन्स को जोड़ो और उनके बीच में एक डबल बॉन्ड लगा दो। इतना सा काम मेरे लिए कर लेना और आपका काम कंप्लीट हो जाएगा। और आपका काम क्या हो जाएगा? कंप्लीट हो जाएगा। ये बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट था ओजोनोलाइसिस, दिल से बोल रहा हूं। पहले आपको जुगाड़ सिखाया, कॉन्सेप्ट करवाया, क्वेश्चंस करवा दिए। अब मैं आपको आऊंगा इसके मैकेनिज्म वाले पार्ट पे, and then last reaction of the alkyne. Alkyne की भी रिएक्शन साथ में लूंगा और उस रिएक्शन का नाम है बर्च रिडक्शन। क्या नाम है? Birch reduction. हम यूज करेंगे बर्च रिडक्शन। अब ये एक बार, ये एक बार लिख लो, एक बार इसको देख लो ना। ये सवाल समझ में, समझ में कम आया, कोई बात नहीं, कॉपी पेन लीजिए, तोड़ने को नहीं आए पूछिए, डाउट पोर्टल है आपके पास, पूछिए, बिंदास पूछिए, पर पूछिए जरूर। उम्मीद आपको मेरी बात समझ में आई हो। अब इसका मैकेनिज्म बहुत भयानक मैकेनिज्म है, दिखाने की कोशिश कर रहा हूं केवल। ओ थ्री लिया, ओ थ्री ये लो, ये प्लस ये माइनस। देखना भाई लोग, मैं आपको सिखा रहा हूं मैकेनिज्म, जो जितना सिखा सकता हूं। मैंने इसका पूरा मैकेनिज्म तो मैंने, मैंने, आ, बैचेस में समझाया हुआ है, प्रयास में समझाया हुआ है, आ, प्रहार में समझाया, टॉपर बैच में समझाया हुआ है, सब में समझाया हुआ है। ये इलेक्ट्रॉन यहाँ दिया, तो को हाई फाई तो नहीं हो रहा? नहीं, बिल्कुल नहीं। This is complete from the basics. इसने इलेक्ट्रॉन दिए इसको, ये बॉन्ड यहाँ गई, यहाँ आया डेल्टा प्लस, उसने इसको इलेक्ट्रॉन दिए, तो ये बॉन्ड आपकी बॉन्ड ब्रेक हुई, ये आपकी बॉन्ड फॉर्म हुई, ब्रेक फॉर्म ब्रेक फॉर्म एक साथ चलता रहता है, बी एफ बी एफ, मतलब समझ गया ना, B form break form, sorry.
Form, break form, break form. पीछे सारे बी एफ बी एफ तो हम कुछ और, अरे भाई मैं वही बोल रहा हूँ, समझना मेरी बात को। पीछे वाला चिल्ला के बोल रहा है तो हम तो कुछ और ही समझ रहे हैं, तो भाई वही समझ लो तुम। ये लिया, बना क्या, C S two O O O इसको बोलते हैं molozonide, it is known as molozonide. और ये मोलोजोनाइड ब्रेक होकर क्या बना, क्योंकि, क्योंकि इसमें दो दो परोक्सी बॉन्ड है, ये भी परोक्सी ये भी परोक्सी, तो ये ऑटोमेटिक ब्रेक होकर क्या बनाता है, झोंपड़ी, हट। कैसे, C S two C S two रखा, ऊपर एक ऑक्सीजन ऐसे और दो ऑक्सीजन जो बच गए वो ऐसे, झोंपड़ी बनाता है, और इसको बोलते हैं molozonide. It is known as molo, sorry ये मोलो, मोनोओजोनाइड, मोनोओजोनाइड। मोलो से क्या बना, मोनोओजोनाइड। मैं तो इवन पता है Advanced वाले पार्ट में मोनोओजोनाइड निकालना भी सिखाता हूँ, Advanced बहुत कभी आ जाए तो, पर उतना डेप्थ में जाने की जरूरत नहीं है हमें। ये Advanced तक के लिए ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है कि मोनोओजोनाइड, ये सवाल आ सकता है मेंस के अंदर, during the reaction of the ozone with कौन सा इंटरमीडिएट बनता है, क्या बोलोगे, मोनोओजोनाइड। क्या बोलोगे, monoozonide, that is the intermediate for the ozone. फिर बाद में टूट जाता है ये, ऐसे ऐसे टूट जाएगा पूरा, वैसे तो ये, ये पेरोक्सी बॉन्ड टूटेगी, तो ये लात मार के ये जो ऑक्सीजन है ये मार मारेगा। अल्टीमेटली इन दो में से जो एक ऑक्सीजन, तीन में से एक ऑक्सीजन जो बचेगा उसको ट्रैप करने वाला मौजूद है नहीं है स्क्रीन पे, याद करके बताओ। <laughs> बोल रहे सर याद, अरे भाई क्या करना है, हमें ऐसा रिएजेंट डालना है जो ऑक्सीजन को ट्रैप कर ले, ऑक्सीजन ट्रैपर यूज कर लो, आपका काम हो जाएगा, आप वहीं रुक जाओगे जहां होना था। अगर नहीं यूज किया तो रिएक्शन बार बार होती रहेगी, अल्डिहाइड एसिड में जाएगा, फॉर्मल्डिहाइड CO2 में जाएगा, कीटोन कीटोन में रह जाएगा। लेकिन हाँ, that is your mechanism. अब हम डालते हैं पानी, पानी से टूट जाता है, that is the ozonolysis mechanism. कुछ काम का नहीं है लेकिन हाँ पता होना चाहिए। I hope आपको मेरी बातें समझ में आई हों। वो आसान सा है, इसीलिए आपको मैंने पहले सवाल करना सिखाया, अब फिर मैंने आपको इसका मैकेनिज्म बताया। दोनों पार्ट अलग-अलग किए, मैंने आपको एक साथ नहीं बताया कुछ भी, जानबूझ के अलग-अलग कराया ताकि आपको ध्यान रहे कि हम क्या कर रहे हैं। एक आखिरी रिएक्शन अल्काइन की है, फिर मैं आपको समराइज करूंगा। बिरजू, ये अगर हमारे हिंदुस्तान में होता तो लोग इसको बिरजू बोलते हैं, बाहर था तो लोग इसको बर्च बर्च बोलते हैं, बर्च कई लोग बिर्च बोलते हैं, बिर्च बोल लो, बर्च बोल लो, बिरजू बोल लो, बर्च बिरजू बर्च कुछ भी बोलो भाई, पर अल्टीमेटली दिस रिएक्शन, ये रिएक्शन पे सवाल Advanced में इस साल आया है, JEE Advanced में सिंगल हैंडेड क्वेश्चन इसके ऊपर आया है। मैं आपको सिखाने जा रहा हूं इसका कॉन्सेप्ट, और इस कॉन्सेप्ट से आप मानोगे नहीं, आप अल्काइन की भी रिएक्शन को सीख जाओगे, आप अल्काइन की रिएक्शंस को भी साथ ही साथ सीख जाओगे। आपको अल्काइन की रिएक्शंस भी आप एक दूसरे साथ सीख जाओगे कि ये बहुत इंपॉर्टेंट रिएक्शन है। आप कम से कम 10-12 स्टार इसके ऊपर कर सकते हैं। आपको पता है Rohit Sir हैं तो स्टार बनेंगे ही बनेंगे। मोस्ट इंपॉर्टेंट रिएक्शन ये 21 में, सॉरी लास्ट ईयर क्वेश्चन आया है इसके ऊपर, आप लोगों को भी करना है। इतनी इंपॉर्टेंट रिएक्शन है ये। This is a very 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 important reaction. जल्दी से इसका हेडिंग डाल लीजिए, हम भी जीतते हैं जल पी लें, हम भी जितने जल। चलिए शुरू करते हैं बर्च रिडक्शन। देखो क्या है इसमें, हम लेते हैं R C triple bond C R. ध्यान से सुनना, इसमें तीन पार्ट है, triple, terminal triple and benzene. Benzene पे क्वेश्चन आज तक आईआईटी के अंदर आया नहीं है, पर मैं चाहूंगा कि आप लोग उसको करें, क्योंकि ये सब ये बोला करते थे ये कभी नहीं आएगा, आता नहीं है, पर ये इस साल आईआईटी में आ गया। तो हमारा फर्ज बनता है कि इसको हम बहुत तमीज के साथ सॉल्व करें। पहले हम ले, इसमें हम लेते हैं सोडियम इन लिक्विड अमोनिया। ये एक सॉल्यूशन होता है, कोलोइड सॉल्यूशन, और आपने शायद इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री में पढ़ा भी हो कि ये एक ब्लू कलर सॉल्यूशन है। ये एक ब्लू कलर सॉल्यूशन है। ये आपका क्या है? ब्लू कलर सॉल्यूशन है। ब्लू कलर सॉल्यूशन के चलते अब इसका मेन रोल की नहीं है, देखो सिखाता हूं मैं आपको। सोडियम का काम क्या है? इलेक्ट्रॉन देना। अरे भाई सोडियम का काम क्या है? इलेक्ट्रॉन देना। पीछे से आवाज इलेक्ट्रॉन का बचपन से सिखा रहे हो। मैंने क्या बोला? इलेक्ट्रॉन देगा, किसको देगा? मान लेते हैं एक जगह डेल्टा प्लस है, एक जगह डेल्टा माइनस है। मैंने इलेक्ट्रॉन क्या चाहते हो? उसने बोला, चिल्ला कर बोला, सर मैं तो पहले एसिड बेस चाहता हूं, मैं पहले एसिड बेस चाहता हूं कि अगर एसिड बेस हो जाए तो मजा ही आ जाएगा। एसिड बेस कहां से लाऊं, लेकिन पॉसिबल ही नहीं है, तो एसिड बेस नहीं हो पाएगी। तो अब क्या करें? तो पाई बॉन्ड पर अटैक किया, और पाई बॉन्ड पर जैसे ही अटैक किया, ध्यान से सुनिएगा, इलेक्ट्रॉन ने अटैक किया पाई बॉन्ड पर, इसको इलेक्ट्रॉन जरूरत है। यहाँ देखिए तो बना, देखो सीधा जुगाड़ तो सिखाई दूंगा मैं आपको। अटैक किया तो आर सी, इसको इलेक्ट्रॉन दिया, यहां आया Free Radical. आपको मैंने अभी सिखाया था स्टार्टिंग में, एक इलेक्ट्रॉन गया है, डॉट बना, बॉन्ड टूटी, डबल बॉन्ड, यहां क्या आया? माइनस चार्ज, और बना आर। आर आर डैश ले सकते हो, कोई दिक्कत नहीं, ये लिया। लेकिन अब यहां मुद्दे की बात, एक तरफ एक इलेक्ट्रॉन, दो इलेक्ट्रॉन, दोनों सेम साइड रहे तो क्या करेंगे? Highly repulsion. सो इसीलिए होता क्या है, आर सी, कि एक इलेक्ट्रॉन और ये माइनस चार्ज अपोजिट रहते हैं, एंड ये बन जाता है आर और आर, क्योंकि रिपल्शन मिनिमाइज करने के लिए both will become the opposite direction. So इसीलिए अब आपको अगर ये ध्यान है ना, सर वर्क में क्या था, इलेक्ट्रॉन जाएगा, डॉट माइनस बनेगा, दूर रहेंगे, इतना समझते समझ जाओगे कि ये आर और आर ये कहाँ हो गए, अपोजिट डायरेक्शन में हो गए। That's why trans alkene. फिर इसको क्या करेंगे, अमोनिया यहाँ एच देगा, अमोनिया क्या करेगा, कई बार इथेनॉल भी यूज करते हैं, पीछे से आवाज आ रही है सर इथेनॉल यूज करो, हम तो उसी की चाहत। अरे भाई मेरे आर सी यहाँ आएगा, एच अमोनिया एच देगा इसको, इसको दोनों को डबल बॉन्ड सी, इधर भी एच आर। कौन सी अल्कीन बनी भाई? इधर बनी आपकी trans alkene, trans alkene, trans alkene, trans alkene यहां बन गई। और याद करो सिस किसे बनाएंगे, चाहता हूं सिस, याद करो मैं आपको बताया था Lindlar catalyst S two P D B S four, याद करो बताया था मैंने आपको P D B S four S two S, S two S add होगा और एक बार एच एच तो दोनों एच सेम साइड लगेंगे, वहां सिस यहां ट्रांस, वहां सिस यहां trans. That is the beauty of Birch reduction. अभी मैं इसके क्वेश्चन कराऊंगा आपको जबरदस्त वाले बर्च के। दूसरा केस सर, मान लो ऐसा हुआ तो क्या करोगे? मान लो ऐसा हुआ R C triple bond C H और आपने एरो पे सेम चीज ली, आपने लिया सोडियम इन लिक्विड अमोनिया। अब क्या करोगे सर? तो यहां पे सोडियम इलेक्ट्रॉन देगा और चिल्ला के बोलेगा मैं तुम्हारे पास नहीं आऊंगा, नहीं नहीं कभी नहीं। तो कहां जाओगे? बोला सर यहां मुझे एसिड बेस दिख रही है, ट्रिपल बॉन्ड का एच हाई इलेक्ट्रोनेगेटिविटी के कारण एच बहुत एसिडिक होता है, इसीलिए ये आपकी है terminal alkyne. Terminal alkyne terminal last में, लास्ट वाली के पास हमेशा क्या रहेगा? एच रहेगा। तो वो एसिड बेस करके एच डॉट बनाएगा और एच डॉट एच डॉट मिलकर क्या बना लेंगे? H two gas. सो अब आपका यहाँ पे बर्स्ट तो हुआ ही नहीं, सिंपल एसिड बेस होकर रुक गया, हाफ मोल एच टू बाहर हो गई। हैं, ये क्या किया सर? इसीलिए कह रहा था टर्मिनल अल्काइन पे बर्च रिडक्शन नहीं होता, टर्मिनल अल्काइन पर बर्च रिडक्शन नहीं होता। ये आपको किसी भी हालत में ध्यान रखना है। एट एनी कॉस्ट आपको पता होना चाहिए कि बर्च रिडक्शन नहीं हो पाता टर्मिनल। क्यों नहीं होता? Acid base reaction, this is your acid base reaction. तो आपको पता है जेई का सवाल क्या था? मैं आपको सिखाता हूँ। जेई का सवाल ऐसा कुछ था, मतलब एग्जाम्पल ले रहा हूँ भाई, वो सेंटी मत होना, ऐसा थोड़ी था सर। ये लिया मान लो, ऐसा कुछ लिया, ठीक है। इस पे मैंने डाला सोडियम इन लिक्विड अमोनिया, ये लिया तो क्या होगा? ये ट्रिपल जो बीच वाली है वो तो बन जाएगी डबल, ट्रिपल बन जाएगी डबल। और कौन सी सिस की ट्रांस? सर इसमें डॉट और माइनस अपोजिट ट्रांस नहीं याद रहे तो एच टू वाली सिन थी, सिस बनता था, यहाँ ट्रांस बनेगा, ऐसे याद कर लो। ये बन जाएगी आपकी ट्रांस अल्कीन और इसका क्या होगा? ये आपका टर्मिनल है, हाँ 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 टर्मिनल है, ये आपका एसिड बेस कर लेगा केवल, मतलब अल्टीमेटली वापस एच प्लस दे दोगे कोई फायदा नहीं होगा। अब देखो आईआईटी का सवाल, आईआईटी ने दोनों को डबल बनाया, इसको डबल बनाया, इसको छोड़ दिया, इसको बनाया, इसको छोड़ दिया, लेकिन इसके साथ सिस और ट्रांस दोनों बना दिए। तो ध्यान रखने वाली बात क्या है, इसको नहीं करना कुछ भी होगा तो मैक्सिमम क्या होगा, एसिड बेस होकर रुक जाएगा। और इसमें क्या करना है, ट्रिपल को डबल बनाना है, वो भी कौन सा, ट्रांस, ट्रांस अल्कीन बना के छोड़ना। इतना इजी सवाल था, तीन नंबर फ्री के बिना पेन चलाए, बस सोचना था ये एसिडिक है, खत्म, कुछ नहीं होगा, यहाँ डबल बन जाएगी। इतना ही तो करना था यार, कुछ है ही नहीं इन सवालों में, इसीलिए ध्यान रखने वाली बात है ये। और जो लास्ट केस है वो है बेंजीन का केस। देखो समझना, इसको समराइज भी करते रहना साथ साथ में। बेंजीन का केस, बेंजीन के केस में क्या होगा, आपने लिया ये सोडियम लिक्विड अमोनिया, तो इस केस में क्या होता है ना, आपकी बनती है पैरेलल अल्कीन। मैं आप लोगों को थोड़ा हिंट दे रहा हूं, ये लिया, ये लिया, इलेक्ट्रॉन का अटैक हुआ, एक बनेगा माइनस, एक बनेगा डॉट, वो दोनों रेजोनेंस कर जाएंगे। तो इस केस में बनता क्या है, इस केस में बनता है डबल डबल पैरेलल। और आपको ऐसा जुगाड़ बता रहा हूं ना, एक भी सवाल गलत नहीं होगा। आपको वो अल्कीन बनानी है, पैरेलल बनानी है, बनाना तो पैरेलल ही है, कुछ भी दे दो। मैंने आपको एक जी लगा के दिया, जी कोई ग्रुप है, डोनेटिंग विड्रॉइंग, वो बाद में देखेंगे, लेकिन ध्यान रखना बनेगी तो क्या बनेगी, पैरेलल। मान लो जी आपका इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग है, तो डोनेटिंग ग्रुप क्या करता है, इलेक्ट्रॉन देता है, तो अल्कीन इसके पास रहेगी तो स्टेबल हो जाएगी। हर किसी को इलेक्ट्रॉन चाहिए, पैसों की जरूरत सबको होती है, तो ये इसके पास, और ये ऐसे है इसके पैरेलल, ये बन जाएगी। ये आंसर देखो, हो सकता है आप लोगों को अजीब लगे ये सवाल, आपने कभी पढ़ा ना हो या आप लोगों को ना पता हो, लेकिन मैं आपको बता दूं बेंजीन वाले केसेस जो हैं वो आपके आईआईटी सिलेबस में हैं। हाँ, इत्तेफाक से आईआईटी ने अब तक दो, दो केस पूछे, वो भी पहले आप पूछ लिए, तो ये भी आने की संभावना है। आपको क्या बनानी है हमेशा, पैरेलल एल्कीन्स, पैरेलल एल्कीन, दोनों पैरेलल एल्कीन बनानी है, क्योंकि आप डॉट और इससे क्या होगा, डॉट और माइनस क्या रहेंगे, दूर दूर। That is the answer of this one. और अगर मान लो कभी कुछ लगा के दिया तो आपको वो बनाना है जिसको बनाने से अल्कीन क्या हो, स्टेबल हो। विड्रॉइंग ग्रुप है तो विड्रॉइंग के पास में रहेगी या दूर रहेगी। If I am giving you the nitrobenzene, तो क्या करना है, तो एक डबल, आप समझना इसका आंसर क्या आएगा, NO2 के पास में रखूं अल्कीन को या दूर रखूं, तो ये तो खींचता है, इसके पास बिल्कुल नहीं रहेगा, तो ना इधर रहेगा ना इधर रहेगा। इधर अल्कीन को रखा दूर, तो दूसरी अल्कीन इसके पैरेलल आ गई। ऐसे बनाना है आंसर, इससे दूर रखो और एक पैरेलल कर, खत्म बात, that's it, बात खत्म। इतना ही करना है आप लोगों को, and that is Wurtz reduction. मुद्दे की बात, आपने बातों बातों में एक बहुत इंपॉर्टेंट रिएक्शन सीख ली ट्रिपल बॉन्ड की, कि ट्रिपल बॉन्ड का ये जो एच होता है ये काफी अच्छा एसिडिक एच माना जाता है। अगर आपने सोडियम लिया, आपने NaNH2 ले लिया, आपने कोई भी ऐसा स्ट्रॉन्ग बेस ले लिया, वो यहाँ से H को आराम से निकाल लेगा। तो इस H को निकाल, आपके सिलेबस में यही दो मेन आते हैं, ये दोनों के दोनों क्या करते हैं, रिएक्शन करके क्या बना लेते हैं, H C triple bond C minus N A plus. हाँ ये भी रिएक्ट कर जाएगा अगर ये H है तो, ये R हुआ तो ये नहीं करेगा, H जो टर्मिनल H है वो एसिडिक होने के कारण ये रिएक्शन कर जाता है। और एनसीईआरटी के अंदर अब आप खुद सोच सकते हो, मैंने आपसे पूछा होता कि ये फास्ट रिएक्ट करेगा या ये वाला, कौन सा माइनस ज्यादा स्ट्रॉन्ग है, स्टेबल है, तो ये वाला माइनस इलेक्ट्रॉन दे रहा है ये इसको, तो अनस्टेबल हुआ, ये ज्यादा आराम से बन जाएगा। मतलब ये तो एसिडिक स्ट्रेंथ है जो आपने जीओसी के वन शॉट में शायद पढ़ी हो कि इन दोनों में कौन सा एसिडिक है, समझ में आया होगा रीजन, क्योंकि एनसीईआरटी लिखता है तो मैंने आपको बता दिया। So that is the NCERT reason and NCERT part. उम्मीद है आपको ये एक एक चीज समझ में आई होगी। आपको एक क्वेश्चन देता हूं, जबरदस्त सा क्वेश्चन, आपको सॉल्व करना है, आपको समय दूंगा, सॉल्व भी करना है, ट्राई करें मेरे साथ साथ। ये रोहित स्पेशल मान लीजिए, पी बन गया, पी से दो एरो गए, एक लिया आपने S two P D B S F four. कोशिश करें सभी लोग, जो भी लोग देख रहे हैं, प्लीज कौन चीज का नहीं, प्लीज पी क्यू आर ये लिया, ठीक है। अब मैं आपको कुछ रिएक्शन दे रहा हूं, ये हो गया, ये हो गया, ट्राई करें मेरे साथ साथ। क्यू लिया, क्यू को मैंने तीन बता रहा हूं, और ये आर लिया। देखो मैं सारी रिएक्शन करवाने की कोशिश कर रहा हूं कि यार बच्चों को मैं वो सब बता सकूं जो मेरे हाथ में है। ये लीजिए भैया, टॉपर ऐसे ही बनता है। एक बच्चा जो एवरेज और लोअर बच्चा है वो अपर लेवल पर तभी पहुंचता है जब वो बेसिक भी सीखे, एडवांस भी सीखे। अगर आप ये कभी गलत फहमी पाल के बैठे हो इजी इजी कर लेते हैं, हो जाएगा अपना तो बहुत है, कभी नहीं होता बेटा, उतना कभी सफिशिएंट नहीं होता। मान के चलिए मेरी बात को, Rohit Sir बोल रहे हैं, गलत नहीं बोल रहे होंगे, मैं आप लोगों से इतना ही बोलूंगा। थोड़ा फेथ करेंगे तो मजा आ जाएगा आपको कि यार ये जो सामने आपके टीचर खड़ा है ये वो टीचर है जो एवरेज को भी टॉपर बनाता है और टॉपर को और संवारता है और रैंक लेके आता है। इसीलिए बोल रहा हूँ तमीज से सीखना, अपने आप चीजें बहुत बेहतरीन होंगी, ये मेरी गारंटी है आपके सामने।
ट्राई करें, ये है आपका, कोशिश करें, ये आपको करना है। ये आपका आर ए स्पेशल है, ये रोहित अग्रवाल स्पेशल है। जल्दी सॉल्व करें, सॉल्व करें इसको जल्दी से, जल्दी सॉल्व करें इसको, सॉल्व कर रहे हैं। चलिए, आपने ये स्पेशल वाला क्वेश्चन कर ही लिया होगा, मुझे पता है आप सब धुआंधार बच्चे हैं, बहुत जबरदस्त तरीके से सॉल्व कर लिया होगा, हम भी कर लेते हैं। Na plus N H two minus, यहाँ करेगा acid base, so you are going to get C S three C triple bond C minus. Okay, understood, C S three C triple bond C minus. उसको अटैक कराया आपने सी एस थ्री आई पर। इस साल ये JEE Advanced इस साल सवाल आया था, मतलब लास्ट ईयर वाला ये। फिर उसके बाद S two P D B alkyne पे लिंडलार के साथ एस टू सिस। अरे sir sodium liquid Wurtz reduction trans, एक सिस एक ट्रांस, तो एक क्यू आपका है सिस वाला, आर आपका है ट्रांस वाला। अब डी टू निकल, डी टू ये कैसी है प्लस, ये कैसी है प्लस, प्लस प्लस प्लस, तो आपका आंसर आ जाएगा M E M E H H D D, H H D D plus plus plus, ये है आपका माइनस, तो plus minus minus plus minus minus M E, ये ब्रोमीन, ये ब्रोमीन, ये एच, ये एच, सिमेट्री नहीं है तो प्लस इसकी मिरर इमेज, प्लस इसकी मिरर इमेज, प्लस इसकी मिरर इमेज। क्यों? सिमेट्री नहीं है। Plus minus minus. Base reagent अभी बताया था हाइड्रोक्सिलेशन में, क्या बोला था भाई, ये भी सिन एडिशन है, याद है ऐसे। तो base reagent plus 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 plus, ये भी वापस प्लस, हे भगवान सब प्लस वाले हैं। O H O H same side, जैसे मैं कर रहा हूं उतना ही इजी वे में आपको भी करना है। अब आप इसको भी कर लेंगे, माइनस प्लस माइनस, डी और डी यहाँ सेम साइड है या अपोजिट साइड लग जाएंगे, माइनस माइनस प्लस दोनों बी आर सेम साइड आ जाएंगे, माइनस ये कैसा था प्लस, ये कैसा है माइनस, तो माइनस प्लस माइनस दोनों ओ एच अपोजिट साइड आ जाएंगे। इतना ही फर्क है बस। ये आपको ये सिखाने के लिए था, आप स्टीरियो केमिस्ट्री भी सीख जाए ताकि Advanced को लड़ सके, आप ये इजी इजी वाला पार्ट भी सीख जाए ताकि JEE Main से लड़ सके। Advanced में सोचो ये चीज आई थी, सोचो अब पता है उन्होंने क्या किया था, उन्होंने ये चीज बनवाई थी, उन्होंने ये चीज बनवाया था, उन्होंने कहा ये चीज आप बना के दिखाओ, उन्होंने कहा ये चीज आप बना के दिखाओ। आपको पता है उन्होंने कैसे बनाई? अब मैं आपको सिखाऊं उन्होंने कैसे बनाया। आपको पता है ट्रिपल से डबल, उन्होंने ट्रिपल कैसे बनाई, एक तरीका इन्होंने, सबसे इंपॉर्टेंट तरीका जो मैंने बच्चों को सिखाया भी था, आपको भी बता रहा हूं कि कार्बाइड्स के हाइड्रोलिसिस से ये पार्ट आपके लिए बहुत जरूरी है, क्योंकि देखो पता क्या है, अब मेरे पास बताने के लिए क्या है, अल्केन पूरा होता है, अल्कीन पूरा हो गया, अल्काइन पूरा हो गया, अल्काइन के ये आखिरी दो रिएक्शन बाकी है, कार्बाइड हाइड्रोलिसिस, और ये तो बिल्कुल इजी इजी या इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री में पढ़ाते हैं ब्लॉक केमिस्ट्री के अंदर, लेकिन मैं भी आपको बताऊंगा इसका सीधा सीधा तरीका। और एक आपकी एरोमेटाइजेशन जो हमने पढ़ी थी, याद है, वो उसी का एक पार्ट, वो बहुत ही जो इस साल आईआईटी में आया था, उसके बेस पे क्वेश्चन कराऊंगा, बड़ा बढ़िया सा आर ए स्पेशल, उसी टाइप का कुछ मिलता जुलता, और फिर हम चीज़ों से विदा लेंगे। पूरा हाइड्रोकार्बन खत्म होता है, बचेगा क्वेश्चन वाला पार्ट, जो क्वेश्चन हम आईआईटी के आए हुए सवाल, मेंस के आए हुए सवाल, बेंजीन की केमिस्ट्री, इसको देखते हैं। अगर हम अल्केन अल्कीन अल्काइन हमारा खत्म हो गया, हमने इसके बेसिस पे कन्वर्जेंस भी कर लिया, ये लिया। कैसे किया सर? आपको एक सिंपल तरीका सिखाता हूं। अगर आपने इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री पढ़ी है तो आपको पता होगा कैल्शियम हाइड्रो ये लिया तो कैल्शियम क्या बनाता है, कैल्शियम बनाता है सी ए ओ एच होल। देखो मैं तो इसको ऐसे ही करता हूं, ओ एच होल्ड, ये पानी है तो पानी क्या होता है, एच और ओ एच, तो ओ एच वाला पार्ट लेगा कैल्शियम। कितने ओ एच लिए उसने, दो, दो लिए तो दो ओ एच लिखने पड़ेंगे, तो कितने एच हो गए, दो एच, तो ये बन गया आपका सी टू और दो एच, एच टू। ओहो हो, सी टू एच टू क्या होता है, triple bond H C triple bond C H. तो बहुत आसान हो गया। तो ऐसे यहां देखो M G two C three, तो अब आप पता है खुद खुद दिमाग लगाओ, देखो हो सकता है आपको कोई और तरीका पता हो, इजी पार्ट है। क्या पढ़ा आपने, मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड, तो कितने ओ एच चाहिए, दो ओ एच चाहिए, एच ओ एच, लेकिन यहाँ एम जी पे तो दो है, दो एम जी है तो दो एम जी कर दिया, चार ओ एच चाहिए, ये चार ओ एच, तो चार ओ एच तो बैलेंस हो गया इसके साथ, और चार एच, तो ये बन गया C three H four. C three H four क्या होता है भैया, प्रोपाइन। आईआईटी ने इस साल ये पूछा, M G two C three hydrolysis propyne, propyne पे एन एन एच टू वाला पार्ट पूछा। सोचो आईआईटी ने ये पार्ट पूछ लिया तो अपने को तो उस चीज के लिए तैयार रहना चाहिए ना, इसीलिए बोल रहा था। इसी तरीके से आप बी टू सी का भी कर सकते हो, barium, beryllium, hydrogen, helium, lithium, beryllium, B O H whole twice, ये देख लो बी एच होल ट्वाइस, दो है क्योंकि दो दिए हैं, तो चार ओ एच चाहिए, तो चार ओ एच मतलब चार एच होंगे, तो सी एच फोर, ओहो हो, मीथेन गैस रिलीज हो गई। एल्यूमिनियम कार्बाइड, चार aluminium hydroxide L O H whole thrice, और चार एल्यूमिनियम है, चार लिख दिए, तो चार दिया बारह, बारह मोल पानी चाहिए, बारह मोल पानी मतलब सी थ्री एच बारह, सी थ्री एच बारह तो होता ही नहीं है सर, मतलब ये ये आपका इंपेरिकल फॉर्मूला आपको उसका बनाना पड़ेगा। सी थ्री एच बारह मतलब क्या हुआ, तीन मोल सी एच फोर, तीन mole C H four, and that is your answer. तो ये हाइड्रोलाइसिस ऑफ कार्बाइड है, इस पे सवाल आता भी है और आपको आना भी चाहिए। तो most last and important part, कम से कम पंद्रह बीस स्टार मार्क कर लेना। कुछ सालों से लगातार आईआईटी इसके ऊपर सवाल पूछ रहा है और बहुत संभावना है वापस से इस साल इस पर सवाल आ जाए, बहुत ज्यादा संभावना है। तो क्या किया इसने, ये सवाल तो एडवांस में भी आया है इस साल। इनके मोल्स भी इंपॉर्टेंट है, क्यों? ये आपने ट्रिपल बॉन्ड लिया, ध्यान से सुनना आप लोग सभी लोग, ये आपने ट्रिपल बॉन्ड लिया तो ट्रिपल बॉन्ड में क्या होगा, तीन मोल, कितने लिए बेटा, तीन मोल। ये देखो ऐसे ऐसे लिखे, ये लिखा। अब ये तीन मोल जो है, इसने इससे रिएक्ट किया, इसने इससे, इसने इससे, ऐसे तीन मोल आपस में रिएक्ट करके क्या बनाते हैं, बेंजीन। अरे वाह सर, तीन मोल गर्मा गर्म एफी ट्यूब के साथ। रिएजेंट क्या है, रेड हॉट एफी ट्यूब, गर्मा गर्म आयरन की ट्यूब में से पास किया अल्काइन को, तो बेंजीन जैसा खूबसूरत प्रोडक्ट निकला। शानदार आंसर बेंजीन, तीन मोल। लेकिन ध्यान रखना मोल्स में, आपको मैंने इसका मास दे दिया तो क्या करोगे, इसके मास से इसका मोल निकाल लोगे, तो इसके तीन मोल से इसका एक मोल बनता है, तो इसके एक मोल से कितना बनेगा, वन बाई थ्री मोल। ये ध्यान रखना बस, ये तीन मोल है। अब इसको क्या करूं सर, तो ये ट्रिपल तो जोड़ दो, क्या बन जाएगा, बेंजीन। तो एक तरफ ध्यान से सुनो, एक तरफ तो है सी एच थ्री, अब यहाँ पे क्या है, एक तरफ सी एच थ्री, एक तरफ एच है, मान लो सी एच थ्री, तो एक सी एच थ्री, दो सी एच थ्री, तीन सी एच थ्री, हमें तीन सी एच थ्री को बैलेंस करना है। ऐसे आप देखो ना, खुद देखो, आप खुद देखोगे ना तो आपको समझ में आएगा। रिपल्शन को दूर करने के लिए हमने दूर दूर रखा, ये खुद देख लो, ये तो बन गया आपका बेंजीन और बचे हुए पार्ट पे क्या लग गया, तीन सी एच थ्री। इसमें क्या होगा, ये रहा ट्रिपल, इससे इससे तो क्या बनेगा आपका बेंजीन, और बाकी बचे हुए पार्ट से आपका क्या बनेगा, बाकी बचे हुए पार्ट से आपका क्या बन जाएगा, ट्रिपल में यहाँ भी मिथाइल, यहाँ मिथाइल, यहाँ मिथाइल, यहाँ मिथाइल, यहाँ मिथाइल, यहाँ मिथाइल। शानदार। इस वाला ये क्वेश्चन आया था एडवांस में इस साल, इसका फिर मास निकलवाया था, तो ये बनवाया, मोल निकलवाया, मोल से मोल निकलवाया, फिर इससे मोल निकला इसका, फिर इससे इसका इंटू इसका मोलिकुलर मास, मास निकल गया। That is a very very important part of that, मतलब ये बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट माना जाता है। आप इसको तमीज से करिए, ध्यान से इसको छाप लीजिए, ये इसमें मतलब सौ बार स्टार कर लीजिए, जल्दी छापिए, जल्दी से छाप लीजिए इसको, हो गया। चलिए अब हम last final, this is the ending of alkyne, और एक आखिरी क्वेश्चन आज का जो इस पूरे चैप्टर को अल्केन अल्कीन अल्काइन को समराइज करता है, इसी पे बेस, जो अल्काइन पे बेस क्वेश्चन करवा रहा हूं, यहाँ ध्यान से सॉल्व कीजिए, सभी लोग सॉल्व करेंगे, अपना दिमाग लगाए इसके अंदर। अच्छा क्वेश्चन है, आईआईटी में आया उस टाइप का क्वेश्चन दे रहा हूं।
फटाफट ट्राई कीजिए, फिर हम आईआईटी के क्वेश्चंस पे आएंगे। ट्राई करें, ट्राई करें, कोशिश करें। For the 1 mole of this compound, how many moles of S obtained and, uh, what is the S? P Q R S. Find the P, Q, R and S. Just find the P, Q, R and S. जल्दी फाइंड करें, जल्दी। आप पॉज करके, क्योंकि रिकॉर्डेड है, पॉज करके आप इसको सॉल्व कर सकते हैं। सी एस सी टू मैंने आपको अभी सिखाया, इससे क्या बनेगा? H C triple bond C H, alkyne बना, इथाइन, एसिटिलीन गैस बन गई, एन एन एस टू से एसिड बेस हुआ और सी एस सी से सी एस सी लग गया, H C triple bond C C S three. अब तो मैं सिंपल तरीके से भी कर सकता हूँ। फिर वापस से यही डाला हुआ है सर, मतलब फिर ये वाला एच हटाया, इस बार क्या लगाया? इथाइल लगाया, तो C S three C S two C triple bond C C S three, two pent yne बना और रेड हॉट एफी ट्यूब से इसको जोड़ दिया, बेंजीन बन गया और एक तरफ methyl ethyl methyl ethyl methyl ethyl methyl ethyl, ये बन गया है। इसके एक मोल से इसका एक मोल बनेगा, ये एक मोल बनेगा और ये वन बाय थ्री मोल ही बन पाएगा। तो one by three mole of this compound is obtained and, and this is a P Q R and S, and that is the ending of, that is the ending of alkane, alkene, alkyne. अगले वाले पार्ट में, नेक्स्ट पार्ट में हम सीखेंगे बेंजीन वाली चीजें और साथ में आए हुए questions. That segment is just like अब तक आपने जो पढ़ा, वीडियो पॉज कीजिए और चुपचाप एक बार फटाफट से नोट्स को रिवाइज कर लीजिए वापस से। ये था, ये था, ये रिएक्शन ये थी, इसमें ये, इसमें ये। अब हम इसमें क्वेश्चंस करेंगे, बेंजीन सीखेंगे और कुछ और आ रहे स्पेशल क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे। मैंने तो अपने बच्चों को, जो बच्चे, आ, ऑनलाइन कर रहे हैं अपने बैच में, hundred, hundred reagent in one question, ऐसे भी क्वेश्चंस दिए हैं, करते रहते हैं। ऐसे क्वेश्चंस भी हमें सॉल्व करने हैं। तो इसी के साथ जल्दी से इसको छाप लीजिए। ये आप क्वेश्चन को अपने मतलब, जद्दोजहद में, मतलब आप इतनी कोशिश कीजिए इन क्वेश्चंस के ऊपर कि आपसे सारे क्वेश्चन बन जाए। जल्दी से इस क्वेश्चन पे अपना दिमाग लगाइए, सॉल्व लिख लीजिए। अब हम स्टार्ट करने जा रहे हैं the next segment, the next part of our Video is like questions part. Now we are moving towards the problem solving part. फटाफट से इसको छाप लीजिए। Now we are.